हेलो दोस्ते पुछली बात करें थे , NTEIT कक्छा साथ वी की तीन बुक्स अभी दख हम लोग देख चुक है नहीं यह हमारी last book है कक्छा साथ वी की बिज्ञान जाए कप्चा 7B के लिए है ये भी हमारे लिए मर्थपूर है याद रखें और कप्चा 6B में हमें 4 वक्स पढ़नी थी वो पढ़ चुके हैं पूरी कप्चा 7B में लाछट बुक बची हुई है हमारी इस्ते पहले हम लोग तीन बुक्स ख़तम कर चुके हैं उनसे समंदित आ ठीए बात करते हैं कि अप्छल साथ भी की साइंस तो इसमें सब्सक्राइब कर अपने ओंके कि इसमें परेंगी अवं लोगा पहला अध्याय होगा वहारा Supp ув intéressant दूसरे अध्याय में बात करेंगे हम लोग प्राणियों में लोगा प्राणियों में लोग अध्याय फूर्थ, अध्याय चार होगा उस्मा, अध्याय पांच होगा अम्ल, छारक और लवण, अध्याय शिक्स होगा बहुतिक एवं रसायनिक परिवर्तन, अध्याय चाह में बहुतिक एवं रसायनिक परिवर्तन, और अध्याय साथ में मौसम, जलवायू, तथा जलव अध्याय आठ में हम पढ़ेंगी पवन, तोफान और चक्वाद, अध्याय नौ में पढ़ेंगी मिल्दा, अध्याय दस में पढ़ेंगी जीवों में सोसन, अध्याय ग्यारे में जन्तुओं और पात्वों में परिवान, अध्याय बारे में पढ़ेंगी पात्वों में जनन अध्याय 13 में पढ़ेंगे गती एवं समय अध्याय 14 में पढ़ेंगे विद्द्धारा और इसकी प्रभाव अध्याय 15 में देखेंगे पिलकास अध्याय सूले में देखेंगे जल एक बह मूल संसाधन अध्याय 17 रहीदा हमारा बन हमारी जीवन देखाए और अध्याय 18 अब सिष्ट जल की कहानी तो यह होगा आपका 18 चेप्टर होंगे इसमें साइंस में कक्छा साध्वीगी तो चलिए हम लोग इसे खतम करने के बाद आपकी कक्छा क्षट भी सभी बुक फो में सांजिक की आपकी कक्छा 6 भी सामाजिक एवं राजनितिक गीवन भागें दूसरी भुक है हमारा तीर भुति कढ WOW आवास चौत्री बुक थी बिग्जान, कच्छा 7 वी में हम लोगों ने पहली बुक पड़ी थी, सामवाजे एवं राजनितिक इवन भाग, दो, दूसरी बुक थी आपकी हमारा रती, भाग, दो, तीसरी बुक थी हमारा पर्यावण, और ये बुक है आपकी, हाँ, बिग्जान, ठी ठीक, तो चली हम लोग बात कर रहे हैं, N-C-E-R-T, कर्चा 7 वी की बिग्जान के बारे में, इसमें पहला चेप्टर है हमारा पात्वों में पोसन, याद रुकिए, मैं बार-बार यही बोलता है हम, किसे कहानी की तरह पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है, कर्चा 6 वी में आप पढ़ चुके हैं, कि सभी जीवों के लिए भोजन आवसक है, आप याद भी पढ़ चुके हैं, कि कार्गोएड़ेट, प्रोटीन, वसा, बिटामिन, एबं खनी भोजन के गटक हैं, भोजन के गटक हमारे शरीर के लिए आवसक हैं, तथा इन्हें पोसक कहते हैं, क्य की भोजन बना सकते हैं परन्तु मानव सहित कोई भी प्राड़ी अपना भोजन स्वय नहीं बना सकता है बिपात्पों अथवा पात्पों का आखर गेंड करने वाले जन्तुओं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं अतहां मानव तथा अन्न प्राड़ी प्यत्य अथवा पर ही ऐसे जीवें जो जल, कारवन, डाई ओक्साइड एवं खनिच की साहयता से अपना बोजन बना सकती हैं। ये सभी पदात उनके परीवेश में उपलब्त होते हैं। पोसक पदाज सजीवों की सारीरिक सर्चना, ब्रिद्धी तथा छती गरत्य भावों की रखरकाव के लिए समर्द बनाती हैं। तथा अभिविन ने जय प्रक्रमों के लिए आवसक उल्जावी पिदान करती हैं। सजीवों द्वारा भोजन गहन करने और इसके उपयों की विदी को हम लोग पोषण कहते हैं। इनी सब्दों की परिवासा बताने के लिए मैं इस कहानी को गड़ा गया है। तो आप लोग अच्छे से एक बार पढ़ते हैं, तो मैं मानता हम कि 90 से 95 परसेंट आपके कॉंसेप्ट सरी क्लियर हो जाते हैं, आँगे बाद करते हैं, ऐसे पदायात्तों को सौपोसी कहते हैं, क्या कहते हैं, सौपोसी कहते हैं, जन्तु एवं अधिकतर अन्य जीव पातप पूँच सकते हैं कि पातपों की खाद फैक्टरियां कहा इस्ते थे, क्या बोजन पातपों के सभी भागों में निर्वित होते हैं, अत्वा केबल कुछ विसेश भागों में, पादप अपने परिवेश में सिर्कची सामगरी किस पगार प्राप करते हैं, खाद फैक्टरि पेक्षों की जो पत्तियां वो खाद फ्यक्टरिया है अता सभी पत्तियों तक पहुंचने चाहिए मिर्दा में उपस्ते जल एवं खने जड़ मूल द्वारा आउसो से किया जाते हैं जिस विकार हमारे में धम्निया होती है धम्निया हमारे खने लबनों जो भी हमारे लिए जरूबी होती है उन सभी को सभी जगह तक पहुंचाती है इसी तरह पेड़ों में आपकी मूल जड़े होती है जड़े उसी तरह धम्नियों की तरह भी होती है नसों की तरह वही काम करती है लगभग तथा तने के मात्यम से पत्तियों तक पहुंचाया जाता है पत्ति की सत कोश्चि का एक पतली बाहर सरचना द्वारा घिरी होती है। जिसे हम लोग कोश्चि का जिल्दी कहते हैं। केंद में इस्ते एक सूस्पस्ट्राशना भी होती है जो केंद्र कहलाती है कांद्रग चारों और से ज़ली के सवाण इक पदार्थ से गिरा होता है यह से उसने से कोशी का कढ़ा हो गया है कोशी का जिली बहर से एक आहले चित त्रीन आंगे बाब करते हैं जल एवं खने बाहेकाओं द्वारा पत्तियों तक पहुचाये जाती हैं ये बाहेकाओं नली के समान होती हैं तथा जड़ तना साखाओं एवं पत्तियों तक फैली होती हैं पोस्कों को पत्तियों तक पहुंचाने के लिए बायकाएं एक सद्रत मार्ग बनाती है। पातपोन है पदाल कि बरीवहन के बिसे में आप अध्याय 11 में पढ़ेंगे। पत्तियों में एक हराव अड़क होता है जिसी किलो रूपिल कहते हैं। पत्तियों में एक हराव अड़क होता है। क्या कहते हैं उसे किलो रूपिल। किलो रूपिल सूर के पिकास, सौर पिकास की उर्जा का संगहन करने के में पत्ति की सहायता करता है। इस सूर्जा का उपयोग जल एवन कारवन डाई उकसाइड से खाद संस्लिशन में होता है क्योंकि खाद संस्लिशन सूर के पिकास की उपस्तिती में होता है इसलिए से हम लोग पिकास संसलेशन के लिए आवसर है इस पितवी पर एक आदूती है पिक्रम है पत्तियों द्वारा सोर उल्जा संगेद की जाती है पात्पों में खाद की रूम में संचित हो जाती है सभी जीवों के लिए सुरुजा का चर्म सरोत है क्या आप कल्पना कर सकते हैं प्रकास संसलेशन नहीं होगा तो क्या होगा प्रकास सलसेशन ना होने की स्थिती में खाद अपलब्द नहीं होगा सभी जीवों का स्थित पित्यक्ष या परवप शुरूप से पाधपुद्वारा निर्मित भोजन पर निर्भर करता है अब आपने देखा होगा कि जब बैक छापके जो भी बादप होते हैं वो ऑक्सी आप लोग छोड़ते हैं उसका यूच करते हैं तो अगर वो प्रभावित होगा तो हर मानों कोई भी प्राणी हो उसे प्रावर होगा प्रभावित होगा नॉर्मल सी बात है इसके अतरिक्त सभी जीवों के लिए प्रमावस्ते ऑक्सीजन भी प्रकास सलसेशन के लिए के के दौरान निर्मेत होती है। प्रकास संसलेशन की अनुपस्तिती में इथी भी पर जीवन की कल्पना करना भी संभाव और संभाव है। प्रकास संसलेशन के दौरान पर ती की केलोरों के लिए युक्त कोईशका है। सूर के पिकास की पुपस्तिती में कार्वन डाई ओक्साइड एवं जल से कार्वो हाइडरेट का संसलेशन करती हैं इस पिक्रम को निम्न समीलगन के द्वारा दर्साय दर्सा सकती है कारबन डायोगसाइड, जल, सूर का पिकास, किलोरोफिल, कारबो हाइड़ेट पिलस ऑक्सीजन बनाता है इस पिक्रम में ऑक्सीजन निर्मोग्त होती है कारबो हाइड़ेट अंथता पत्तियों में मंद इस्टाज के रूम में संचित हो जाती है पत्तियों में इस्टाज की उपस्ति प्रिकास संसेशन, पिक्रम में संपन हो ना दरसाता है, इस्टाज भी एक प्रिकार का आपका कार्बोहाइड़ेट ही है, किलोरोपिल यूट कोछ काएं दरसाती हुए इस पत्त्री में, यह आपकी रंदी द्वार हो गया, यह आपका को पत्ति हुए, किक्या, द्वार कोछ काएं, रंद, किलोरोपिल, यह आपकासूर, देखी पत्ति पर, यह कार्बन डाई ऑक्साइड, फिर ऑक्सीजन दर्रेट कर रहा है, पत्तियों में किलोरोपिल हुपता है, जल और खनेज, इनने जड़ से मिल देएं, पत्तियों के तरिक्त पात्पों के दूसरे हरे भागों, जैसे कि हरे तने, हरे साखाओं में भी पिकास संसलेशन होता है, मरूस्त लिए पात्पों में बास्तपोत संसलेशन द्वारा जल च्छै को कम करने के लिए पत्तियां सल करतवा सूल रूपी हो जाती है, इन पात्पों के तने हरे होते हैं, जो पिकास संसलेशन करकारी करते हैं, एक ही पिकार की पात्पों को दो गंडे लेजिए, एक को अंधिकार में बहतर घंटे के लिए रखिए, यानि की अंधिरे में रखिए, दूसरे को सूर के पिकास में रखिए, दोनों पात्पों की पत्तियों में आयोडीन पर इच्छण कुसी पिकार कीजिए, जैसे आप क प्रिकास मिल रखती जैंग गें तक αναया उसके पत्तियों पर आयोडीन परिक्चंड किाएँ अपने पेक्चंड नोटबुकने लिखें। घ्रे पत्तियों के यदिजिद्रेक्त अन्वाड़क रणगी पत्तियों में बिकलावगल होता हैं। परंतों इन पत्तियों में उपस्तित लाल, भूरे, अत्वा अंडवारड़क क्लोरूपिल के हरे रंग का प्रक्षादन कर देते हैं, अर्था ढख लेते हैं, इन पत्तियों में भी पिकास इंसलेशन होता है, आपने गेली देवारों पर तालावूं, अत्वा ठैरे हुए ज आई जैसी बादब देखे होंगे, इस सामान तक कुछ जीवों की प्रति के कारण बनते हैं, जिने हम लोग सैवाल कहते हैं, क्या कहते हैं, सैवाल, क्या आप कलब ना कलब सकते हैं, कि इनका रंग हरा क्यों होता है, इन में केलोरोपिल होता है, जिसके कारण ये हरे दिखा स्यवाल भी प्रिट्वास अंसलेटर द्वारा अपने भोजा बनाते हैं यह आपके विविन्द रंगों की पत्तियां होई अब बात करते हैं पाधपों में कार्वोहडेट के अतरिट अन्य खाध़ू का संसलेटर अब यह आपने पड़ा हैं कि प्रिक्रम द्वारा पाधप हो यानि की फॉद हों जैसा है कार्वोहाइडेयट का संसलेस्ट लेक राक होय नगते हो कि हुए संसलेस्ट में होता है पर प्रोटीन, नाइट्रोजन नी पदात, जिसमें कारवन औक्सिजन हाइड्रोजन के यतरे आपका नाइट्रोजन भी होता है प्रोटीन में क्या कहोता है कारवन औक्सिजन हाइड्रोजन इसके यतरे आपका नाइट्रोजन भी होता है पातकों को नाइट्रोजन कहां से प्राफ्त होता है याद कीजिए बायुमें नाइट्र कर सकते हैं मिट्टी में कुछ विषेश जीवाड़ू होते हैं जो गैसी नाइट्रोजन को और प्योगी योगों में परिवर्तित कर मिल्दा में निर्मोग करते हैं ये बिले पदार्थ पदार्थ द्वारा जल के साथ अवसूसित कर लिये जाते हैं संभुवता आपने प्रशम्कों को कि नाइट्रोजन की मान की आपूर्धी हो जाती है इसके परशा पादप खाल אז के अंग्र्टनों संग्र्टकों जैसे कि प्रोटिंग झेहुन बसा का सै करते हैं बात करते हैं पादपों में पोसंड की अन्विदियां क्या हैं उन्हें भी देख लेते हैं कुछ पादप पौदे ऐसे भी है जिनमें ट्रिलोरॉपल नहीं बाया जाता है बे बोजन संसलेशड नहीं कर सकते हैं बे कैसे जीवित रहते हैं तथा बे पोसंड किस विगार पर आप करते हैं उन्हें जानते हैं मनुस सेवं अन्यपराणियों की तरह ए पादप भी अपने पोसंड के लिए पोसंड के लिए अन्यपादपों द्वारा निर्मित खाद और निर्भाव बते हैं ये विशंपोस पिडाली का उप्योग करते हैं क्या आपको एक व्यक्च के तने एवं सा प्रचना दिखाई देती है यह अमरवेल इस तरह देखिए यह क्या है अमरवेल का पादप है इसमें क्लोरोफिल नहीं होता है यह अपना बोजन वह पादप से प्राप्त करते हैं जिस पर यह आरूवित होते हैं जिस पर यह आरूवित होते हैं वह पादप परपोसी कहला करता है क्योंकि अमरवेल जैसे पादब पर पोसी को अमूल पोस्कों से बंचित करते हैं अताहिने परजीवी कहते हैं क्या हम एवं अन्य जन्दू भी इस एक प्रकार के परजीवी हैं आपको इस पर विचार करना चाहिए क्या आपने ऐसे पादब को देखा है अत्वा उनके बिश्या में सुनाए जो जन्दूओं का भक्षन करते हैं कुछ ऐसे पादब भी है जो कीटों को पकड़ते हैं उनने पचा जाते हैं क्या एक विस्मय कारी नहीं है ऐसे पौदे हर्ये या अन्न किसी रंके हो सकते हैं पा जैसे कीटित के अंदर जाता है बंध हो जाता है इसके घड़े घट के समान दिखाई देने वाली सरजना, बास्ता में उसकी पत्ती का रोपांतरित भाग है, पत्ते का सीज भाग घड़ेका रखन बनाता है, घड़े के अंदर अनेक रॉम होते हैं, जो नीचे की ओ द्रलकते करते रहते हैं अधात अधो मक्ही होते हैं जब कोई कीट गढ़े में प्रोइस करता था तो यह उसके रौमों यह रोमों के बीच फश जाता है, घड़े में उपस्तित पाचक रश्दवारा कीटों का पाचन हो जाता है, कीटों का भक्चन करने वाले ऐसे पादप को कीट बक्ची पादप कहला दें, वीनस फ्लाइट टेप और सन डीवों कीट बक्ची पादपों के दो अन उधारन है, यह क्या यह संभव हो है कि इस पेकार की पादपों को मिड़ता से भी सभी पोसक नहीं मिल पाते हैं, जिनकी उन्हें आवस्त्ता होती हैं, अब हम लोग बात करते हैं मिरत जीवी, आपने बाजार में चत्रक मस्रों बेखते हुए देखे होंगे, बलसा की दिनों में बैक्चो इसे कि जीवनियापन है तो, इन्हें किस पेकार की पोस्टक हों की आगर सकता होती हैं, और बे उन्हें कहां से प्राप्ट करते हैं, यह है आपका मजरूम, ब्रेड, इसका एक देशी नाम है, कमेंट बॉक्स में बताईए, क्या बोलते हैं से, ब्रेड डबर ओडी का एक टुपडा लेकर उसे जल्म है, बेगोलें, इसे किस नाम नम इवम उठन इस्थान पर, दो से तीन दिन के लिए रखती जीए, अत्वा उस समय तक रखा रहन हैं दीजे, जब तक कि उस पर रोए हैं, जैसी सरचना ना देखाई देने लिए, इस धब्बे किस रंके हैं, किस आवर्दक लेंज, किसी आवर्दक लेंज अत्वा सूपन दर्थी की सायता से, इनका अवलोकन कीजिए, अपने पेप्चणों को नोट बोक में लिखिए, बहुत संबावड़े कि आपको रोई की धावों के समान सरचना दिखाई देने, इस तरह से, देखाऊगा आपने, यह जीब कबक या फंजाई कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, जीब कबक या फंजाई, इनकी पोशन पडाली अतवा पोशन भी दी, विभिन बेन पेकार की हु सरने वाली बस्तूओं जैपदार्थों की सतय पर कुछ पाजक पाचक रसों कसराव करते हैं, तथा उसे साधारान वा बिलेर के रूप में परिवर्दित कर देते हैं, तथ पश्चात इस बिलेर का भोजन के रूप में आवसूसन करते हैं, इस प्रकार की पोशन पेडाली को जिसमें जीव किसी मर्द एवं बिट्टन बिट्टि जैविक पदार्थों से पोशकत पराप्त करते हैं, मर्द जीवी पोशन कहलाते हैं, मर्द जीवी पोशन परिलाली का उप्योग करने बाले जीवी मर्द जीवी कहलाते हैं, कबक भंजाई, अचार, चमड़े, कबको की बिद्धी के लिए बर्षा रितू सबसे अच्छी परिस्थितियां करते हैं। इसी कारण बर्षा रितू के दौरान अनेग बस्तू हैं कबकों की बिद्धी के कारण नष्ट अत्वा अनुपयोगी हो जाती हैं। अपने अभी वाक्तों से कवक द्वारा होने वाले नुकसान पर चच्चा कीजिए। सामानता कवकों के जीवा भी जाड़ों बायों में वस्तित होते हैं। जब वे किसी ऐसे जीव पदात अत्वा उत्वात पर बैठते हैं जो नम एवंकूश्न हो तो वे अंकुरेत होकर नई कवक को जनम देते हैं। क्या अब आप बता सकते हैं कि हम अपनी वस्तितों को कवक द्वारा खराब होने से किस पेकार बचा सकते हैं। कि बात कते हैं कुछ आ कि पहली ने बताया कि इस Chiठ. जैसे अनेक कवक उपयोगी भी हैं परन्तु कुछ कवक पात्वों जद्वों एवं मन्स तो रोग उत्पन करते हैं कुछ कवकों कं अपयोगी कोस्ति बोम में भी करते हैं बहुत कुछ जीब एक दूसरे के साथ रहते हैं अपना आवास एवन वोसक तब एक दूसरे के साथ पांगते हैं ऐसे हम लोग सहीवी संबन्द कहते हैं उधारन के लिए कुछ ब्यक्चों की जड़े में रहते हैं ब्यक्च कवक को पोसन पिताने करते हैं बदली में उन्हें जल्व एवन पोसन को की आवद सुर्षन में सहायता मिलती हैं ब्यक्च के लिए समंद कभ्य से समाथते हैं लाइकेन लाइकेन कहीं जाने वाली जीवों में दो भागीदार होती हैं इन्हों में से एक सैवाल होता है और दूसरा आपका कवक होता है सेवाल में किलोरोखिल उपस्तित होता है जबकि कबक में किलोरोखिल नहीं होता है कबक सेवाल को रहने का इस्थान आवास जल एवं पोसकतत उपलब्द कराता है तथा मदले में सेवाल प्रकास संसलेशन द्वारे संसलेशन खाद कबकों को दीता है बात करते हैं मिर्दा में पोस्कों की पुनाहा पूर्थी किस पेकार होती है क्या आपने किसानों को अपने खेतों में अत्वा माली को बगीचे के लौं एवं कमलों में खाद अत्वा और वरक डालते देखा है क्या आप जानते हैं कि ये इन मिल्दा में क्या मिलाते हैं आप पढ़ चुके हैं कि पादप मिल्दा से खनेज पोसक्तत असोसित करते हैं अताहां मिल्दा में इनकी मातरा लगातार कम होती जाती है और वरक एवं खात में नाइटोजन, पोटेसियम, फोसपोरस जैसे पोसक्तत होते हैं पादपों द्वारा लगातार उप्यों किया जाने के कारण मिल्दा में उनकी मातरा धीरे धीरे कम होती जाती है इसलिए मिल्दा को इस पोसक रत्तों से समर्द करने के लिए भूमी में उप्रुबरक तथा खाद मिलाने की आवसक्ता होती है यदि हम पादपों के पोसंड की आवसक्ता के बारे में ग्यान हो तो हम ना किवद पादपों को उगा सकते हैं बलकि उन्हें स्वस्थ भी रख सकते हैं। पात्कों को प्रोटीन बनाने के लिए सामानुका नाइट्रोइजन किया अधिकावच सकता होती है। असल कटाई के दिवाद मिल्दा में नाइट्रोइजन की कमी हो जाती है। 1. यगपी बायू में नाइट्रोजन गेस्ट पिचुर मात्रा में उपलबते हैं। परन्तु पादप इसका उपयोग इस पेकार करने में आश्नमर्थ होते हैं। जैसे भी कारवन डाई उपसाइड का उपयोग करते हैं। बहुत य warfare नाइट्रोजन गोड़ेय रूम में ही आऊसौसित कर सकते हैं। कुछ जीबाणों जो राईयो बियम कहलाते हैं। वाइट्रोजन यह नाइट्रोजन को बिलेयम लागर्तों मे要नमर्यद्ध कर दिते हैं। परंतु राईयोबियम अपना भोजन स्वयम नहीं बना सकते हैं। ए जर्चना, मतर, मुं, सैम तथा अन्न फलीदार पात्वों की जड़ों में रहते हैं। अथवा उन्हें नाइट्रोजन की आपुईती करते हैं। अधिकतर दालें फले दाल पात्वों से प्राप्त होते हैं। इसके बदले पात्व, रुदाईयोबियम, जेवाणों को आवास इवं खादपदान करते हैं। अताहान उन्हें पुख सघ्जीवी संबंद होता है। इस संबंद का किसानों के लिए बेशिद्मात होता है। दालों की फसलों के लिए उन्हें मिड़ता में नाइट्रोजनी औरवग देने की आवस्ता नहीं पड़ती यह नहीं दाल के फसल उगाने के बाद अंगली फसल के लिए भी सामानता औरवरखों की आवस्ता नहीं रहती इस सद्याय में आप आपने पड़ा की अधिकतर पाद सभी प्राणी ने भोजन के लिए पादर या प्र अन प्राणी यो पर निरगर रहते हैं। अता होने विशमपोसी के रोब में समोई कित किया गया है। क्या हम कह सकते हैं कि कीट भक्षी पॉधि आर्शिक विशमपोसी है। इसमें हम लोगों ने इस अध्याई में जाना है। सभोसी को भी दिखाए। किलोरोपिल को दिखाए। विशमपोसी को दिखाए। परभोसी को कीट भक्षी पारग को दिखाए। वो सक को देखा है, परजीवी, प्रिकास संसेशन, मिर्दीजीवी, रन्द, सहीजीवी, समझ, कबब, याद रखी हमें इन ही सब्दों की जो ये सब्द दिये गए हैं, इन्हें हमें मालूख होना चाहिए, अगर हम अध्याय पढ़ते हैं, लाश्ट में की परिभासा या हमें समझ में आता है, कि ये सब्द का मतलब क्या है आके, तो हम लोगोंने अच्छे से पढ़ा हैं, अगर इन्हें सब्दों की आप लोग परिभासा, परिभासे नहीं कर पाते हैं, तो एक बार और चेप्टर को पढ़िए, ठीक, मेरा मानना है भी आपको आजाएगा समझ, तो इसमें आप लोगोंने क्या सी कहा है, सभी जीवों को खाद की आवसकता होती है, जिसका उप्योग बेपनी प्रती, एवं सरीर के रख रखाव के लिए, तत्हां आवस्ते कूर्जा पराप्त करने के लिए करते हैं, हरे पादप प्रिकास स संसलेशन के लिए कर दिया, प्रकास संसलेशन के लिए किलोरोफिल एवं सूर का प्रिकास अनिवाय रूप से आवसके, कार्भो हाईडर्ड जैसे जटेव रसाइने पता है, प्रकास संसलेशन के उत्वाद है, प्रकास संसलेशन के पिक्रम में किलोरोफिल की साहता से पत् अप्सीजन का उप्योग सभी जीवद्वारा उनकी उत्तर जीवी का के लिए किया जाता है कबग अपना पोसक मिरत एवं अभटित जय पदारतों से प्राप्त करते हैं वे मिरत जीवी कहलाते हैं कुछ पादप एवं अन्य सभी जीव अपने पोसन एतु दूसरे जीवां पर निभर होते हैं अथा विसंपोसी कहलाते हैं क्या कहलाते हैं विसंपोसी यह आपके कुछ अव्याज के लिए कुश्चन्स दिये गया है नहीं लगा लेना प्रियाद रखिए आपकी टेलीगराम पर पीडियाप डाल दी जाएं ठीगा वहां से डाउनलोड कर लेना है इसमें ज्यांदा दिमाग मत लगाएं एक बार दो बार आप लोग पढ़के निखल जाएं आराम से आपका जो भी कॉंसर्ट क्लियर करना है हो जाएं ठीगा ज्यांदा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है इसमें तो चलिए यह था आपका पहला चेप्टर पाधपों में पोसन अंगले चेप्टर में हम लोग बात करेंगी पराडियों में पोसन तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCRT कच्छा साथवी की बिध्यान के बारे में तो इसमें एक चेप्टर हम लोग देख पहला था हमारा अध्वादपों में पोसन आज बात करने वाले हम अध्यादव के बारे में प्राणियों में पोसन बारबार वहीं बोलता हूं कि याद रखिए इन्हें एक कहानी की तरह पढ़िए मुक्स को एक दो बार ठीक इसमें ऐसा भी कोई सब्द नहीं मिलेगा जिसक से पढ़ते हैं तो सभी सब्दा आपके क्लियर हो जाएंगी तो प्रियाद रखिए एंसी एई आटी आपके लिए पढ़ना जरूरी है अगर आप से विल सर्वेस या इस्टेट पीचियस कोई अच्छे से निकालना चाहते हैं तो एंसी एई आटी पढ़ना जरूरी है प्राणियों में दो शोय बना सकते हैं प्राणी जंतु इसा नहीं कर सकते हैं प्राणी अपना भूजन पेत्यक्च्छा प्रोभ से पौधों से प्राप्त करते हैं कुछ पॉधों का भक्षन करते हैं, जब कि कई अन उन जन्तुऊं को अपना आर बनाते हैं, जो पॉधे खाते हैं। कुछ जन्तु पौधों एवं जन्तु दोनों को खाते हैं याद रखें कि मानों सहथ सभी जीवों को बिधी करने हैं शरीर को स्वस्त और गती सील बनाये रखने के लिए खाद पदार्तों की आवसकता होती है फ्राणियों के पोशनों में पोशक्तत्मों की आवस्त्ता होती है आहार के अंतर गहन, भुजन गहन करने की बिधी और सरीर में के उपयों की बिधी सन्नेल संबलेत होती है कार्बोहेंटिट जैसे कुछ संगटक जटिल पदारत हैं अनिक जन्तु इन जटिल पदारतों का उपयों सीधे इसी रूम में नहीं कर सकते हैं अताओने सरल पदारतों में बदला आवसकते हैं जैसा निम्न आरेक द्वारा दिखाया गया है जटल खाद पदाद हो गया, यह सरइल पदाद में बनन दिये पदार्थों में परीवर्थन होना या तूटना भी खंडन कहलाते हैं तथा इस वेक्रम का हम लोग पाचन कहते हैं खाध अंतरगहन की बिविन बिदियां बोजन की अंतरग्यान की बिधी बिभिन जीवों में बेने बिभिन होती है, मधुमक्खी एवं मरमर, पक्ची हमें बर्ड, पौधों का मकरन चूचते हैं, मानों और कुछ अन्न जन्तों में, सिसु मा का दूद पीते हैं, अजिगर जैसे सरफ गंस के प्याड़ी, अपने सि भख्चन करते हैं, सार्णी दो में दियेगर जन्तों के भुजन के पिकार एवं पोशन प्राप्त करनी की बिधी कौन सी है, अपने भुजन बिभिन भागों से बुजरता है, उसके बिभिन घटकों का भाशन भी करमिक रूप से होता है, आमासी की आंतरिक भीती, शुद् तता है आहारनल से सम्बत विभन गरंदियां जैसे राल गरंधियों जources आध है यागना से पाचन पाचाकरस स्रावित करते हैं, पाचाकरस जतल पदारतों को उनकी सरयर रूप में बदल देते हैं, आहारनल एहुण सम्बत गरंदियां मिलकर पाचन राप्द कर निर्मार क कि लोकाहर कर थी कवच खोलने के बाद यह है अपने मख से अपना आमा से बाहर निकालती है तता जन्तु के कौमल भागों को खाती है आमा से बापकर शरीर में चला जाता है तता आहार धीले-धीले पच्छता है कि यह वह हिक का हो गया दिशंद्ट हे या लाल याल ती या ग्रेश्टी का पये म workers यह आपके तप ह hen है कि यह वहिक होना से असीड आपका है यह द्रेख़ंद्र यह आपर बहेर्दां जैगला charts and आप देखेंगे कि सायनी में नीचे दिये गए खाद अंतरगेहन कि विधियां उन विधियों कभेवर्ण लिखने में साय जिन से चंतु भोजन का अंतरगेहन करते हैं मानव में पाचन बात करते हैं मानव में पाचन किस तरह से उता है उसे देखते हैं हम अपने मुख द्वारा भोजन का अतर गहन करते हैं इसे पचाते हैं तथ हम फिर उसका उप्यो करते हैं आहार का बिना पचाः भाग मलके रोव में निष्का से किया जाता है क्या आप ने कभी यह जानने का प्रियास किया है कि सरीर के अंदर भोजन का क्या होता है भोजन एक सतत नली से गुजलता है जो मुख गोहिका से प्यारम होकर गुदा तक जाती है इस नली को विमिन भागों में बाढ़ सकते हैं मुख गोहिका, गराश नली या ग्रिश का आमसे, चुद्रान, छोटी आथे से गुदते हैं बेदान, बड़ी आथ, जो मलायसे से जुड़ी होती है तथा मलदवा, अथवा, गुदा क्या यह बहुत लंबा मार्ग नहीं है यह सभी भाग मिलकर आहार ना यानि कि पाचन नली का निर्मार करते हैं जिसे जिसे भोजन का अधर नहीं, मुकद्वार होता है जिसे जिसे, सौर्जी हो भोजन विभिन भागों से गुजिलता है उसके विभिन ने गटों का पाचन भी क्यामिक रूप से होता जाता है आमसेगी आंतरिक भीति, चुद्द्रांद तथा आहार नार्थ से समझ विभिन गरंथियां जैसे लाल लाला गरंथी होगी यह करित हो गया अगनार से पाचकरस सरावित करते हैं पाचकरस जटल पदार्थों कुल की सरल रूपों में बदल देते हैं जो आपका पाचकरस होता है कि अब बात करते हो मुख एवं मुख बुई का भोजन का अंतर्गहन मुख द्वारा होता है कि हार को शरी के पेंदर लेने की क्रिया को अंतर्गहन कहला दिन कि यह आपके दातौं की विवस्ता पिकार के दात होते हैं हम दातों की साहते से बोजन को चबाते हैं, यांत्रिक विधी द्वारा उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में पीछ डालते हैं, पेदेख दाब मसूडे के बीच, अलग-लग गरितिका में धसा होता है, सौकट में, हमारे दातों की विभन बिन बिन, आगती बिन बिन है, तथा उनकी कार्टी बिन इसके अनुसार अलग नाम दिए गए, कारिक के अनुसार उनका नामकरन किया गया है, ठीक है? अब क्रिया के लाब 2.2 को देखते हैं, अपने हाथ दोईए, दरपण में देखते हुए अपने दातों की करना कीजिए, अपनी तरजनी से दातों को छोकर महसूस कीजिए, आपकी मुख में कितने पिकार के दात हैं, एक सेव अत्वा रोटी का टुकला लेकर उसे काटी है आप उसी काटने करतन, एवन दंसन के लिए किन दातों का उप्यों करते हैं, कौन से दात खादबदार्तों को चीने या बेदने और फाडने की काम आती हैं, इन दातों को भी पहचाने हैं, जो चबाने, एवन पीछने के काम आती हैं, यह हो गया आपके, आंगे करे इने कि करते हैं इनकों लोग रदनक रण यह यह अग इस रवरधक रखेचा और यह आपके पर णुर्ण हमारे मुखे में लाला गिरणती या ना गिरणती होती है जो लाला रस लार तरावित करती है कि आप जानते हैं कि लाय रस का भूजण पर क्या प्रुभा परता आ यो दूत के दाथ अथवा इस्थाई दम क्या आपको याद है कि कुछ वर्स पूर आपके एक दाथ किन्ने लगी थे हमारे दाथ का पिथम से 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 सवकाल में निकलता है तथा लगभग आठ वर्स की आई तर ये सभी दाथ गिर जाते हैं इन्हें हम लोग दूत के दाथ कहते हैं इन दाथों की स्थान पर दूसरे दाथ निकलते हैं जिन्हें इस्थाई दाथ कहते हैं सामान ता स्वस्थ वैक्ती के इस्थाई दाथ पूरे जीवन भर में रहते हैं यह पी विद्ध्यावस्ता में एक प्रियाद गिरने लगते हैं एक प्रियाद गिरने लगते हैं तर चमच वलते उस चावल मुख में लेकर तीन पांच मिनिट तक चबाईए इन्हें दूसरी परक्नली बी में लेजे दौनों परक्नली नहीं है मैं तीन से चार एमल जल डालिए अब दौनों परक्नलीयों में आयोडीन विल्यान की दो से तीन बुने डालिए उनका प्रिक्षन कीजिए आप परक्नली एक एत अबी में क्यांतर देखते हैं परक्नली के रंग में परीवतन क्यों आता है परिडाम की चर्चा नमित्रों इभंपद्ध्यापन से कीजिए लाल रस याद जो लाल रस होता है चावल के मंद को सरकरा में बदल देता है जीव एक मौसल फेसी अंग्रे जो पीछे की और मुख विका की अधर्व तल से जोड़ी होती है आपकी इसका अग्रभाग स्तुतन्त होता है और किसी विदेशा में मोड़ सकता है क्या आपको जीव के कार्व ज्यात है हमने बोलने के लिए जीव का उपयोग करते हैं इसके अतरिक्त या भोजन मे लार को मिलाने का कार्व करती है तथा निकलने में भी साहता करती है हमारी जीव जीव द्वारा ही हम स्वात का पता चलता है जीव पर स्वात कलिकाए होती है जिनकी साहता से हम विविन पिकार की स्वात का पता चलता है या लगाते है क्रिया कलाफ 2.4 द्वारा हम स्वात कल जाने के लिए के अमल क्या है? यह अमले धेरे-धेरे दाथ तों को छती पहुंचाते हैं इसे दंत चाय कहते हैं यदी समय रहते हैं इसका उच्छार ना किया जाए तो दातों में आसाय पीडा होने लगती हैं तथा चरम अवस्ता में तूट कर गिर जाती हैं चौकलेट ठंडे बेव तथा चीगने उक्त म कर नीचे के कुछ भी खाने के तुरंत बाद खुला करना चाहिए मुख के अंतर गंदी अंगली पथभा बिना तुली बस्तु नहीं डालनी चाहिए अब आपका क्रिया क्राप 2.4 निमने पदार्तों के अलगलग विलेयन तेयार करना है चीनी का विलेयन नमक का विलेयन न सीधे रखने को करिए अब आप लोगों को यह नहीं करना है ठीक है पढ़के निकल जाना है यह तो उनकी जिनके लिए किताब बनाईगी है कक्छा साथ भी की वच्चों के लिए बू करती रहेंगे इस तरह की पैक्ठी कर ठीक है आपको वस पढ़ना है और निकल जाना है चित पू.6 में दिखाए गए जीब के विम्हेने छेत्रों के उपयोग उपरोक्त में किसी एक बिलेन के नमूने की एक-दो भूने रखे विलेन रखने के लिए दात कुदरन कुरेदने की सींग का उपयोग करें इस विक्रिया को अन बिलेनों के साथ दोहराएं पित एक बिलेन के लिए पिथक-पिथक सींग का उपयोग कीजिए अपने मेंत से पूचे कि किस छेत से उसे मेटे नमकीने खटे कड़वी स्वात का अनुबब होता है अब अपने पिक्षन रेकॉर करें और चित 2.6 में दिखाएगे पिति चित में उस्वात का नाम लेख सकते हैं भोजन नलिका आप आती है आपकी भोजन नलिका निगला हुआ ग्रारश नलिका्शिका में जाता है ग्रारश का गले एबं वाक्षए से पूती हुए जाती है ग्रास का खटी के संकुचन से भोजन नीचे की ओर सरकता जाता है बास्तों में सम्पोण आहार नाल संकुचीत होती रहती है तथा यह गत्ती भूजन के निचे की वो धकेलती रहती है कभी-कभी हमारा आमा से खाय हुए भूजन को सुईकार नहीं करता फालसरो वामन द्वारा उसे बाहर निकाल दिया जाता है ऐसी गढ़ना याद कीजिए जब भूजन के बाद अपने वामन की याद वो तनर इसके कारण के विसा में सोचिए अपने अभीभाबा केवं अत्यात्मों से इस पर चर्चा करना है आपको नहीं करना बोजन गरास्ती का आमासे अब बात करते हैं आमासे के बारे में आपको यह टम्स जो दिये गए इने क्लियर करते जाना है निकल जाना है आपको ज्यांदा डीपली में मत गोसनाई की पैक्टीकल करते बैठ जाओ और यह बोग को खतम करने में एक साल लगा दो पूरी इतना टायम नहीं है आपके पास ठीन है आमासे मोटी वीदी वाली एक थेली नुमा सरचना है यह चपता एवं जे की याक्ती का होता है आहार नाल का सबसे चोड़ा भाग है यह एक और ग्रासी का या ग्रास नली से खाद प्रात करता है दूसरी और छुद रांद में खुलता है आमासे का आंतरिक आहस्तर सतय सलेसमल हैड्रोकलोरिक अमल तथा पाचकरस को सरावित करता है सलेसमल आमासे की आंतरिक अस्तर की सोरक्षा पिदान करता है अमली अनेक ऐसे जीवानों को नश्ट करता है जो भोजन के साथ वहां तक पहुंच जाते हैं साथ यह माध्यम्स्त को अमलिये बनाता है जिससे पाचक रसों को क्रिया करने में सहायता मिल दिया पाचक रख या जठ रस्त पुरोटीन को सरलपदार्तों में विक्टित करता है आपका पाचक रस्त कभी-कभी जब आप जल्दी-जल्दी खाते हैं अत्वा खाते समय आप बात करते हैं आपको खांसी उठती है या पर हिचकी आती है अत्वा घोटन का अनवा होता है या खात्य कड़ों की स्वासनली में प्रवेश करने की कारण होता है स्वासनली नसक्या से आने वाली बायू को खेंपनों तक ले जाती है यह ग्राशञी का के साथ सत्व चलती हैं पिर ब्रथन को स्वासनली में प्करवेश करने किस्पकाद बोपा जासकता है वो जन निकलने की समय एक मासल रचना वालव का प्यार करती है जो स्वासनली को ढख लेती है तथा भोजन को ग्रेशनी में मिद्धित है सेवब सेदी भोजन के कड़ स्वासनली में प्रविस कर जाते हैं तो हमें घुटन का अनुवाब होता है तथा हिचकी आती है या फिर खासी उठती है तो इसका पूरा प्रदर अगर आप समझाने का आपको यही उद्देश है कि खाना खाते समय ना तो बात करें और ना ही जहां तक खासने और ना ही जलनी खाने वरना आपके आने प्रोबलम खड़ी हो सकती है सोच लेए अब बात करते हैं छोद्रांद लगभग 7.5 मीटर लंबी अत्तिक कॉंडलिक नली है यक्रित अगनासा से स्रावित स्रावपराप्त करती है इसके अत्रिक्त इसकी वीती से भी कुछ रस्रावित होते है छोटी आप यक्रित हरे लाल बूरे रंगी गरंती है जो उदय के उपरी भाग में दाइनी और अवस्तित होता है यह सरीर की सबसे बड़ी गरंती है यह आपका कई वार गुष्चन्स पूंचा जाता है वह अंडेग जाम में शरीर की सबसे बड़ी गरंती कौन है तो आपको बता सकते हैं आपको यक्रित यह पित्रस रावित करता है यक्रित आपका जो एक थैली में संगेत होता रहता है इसे हम लोग पित्ता से कहते हैं कित्तरस वसा के पाचन में मत्तों मूमी का भी नबाता है अगना से हलके पीले रंकी बड़ी गरंती है जो आमासे के ठीक नीचे स्थित होती है अगना से ही करस कार्बोहाइड़ेट एवन प्रोटीन पर क्रिया करता है तथा इनको उनके सबल रूपों में परिवर्तित कर देता है आंसे ग्रूप से पच्चा बोजन अब छुद्रान के निचले भार में पहुंचता है जहां आतरस पाचन क्रिया को फूर कर देता है कार्बोहाइड़ेट सर्व सरक्रा जैसे ग्लूपोज में परिवर्तित हो जाता है वसा वसामल ग्लेसरॉल में तथा प्रोटीन एमेनो अग्ल में परिवर्तित हो जाती है एक विल चड वी लच्चन दुरगटना द्वारा आमासे की कारपणाली की खोज हुई है सन 1822 में एलेक्सिस सैंट मार्टिन नामक ब्यक्ती गोली लगने के कान बूरी तरह से गहल हुआ गोली से वक्ष छतिगरत हो गया तथा आ प्लियम वी मॉन्ट नामक अमेरिकी सैनिक चिकित्सक के पास ले जाये गये चिकित्सक ने उसकी जान तो बचा ली परतु है आमासे का चिद भली भाती बंद ना कर सका उसने चिद को पट्टी से धकिदिया वी मॉन्ट को चिद मैंसे आमासे के अंदर जाकने का दूरलव ओसाए प्रातु है, उसने कुछ रोजचक फिक्षन कीू, वीव मॉन्ट ने देखा कि आमासे भोजन का मंथन कर रहा था, इसकी भीती से तरल सरावित हो रहा था, जो भोजन को पचा सकता है, उसने एक भी देखा कि आमासे चुद रान्त मैं तभी कुद रुदता है ज्व आमासे में भोजन का पाचन पूरा हो जाता है एलिप्सिस सेंट मॉर्टन का गोली का गाव बात करते हैं चुद्रांद में आउसोसन पच्चा हुआ भोजन आउसोसित होकर चुद्रांद की भीती मैं इसते दुगोदीर वायखाओं में चला जाता है इस पेक्रम को आउसोसन कह लेते हैं चुद्रांद की आंतरिक भीती पर अंगलूई के समान उबरी वी सरचना होती है जिसे देर्गरॉम अथवाद रासंकुल कहते हैं क्या आप क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि देर्गरॉम की आथ में क्या वहना है दीर रॉम पच्चे हुई भोजन की आउसोसन हीतु तलचित बढ़ा दिती है। पितेक दीर रॉम में सोच में रोधीर वाहिकाओं का चाल फेला रिता है। दीर दीगर रौम की तरह से पच्छे भूई भोजन का एवसाशन होता है तथा ये रोधिर बहायकाओं में चला जाता है आवसाशित पदारतों का इस्थाना अंतर रोधिर बहायकाओं दोरां सरीर के विविन भागों तक होता है जहां उनका उपयोग जटल्ग पदारतों जाता है। इस विक रव 모습 को सवांगी करन करदें यू और मुक्त होति हुँदृ भोजन का हुए भाग जिसका पाचन नहीं बाता अथ्वा आवसोचन नहीं होता हुदूदृ बेदांत में दिया जाता है, फ्रयाता है बड़ी यहांत आपका जिसे बेदांत कहते हैं, चुद्रान छोटी यहांत की अपेच्छा चोड़ी एवन छोटी होती है, लगबग 1.5 मीटर लंबी होती है, इसका मुख कारेख जल एवन कुछ लवड़ों को कहा हुसूसन करना है, बचा हुआ अपचिपदार्द मलायसय में जाता है, तथा अरद थोर्स मलके रूम में बाहर निकल जाता है, समय समय पर गुदा द्वाना ये मल बाहर निकाल दिय जाता है, इसे हम लोग निसकासन कहते हैं, खादू गहास खाने वालिй, जन्तूवों में बाचन की बात करें? कि आपने गाय भैस तथा गहास खाने वालिगे, साकाहारीद अन्य जन्तूवों को देखा है, बे उस समय भी लगाता जुगाली करते रहते हैं, जब बे खा ना रहा हूँ, खाना ना खा रहा हूँ, बास्तों में पहले घास को जल्दी जल्दी निगल का आमाचय में कि एक भाग में बंदारिय कर लेती हैं यह भाग रूमेन कहलाता है पितम आमाचय कहलाता है रूमिनेंट में आमा से चार भावों में बाटा होता है, रूमेंट में भोजन का आंसिक पाचन होता है, जिसे जुगाल कहते हैं, खड कहते हैं, परन्तु बाद में जन्तु इसको छोटे बिंड़कों की रूमें, पुनाहा मुक में लाता है, जिसे वह चबाता रहता है, जि यह आपके गाय हो गया तो यहां से चार आखा रही है ग्राश क्या नली हो गई यह रोविन रूमैन हो गई छुद्रांथ हो गया यह आपका आमा से अंधनाल और बेहनान यानि कि छोटी यहां बड़ी यह चोटी यहांते बड़ी कि दस्त कभी कभी आपको जलू की पतले मलके बारवान इसकाशन की आवस्त्ता होती है इस इस्ति को आप लोग दस्त कहते हैं क्या तरह कहते हैं दस्त के जिस भी बोलते हैं यह संकमण खात विसाकित्ता अथवा आपच के कारण होता है भारत में विसे इसका बच्चों में अत्ती सामान इस्तिती है चर्मावस्ता में यह घातक भी हो सकता है इसका मुप कारण सरीष जल एवं लवड की अत्यदिव चती होना होता है इसे सहिश्ता से नहीं टारना चाहिए चिकिस्ता के पास जाने सिगूर थी रोगी को वालकर ठंडा किये हुए जल में एक चुटकी नमक एवं चीनी गोल कर पिलाना चाहिए इसे जीवा दक्चा गोल अत्वा ओ आर एस कहते हैं कच्छा दस्गी तक आप लोग जब तक साइंस पड़ोगे मुझे लगता है डॉक्टर बना के छोड़ेगी यह साइंस तो थेगी आपको दस्ट ठीक होने की पेज़ेश ठीक होने की दवाई बता दी गई है दवा ठीक उप्चार गास में सेलूलोज की पिचुरता होती है जो एक बेकार का कार्गोएंडडेट है किसी रॉमेनड अत्वारॉमन थी पसूहरन आदि के रूमैनड में सेलूलोज का पाचन करने वाले जीवारों पाय जाते हैं बहुसे जंदू बंवानावा चीललूलोज का पाचन नहीं कर पाता है क्योंकि इन में जो चीलूलोज को एक थेली नवा बड़ी सा रशना होती है जैसे हम लोग अंधनाल कहते हैं भोजन के सेल्वोज का पाचन यहां पर कुछ जीवाण वहां दोरा किया जाता है जो मनुस्थ के अहार नाल में अनुपस्थित रहती है यानि कि उपस्थित नहीं रहती है जब तक आप उस उन जंत पिर बे किस पेकार भोजन का अंतरग्रहन करते हैं और उस नंगाचन करते हैं ऑमीवा में समढढ़न एभम पाचन अमीवा जेलासयव में बाया जाने वाला एक कोशिक जीव है अमीवा की कोश्का में एक कोश्का जिली होती है एक गोल संगन केंदरक एवं कोश्का द्रब में बुलबुले के समान अनिक दन धनिया होती है दामनिया अमीवा नेंतर अपनी आक्ति इस्तिती बदलता रहता है यह एक अत्रवा अधिक अंगली के समान प्विवल तक निकालता रहता है जिसे पदाप अर्था किंतिम पाओ कहते हैं जो इन्हें गती देने एवं भोजन पकड़ने में साहता भी करते हैं अमीवा कुछ सोक्ष जीवों का आहार करता है जब इसे भोजन का आवास होता है तो यह खाद कड़ के चारों और पदाप लेक्सित करके उसे निगल लेता है खाद पदात में पदार्थ उसकी खाद धानी में ठश जाते हैं यह आपका अमीवा केंद रखोगे पदाप खादिकड़ी का खाद धनिया वही चेपे अफसिष्ट खाद पदात धानी में ही पाचक रस सरावित होती है एक खाद पदात पर किरिया करके उन्हें सरल पदात होने बदल देते हैं पचा हुगा खाद धीरे धीरे आवसोसित हो जाता है आवसोसित पदात अमीवा की बिद्धी रख रखाओ गोड़ानी के लिए उपयो किया जाते हैं बिना पचा अफसिष्ट खाद धानी द्वारा बहार निकाल दिया जाता है बोजन के पाचन का आधार प्रक्रम सभी प पदार्तों में परिवर्दित किया जाते हैं एबंगोजा मुख्त पुद्धी अंगले अध्याय में आप आध दोरा आवसोसित खाद पदार्तों का सरीर के अन्न भागों में इस्थानांतरन के बिसे में पढ़ेंगी तो इस सब्जेक्ट इस अध्याय में हम लोगोंने क् इन सब्दों की परिवासाय जाने अगरा आप लोग अध्याय पड़ते हैं और इस सभी सब्द आप लोग समझ आजाते हैं तो आपने अच्छे से सुनाएं अच्छे से पढ़ाएं और नहीं समझ में आ रहा है तो यह बार और पड़ें इसमें अमनों लोगोंने आउसोसन देखा है, एमेनु अमल देखा है, स्वांगी करण देखा है, परतरस देखा है, मुख गोईका देखिए, दधनक देखा है, सेलुलोज देखा है, पाचंतन्त निसकासन, वसाम, खागदानी, पित्ता से, करंतक, अंतरगेंड, यक्रित, चर्वरड़क, ग्रैसीका, अगना से अग, चर्वरड़क, पदाब, रोमेन, रोमिनेंड, लाल गरंती या लाल गरंती भुबोते, दीव, ग्रॉम, आपने क्या सीखा है इस सत्याया में, यह आपका पूरा निसकास है, जन्तु पोसन में पोसर्ड आवसकताओं, भोजन अंतरगेंड की विधियां, एवं सरीर म का उपयोग समलेत, आहार नाल तद सरावी गरंतियां, सर्कुरूप से मानव विपाचन, तंत का निर्मान करती है, इसमें आपका मुख गुए का, गरसी का, आमासे, छुद्रांत जिसे छोटी या बोते हैं, बेहदांद जिसे बड़ी या, जो मलासाय में समाप्त होती है, पर आता है गुदा समलेत, थेजी में, पाचकरस रावित करने, बाली मुख गरंतियां, लार गरंति, यक्रित, अगनासे, अगनासे की भीत्री एवं सुद्रांत की भीत्ति, भी पाचकरस रावित करती है, बेहने जीर्मों में गुजर गहन करने की बिदियां, बेहने पोस मुक में नी पयरं हो जाता है प्रोटीन का पाचन आमाचर में पयरं होता है यक्रित द्वारा न से रवित पित अग्णाशय से अग्णाशय के स्राव और आवसोसित होते हैं आवसोसित पदार्थ सरीर के विविन भाव को इस्थानांती करते हैं बिना पच्ची अपसेश्ट जिनका आवसोसन नहीं होता है मलकी रूमें गुदाद्वारां सरीर के बाहर निकाल दिये जाते हैं गाय मैस हिरन जैसे गाज खाने वाले जन्तु रौमन्ती रौमी नैंट कहलाते हैं विपत्तियों का अंतर गहन तीपिता से करके उन्हें निकल लेते हैं तथा रूमें में भंडारित कर लेते हैं कुछ अंतराल के बाद भोजन पुना मुक में आ जाता है और पसू दीरे-दी जोगाली कर उसे चपाते हैं अमीबा में मोजन का अतन गेहन पदाप की सायता से होता है इसका पाच्चन खाद धानी में होता है यह आपके अभ्यास के लिए कुश्चन दिये गए हैं लेकिन याद रखिए पीडियम में टेलिग्राम पर डाद दी गए हैं वहां से डाउं दूसरी बार उससे बढ़ लिए बस आपका हो गया इतना ही बहुत है यह हैं सभी कुश्चन्स तो यह था आपका दूसरा चप्टर प्राणियों में पोसन अब बात करेंगे हम तीसरे चप्टा में रेशों से बस्त तक तो चलिए वम लोग बात कर रहे थे एन सी एहियाटी कर्चा साथभी की बिग्ज्यान के बारे में तो अभीतए में लोग 2 चप्टर कहता हैं तीसरा चप्टर हमें देखना है रेशों से वस्त तक का जो सफर रहा है उसके बारे में ठीक है रेशों से वस्त तक याद रखिए इससे एक कहानी का रूप देकर पढ़िए या पर सुनिए इसमें ऐसा कोई भी सब्द नहीं मिलेगा आपको जो आपको समझ में ना है बस पढ़ना है अच्छे से पढ़ोगे एक दो बार आराम से आपको जो भी जरूरत है वो जरूरत पूरी हो जाएगी कप्छा छटवी में आपने पाधों पौधों से प्राफ्ट होने वाले कुछ रेशों फाइबरों के बारे में पढ़ा था आपने यह भी पढ़ा था कि उ उन और रेशम के रेशे जन्तूओं से प्राफ्ट होते हैं जन्तूओं से प्राफ्ट किये जाने वाले रेशों को जानताओ रेशे कहते हैं उनके रेशे फाइबर भेड अत्वा याक के बालों से प्राफ्ट किये जाते हैं रेशम के फाइबर रेशम केट के कोकूम कोस से प्राप्त होते हैं क्या आप जानते हैं कि बेड़ के शरीर में किस भाग से फाइवर मिनते हैं क्या आप जानते हैं कि इन रेसों को उन में कैसे परिवर्तित किया जाता है जिनने हैं स्वेटर गुंडने के लिए बाजा से खईते हैं क्या आपको जानकारी है कि रेसम के बाड़ियां बुनी जाए इस सद्याय में हम ऐसे कुछ पिसनों के उत्तर जानने का प्रयास करें नहीं हूँ जानता रेशे रेशे उन और रेशा सबसे थेले बात करते हैं उन की बेड़ बक्री याग और कुछ अन्य जन्तुओं से उन प्राप्त की जाती है उन प्राण करने वाले इन जन्तुओं के सरीर बालों से ढखे होती है या पर उपर बाल लिखती है क्या आप जानते हैं कि इन जन्तुओं के आवरन पर बालों की मोड़ भी परत होती है बालों के वीच अधेक मात्रा में बायू आसानी से भर जाती है वाई उसमा की कुछा लख है जैसा कि आब अध्याय चार में पड़ेगी आगे बाले इन जन्तुओं को गरम रखते हैं उन इन ब्रुवेंदार ज़ेसां से प्राप्त की जाती है क्रिया कलाप 3.1 अपने सरीर उबाहाँ और सर के बालों को छुपर अनुबा की ये क्या आपको उन में कोई अंतर लगता है कौन से बाल मौटे रोखे पितीत होते हैं कौन से मुलायम हमारी तरह भेड की रुवेदार तुच्छा पर दो पिकार के रेशे होते हैं एक दाड़ कर दो भाल के रोक पाले ओ दूषरे तुच्छा के निकट अवस्तश्थ तंतुरूपी मुलायम लाइव दाब होते हैं इस तंतुरूपी जो तंत्तुरूपी बाल होते हैं उन करती उन बनाने के यह रेशे चायन करते हैं वेड़ों की कुछ नस्लों में केबल तंतोरू मुलायन बालों जैसे तिसेस गुड़े युक्त भेड़े उत्पन्न करने के लिए जनकों के चैन की भिक्रिया वाइडात्मात पिजनन कहला हुआ हुआ बात करते हैं उन पिदान करने वाले जंदुरूं के हमारे देश के विबिन भागों में बेड़ों की अलेक नसलें याग उन उत्तिबबत और लगदात में पिछले थे हैं याग से भी आमने उन मिलती है यह आपका याग बकरी के बालों से भी उन प्राप्त की जाती है अंगोरा उन को अंगोरा नसल की बकरियों से प्राप्त किया जाता है जो जंगु और इवं कस्मीर के पहाडी चित्रो में पाए जाती है कष्मीरी भक्री की तुछ्चा कि निक्त मुलायम बाल भर होते है हुआ है कि एनसे बेतरीन सौल सौल बनाया जाती है जिसे पसमी नग शौल कहती है ये आपका अमगोरा वक्री किर देख लिचे कई लोगों को देखने को नहीं मिलेगा उन्ट के सरीर के भावों बालों का यह हो कि उन्ट के रूम में क्या जाता है कि इसे तो देखाई होगा नहीं देखाई तो देखी पे उन्ट दच्छनमीकर में पाए जाने वाले लामा और यह एल पेका से भी उन पराप्त होती है यह आपका लामा हो गया है और एल पेका उन जन्टों के चित्त करना है जिनके बालों का उपयोग उनके रूम में किया जाता है उन्हें अपनी कीम उस्तक में चपकाना है आपको नहीं चपकाते बैठ जाना है अगर आप ऐसा करते बै इसी इसी में लग जाएगा, इसलिए आपको वही concept पढ़ना है और निकल जाना है, जो आपके लिए जरूरी है, यदि आप चित पर आप नहीं करप पाई, तो इस पुस्तक में दिए गए चित्रों को देखकर उन्हें बनाने का प्रयास के लिए, अपने चित्री और देश की अन्य भासाओं में भेड, बक्री, ऊंट या किस नाप से जाने जाते हैं, उनका पता लगाने, भारत व विस्तर की मानचित लिए, मानचित पर उन्हें स्थानों को चिन्नित कीजिए, जहां वे जन्तु पाई जाते हैं, जिससे उन्ह प्राप्त होता है, उन्हें पदान कर जाता है, उनके बालों को काट करो, फिर उन्हें संसाधित करके उन्हें बनाई जाते हैं, आईए हम स्पिक्रम के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, भेड पालन और फिजिनन, यदि आप जंबू कस्मीर, हिमाचर पिदेश, उत्राकंड, अगनाचर पिदेश, सिक्क बेड साकारी होती हैं, वह घास और पत्तियां पसंद करती हैं, भेड पालने वालों, उन्हें हरे चारिक यत्रिक, दाले, मक्का, ज्वार, खली, बीज में से तेल निकाल लें, लेने के बाद बचा पदा, और खनी भी खिलाते हैं, सर्दियों में बेडों को खर के इंदर रखा जाता है, और उन्हें पत्तियां, नाज, सूखा चारा खिलाए जाता है, हमारे देश के अनेक बागों में भेडों को ओन के लिए पाला जाता है, भेडों की कुछ नसलों के नाम नीचे दिए गए, साइनि में इसमें देख लेंगे, जिनने हमारे देश में उन प्राप्त होती है। जैसा कि पहले बताया गया है कि इन बेड़ों को बढ़ात्मत प्रजिम्हन द्वारां उत्पन किया जाता है। जिन में से एक जनन जनक किसी अच्छी नसल की भेड़ होती है। जब पाली गई बेड के सरीव पर बालों की यह नहीं बिद्धी हो जाती है। तो उन प्राप्त करने के लिए उसके बालों को का किलिया जाता है। रेशों को उन में संसादित करता है। सोईटर बुन्न या तवासौल बनाने के लिए। उपयोग किये जानÉ वाली उून-ए लंबी पिक्रिया द्वारा पराप्त उथपाद होती है। निमली के चण्ड होती है। इसमें चण्डे बेड़ के बालों को तोचा कि पतली परत के साथ शरीव से उटाह लिया जाता है। या पिक्रिया उन की कटाई कहलाती है। भेड के बाल उतारने के लिए उसी पेकार की मसीन का प्यूप किया जाता है। जिसे नाई द्वारा बाल कातने के लिए प्यूप की जाती है। सामानता बालों की कर्मी के मोसम में काटा जाता है बालों को ताकि भेड बालों की स्वरक चात्मक आवराल के ना रहने पर जीवित रह सके बाल उनी रेसे पिदान करती है इनी उनी रेसों को संसाधित करके उन का दागा बनाए जाता है उन उतारने के दोरा भेड को कोई बिसे सक्ष नहीं होता है जैसा कि आप बाल काट कटार नहीं अत्वा आपके पिताजी को दाड़ी बनवाने में नहीं होता है क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है तो चाकि सबसे उचरी बाले परत अधिकांस्ता मेत कोशकाओं से बनी होती है सांथी भेड के बाल फिर से ओग जाते हैं जैसे आके होग जाते हैं यह आपकी फेड़ों की कुछ भाति nazar नसल का नाम हो गया उनकी गुडवक्ता और राज जहां पाई जाते हैं, लही नसल का नाम हो एक अच्छी गुडवक्ता की उन मिलदीज्व से या आपका राजिस्थान पंजाब में बाहि जाते हैं लाम्पूर बोसायर ये आपकी पित भुधी उन प्राफ्त होती से ये आपका उत्तर हैं स्हिमाच्छाonte पिदेश से में ठाई जाती है नाली यानली गलीचे का उन इससे प्राफ्त होता है राजिस्तान, हर्याना, पंजाब में मिलती है, बाकरवाल ये उनी सौल के लिए अच्छी गुडवर्ता की उन मिलती है से, जम्मु कस्मीर में पाई जाती है, मारवाडी, मौटी रोजुन, ये आपकी गुजरात में मिलती है बेड, पाकनवाडी, होजरी के लिए ये गुज निसले होगे, उन से प्रात, उन और जहाँ ये बेड़ें पादी जाती है, मुच्छे तोड़े, विसी पिक्रिया में दूसरा चर्ण आता है हमारा, तुच्छा सहित उतार, उतारे गए बालों को टंकियों में डालकर अच्छी तरह से दुगया जाता है, जिससे उनकी रे निकल जाते हैं, यह पिक्रम अभी मार्जन कहलाता है, आजकल अभी मार्जन मसीनों द्वारा में किया जाने लिए, देखिए, यह बेड़ की उन उतारने वाला लिख रहा है, फिर मसीनों द्वारा टंकियों में डाला जाएगा, दूसरा चर्ण क्या होगा, टंकियों में, तीसरा होगा मसीनों द्वारा अभी मार्जन और चोत्रा होगा उन का धागा में बनाया दना। रेसेव को उन में परिवर्थित करने के पिक्रम को निम्ने पिकार से पिदर्शित कर सकते। उन की कटाई, अभी मारजन छटाई, बार की चटाई, रगाई और रेलिंग, ट्रीक, बेवसाइक संकट की बात करने तो उन उत्तेव, हमारे देश में अनेग वेक्तियों के लिए, जीवको परजन का एक महत्पूर साधन है, जाने की जीवन को चलाने का एक महत्पूर साधन लेकिन छटाई करने वालों का कारे जोकें बराएं, क्योंकि कभी-कभी एंतेक्स नावजीवार्डू द्वारा संक्युमेंत हो जाते हैं, जो एक गातक रोग का कारक जिसे सौल्ट रर्ष रोग कहते हैं, किसी भी उद्ध्यों में कारीगरों द्वारा ऐसे जोकें में को पुझेला विवसायग संकट कहलाता है। इसी पिक्रिया में आपका चर्ण तीन आता है। अभी मारजन के बाद छटाई की जाती है। रॉमिल अतवार रुवेंदार बालों को कारखानों में बेंदिया जाता है। जा विविन ने गठन बाले बालों को छाटा या पितर किया जाता है। रातायप का चर्ण हो चोत्रा चर्ण। अंगले चर्ण में बालों को सुखाया जाता है। परन्तु इससे पहले बालों में से चोटे-चोटे कोमल बाग फूले हुए रहसों को चाठ दिया जाता है जो बर कहला थे हैं। यह बरवाय होते हैं कि मारे स्वेटर पर 31 हो जाता है। इसके पर पश्चात रेसों का पुनां अभी मारिजन करके उन्हें सुखा लिया जाता है। इस पेकार प्राप्त उत्पाई दागों के रूप में काते जाने के लिए उप्यक्त कून है फिर चैन्ड फायल रेसों की विभन रंगों में रगाई की जाती है बेड अतबा बकरी की सामान उने काली या प्रभूरी या अतबा सफेद होती है अंतिम चैन्ड है जो छटबा अंतिम चैन्ड को रेलिंग कहते है आप रेसों को सीधा करके शुल जाया जाता है फिर लपेटकर उसे धागा बनाया जाते है तो रेसों को कात कर फ्रीत्टर की नंद की रूम में और पे एकश्या कर छोटे रेसों को कात कर वूनी बस्तों बस्त बुन्ने में उप्यूर किया जाए बूल जो या जानने को सिखे की सर्दियों में सूधी कप्री उतना ही गरम क्यों नहीं देते हैं जितना पूनी स्वेटर अब बात करते हैं रेसं अपने सेपाटियों के साथ इस विषय पर चर्चा कीजिए कि अगर मनुस के लिए बेड़ों को पालना और फिर उन प्राप्त करने के लिए उनके बालों को उतारना उच्छे था है रेसं, शिल्क, ऐसे भी जानता है रेसं लेकीट, रेसं के फाइवरों को बनाते हैं रेसं पराप्त करने के लिए रेसं के कीटों को पालना रेसं कीट पालन या पिर सेरी कल्चर कहलाता है अपनी माता जी दादी बेंबिन ने पिकार के रेषम के रेसम को सुजी बद करना उसे पहले हम उनों रेषम प्राप्थ करने के बित्क्रम पर सहचा करें रेषम के एवन चट बारे में जानना आपर सुक्र . याद रखी हमएं इत प्रयोग साला में करने नहीं बैठ जाना है। यह आपको बढ़ना एतना जरूरी थह आपके लिए देखिए, क्या कहला है। रहेसम के रहिशिक जानता हूं रहेसिक कहते ही com रेसम के कीट रेसम के फाईबर्र को बनाती हैं۔ रेसम कराप्स करने के लिए रेसम के कीट प्रालन। पालना रेसम कीट कहलाता है या फिर सीरी कने कहलाता है। ये इतना आपके लिए ज़रूरी है। अगर जो student होते हैं उनके लिए क्रिया कलाब करना प्रयोक सारा में यह उनके लिए जरूई है तो आपको इतना point याद रखना है बस इस तरहे कि स्थान में बने रहने में सायता करता है प्रेया ग्रेजी संख्या आर्ट की रूम में अपने सिर को एक सिर से दूसरे से तक ले जाता है सिर की इस गती के समय केटरफिलर पकलेतार की रूम में प्रोटीन से बना एक पदार सरावित करता है जो कठोर होकर सूप कर रेशम का रेशा बना दे जाता है जब भी केटरपिला स्वयन को पूरी तरह से रेसम के रेसों से ढख लेता है वो पीपा बन जाता है यह आवरेंट कोकून कहलाता है कीट काईस के आंगे का विकास कोकून की भीतर होता है रेसम के रेसों का उपयो रेसम के वस्त बनने के लिए किया जाता है क्या आप कलप ना कर सकते हैं कि रेसम कमिदो रेसा इस्ठीट के तार जितना मजबूत होता है रेसम का धागा जब रेसम का ये धागा होता है रेसम कीट के कोकून सिप्राप रेसों से त्यार किया जाता है रेसम कीट अनेक किस्म की होते हैं जो एक दूसरे से काफ़ी अलग दिखाई देते हैं और उनसे प्राप्त होने वाले रेसम का धागा गठन अत्पाद रुक्षता चिखनाहट चमक आधी में भेन नहोता है अताहट तसर रेसम मुगा रेसम कोसा रेसम अनपेकार के रेसम विभिन किसमों के रेसम कीटों द्व भागदार और लचीला होता है इसे सुंदर रंगों में रंगा जा सकता है रेसम कीट पालन अत्वा रेसम कीटों का संब्दन भारत बहुत प्राचीन वेवसायद भारत का भारत वेवसायग इस तरफ पुपपो तदे रेसम का उत्पादन करता है भारत में रेसम दलने हैं और कच्छी रेसम सिद्वस्थ निर्माट, आधिकार अधिक्ता मैलाओं द्वारा ही किये जाते हैं. अपने उद्दम द्वारा भी राष्ट की अधिवस्था में उद्दान दीती हैं. रेसम उत्पादर में कीन, विस्व में पहले स्थान पर है, भारत में मुख रेसम में उत्पादक को उत्पादक देशों में गिना जाते हैं, लेकिन चीन आपका पहले स्थान पर है, देखिए, यह आपकी रेसम कीट, नर्व, रेसम कीट, यह आपका मदा है, सहतूत की बक्त पर अंडे देते हैं पर रहसम कीट बनते हैं पर कोकून इस तरह कोकून में विकासिल कीट यह आपकी रहसम कीट का जीवन चक करिया कलाब 3.5 विभिन पिकार के रहसमी बस्तों के टुपले एकत्यत किजिए उन्हें अपने इसकेश वुस्तका में चिपकाईए आपको यह दर कीट송 के तफ़ाल रेसम जिसे सहतूर रेसम टसर रेसम अईरी रेसम मूवगा रेसम आधी की परिचान कीजिए रेसम के कटित करने का प्रयास किए जिनके कैटरपिलर पिभ्यन पिकार के रेषम केदान करते हैं किंतेम रेषे संसलेसी देड़े से सुथध रिसम का एक दावे लिए इन दावों को सावधानी जलाईए पूर्वक जलाईए कि आपको उन्द के जलते समय उत्पन गंद में कोई महसूस होता है अफसावद्धानी से उन्द के एक धावे को जलाईए इससे जलने की गंद किंतिम रेसम के जलने जैसी होती है अतबा सुद्ध रेसम जैसी क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों यह जानने के लिए रेसम के कीट जीवन चक को कोकून अवस्ता का भाती हैं करने का प्रयास की अब बात करते हैं कोकून से रेसम तक रेसम प्राप्ट करने के लिए रेसम कीटों को पाला जाता है उण के कोकू कुणोंapore को इकत्तित करके रेसं फाइबर प्राप कि जाते हैं रेसं कीट पालन और सांड कीट देख बार मैं सहगडों अंडे देते हैं अंडों को सावधानी से कपनों की पट्तिव हो अत्वा काज़य पर संगेत करके रेसं कीट पाल को को बेंचा जाता है यह बालक किसान अंडों को स्वास्त का रिष्थितियों पुछे ताफ इवं आधिता की अनपूल रिष्थितियों में तकते हैं अंडों को उपे ताफ तक गर्म रखा जाता है जिसे अंडों से लावा निकल जाए अब यह तब किया जाता है जब सहतूर क के वैच्चों में नई बत्तिय आती है लावा को जो कैपर पिलर अधवा रेसम के कीट कहए लांक देन रात खातें रख लेक्म पर आमाप में काकी बड़ी लावा को सहतुर की तारीक कटिय पतियों के साथ बास्य प्रे में रखाता हुँ केटर्पिलर खाना बंद कर देते हैं और कोण बनाने के लिए विवास के बाने चोटे-चोटे कच्छों में चले जाते हैं इसके लिए ट्रे में चोटी रह या टहनिया रखती जाते हैं जिनके कोखोन जुड़ जाते हैं केटर्पिलर अत्वा रेसम केट कोकुन बना तेन जैसे भी तर पीवपा विक्सित होजा है लेसम का संसाधन की for कीट में विक्सित होने से बेले और की पानी में वाल जाते है या पिर भाब में रखा जाते है इस प्रक्रम में रेसम के फाइबर पित्ग हो जाती है रेसम के रूम में ओप्यों के लिए कोकून में से रेसम के निकालने के पश्चा उनसे धागे बनाने की पिक्तिरिया रेसम के रेलिंग कह जाती है ज़दे लिए पेसे इस मसीन से में की जाती है जो कोकून में से फाइबर या रेसम को निकालती है रहसं में कंहीं की नहीं दागें सभस्त बुनाई कुण hasn't graduated जर संभवता है एक पराचिंचिनी sis किन वंधी दंती किन सलονराच वंग टीन है 3 समराची सी लोग परिय खिय से अपने वगीची में वुने वाले सधीट के वेक्चों कि पत्तियों कि छती गेस्थ होने का करण पता लगाने के लिए कहा था। संबरागी ने पाया कि सफेद किंतिम सेथू कि पत्तियों को खा रहते। उन्होंने यह भी देखा कि किंतिम किर्मी अपने एदगे चमाकदार कोकून बुन लेते थे। सेख से यह कोकून उनके चाय की प्याली में गरिया और कोकून मैंसे नाजुक द्रागों का गुच्छा पिथक हो गया। रहसम उद्देव चीन में आरब हुआ और सेट्रों वरसों तक इसे कड़ी पहरेदारी में गुपत रखा गया। बाद में यात्रियों ब्यापारियों प्रेक्सम को अंदर देशों में फिचलिक किया। जिस मार्क से उन्होंने यात्री यात्रा की थी उसे आज हम लोग सिल्क रूट भी कहते हैं। इसमें प्रमुक सब्दों की परिवासा देखिए कोकून, कार्तिनून, रेलिंग, अभी मार्जन, रेसम कीट पाल, पून कट रेसम की केटर्पिलर संसान, याद रखिए हम लोग अध्याय पूरा कतम कर लेते हैं और एक कुछ सब्दी दीजे जाते हैं, अगर इनकी परिवास आपको समझ में नहीं आए, तो खिर्प्या करके आप लोग एक बार और लेक्ट्चर को पढ़ ले, अगर आपको समझ में किया जाता है, तो छोड़ें, बस कंप्लेट हो गया, इसमें क्या सीखा है, इसमें एक अच्छी बात हो रहे है, क्योंकि इसका जो भी सार भूता है, नीचे दुबारा लिख दिया जाते है, आपने इस अध्याय में सीखा है कि रेसम कीटों से रेसम, तथा बेड़ वक्री एवं याक से उन्ट प्राप्त की जाती है, अतहा रिसम उन्ट जानता हो रेसे हैं, उन्ट लावा, लामा और अलपेका के बालों को भी उन्ट प्राप्त करने के लिए संसाधिक किया जाता है, बारत में अधिकतर बेड़ों को उन्ट कराप्त करने के लिए पाला जाता है, बेड के सरी से बालों को उतार कर, पहले अभी मार्यन बच्छटाई की जाती है, फिर सुखाने के लिए उन्हें कात कर, उन से उन की प्राप्ती की जाती है, अपने गीवन चक मेरेसम की, रेसम के जीवों की कताई करके कोईवर बनाते हैं, रेसम फाइबर प्रोटीन से बने ह को कुनों से रेसं के रेसं की वीठीरेशों के व Kṛṣṇa कर और उनका संसाधन किया जाता है और पर रेसं का धागा बनाए जाता है इस प्यक्र्म को ट्रेमिंग कहते हैं得 झार हिर्फ रेसं के भिनतीक भेच्ब सुझ ए आपके अब्दों के पर लिए कुछ कुछ्ष्टन क्लिक दिए अपने पास एक बारुस से भी पढ़ लोगी आप लोग तो आराम से समझ में आ जाएगा आपको जो भी कॉंसर्ट क्लियर करना है हो जाएंगे आपके तो चलिए यह था आपका तीसरा चप्टर चोत्री चप्टर में हम लोग बात करेंगे आपके खितम कर चुक है इस लेक्चर में बात करेंगे हम लोग पूसमा के बारे में ठीक है उस्मा, अध्या तीन में आप पढ़ चुके हैं कि उनी बस्त जानताओ रेसों से बनाए जाते हैं आप यह भी जानते हैं कि इस सूती बस्त पादप रेसों से बनाए जाते हैं हम सीथकाल में उनी बस्त पहनते हैं जो हमें गरम रखते हैं जब मौसम गरम होता है तो हम हलके रंग, रंग के सूती बस्त पहनना पसंद करते हैं, यह हमें ठंडा का अनभाव कराते हैं, आप यह जानने के लिए अवस्ति उस्सक होंगे, कि किसी विशेश रितू के लिए विशेश प्रकार के बस्ती क्यों पर उत्त होते हैं, सीद काल में आप घर के ठंड अंदर ठंड का अनभाव करते हैं, यदि आप बाहर धूम में आ जाएं, तो गरमी का अनभाव करते हैं, ग्रेसम काल में तो आप घर के अंदर भी गरमी का अनभाव करते हैं, हम यह कैसे व्याद करते हैं, कि कोई वस्तु गरम है अध्वा ठंड हम क्यासी पता लगाते हैं कि कोई वऊस्थू कतनी गरब अत्वा कितनी ठंडी है, इस अध्याए में हम इस पैकार के जोगी आपके पिसनों में उनके आंसर जानने का प्रयाज करेंगे, गरम अत्वा ठंड, गरम तथा ठंड, अपने द्यनक जीबन में हम अनेग वऊस्थू बस्तुों की सूची दे गए इस सूची में कुछ और नाम जोड़ना है इस बस्तुों की अपेखचा आदिक घरम होती हिए जबकि कुछ बस्तु मैं कि रुख्त कंभी थैंक है हम कैसे ग्याद करते हैं कि कुई वस्तु दूसरी रस तुपया प्याद हमें इस का पर ऐस पर सब्सकर्ला लंगते दो प्रमिंडियल कर अइस्वält करते हैं सब्सक्रमाघी है अचने है अप हमाईएं कफ़ जंडी और पर फैНе ठंडा हुआ चाय के प्याले में जो डूबी रहेगी चमच वो गरम होगी जाता आपको परामाज दिया जाता है कि बहुत तरह गरम बस्तुमें को नाचुने मौंबत्ती की जवाला अध्वाइश्टों को छूते समय सतक रहे तीन बात्रों में पानी कानभव करना तीन बात क ठंडा पानी मग बी में गरम पानी कुछ ठंडा कुछ पानी मिलाकर मग सी में ला लिए अब अपने वाएं यानि कि वाम हाथ को मग ए में दाहने हाथ दच्चन हाथ को मग बी में और दोनों हाथों को दो से तीन मिनिट तक मगों में डूबे रहने दिए अब दोनों हातों को एक साथ मर्पसी में दोगें, क्या दोनों हातों में कि रिजसान वह उतर है, याद रखिए, जाना गरम पानी लेकर मत बेढ़िए यह पर पता चलागी, हाथ जल गए है, ठीचे, बूजों की उल्चन यह दरसाती है, कि ए अनिश्चे करने के लिए कोई बस्तु गरम यह यातन है, हम अपने इंद्रिये इस पर सिंद्रिये पर विश्वास नहीं कर सकते हैं, या हमें कभी भी दोखा दे सकते हैं, तब हम यह किसी पता ब्याद कर सकते हैं कि कोई बस्तु बस्तों में कितनी गरम है, किसी बस्तु की ऊष्ण का गरमी की पिस्वसि के लिए नहीं कि ताव का मापन आपका थर्मामीटर से होता है इतनी शारी कहानी गड़ी गई थी सर्फ इस परिभासा तक लाने के लिए ताव मापन क्या आपने कोई ताव मापी देखा है याद कीजिए जब कभी आप आपके परिवार में किसी बुख को बुखार आता है तो टेंपरेचर ताव को थर्मामीटर ताव मापी से मापा जाते हैं जिस ताव मापी से हम अपने सरीर को किताब को मापते हैं उसे डॉक् अध्यान पूदवा पिचण कीजिए यदि आपके पास थर्मामीटर नहीं तो अपने मित्थ के साथ समलिक हो जाएगे डॉक्टर की थर्मामीटर चित दर्सायन साइच चित बनाना यह हैं आपका डॉक्टरी थर्मामीटर, डॉक्टरी थर्मामीटर में एक लंबी बारी तथा यह एक सामान ज्यास की काज की नली होती है, इसके एक सरे पर एक बल्व होता है, बल्व में पारा वरा होता है, बल्व के बाहर नदी के बारे, नली के बाहर पारे की एक पतली चम आपको दिखाई ना देतों, थर्मामीटर को थोड़ा सा घुमाई जब तक कि आपको उसकी धारी दिखाई ना देने लिए थर्मामीटर को आपको तब कम माप करम, इसकेल दी दिखाई देतों, वह फेव किये जाने बाले माप करम, Celsius scale जिसे degree Celsius दोरा दर साते, degree Celsius दोरा, इसे ही हम लोग Celsius degree कहते हैं वो जो दो विधा में है, चित 4.2 में दर साये, दो माक करोमों में से, वो एक किसे पढ़ दे, पहेली ने उसे बताया कि बहुत में हमने Celsius स्कल को अपनाएं और हमें किसी इसी scale का प्रयोग करना चलिए दोसरा माक करोम आपका Fahrenheit स्कल याने की degree F है, जिसका परिशा 94 से 108 degree तक है, इसे पहले प्रयोग किया दाता है डॉक्टरी थर्मामीटर में हमें 35 degree Celsius से 42 degree Celsius तक के ताप ही माप सकते हैं, थर्मामीटर से ताप मापना, आईए हम सीख्यां की थर्मामीटर को कैसे पढ़ा आ जाता है, सबसे पहले इसके किनी दो क्रमागत, एक के बाद एक बड़े चिन्नों द्वारां नेरोपित ताप के अंतर को नोट कीजे, इन दोनों चिन्नों के भी भागों की संक्या छोटे चिन्नों द्वारां तरसाई है, को नोट कीजे, माली जीए कि दो बड़े चिन्नों के बीच एक डिगरी का अंतर है, तथा इंचन्नों के भी बाच भाग हैं, तब एक छोटे बाग का नमान, 1.5 डिगरी सेल्चेस, अर्था 0.2 डिगरी सेल्चेस होगा, उफ्यव करने से पहले थर्मामीटर पच्ची पेडार धोली है, धोने के लिए किसी पूति, प्रोधी, गोल का उप्यों करना सुनिश्चित करता है, रहता है, अब इससे अपने हाथ में कसकर पकड़िए, कुछ जटके दीजे, जटके देने से पारी कतल नीचे आ जाए, सुनिश्चित कीजे कि अब 35 डिगरी सेल्चियस से नीचे आ गया है, अब थर्मामीटर के बलब को अपन सेल्चियस के साथ बेट करना चाहिए, मैं उने बताया था ने, कि साइन्स अगर हम लोग कक्छा 10 वी तर की पढ़ते रहे, तो डॉक्टर तो बना देगा, मुझे ऐसा नभग हो रहा है, क्योंकि कक्छा 6 वी और कक्छा 7 वी की अवी तर जो भी हम लोगा है, सब्जेक्ट क बिस चेप्टर कतम करें, उसमें आधे डॉक्टर तो बनने की उमीद होई ही गई होगी, आपके, आपने अपने सरी के का तामान नोट किया है, मानो सरी का सामान तामान, 27 बिगरी सेल्शियस है, द्यान दीजिए कि अताप को इसके मातरक के साथ प्यक्त किया गया है, डॉक्टरी थर्मामीटर की सायता से, अपने कुछ मित्रों कम से कम दस के सरी का तामान, 27 बिगरी सेल्शियस है, यह आवसक नहीं है कि प्यक्त का सामान ताप, 27 बिगरी सेल्शियस हो, यह कुछ अधिक अतवर कुछ कम हो सकता है, बास्ता में जिसे हम सामान ताप, नॉर्म टेंपरेचर कहते हैं, वस्वप से बैठती हैं कि विसार सम्भू के शरीर का तामान होता है, जो हम लोग जिसे नॉर्मल टेंपरेचर कहते हैं या ताप, वो कई लोगों के सम्भू के तामान को ज्याद करकर एक नॉर्मल मतलब और तामान को याद करकर एक नॉर्मल मतलब दोना चाहिए दोने के लिए किसी पूर्ती रोती है एंटिसेप्टिक घोल का उपयोग अच्छा रहता है सुनेश्चित कीजिए कि उपयोग से पहले पारे का अकल 35 फिगरी से नीचे थर्मामीटर को पढ़ते समय पारे कतल देशती देखा किसी इन में होना चाहिए थर्मामीटर का साथानी पूर्वक उपयोग कीजिए किसी कठोर बस्तु से टकराने पर तूट सकता है थर्मामीटर को उपयोग करते समय से बल्व से नीचे नहीं पकड़ना चाहिए देखी यहां कितनी अच्छी बात देखी भी है थर्मामीटर को भ्योग करने से पहरे दोई है और उसके बाद भी क्योंकि पता है कई डॉक्टर होते हैं जो बाल काटते हैं वो एक ही इंजेक्शन कई योगों में लगा देते हैं उसकी सुई भी नहीं बदनते हैं पता निक्यासे इसी तरह कई नाई होते हैं जो बाल काटने वो एक ही बिलट से कई रोगों भी बाल काट देते हैं चेतावनी, डॉक्टरी थर्मामीटर को प्योग मानोसरीर का ताब मापने को छोड़ कर किसी अन्यवस्तू का माप ताब मापने के लिए कभी मत किजिए, थर्मामीटर को दूद तथा आग के पास रखने से बचाईए, ऐसा करने से या तूट सकता है, डॉक्टरी थर्मामीटर को किवल मानोसरीर का ताब मापने के लिए डिजाइन किया गया, मानोसरीर का ताब मान सामान 25 डिगरी से कम, और 42 डिगरी से अधिक नहीं होना चाहिए, यही कारणे इस थर्मामीटर का परिशाय 35 डिगरी से 42 डिगरी से अधिक नहीं होना चाहिए, इसके लिए अन्ज ताभ मापी काम में लाग देए। आपका प्रियोक शाला ताभ मापी. आपकी अध्यापकः साम ताभ मापी को आपको दिखाएं, इस द्यान से देखिए कि इसमें मापे जाने माले अधिकत्तम निउन्तम ताप को नोट किए। फ्रयोक साला ताब मापी कपरी से फ्रया 10 डिगरी से 110 डिगरी सेल्सियस होता है जैसे आपने डॉक्टरी थर्मामीटर में किया था ठीक उसी पेकाल इस ताब मापी के भी किसी सबसे छोटे बार द्वार दर्साए जाने बाले ताब का मान ग्याद की बिए ताब मापी द्वार दर्साए गए ताब को ठीक ठीक पढ़ने के लिए आपको ताब की इसमान की आवस्ता होगी विविन प्रयोजनों के लिए विविन बेकाल के ताब मापी उप्योग किया ज़ते हैं मौसम की रिपोर्ट में दिये गए अधिकतम तता नियुनतम ताब के जानकारी देने के लिए अधिकतम नियुनतम ताब मापी खव्योग होते हैं यह आपका फ्रयोग साला ताब मापी देख लिए कि फिरयोक सालाद तामाफी द्वाराँ जल का तामाफ इस तरह मापा जाता है किसी बीकर अथवा मक्मे नल का थोड़ा सा जल दिये तामाफी को जल में इस पेकाप डुबए ये कि उसका बल तो जल में डूबा डूबा राड़े लेकिन वह बरतर की तली अत्वा दीबारों को इस पस ना करें। ताब मापी की जल में उड़द्वादर रखते हुए इसमें पारे के जल की गती को देखें। तब तक कितिक्चा कीजिए जब तक की नली में पारे का तल इस थे ना हो जाए। तாब मापी का पाठकान को नोट किजे यह इस समय का जल का ताब माण होगा. करेंट का ताब माण होगा उस समय का. कट्चा में विभिन ने विद्ध्यारती हैं द्वारां, मापे गए जल के ताब की तुलना कीजे, क्या इन मापों में कुछ बहनेता हैं, संभाव कारणों पर चल्चा कर सकते हैं फ्रेवट साला में ताब मापी का उप्योग खरते समय डॉक्टरी थर्मामीटर पाठ कांग लेते समय बर्ती जाने बाली विविन सावधानियों के अत्रिक निम्लिकित सावधानी बर्ती नी चाहिए ताब मापी को उर्द्वादर रखना चाहिए तिर्चानी ताब मापी का बलब चानों से उस पदार से घरा होना चाहिए जिसका ताव मापना है, बलब बरतन में दीवारों से नहीं छूना चालिए, किसी बीकर या मग में थोड़ा गरम लीजे, गरम पानी लीजे, ताव मापी के बलकुर जल में डोगोजे, पारे के तल के इस्थे होने तक कि देख्चा कीजे, जब ताव जब पारे का जल इस्थ जानपूर्वक देखिए कि अब क्या होता है, कि आप देखते हैं कि जैसे ही ताव मापी को जल से बहाँ निकालते हैं, पारे का जल गिरने रगता है, इसका अर्थ है कि किसी पिरियोक साला ताव मापी द्वारा, ताव का पार्ट क्यांग तभी नोट करना चाहिए, जब उसका बल जल या फिर बस्तु उस बस्तु में रखा जिसका दामान मापना है, याद रही कि अपने सरी का ताव मापने के समय आपको पार्ट कांग नोट करने के लिए थर्मामीटर को मुल से बाहर है, निकालना पड़ता है, कि तब आप प्रयोक साला ताव मापी को अपने डॉक्टरी थर्मामीटर को मुल से काल लेने पर पारी कतल नीचे या उपर क्यों नहीं जाता है, किसी डॉक्टरी थर्मामीटर के प्रेसे पिक्चन कीजे, क्या आप बल के पास कोई बिभंग किंक देखते हैं, यह आपका डॉक्टरी थर्मामीटर में एक बिभंग, पाराख एक विसाख पदात है। यदि तार्मा पी टूट जाए तो इसका निप्टान अतियन्त कठेन है। आजकल अनकी ये तार्माद डिजिटल थर्मामेटर उपलब है। जिसमें पारे का उप्यों नहीं होता है। इस तरह से। घर्षाका सम्भाव कर्षिप्ट करें है। जब बत्तन को जवाला पर रखतें हैं तो तपत होğu जाते है। इसका कारान है कि उपोच्वाला से परतु के ओर जाती है। जब बत्तन को जवाला से हटा लेते हैं तो यह दीरे दीरे ठंडा हो जाते हैं या ठंडा क्यों हो जाते हैं उसमा परिवेश की ओर इस्थानांतित हो जाते हैं इस पेकार हम आप समझ सकते हैं कि दूनों इस्तितियों में उजा गरम बस्तू से ठंडी बस्तू की ओर प्रभावित होती हैं बास्तो में हुजा सदेव गरम बस्तु से अपेक चक्रम अपेक चक्र जो ठंडी बस्तु होती है उसकी ओर प्रभावित होती है देखिए यह चोड़ी से सब्द की परिवासा बताने के लिए लंभी चौड़ी एक कहानी गड़ी गई है वह इनी कहानियों पर आपको पोकस द जैसी किसी धातू की एक चड़ अधव चक्ति पट्टी लिए चड़ पर मॉम के छोटे-छोटे टुकड़े चिपकाई है एक टुकड़े लगवक समान दूरियों पर होने चाहिए चड़ के एक सरे को प्रयोकसाला इस्टेंड पर कसी यदि आपको इस्टेंड ना मिले तो आप चड़ के एक सरे को इंट के बीच में रखकर दवा कर रख सकते हैं अब चड़ के दूसरे सरे को गरम कीजिए द्यान पूरवक देखिए इस तरह बॉम के टुकड़े कब क्या होता है क्या ये टुकड़े गिरना आरम कर देते हैं कौन सा टुकड़ा सबसे पहले गिरत फेसे थंडे सरेकी इस्थानांतरित होती है। चालं कहलाता है। ठोषो में उसमा प्रयाँ चालं के प्रतरम दौरा इस्थानांतरित होती है। क्या सभी पदार्थ में उस्मा का चालन्ज आसानी से होता है। आपने अवस्य देखा हुगा कि खाना पकाने के लिए उपयों किया जाने बाले दहतू के बर्तन में पिलास्टिक या फिर लकडी की हत्ती लगी होती है। क्या आप किसी तत्व बर्तन को हाथी से पकड़ कर बिना हाथ जलाए उठा सकते हैं। विल्कुल नहीं। अगर पिलास्टिक या लकडी का उसमें हत्ती ना लगी हो तो हम लोग जल जाएंगे। किसी छोटे बर्तन या बीकर में गरम पानी लीजिए। कुछ बस्तुएं जैसे इस पात इस्टील की चमज, पिलास्टिक का इसकेल, पैंसिल था बिवाजनी एकतित के जिए। इन तब ही बस्तुओं के एक सरे को गरम पानी में डोग होई है। कुछ देर पितीक चाग किवा पर्षार दूसरे सरे चाओ चूके देजिए। अन्हें लोग उस्मा का चालक कहते हैं। जो पदार अपने में से उस्मा को आसानी से जाने देते हैं। उसे चालक कहते हैं। जैसे प्लात्तिक लगड़ी आके ऊस्मा के कुचालक है। कुचालकों को ऊस्मारोदी भी कहते हुआ। जल अप्पाबाईू ऊस्मा के कुचालक है। तब इन पतार तुम्हें उस्मा enjoys्ठाननतिंट कैसे हुठते है। आईए पता लगाए। गोल पेंदे का फिलास केजिए यदि फिलास को उपलब्द ना हो तो बीकल लिया जल सकता है इसे जल से दो तेहाई भरिए इसको किसी तिपाई पर रख किजिए अधबा फिलास को रखने का कोई इससा प्रबंद किजिए जिससे कि आप इसके नीचे एक मौंबत्ती रखकर इसे गरम कर सके फिलास में जल की इस्तिर होने की पितिक्चा किजिए एक इश्ट्रा की सायता से फिलास के पेंदे पर पॉटिसियम पर मेंगनेंट काई किस्टल दीरे ते रखिए अब किस्टल के ठीक नीचे मौंबत्ती जला कर जल को गरम दिए अपने पेक्षणों को न का जल गरम हो जाते हैं गरम जल उपर उठता है इस गरम जल के आसपास थंदा जल उसका इस्तान ले जाता है जो जल आपका गरम हो जाते हैं वो अपने इस्तान से हट जाता है उसके इस्तान पर आपका थंदा जल आ जाता है इसी तरह गरम होता है फिर यही जल भी गरम होकर उपर उठता है और आसपास के जल फिर इसके इस्थान तर आ जाते हैं यह पिक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि सारा जल गरम ना हो जाए उस्मा इस्थान आंतरन किस बिदी को अम लोग संभण कहते हैं इस तरह से बायू से उस्मा का इस्थान आंतरन किस पिकार होता है दुहा किस दिसा में जाता है उस्मा सरवत के पास बायू गरम होकर उपर उठती है इस पिकार यह बायू भी गरम हो जाती है और यह पिक्रिया चलती रहती है एक मौम्मत्ती जलाई हैं अपने एक हाथ को ज्वाला के ऊपर तब दूसरे हाथ को ज्वाला के फार्स में रखें क्या आपके दोहान्रों हाथ समान गर्मी कानवाउ करते हैं यदि नहीं तो कौन सा हाथ अधिक गरम अनवाउ करता है ऐसा क्यों बिल्कुल उपर मत रख लिजिए पर करीं जला बैठो बायू में उस्मा का इस्थाना अंत्रा सावधान रहें कि अपने हाथों को ज्वाला से सुरक्ष दूरी पर तखिए जिस्से की भी जले नहीं द्यान दिजिए कि उपर की वह बायू का संभन द्वारा गरम होती है इसलिए ज्वाला से उपर कहां गर्मी का उनवाउ करता है तदा पी पार्ट की बायू संभन द्वारा गरम नहीं उपाती है इसलिए बायू लोग के उपर बायू जैसी गरम नहीं लगती है तकिये छित्रों में पहने वाले लोग एक मनोरण्यक परीगटना का हुआ बढ़ते हैं दिन के समय स्थल धर्ती या थल जलकी अबेक्चा सीख गरम होती है इस्थल के उपर की बायू गरम होकर उपर उठती है इस खार स्थान लेने के लिए समुद्र की ओर से ठंडी बायू इस्थल की ओर बैती है चक्र को पूरा करने के लिए इस्थल की ओर से गरम बायू समुद्र की ओर बैती है वो समुद्र की ओर से आने वाली बायू को हम लोग समुद्री समीर कहते हैं क्या गयते हैं समुद्री समीर यह हम लोग जोगरफी में अच्छी से पड़ेगी ठीक है बहुत की समुद्री समीर की ठंडी बायू का लाप उठाने के लिए तटी ये चित्रों में कि भावनों में खेड़कियां समुद्र की वह बना जाते हैं राती में अपिक्रम ठीक विफ्रीत हो जाता है समुद्र का जल इस्थल की अपिक्षत धीरे धीमी गती से ठंडा होता है इसलिए इस्थल की वह ठंडी बायू समुद्र की वह चंदी है इसे आप लोग ठल समीर कहते हैं ये आपका समुद्री समीर हो गया देखिए ये आपका इस्थली समीर ठंडा इस तरह से पिक्रम चलता रहता है सम्मुद्य समीर तरह थल समीर जब हम धूम में खड़े होते हैं तो हम गर्माहट अनभाव करते हैं सूर से हमें तक उसमा कैसी पहुंचती है या चालन अग्वा सम्माहन द्वारा हम तक नहीं पहुंच सकती है क्योंकि इन दोनों पिक्रम में उसमा इस्थानांतरन के लिए माध्यम आवस्था के जोकि विद्वी तता सूर के भी अधिकांस इस्थान में कोई इस्थान जैसे बायू नहीं है अता सूर से हम तक उस्मा एक अन्न पिक्रम द्वारा आती है जिसे हम लोग विक्रन कहते हैं विक्रन द्वारा उस्मा के इस्थानांतर में किसी मध्यम जैसे बायू अतबा जल किया हो सकता नहीं होती मात्यम बित्मान czasu य ना हो विक्रन द्वारा उस्भा का इस्थानांत्रन HO सकता है जब हम किसी टापक हीटर के साहरे बैठते हैं तो हमें इसे पिक्रम द्वारा उस्भा स्थाना गते हैं ज्वाला से एटाकर रखा कोई ग्रम बर्तन, ठंडा होते समय अपनी, कुछ उस्मा को विक्रन द्वारा ही परिवेश को इस थनांत्रित करता है, हमारे सरी, हमारा जो सरी है, विक्रन द्वारा ही परिवेश को उस्मा देता है, तथा उससे उस्मा गहन करता है, सभी गरब पि हो जाता है तथा कुछ बार परागत हो जाता है उस्मा के आउसोसित भाग को के कारण बस्तू कताब मान बढ़ जाता है दुरूम में बाहर जाते समय आपको छाते का उपयों करने का परामर्स क्यों दिया जाता है इसलिए इसलियों तथा गर्वियों में हमारे पहनने के बस् प्रास्तों को बरीता देते हैं सद्धियों में हम गहरे रंग कपड़े पहलना पसंद करते हैं ऐसा किम आईए इसका भी पता लगाते हैं टिन के एक जैसे दो डिपड़े लेगे इनुए से एक के बाहरी पेश्ट को काला दूसरे को बाहरी पेश्ट को सफेद प्रेंट कियें दोनों डिपड़ पों में बरावर मात भरते हैं जल भरी ये तथा उन्हें दो फखं़े के समय लगभग एक गंटे के लिए दूम में रख दीजेह दुनों डिपड़े भरे जल को किताब मात लियूए क्या आप दोनों किताब में कुछ अंतर पाते हैं किस डिब्बे में जलादी गरम होगा कि अबस जल को चूकर यह आप दोनों किताफ का अंतर कर सकते हैं तो इसका तामन कम होगा इसका अधिर किसका यह आपका ठंड में यानि कि कम होगा इसका सौभी क्योंकि बचाता है अंदर कमी जाने लिए यह आपका गर्मी को अंदर जाने लिए किरिया कला टेंड 4.10 में उपयों किये गए दोनों टिप्पों में लिए इन दोनों में समान मात्रा में समान ताप लगवक्त साथ डिगडी सेल्सियस का गर्म जलवरी दोनों टप्पों को किसी कमरे में अत्वाद छाया में रखिए 10 से 15 मिनिट को बशार किते एक डिगबे क का जल करता क्या दोनों टिप्पों में जल करता समान से कम है क्या आप इन किरिया कलापों से याद आप इसकार निकाल सकते हैं कि गरिमियों में सफेद याल के रंग के बस्त सर्दियों में गहरे रंग का बस्त पहनना अधिक आरामदार क्यों होता है गहरे रंग के में सुखत लगता हलके रंग के कपड़े उसमिये विक्रण के अधिकास भाग को परावर्थित कर देते हैं इसलिए गर्मियों में हमें हलके रंग के बस अधिक आराम दे होते हैं हम अपने घरों को ठंडा या गरम करने के लिए खुलया प्रिया लगडिक कैसी इनन अत्वा इद्धुत का उप्यों करते हैं क्या ऐसे भावन बनाना संभाव है जिन पर बाहर की गर्मी या सर्दी का कोई प्रभाव ना पड़े भावन की बाहरी दिवार्व कोई दी ऐसा बनाया है कि उसके बीच में बायू की एक परद बंद हो जाए तो ऐसा संभाव किया जा सकता ऐसा करने की एक विद्धी है कि भावन निर्माद में खोकली इंटों का उप्यों किया जाए जो कि आजकल उप्लब दी है सर्दियों में उनी वस्त हमें उन में बनाए रखते हैं, सर्दियों में हम उनी वस्त बेहनते हैं, उन उस्मा रोधी होती है, इसके अतरिक्ट उन के रिष्णों के बीच हमें बायू कसी ट्रेव होती है, यह बायू हमें हमारे सरी की उस्मा को ठंडे परीवेस की और प्रतले कंबलों में से किसी एक का चुनाव करके ऊपर करने की चूट है तो आपको इनमें से किसे चुनने और क्या याद रखिए, दौनों कंबल की बीच में बायू की परत बिंदमान है तो इसमें आप लोगों क्या देखें मापी देखा है, थर्मामीटर देखा है, अंकी ये ताम मापी देखा है, पोती रोधी देखा है, ठीक है, बस इनी सब्दों की हमारे लिए परिवासा जरूरी है, और जो क्रिया कलाब दिये गए हैं, वो बस पढ़के निकल जाना है एक बाद, आपने क्या सीखाये सब्द्य वह एक्ति हैं, जैसे थाप मापाजाते हैं, डोक्टर धि-enne thermometer का उप्योग, सरील पर ताप मापने के लिए किया जाता है, इस thermometer का परिशय पेनथी ही दिगरी से लिईन 42 degree Celsius होता है अन पेवजनाओं के लिए हम प्रयोक साला तामापी का उप्यों करते हैं इन तामापी को परशाई प्रयाद 10 degree Celsius से आपका 110 degree Celsius होता है मानवसरी का सामान तामान 37 और वस्तु से दूसरी वत्तु में होस्मा तीन पिक्रमों द्वारा स्थाना नांत्रेत हो सकती है चालन संभन और विक्रहन ब्राप के लिए किसी माध्यां की आवस्त्ता नहीं होती है जो पदार्थ अपने से होकर उस्मा को आसानी से प्रभावित या जाने देते हैं, उसे हम लोग उस्मा का चालत करेते हैं गहरे रंग की बस्तुएं, हलके रंग की बस्तुओं की अबेक्षा, उसमे बिख्णाओं की अच्छी आउसोसक होती है यही कारण है कि हम गर्मीयों में हलके रंग के बस्तुओं में अधिक आराम का अणफावप चत्पितुओं सर्दीयों में उनी बस्त हमें गरम रखते हैं इसका कारण है कि उन उसमा hardcup यह इसके रेतों की भी बायोट फसी होती है कि यह आपके अभ्यास के लिए कुश्यास दिए लगा ले ना और पीडिया डाल दी गई है वहां से डाउलोड करकी लगा दे रही लिए आपका जो टेलिगराम चनल है उस पर डाल दी गई है मुझे खुछ समझ में नहीं आता है कि इसमें सब्ज में जो भी आपका अध्याय होती है इसमें समझाया गया क्योंकि हर सब्द आपका इतना नॉर्मल लिखा गया है कि आप लोग एक दूबार पढ़ेंगी आराम से अध्याय पांच में देखेंगे अमल चारक और लवड की बारे में नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे हैंजी यह आटी कक्छा साथभी की विख्यान की बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग चार चेप्टरा के खतम कर चुके हैं यह आपका पांच और सिर्के जैसे अनेक पदारतों को का उव्योग करते हैं क्या इन सब का स्वाद एक समान होता है साथे ही जो 5.1 में सोची बद किये गए खुछ खाद पदारतों के स्वाद पर दियान दें यदि आपने इन में से किसी भी पदारत का स्वाद नहीं चका वो तो उसे चकिए वफएडामों की साथनी में लिखिए नेवू का खटा होता है संत्रे का मीठा और खटा दोनों होता है नमकाप का कड़वा हो गया सक्कर मीठा हो गया इसी तरह से किसी भी वस्तु को तब तक मत चकिए जब तक की ऐसा करने के लिए आप से कहा ना जाए मैंने क्या बोला था कि इन किताबों को पढ़कर आप अच्छा इंसान तो बनी जाएंगे क्योंकि बहुत अच्छे से समझाए गया हर चीज़ आप देखेंगे कि इन में से कुछ पढ़कों का स्वाथ खटा कुछ का कड़वा कुछ का मीठा और कुछ का नमकीन स्वाथ होता है बात करते हैं हम लोग अम्ल और च्छारक अम्ल और च्छारक के बादी कह दही निवू का रस संत्रे का रस सरके का स्वाथ खट ता होता है इन पदार्तों का स्वाथ खटा इसलिए होता है क्योंकि इसमें अम्ल और इनकी रख में अमल होता है, एसे पडार्तों की रशायनिक प्रक्विति अमलिय होती है, एसे अप्ड की उत्पति अपकी लेटिन, सब्द ऐसी है रश से हुई है, जिसका अरफ होता है, खट्ता, इन पडार्तों में पाही जाने वाले, अमल प्राक्ति कमल Us होते है, खाने का सोड़ा, बेकिंग सोड़ा, कैसा होता है, क्या इसका स्वाद भी खट्टा होता है, यदि नहीं तो इसका स्वाद कैसा होता है क्योंकि इसका स्वाद खट्टा नहीं है, जिसका मतलब है कि कोई अमल नहीं है, इसमें कोई अमल नहीं है इसका स्वात कड़वा है यदि आप इसके विलियन को अपनी अंगलियों के बीच रगें तो यह सावन जैसा चिकना लगता है सामानता ऐसे पदाज जिनका स्वात कड़वा होता है और जो इस परश करने पर सावन जैसे लगते हैं यहार कहते हैं यह इनकी एक साधार्ण परिवासा है भे पदार्ण जिनका स्वात कड़वा होता है तो इस पर उसके पर्खिती कैसे घ्यात ऊडवियों कोई पदार्ण था है इसका परिच्छन करने के लिए विशेश पिकार की पदार्थों का उप्यूप किया जाता है यह पदार्थ सूचक कहलाती है सूचकों को जब अमली इत्वाच्छारिये पदार्थिप्त बिलेयर में मिला जाता है तो उनका रंग बदल जाता है कि पंकडियां आधी कुछ प्राक्तिक रूप से पाये जाने वाले सूच चखें क्या आप जानते हैं अमल का नम और किस में पाये जाते हैं एसेटेकं स्रिकार फार्मेकंड कीटिकडंग में साइट्रिकंड बदल लेक्टिकंड़ी में ओग्जिलिकंड फालक में इसकारविकंड़ विटामिसी कुईला सेट्रसम्पल में टाडरिकंड एमली अंगूर कच्चियाम इस तरह कि आपके कुष्चन बता है एससी में और नेग जाम में बहुत पूचे जाते हैं कि लेक्टिक अम्ल किस में पाया जाता है या पूच लेता है चीटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है और में का मुद्ध उपर बताएगे सही वी अमना, प्रक्किति में पाए जाते हैं, छारा के ही वे वे किस में पाए जाते हैं, केल्सियम हाईडरोकसाइड, चुने का पानी, अमॉनियम हाईडरोकसाइड, खिचडी, खिड़की के कांच, आदी साफ करनी के लिए उप्यप्त माल जाएड, सौड हमारे आसपास की प्राक्तिक सूचक लेटमस एक प्राक्तिक रंजक है। सबसे सामान लोग से उप्योग किया जाने बाला प्राक्तिक सूचक लेटमस इसे लाइकेनो सैख से निस्कर्शित किया जाता है। आसुत जलमेशका रंग मो नील सोड होता है। जब इसे अमली ये बिलेयन में मिलाए जाता है तो ये लाल हो जाता है और जब छारी ये बिलेयन में मिलाए जाता है तो ये नीला हो जाता है ये बिलेयन के रूम में अत्वा कागज की पट्टियों के रूम में उपलब्ध होता है जिने हम लोग लिटमस के पत्त कहते हैं सा या अगला 5.1 पिलास्टिक किसी प्याले, कटोरे या फिर परक्नली में नीगू का रस लेकर उसमें थोड़ा पानी मिलाईए ड्रॉपर की साहता सो प्युक्त बिलेन की एक पूंद को लाल लिटमस पत्त पर डालिए लेकमत परिक्चन करते हुए बच्चे, आपको ये परिक्चन करने नहीं बैट जाना है पता चला कि एक साल इसी में गुजार दिये आप लोगोंने, आप लोगों को वस पढ़ना है और निकल जाना है जिनके लिए कक्चा साधवी की बच्चों के लिए बनाई गिए, भू करेंगे अच्छे से पैट्टी करते हुए चया इसके रंग में कोई परिवतन होता है। इसी परिक्चन को, नेले लेकमस पत्त के साथ दोहराईए नोट कीजिए कि क्या रंग में कोई परिवत्तन को है इस के रिया कलाब को निमलिकित पदारतों के साथ दोरा है नलके का पानी अपमार्जग डिटर्जेंट का भू, वातित पेपदात, सावन का बिलेन, सैंपू सामा नमक का बिलेन, सक्कर का बिलेन, सिर्का बेकिंग सोड़े का बिलेन, दुदिया मेगनेसियम, धावन सोड़े का बिलेन, चूने का पानी, यदि संभा हो तो बिलेन में बनाएं चूने का पानी बनाने के लिए किसी बोतल में चूने की कुछ मात्रा पानी में वह लिए बिलेन को भाती-भाती इलाकर कुछ दे रखा रखी रहने लिए अब बोतल के उपरी भाग के से कुछ द्रब को किसी बरतन में नेठार लिए या द्रब ही चूने का पानी है क्या आपकी सुचिमें कुछ ऐसे बिलेन हैजिसका लेटमसपत पर कोई प्रभाव नहीं इन पदालतों का न मिकें ऐसे बिलेन जो लाल अत्वा नीली लेटमसपत के रग को परीवर्थित नहीं करते हैं, उदासीन प्रक्रिति के होते हैं याद रखना उदासीन बिलियन उन्हें कहते हैं जो लाल अत्वा निली लेट मसवत्त के रंगों परिवर्टित नहीं करते हैं हल्दी एक प्राक्तिक सूचर हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर लीजिए इसमें थोड़ा जल मिलाकर इसका पेश्ट बनाईए स्याही सोख्ता बिलोटिंग पेपर या फेल्टर पत्र पर हल्दी पत का पेश्ट लगाकर हल्दी पत बनाईए उसे सूखा लीजिए हल्दी पत करेक्षण करंती पर एक बूनोज्साबन का बियेंदल आइंग है, आप क्या दीखते हैं, इस पखाण सा्यनिक 5.3 में दीए øये खेक साड म है परिक्षहन करना है, और अपने पेक्षहनों को साड मिनलों आप अन्लिय पदार्थ बना सकते हैं साधे सफेद कागज की सीट पर हल्दी का पेश लगाईए उसे सुखा लीजिए सुखा लीजिए रुरी के फाई की साहता से इस पर चूने के पानी से एक उप्षूरत फूल बनाईए आपको एक सुन्दर बधाईपत मिल जाए इस तरह से सूचक के रूम में गोडल के पुस्प गोडल के पुस्प की कुछ पंकडियां हिकलतित कीजिए उन्हें किसी बीकर में रख दीजी इसमें थोड़ा गरम जल ली मिलाईए मिस्टर को कुछ समय तक रखिए जब तक जल रंगी ना हुजा रंगी नजल को सूचक के रूम में उप्यक की जिए इस सूचक की पाँच पाँच बुने साइनिक पाइप पुएंट फोर में दीए गए पितिक बिलियन में मिलाई सूचक का अमलिय और चारिय उदासीन बिलियन पर क्या परभाव पड़ता है गुड़ल की पुष्वि का सूचक आमलिय बिलियनों को गटी गुलावी मेजेंटा और चारिय बिलियनों को हरा कर दीता है आप इस पराप्तिक सूचक खुभना कर उससे आमलिय चारिय और रुदाची बिलियनों में रंग परिवर्तन देखने का प्रियास कर सकते हैं, इस तरह ऐसे, कौफी का रंग दूरा, और स्वाद है कड़वा, अमल है या च्छार्म, फिसन बढ़ा ही दुस्वार, स्वाद के कारण से अंजान, बिना परिक्षन होना ग्यान, याद रूद कि ये कुछ पतात हैसे भी हो उसलिए उन्हें चक्कर हम लोग नहीं देख सकते हैं, इसलिए इस तरह की विदियों का उपयोग किया जाता है, उनकी प्रहक्ति जानने के लिए, शिक्चक से आप एक्चत है कि भी अपने विद्ध्याले की पिरियोग साला, अत्वा आसपास के किसी विद्ध्याले, से न इसलिए हम हाइड्रोकसाइड चूने का पानी, इन्हों से देख बिलेन पर तीन सूचकों का उप प्रभाव पिदरसित कीजिए, प्रयोग साला अब लोग उश्चारकों के रख रख रखाव उप वियोग में अत्तिदिक साधानी बलतनी चाहिए, क्योंकि ये संचारन प् अमल हो दे हैं आपके, नीले लेटमस को लाल कर देते हैं, चारक लाल लेटमस को नीला कर देते हैं, ये इनकी पहचानने की विधिये, आईए हम देखते हैं कि जब किसी अमल को किसी चारक में मिला जाता है, तो क्या होता है, हम उस उचक का उप्यों करने जा रहे हैं, जिस का आपने अभीता को फ्यों नहीं किया इसे फैनौल फैलीन कहते हैं किसी प्रक्नली के एक चौथाई भाग को तनू हाइड्रो किलोरीट अमल से बर दीजिए इसका रंग नोट कीजिए फैनौल फैलीन बिलेन के रंग को भी नोट कीजिए सुचक के दो तीम बून अमले में मिलाईए फ्रक्नली को धीरे धीरे लाईए क्या आपको अमले के रंग में कोई परिवतन दिखाई देजा है अमले बिलेन में डोपर से सोडियम हाइड्रोकसाइड की एक मून डाले है फ्रक्नली को धीरे धीरे लाईए क्या बिलेन की रंग में कोई परिवतन होता है बिलेयन को नेंतर रहलाते हुए बून बून करके सोडियम हाइड्रोकसाइड बिलेयन डालना तब तक जारी रखे है जब तक की हलका गुलावी रंग ना आ जाए अब इसमें तनू हाइड्रोकलोरिकम की एक पून और मिलाई है आप क्या देखते हैं क्या बिलेयन पुनाहा रंगी ही हो जाता है फिर से सोडियम हाइड्रोकसाइड की एक बून बून मिलाई है क्या रंग में कोई वरिवर्तन होगा बिलेयन पुनाहा गुलावी हो जाता है यह इसफश्ट है कि जब बिलियन चारिय होता है तो फैनोर थेलिंग गुलागी रंग देता है इसके विप्री तदा अगर जब आपका बिलियन अमली होता है तो यह रंग 기 rester लेह जाता है जब किसी हमाम बिलियन में चारिकये बिलियन मिला जाता है तो दोनों बिलियन एक प्रकिती ना तो अमली रहती है और ना ही चारी रहती है। दूसरे सब्दों में हम लोग कहें तो अम तथा चारक दोनों ही प्रकिती लुप्त हो जाती है। इस वेकार बना बिलियन ना तो अमलिये होता है ना ही चाय उदार्शीनी करण कित्तकाल बाद प्रखनली को इस परस करें आँ फैवने क्या भगिया उदार्शीनी करण अभी किरिया में नया पदात निर्मित होता है यो लवड कहलाता है क्या कहलाता है लवड लवड अमली है चार किये अत्वा ओदासीन परक्रिति का हो सकता है अत्वा ओदारसीनी करन को नेमनोरोप से पड़िवासे किया जा सकता है किसी अमल और किसी चारक के बीच होने वाली अभिक्रिया ओदासीनी करन कहलाती है इस पिक्रम में उस्मा की निर्मुक्त होने के साथ साथ लवड और जल निर्मित होते हैं क्या आप अमला बर्सा सद्रे से परच्छत हैं क्या आपने कभी अमला बर्सा की छतीकारी प्रभाव के बारे में सुना है जैसा की नाम से पता चलता है जो बर्षा जल में अमल की मात्रा अत्य दिख पूत्री है तो उसे हम लोग अमल बर्षा कहलाती है बरसाजल में अमल कहा से आता है बरसाजल हम लिये इसलिए हो जाता है क्योंकि कार्बन टायकसईड, सल्फर डायकसईड और नाइटरीजन डायकसईड यसी asında है जो बाई में पिदूसक्ति रोम में नेर्मोप्त होती है बर्षा जल में गुलकर क्रमसा, कार्बोनी कम, सल्फिरी कम और नाइट्रे कम बनाती है अमल बर्षा भवनों इतिहासी के मारतों और पोधों और जंतिओं को च्छती भी पहुचा सकती है अमल पिलस चारग लबर पिलस जल में नेमोगत होती है नेमलिके तभीकिर या इसका उधारण है है इस सोडियम कलोराइल में बदलता है और जल फिलस उसमा देता है भूजो ने चूने पानी में अमल मिला है अब किया मिसरन गरम हो जाएगा अधवाट है दैनिक जीवन में उदासे नहीं करन की उधारण देखते है आप आचन हमारे आवाचन में हाइड्रो किलोरिक अमल पाया जाता है आप अध्याय दो में पढ़ चुके हैं या गोजन के पाचन में हमारी सहायता करता है हाइड्रो किलोरिक अमल लेकिन आवाचन में अमल किया हो सकता से अधिक मात्रा होने से आपाचन हो जाता है कभी कभी आपाचन की काफी कर्षड दायव होता, आपाचन से मुक्ती पाने के लिए हम दुदिया मैगनेसियम जैसा कोई पिती ही हम लेते हैं, जिसमें मैगनेसियम हड्रोकसाइड होता है, यह तिते ही हमले के प्रभाव को पुदासीं कर देता है, चिंटी का डंग, जब चिंटी कारडूनेट, चिंटी के काटने की उधा, जलन महसूस होती है, तो उससे संद किया जाए सकते है, धवती जब मिर्दा अत्य देख अमलिय होती तो उसे बिना बुजा हुए चूना अत्वा बुजा हुए चूना बिना बुजा हुए चूने को क्या कहते हैं केल्सियम ऑफसाड बुजा हुए चूना केल्सियम हाइड्रोकसाड जैसे छार्कों से अप्चारियत किया जाता है यदि मिर्द इसमें हम लोग ने देखा है, अमल देखा है, छार देखा है, सूचक देखें, अधासी ने देखा है, अधासी ने करण देखें, लवड़ी देखें, इनी परिवासाओं हैं हमें जानने की कौसिस करना है, जब भी हम लोग अध्याय कतम करते हैं, तो इस तरह कि हमारे अगर कुश्चन समसे सॉल्प हो जाते हैं, तो हमने अध्याय अच्छे से पढ़ा हैं अगर solve नहीं होते हैं तो एक दो बार और आपको पढ़ लीना है आपने सद्ध्याय में क्या सीखा है अमल स्वाद में खट्टे होते हैं सामानिता छारकों का स्वाद कड़वा होता है तथा उनका इस पर सावण जैसा होता है अमले नीले लेटमस को लाल कर देते हैं याद र बेबदार्त जो ना तो अमलिये होते हैं ना ही चारिये होते हैं उन्हें लोग उदासीन कहते हैं ऐसे बदार्त के बदार्तों के बिलियन जो अमलिये और चारिये और उदासीन बिलियन में भिन भिन रंग दरसाते हैं सूचक कहलाते हैं अमल और चारक एक दूसरे को उदा चाहे इसकीन सॉट ले लीजिए या पिर चाहे फीडियाप डाउनलोड कर लीजिए टेली अराम पड़न लीजिए लगा सकते हैं आप लोगों को इतना टैंसर मत लेना है क्योंकि बहुत ही साधारण सब्दों में लिखी गहीं इसमें मुझे खुद नहीं समझ में आता है यह कोई सब्दों की जो आप लोगों को बता सकें समझा सकें कि इसकी परीवा सा कठिन है तो यह था आपका फांचवा चेप्टर आगे बात करेंगी बहुत तिक एवं रसायनिक परीवत्तन के बारे में छटवा चेप्टर तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे एंसी इयाइटी कच्छा साथवी की विज्ञान के बारे में इसमें अभी तक हम लोग मार्च चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आपका छटवा चेप्टर है पहुत तिक एवं रसायनिक विज्ञान याद रखिए जो भी आपकी कच्छा चटवी की NCEIT खतम हुई है और जो कच्छा स साथवी की और जो हम लोग आँगे देखेंगे वो सभी आपको एक ही जगए मिल जाएंगे NCEIT पून कबरेज के नाम से आपके फिरे लिष्ट सूची बनी विए उसी में सभी गुक से टली विए है तो चलिए बात करते हैं लोग चटवे अध्याय के बारे में दैनिक आपकी माता जी आप से सीतल पेपत आने के लिए पानी में सक्कर भूलने के लिए करते हैं सक्कर का बिलेयन बनाना एक परिवर्तन ही है इसी विकार दूस से दही जमाना एक अन परिवर्तन है कभी-कभी दूद खटा हो जाता है दूद का खटा होना भी एक आपका परिवर यह चाहुगा रवर्ट बैंड भी किसी परिवर्थन को पिदरते करता है ऐसे दस परिवर्थनों के सोची बना सकते हैं इस अध्याय में हम कुछ क्रिया कलाब करके इन परिवर्थनों की प्रक्षिति का अध्यान करेंगे ब्यापक रूप से एक परिवर्थन दो पिकार के हो ये किरिया कलाब कच्छा साथवी की बच्चों के लिए जो पढ़ते हैं उने के लिए हैं वही दोहराती रहने अगर आप लोग इस चक्र में वीद गए तो एक से एड़ेड़ साल इसी में लग जाएगा बात कते हैं मौतित परिवदन कागज के टुकड़े को चार वर्गा कर टुकड़ों में काटी हैं अप्पित एक वर्ग को पुनहा चार टुकड़ों में काटी हैं इन टुकड़ों को हर सदवा किसी मेज पर इस विकाल लगाएगे जिससे ए टुकड़े परस्पर जोड़कर क कावक के टुकड़े का मूल आखाल लेने इस पर टूप से आप टुकड़ों को पुना जोड़कर मूल टुकड़ा नहीं बना सकते हैं पहले अपने चार टुकड़ों में एक पेज को बाठ देती हैं अगर उसे पुनाहा हम लोग उसमें फुल कावक बनाना चाहें तो नहीं बना सकते हैं उससे लेकिन क्या कावक के गुड़ में कोई परीवतन हुआ है मिल पुल नहीं इस तरह ऐसे अपनी कच्छा के चॉप बोड के आसपास फर्स पर गिरे चॉप पाउडर को इकत्तित करें करने हैं अथवा चॉप के एक छोटे टुकड़े का चूण पाउडर बना ले इस पाउडर में थोड़ा जल बलाकर पेश्ट बना ले इसे चॉप के आकार में बेल कर सूखने दे क्या आप चॉप के पूर्ण चॉण से फरी चॉप बना सकते हैं बेल कोई कांच या पिलास्टिक के कच्छे में थोड़ी बरप लिजे बरप के थोड़ी सिभाब के पिघलने का पिघलने तक बरतन को धूब में रखें अब क्रिया किला 6.4 एक पाक्त में थोड़ा सा जल लेकर उसे उबालिये क्या आपको जल की सतय से भाब निकलती दिखाई देती हैं उबलते हुए जल से कुछ दूरी पर भाब के उपर किसी बरतन को उल्टा करके रखें बरतन की भीतरी सतय को देखें क्या आपको वहां जल की क कार करते समय ध्यान रखें किरिया किलाप 6.5 उपयव की जय चुके लोहे की आरी के बिलेड को चिम्टे से पगड़िये बिलेड के मुक्त सरे के अग अंगले भाग को गैस स्टोप की ज्वाला पर रखें कुछ मिनिट तक पितिच्चा के लिए क्या बिलेड के अग भाग क सल जाता है किरिया किलाप 6.1 और 6.2 में आपने दिखा है कि कावल तथा चौक के हामाप साहिन में परिवर्दत हो जाता है Python 6.3 और 6.4 में जल की आवयश्त्या परिवर्दित हो जाती है ठो से द्रब और गेस से द्रब क्रिया के लाप जो 6.5 में आरी के विलेड का रंग गरम करने पाख परिवर्तित हो जाता है पदारत की आकार आमाप, साइज, रंग और अवस्था जैसे गुड़ उसके बहुते गुड़ कहलाते हैं क्या कहलाते हैं? बहुतिक गुड़ पदारत की आकार आमाप, रंग और अवस्था जैसे जो उसके गुड़ होते हैं उन्हें हम बहुतिक गुड़ कहते हैं वो है परिवर्तन जिसमें किसी पदारत की बहुतिक गुड़ों में परिवर्तन हो जाता है बहुतिक परिवर्तन कर लाता है देखिए इसतना इस दो लाइन की परिवासा समझाने के लिए और बहुतिक परिवतन के बारे में बताने के लिए पूरा दो पेज की कहान की गड़ी गई है देखिए तो हमें इतना ही बस बढ़ के निकल जाना और इससे याद रखना है बस बहुत दिक परिवतन सामान उतकरमडी होता है ऐसे परिवतन में कोई नया पदार नहीं बनता है अब हम दूसरे के परिवतन पर विचार करते हैं रसायनिक परिवतन लोहे में जंग लगना एक ऐसा परिवतन है जिससे आप भलीभाती परचित हैं यदि आप लोहे के टुकड़े को कुछ दिनों के लिए खुले में छोड़नें तो इस पर भूरे रंकिपदार्थ की परज़म जाती है यह पदार्थ जंग कहलाता है यह पिक्रब जंग लगना कहलाता है पार कत्पा लॉन आधी के लोहे के धरवाजे अथवा बगीचो या पार का अधी में रखी लोहे की बेंचें और लोहे की लगवक कोई भी वस्तु जो खुले में रखी रहती है उसे क्या कहते हैं जंग लगती है उसमें आपने देखा हुआ देखी लोहे की कुछ जंग लगी बस्तु में पड़ी है जब लोहा इस तरह से पढ़ा रहता है तो उसमें जंग लगता है आपने देखा होगा कि घर में रखी कुलारी हतोड़ा आदुई को बायू में कुछ दिनों तक खुला रख देने पर उसमें जंग लग जात है तो उसमें जंग लग जाती है जंग लोहा नहीं है जंग उस पदार से भिन होता है जिस पर यह लगती है आईए कुछ परीवर्तन ऐसे परीवर्तनों प्रविचार के रहें जिनमें नए पदार नेर्मित होती है किरिया के लाफ 6.6 साथानी कि साथानी को पढ़कर विचार जो कर लिया करिये मैगनेसियम के जलते हुए फीते अतवातार की ओलंभी अवदी तक देखना अहां निकारक होता है सिर्फचकों को बच्चों को बताना चाहिए बिजलते हुए मैगनेसियम की और अधिक समय तक टक टकी लगा कर ना देख मैगनेसियम की पत्ली पट्टी फीता अत्वर तार कटुपड़ा लिए इसके सिरों को रेक माल से साप किजिए प्रकास देती हुई जलती जलने लगी पूरी तरह जलने के बाद कुछ स्वेद भस पाउडर से ब्रह जाती है क्या भसम मैगनेसियम के भीते जैसी लगती है इस परिवर्तन को निम्लिकित समीकर्ण द्वारा ब्रेक्ट किया जा सकता है मैगनेसियम ऑकसीज़न के साथ मागनेसियम ऐकसाइड बनाता है MPO द्यान है कि यहां लिखी समीकर्ण गटित में प्रेयोख समीकरणों से भिनने होते हैं इस विकार के समीकर्ण में तेर का अर्थ होता है बनना या हो जाता है इसका मद्थ होता है इस दोनों को मिलकर क्या पंदाय उसे भैक्त करता है। इस पुस्टक में रसायनी समीकरणों को संतुलित करने को जाक्रों को उसे अपनचिते। भसम को इकत्रित करके इसमें जल की कुछ मातरा मिलाईे। मिसरन जली यह बिलेन को अच्छी तरह हलाईे। मिस्रण का लाल और नीले लेटमस पत से परिच्छन कर सकते हैं, क्या मिस्रण लाल लेटमस को नीला कर देता हैं, क्या मिस्रण को मिस्रण नीले लेटमस को लाल कर देता हैं, इस परिच्छन के आदार पर आप जलिये विलियन कुट्रिस रूप में बरीटे करेंगे, अमलिये अथवाच चारिए भसम को जल में घोलने पर यह नया पदार्थ बनाती है इस परिवरतन को निम्लिके समीपर दिखाया जाते है मैगनेसियम आउकसाइड पिलस जल से मिलकर बनेगा मैकसीम मैगनेसियम हाइड्रोकसाइड जैसा कि आपने अध्याय चार अध्याय पांच में मैगनेसियम आउकसाइड एक नया पदार ते है जो मैगनेसियम हाइड्रोकसाइड एक अनभ नया पदार ते है करीया कला जाड़ाब 6.7 काट के गिलास या कटूरे अधवाशाव ப क्योग बोतल में लगबक आध्यक पानी लेकर उसमें एक चप प्रुछ च्होंटय है अब जैसे आपको पता चल गया है और इस बिलेन में इनी सब्दों को आपको याद रखना है इस बिलेन में तनु सल्प्रेट अमलक की कुछ भूने मिलाईगे आपको नीले रंग का बिलेन मिल जाएगा एक परक्नली अथवा कांच की छोटी बोतल में बिलेन का थोड़ा सा नमूना बचा लिए सेज बिलेन में एक कील अथवा उपयोग के लिए किये जातों कि बिलेड का टुपड़ा डाल दीजिए लगवार आधी एंटे तक मिस इतीक्षा कीजिए अब बिलेन के रंग को देखिए इसकी तुल्ला अलग से बचाएगे नमूने बाले बिलेन के रंग से कीजिए लोहे के साथ अभी किरिया के कारण कौपर सल्फेट बिलेन में रंग में परिवतन ये आपका आइरन सल्फेट अलका रंग कौपर सल्फेट बिलेन नीला रंग क्या आपको बिलेयन के रंग में कोई परिवत्न दिखाई देता है कील अजबा बिलेड को बाहर निकाले देता है कैसे में कोई परिवत्न दिखाई देता है आपको जो परिवत्न दिखाई देते हैं copper sulphate और लोहे के बीच अभी क्रिया के कारण होती है billion के रंकह नीला नीले से हरा हो जाना एक नए पदाढ़त iron sulphate के बनने का कारण होता है लोहे की इन भूरा निच्छे copper या थाबे की परत के कारण होता है जो एक अन्न नयाव पदाढ़त है हम अभी किरिया को निम्ण विकार से बेक्ट करते हैं और कौपर सल्पीट का बिलेयन C-U-S-O-P-O-R-S का रसाइने सूथ है नीला थो अभी बहुते हैं लोहा का सूथ रसाइने सूथ एफियर यह अभी किरिया करते हैं आइरन सल्पीट और बिलेयन अब आप करते हैं किरिया के लाप 6.8 के बारे में किसी परक्नली में लगबख एक चम्मक सिर्का लेजे इसके चुटकी बहर खाने का सोडा लेजे आपको एक बुदबुदा हट की दोनी सुनाई देगी और गैस के बुलबुले बाहर निकलते दिखाई देगे इस गयस को चित्यु 6.5 में दिखाए गए बिवस्था के इमसात ताजे बने चुने के पानी में से बुझारी है चुने का पानी त horrific करने की विद्री अध्या पांच में बताई गेए थी आपको चूने के पानी में क्या प्रिवत्म होता है प्राकनली में प्रिवता निमने पेका से होता है सिर्का, स्वेसेटी कपल, खाने का सोड़ा सोडियम, हाइड्रीजिन यह अभीकिरिया करके बनाता है कारवन डायोकसाइड औरUNG बदार देता है यह है चूने के पानी में गैस को गोजाने के लिए उसता है, सिर्का खाने वाला सोड़ा, कारवं बाई उक्साइड और ये चूने का पानी, कारवं बाई उक्साइड, CO2 और चूने के पानी के बिच अभी क्रिया निमनेत का से होती है, CO2 और चूने का पानी CA OH ठोड़ आधार है इसका केल्सियम कारवोनेट जल्ब जब कारवन डाई ओक्साइड को चूने के पानी में प्रभावित किया जाता है तो केल्सियम कारवोनेट बनता है जसे चूने का पानी दुदिया हो जाता है चूने के पानी दुदिया हो जाने जाना कारवन डाई ओक्साइड का मानक परीप्चन आप इसका उपयोग अध्याय दस में या दिखाने के लिए करेने कि हम स्वसन में जो बायू बाहर निकालती है उसमें कारवन डाई ओक्साइड की मात्रा अधिक हो थी करिया कलाव 6.6, 66.8 में आपने देखा है कि पितेक परीवर्तर में एक या अधिक नए पदार बने थी करिया कलाव 6.6 में मेगडेसियम को बायू की उपस्तिती में जलाने पर बनने वाली पसम एक नए पदार थी करिया कलाव 6.7 में कॉपर सल्पेट की लोहे के साथ अविक्रिया से आयरन शल्पेट और कॉपर बने थी यह दौनों नहीं पदार थी कॉपर लोहे के बिलेड पर नेच्छे पित हो गया था क्रिया कलब 6.8 में सिर्का और खाने के सोड़े की अविक्रिया से कारवन डाई ओक्साइड बनी जिसने चूने के पानी को तुधिया कर दिया क्या आप इस अविक्रिया में बनने वाले नई पदार्त का नाम बता सकते हैं वह है परिवर्तन जिसमें एक अथवा एक से अधिक नई पदार्त बनते हैं रसाइनिक परिवर्तन कहलाता है रसाइनिक परिवर्तन को रसाइनिक अभिक्रिया भी कहते हैं अब देखिए एस दो तीन लाइन की परिवासा पूरा बताने के लिए कितना पूरी कहानी गड़ बनते हैं रसायिक परीवर्ःतन कर लाते हैं है रसायिक परीवर्थन, को रसायिक अभी के लिया Do परिवर्तन हमारे दीवन में अत्यतिक मत्पूर हैं सभी नए पदात रसानिक परिवर्तन के पएधाम स्वरूप ही बनते हैं उद्धारन के लिए भोजन का पाचन फलों का पकना अंगूर का खिडवन आधी बिभिन्द रसानिक परिवर्तनों के कारण होता हैं और वस्दिमी रसानिक अभिकिरिया की शिंकला और उत्रूथपाद होती हैं उपयोगी नए पदाज जैसे पिलाट्टिक और अपमारजक्त को रसानिक अभिकिरिया द्वारा ही बनाया जाता है बास्तों में पित्थे एक नई पदाड की खुल रसानिक परिवर्तनों का अध्यन करेक्टी ही की जाती है हमने देखाए कि रसानिक परिवर्तन में एक यायों से अधिक नई पदाड निर्मित होती है नई रुत्पादों पदार्तों के यत्रिक रासानिक परिवर्त में नई गटनायों गटनायों भी हो सकती हूँ उसमा के कास अध्वा किसी अनपेकार के विकरन उधारण के लिए पराव्यगनी का निर्मोंक्त बहार निकलन अध्वा उनका आउसूसित होना दोनी का अत्पन होना गंध में परिवर्तन होना अध्वा किसी नई गंद का बनना रंग में परिवर्तन होना किसी जैस का बनना आई अब हम कुछ अनुदारण पर विचार कर सकते हूँ आपने देखा कि मेगनेसियम के फीदे का जलना एक रसायनिक परिवर्तन है कोईला लकडी अत्वा पत्तियों का जलना भी रसायनिक परिवर्तन है बास्ताओं में किसी भी पदार्प का जलना एक रसायनिक परिवर्तन है जलने के साथ सदे उस्मा का उत्पादन होता है पटाकों का विस्पोर्ट एक अन्र रसानिक परिवतन है आप जानते हैं कि ऐसे विस्पोर्ट अप विस्पोर्ट से उस्मा प्रिकास दोनी और आरूची कर गय से उत्पन होती है जो बायु मंदल में कुदूसित पिदूसित करती हैं इसलिए आपको पटाने ना जलाने की सलाय दी जाती है जब आप भोजन सामगरी बासी हो जाती है अथवा सड़ गल जाती है तो उससे दुरगंद आने लगती है क्या हम इस परिवर्तन को रसानिक परिवर्तन कह सकते हैं संभावता आपने देखा है होगा यदि सेव को काटने के बाद कदकाल ना खा लिया जाए तो उससे कटे हुए टुकडे भूरे रग के हो जाती है यदि आपने रग में यह परिवर्तन नहीं देखा है तो किसी सेव का एक टुपड़ा काटिए उसे कुछ देर तक ऐसा ही छोड़ दीजिए इसी पेकार के का क्रिया कलाब आलू अत्वा बेगन के टुपड़े के साथ दोहरा लिए ऐसी पितेग इस्तती में रंग का परिवतन बास्तों में किसी नए पदार्थ अत्वा पदार्थों के बनने की कारण होता है क्या है पर परिवतन और दैसानी परिवतन नहीं है सुरक्षात्मक आवरण आपने बाईयो मिन्डल में ओजोन की परत के वारे में अवस्थ सुना हुए यह हमें सुर के पिकास में उपस्थिक हानिकारक पराव्यगनी केनों से बचाती है ओजोन पराव्यगनी बिकरन को आउसोसित कर लिती है और ऑक्सीजन में परिटा हो जाती है औक्सिजन ओजौन से बिन होती है क्या हम ओजौन को अभगटन ओजौन के जो अभगटन को रसानिक परिवर्थन कह सकते हैं यदि ओजौन द्वारा परावेडनी करने बिकरन अवसोसित नहीं होती तो पितवी की सतय पर पहुंचकर हमें वारन ने जीवाउन को हानी पहुंचाती है ओजन इस बिकरन से हमें सुरक्षा पिदान करने हैं प्राक्ति कावर्ण की तरह कारिकरता हैं आगे बात करते हैं अध्याय 5 में अपने अमल छारग की परस्थ पर मिलाकत उदासीन क्रिया किया था क्या उदाती करन की अभिक्रिया रसानिक परिवर्थन है लोहे में जंग लगना आई हम जंग लगने की गठना पर पुनाह विचार करते हैं यह एक ऐसा परिवर्थन है जो लोहे की बस्तों को परभावित करता है और धीरे धीरे उन्हें नश्ट कर देता है चुके लोहे का उपयोग सेतु पुल जहाज काट रखादी का धाचा बनाने और अनकाई कई बस्तों को बनाने के लिए किया जाता है अताहा जंग लगने के कारण होने वाली आर्थि खानी बहुत अधिक होती है जैसे जंग लगने की पिक्रिया को निमलेकित समिकर्ण द्वारा डेक्ट किया जा सकता है लोहा हो गया ऑक्सिजन हो गया और बायू प्लस जल से अभी किरिया करकर जंग आयरन ओक्साइड बोल करना जलवास। बास्तों में यदि बायू में आधिता की मात्रा अधिक हो अर्थत नमी अधिक हो तो जंग आपकी जलदी लगती है हम जंग लगने ऐसे रोगता हम कैसे करते हैं लोही की वस्तूओं को ऑक्सिजन अत्वा जल अत्वा दौनों के संपर्क में आने से प्रेंट अत्वा ग्रेज की परच चढाती रहना चाहिए जिससे उनमें जंग लगने की को रोका जा सकता है एक अनुपाइल लोही के उपर क्रोमियम अत्वा जस्ता जिंक जैसे किसी दातु की परच चढाना है लोहे पर जिंक की परचड़ाने का पिक्रम यसद लेपन गेलवे नाईजेशन कहलाता है लोहे पर जिंक की परचड़ाने को क्या कहते हैं पिक्रम यसद लेपन या फिर गेलवे नाईजेशन अपने घरों में पानी की अपूर्थी के लिए उप्हेयों होने वाले लोहे के पाइप यह सब लेपद होता है जसमें उप्र जंग नहीं लगती है क्या आप जानते हैं कि पानी के लिए लोहे के बनेव होती है और उनका एक बाग हम इसा पानी में डुबा रहते हैं पानी के उपर, उपर के भाग पर भी जल की बूने गिरती रहते हैं। यही नहीं समुद्ध के पानी में अनेक लवड भी पाया जाते हैं। लवड युक चल जंग लगने के पिक्रियम की दर को बढ़ा भी देता हैं। अताहा जहाजों पर प्रेंट करने के बाद भी उन्हे जंग लगने से काफी छती होती है। यही नहीं जहाजों की लोही की कुछ बाद को बदलना पिती वर्स आवस्यक हो जाता है। क्या आप विस्व में जंग लगने से होने बाली कुछ खुल आर्तिखानी की कल ना कर सकते हैं। इस्टेनलेस इस्टील में लोज में कारवन और क्रोमियम निकेल तथा मेगनेज जैसी मेगनेज जैसी धातुओं को मिलाकर बनाया जाता है। इसमें जंग नहीं लगती है आपके। इस्टेनलेस इस्टील लोही में क्रश्टी करन क्रश्टली करन कच्छा छवी में आपने पढ़ा था कि साधान नमक लवड को समुद्ध जल के बासपन द्वार में प्राप्त किया जा सकते हैं। इस परकार प्राप्त होने वाला नमक सुद्ध नहीं होता है। वो उसके क्रिश्टलों के आकाल को इसपट रूप से नहीं देखा जा सकता है। तदा पी किसी पदार्थ की सुद्ध क्रिश्टलों उसके बिलियन से प्राप्त किया सकते हैं। या पिक्रिया क्रिश्टली करा कहलाती है। बहुत इक परिवद्धन का एक उधार नहीं ही आपका है। केवल तनू सल्परिकम्द का उप्योग करें। जल को वालती समय सब्सक्राइब। क्रिया क्लाप 6.9 मैं अमल का उप्योग किया जाना है। अथा इसे शिक्चक की उपस्तिती में किया जाए। किसी बीकर में लगबग एक कप जल लीजिए। और उसमें तनू सल्परिकम्द लिखिए। कुछ बूने मिलाई हैं, जल को गरम कीजिए। जब जल उवलना आरम कर दो तो इसमें धीरी-धीरी कॉपर सल्पेट चूण करने अंतर चलाते हुए मिलाएं। कॉपर सल्पेट का चूण मिलाना तक तक जारी रखें। जब तक कि उसमें और copper sulphate घुलना संभव ना हो बिलेयन को फिल्दर पेपर की साहता तर्चान लीजिए उसे ठंडा होने दीजिए जब बिलेयन ठंडा हो रहा हो तो उसे हिला डुला कर या अन किसी पेकार ना चेए कुछ समय बाद बिलेयन को देखिए क्या आपको copper sulphate की किस्टल दिखाई देती हैं यदि नहीं तो और समय का फितिक चकीए आपने बहुत देक रसानिक परिवर्तनों के बारे में पढ़ लिया है सब्दय हमें अपने आसपास दिखाई देने वाले परिवर्तनों को बहुत देक अजबार रसानिक परिवर्तन की रूम में पहचानने का प्रियास करते रहिए कोह पर सलफिट कि किस्टल रहे तो छली इसमें हम लोग बढ़ना है किया-करा जाना है रसानिक परिवर्तन की बारे में चिस्टली करें यस्ट लेपन भौतिक परिवर्तन की बारे में ज्ग लगने की बारे में हमारे लिए पूरा अध्यहाय आक अनिसकर व merch यह समझने के पूरा थ्याय पड़ा है तो आपने क्या क्या सीख लिए है परीवर्तन दो पिकार की होते हैं बहुते कत्वा रसाइनिक धौतिक परीवर्तन में पदार्तों के बहुते गुड़ों में कुछ परीवर्तन होते हैं इन परीवर्तनों में होने बाले नई पदार नहीं बनते हैं इन परिवर्तनों में कोई नए पदात नहीं बनती हैं, ये परिवर्तन उत्किर्व नहीं हो सकती हैं, रसानिक परिवर्तनों में नए पदात बनती हैं, कुछ पदात को क्रिष्टली करण के द्वारां उनके बिलेयनों से सुथ अत्वा सुथ दवस्था में प्राप्त किया आपके अब्यास के लिए कुस्टन्स दिएगा है इसकी इन्सॉट ले लिए या पिर पीडिया टेलिग्राम पर ड़ली हुए वहां से देख लिए अच्छे से पढ़ते रहिएगा इसमां ऐसा कोई भी टंस नहीं बिलेगा जो आपको समझने ना आ सकी तो इस था आपका छटवा चेप्टर बहुत देख एवं रसानिक परिवटन अध्याय साथ में बात करेंगी मौसम जलवायू तथा जलवायू के अनुरूप जन्तुओं द्वारा अनुकूलन तो चली हम लोग बात करेंगी थे एन्टी इए आटी कर्चर सात्वी की बिग्ज्ञान के बारेंगी में तो इसमें अभी तक हम लोग छे चेप्टर आपके खतम कर चुकें यह आपका साथवा चेप्टर स्तात्वा चेप्टर है आपका मौसम जलवायू तथा जलवायू के अनुरूप जन्तुओं द्वारा अनुकूलन आपको याद है कि जब आप पहाड़ों पर भिर्मण के लिए जा रहे थे तो आप से क्या-क्या साथ समाल ले जाने के लिए कहा गया था अब आकास में जब आकास में बादल होती है तो आपकी माता पिता आपसे छाता ले जाने के लिए कहते हैं क्या आपने कभी अपने प तिल सुन होने से पहले पिसे सक्कों को मौसम के बारे में चर्चा करती हूँ सुना हुआ क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है मौसम का किसी खेल पर अत्यदिक प्रभाव पड़ सकता है इसका हमारे जीवन पर भी अत्यदिक प्रभाव पड़ता है हमारे रेट देनिक क्रिया कलाब उस दिन की मौसम के कुरूनवान पराधारे होते हैं, दूरदर्सन, रेडियो और देनिक समाचार पत्रों में भी पिती दिन मौसम के बारे में जानकारी दी जाती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि बास्तों में मौसम है क्या है, इस अध्या तो इसी पर हम लोग बात करेंगे, जात रखिए, इसे एक कहानी के तरह पढ़िए या पर सुनिए, क्योंकि इसमें अगर आप लोग अच्छे से सुनते हैं, तो 90-95% आपके concept किलियर हो जाएंगे आरम से, लाश्ट में जो सब्द दिये जाते हैं, उनकी परिवासा जान दिये और जो निश्कैस बताया जाता है लाश्ट में, उसे भी सुन लेगे बस, तो बात करते हैं हम लोग मौसम, 7.1 में किसी दैनेक समाचार पत में पिका से, मौसम की जानकारी का यह नमूना दिया गया, हम देखते हैं कि दैनेक मौसम की रिपोर्ट में, पिछले 24 गंट किताब, आदिता, बरसा, यदि बरसा हुई हूँ, के बारे में जानकारी होती है, मौसम रिपोर्ट में, अंगले दिन की मौसम के बारे में, पूरु मनमान भी पिकासिप किया जाता है, इसमें, ठीक है, यह है आपका, एक निवच पिपर की, क्लिप, सुभय कुधरा बाद में आस्मान साफ हो जाएगा, सनिवार को अधिक्तम तामां, 19.7 डिगरी, सेल्सियस और निवन तम, 3.6 डिगरी सेल्सियस दर्च किया गया है, रभी बार को सुर्यार्ट, 5 बच कर 45 बचे, और 6 बार को सुर्यार्दर, 7 बच कर 15 मिनिट पर पोगा, मौसम की इस रेपोर्ट भारत मौसम बिग्ज्यान विभार द्वारा त्यार की जाती है, यह विवार पिती दिन, विविन इस्थानों से वहां की प्ताब, पवन बेव, आधी पर आग्रेव एकर्तित करता है, वो मौसम के बारे में पूरों मान लगाता है, किरिया कलाव 7. 7.1, किसी भी समाचार पत्त से बहले, एक सब्ताय के सभी दिनों की मौसम की रेपोर्ट काट लीजे, यदि आपके गहर में समाचार पत्त नहीं आता है, तो अपने किसी पड़ोसी अत्वा मित सिमांकर रेपोर्ट को अपनी पुष्टका में लिख लिजे, आप पुष्ट 1.1 में अपने द्वारा इकतित की गई मौसम संब्धी, जानकारी को नोट की दे, आपकी साहता के लिए पहली पंक्ती में एक नमूना दिया गया है उपर, साइडी के सभी कॉलंग में अपनी चार्ट के अमसाल आंकड़े दी, यह आपको नहीं करना है, ठीक पढ़के निक अधर होता है, जिसके उपर बर्सा जल को एकतित करने के लिए एक कीफ लगी होती है, क्या आपके द्वारा बनाई गई साहनी के अमसाल, सभी साथ दिन अधिक्तम और नियुनतम तापमान, आधिता और बर्सा के मापन, बर्सा के माप समान रहे, आपकी साहनी में नोट किय अधिक्तम और नियुनतम तापमान, कुछ दिनों के लिए समान हो सकते हैं, परन्तु सभी पराचल जैसे की ताप, मान, आधिता, बर्सा किनी दो दिनों के लिए भी समान नहीं होते हैं, सपताय भर में इनमें काफी परिवर्तन हो सकते हैं, किसी इस्थान पर तापमान, आ कि इतनी से परिवासा इसकी बताने के लिए कितनी कहानी गड़ी है, किसी स्थान पर ताबमान, आधिता, बर्सा, बायूबे, आधी के संदर्मेट वो वायूमटल की पितीदिन की परिष्तिती उशे स्थान का मौसम कहलाती है, ताबमान, आधिता और अनकारक मौसम के घटक क क्या कह लेते हैं मौसम के घंटक आपके तामान आदता और अनकारक हो सकते हैं किसी इस्थान का मौसम तेन इतिनन और सब्ताय दर सब्ताय परिवर्तित होता रहता है इसलिए हम अक्सर कहते हैं कि आज का मौसम अत्यदेकाद रहे अत्वा पिछले सब्ता है मौसम गर्म था मौसम का एक अत्यंत जटल परिखटना है यह चरबर में परिवर्तित हो सकता है कभी कभी यह हो सकता है कि सुबाई की समय धोग निकली हो लेकिन अचानक ही बादल आ जाये और तेजवर्सा होने लगे अत्वार तेजवर्सा अचानक से बंद हो जाये और चटक धोग निकल जाये आपको अवसी अनेक ऐसे अनवाव हुई होंगे ऐसे किसी अनवाव को याद करके नेका प्रयास कीजिए और अपने मित्रों को इसके बारे में बताईए चोकि मौसम इतनी जटिल परिगटना है अता है इसका पूरुबनवान लगाना आसान नहीं है चित 7.2 में दिये गए ग्राप को देखिए इसमें 3 अगस्त 2006 से 9 अगस्त 2006 का सिलांग मेगाला में रिकोर्ड किये गए अधिक्तम तामान को दिखाए गया देखिए ते आपका अधिक्तम तामान ये दिनान के जैसा कि जैसा किसी भी मौसम की रिपोर्ट से इसपर्ष्ट होता है कि अधिक्तम और नियुनतम तामान को इती दन रिकोर्ड किया जाता है क्या आप जानते हैं कि इस तामान को कैसे रिकोर्ड किया जाता है अधिल्याय चार में आपने पढ़ा थागी इस कारे के लिए विशेश ताब मापी होते हैं, जिने अधिक्तम नियुनतम ताब मापी कहते हैं लोग, क्या आपने अलुमान लगा सकते हैं, कि दिन भर में किस समय ताब मान अधिक्तम और किस समय नियुनतम होता है, दिन का अधिक्तम ताब मान सामानता अपरहन यानि कि द बाद हम गर्मी से इसने बेहाल कि हो जाते हैं। जब कि सुवह के समय अप discat, मौसम, सौाना लगता है। क्या आपने कभी सूर्यवदर और सूर्यास्त केसा समय के बारे में सोचा हैं? आप exist Hurricane से कि सायकाल, अंधेरा-जल्दी क्यों हो जाता है। आपको खेलने के लिए अधिक समय नहीं मिल पाता है, क्या सर्दियों में दिन की अवधी गर्मियों के फिक्चा कम होती है, अध्या के रत में दिये गए परी योजिना कारी को पूरा करने के इसका स्वेंपता लगाने का प्रियास करने, छोड़ी इसे, आप लोग इस पर दि के जलवाई, मौसम विज्ञानी पिती दिन मौसम संबंधी आपड़ों को रिकॉर्ड करते हैं, पिछली अनेक दस्कों की मौसम की रिकॉर्ड सुरक्षित रखे गए, इनमें हमें किसी स्थान के मौसम की पैटर्ण पिती रूप कर निधारन करने में सहायता मित्ती है, किस जलवाईव कहलाता है, याद रखिए हमें वही पॉइंट लेना है, याद रखना है, जो हमारे लिए दिरूरी है, एक पिरियोक साला जो भी पैटर्ण दिया गया है, इने चोड़ देना है, क्यूंकि यह हमारे काम की नहीं है, बस पढ़के निकल जाना है हमें, क्यूंकि ये कलते बैट गए तो बहुत टाइम लग जाएगा, और हमारे लिए नहीं है, जिसके लिए बुक्स बनाई लिए है, कर्च्छा सार्वी की बच्चों के लिए, यदि हम पाते हैं कि किसी इस्थान का तार्मन अधिकांस हमेरे उच चलेता है, तो हम कहते हैं कि उस इस्था पिछले कई बरसों में उसी महाय के लिए अनिक बरसों के उससत तार्मान की गड़ना करते हैं। जिससे हमें उसत, मध्यमान, तामान मिल जाता है। दो इस्थान, यानि कि जम्मू कस्मीर, मैं सरी नगर और केरल में तिरू अनंत पुरूं। एक आपका उत्री चोड, एक आपका दच्चडी चोड। सायड़ी 7.2 और 7.3 में देखने पर हम आसानी से जम्मू कस्मीर और क केरल की ओसत, तामान में अंतर को देख सकते हैं। हम देख सकते हैं कि केरल जम्मू और कस्मी की तुला में बहुत गरम और आद्ध, जिससे वर्स के कुछ भाग में मध्यम गर्म और मध्यम आद्ध चलवाई होती है। इसी पेकार के आपड़े भारत के पश्मी चेत्रों जैसे कि राजिस्थान के लिए बर्स के अधिकान सबय और सब्सक्राइब को बुच्च देखा जाता है। लेकिन सरदियों में जो सर्फ कुछ माय के लिए होती है। तामान काभी कम होता है। इस चित में बहुत कमबर्सा होती है। एक इसी मरुस्तल लिए जलवाई को देखें है। यह आपका जलवाई शरीन अगर जम्मू कस्मी जलवाई के बारे में जान का दो यह आपका तिरवाननक्त्रम Karel जलवाई के बारे में जान कर दो देखें। जनवरी का माइनेश दैनिक निवी नतमतामान मान दैनिक अधिक तम 4.7 औसद खुल बर्सा याँ 17 म मिनी बीटा होती है यह आप इसके इंसाट ले लिए अप पर पीडिया आप लोग डाउनलोड तर लिजे टेलीगराम से ठीग वहां तर लिए मौसमन में सभी परीवतन सोर के कारण होते हैं सोर अत्यदिक पुछ ताप पर गरम गैसों का विचाल बोला होता है परन्तु सोर द्वारा को सर्जिक ओर्जा इतनी अलिक है कि पितवी से इतनी द्वरी होने के बात चुछ सोर हमारे लिए समस्त उसमा और प्रिकास का सरोथ है अतरह सोर ओर्जा के पराजमी सरोथ भी है जो मौसम में परीवतन लाता है पित्वी के थल छेत और समुद्र और बायुमंदल द्वारा आवसोसित और परावर्थित की जाने वाली उविजाती किसी स्थान पर मौसम को निधारित करने में महत्पून होती है यदि आप समुद्र के समीब रहते हैं तो आपने यह नवफ किया है कि आपके स्थान का मौसम रेगिस्थान अत्वा पहाड़ी छित के आसपास के मौसम से घापी पहिन दोगा बात करते हैं हम लोग जलवाईव और अनुकूलन जलवाईव का सभी जीवम पर गहरा प्रवाव बढ़ता है जन्तु उने स्थितियों मजीने के लिए अनुकूलिक होते हैं जिनमें बे रहते हैं अत्यजित सर्द और करम जलवाईव में जीवित रहने वाले जन्तूं में स्वेम को चरम सीथ अत्वाक्ताप से बचाने की विए कुछ विसेश गुड़ होते हैं अपनी कच्छा छटवी की विज्ञान के पुस्तर के अध्याय में दी गई अनकूलन की परिवासा को याद किजिए बेसभी गुड़ और लक्षन जो जन्तूं को उनके परिवेश किसे अनकूल में साहर होते हैं विकास के विकरिया का पैड़ा होते हैं इस पोस्तर के अध्याय नौ में आप मौसम और जलवायू के मिड़ा पर प्रभाव के बारे में पढ़ें जागे यहां हम केवल जन्तूं के पर जलवायू के प्रभाव के बारे में पढ़ेंगे छटी कच्छा में आपने कुछ आवासों वास इस्थानों के लिए जन्तूं के अनकूल, अनकूलन के बिसेवन पढ़ा था जन्तुओं के जलवाई वी परिस्तितियों के लिए अनकूलन के उधारन के रूम में हम केवल धुर्वीय चेत और उश्न कटिवंदी ये वर्सा बनों में रहने वाले कुछ जन्तुओं की चर्चा करेंगे। जैसा की नाम से इस पर्ष्ट है कि धुर्वीय चेत धुर्वों की समभी इस्तित होते हैं जैसे उत्तरी धुर्व और दच्री धुर्व दुर्वीय चेतरों में कुछ परिचित देश कनाड़ा, ग्रेनलेंड, आइसलेंड, नौर्वे, स्वीडनलेंड तथा अमेरिका में भारक, मलेसिया, इंडोनेसिया, ब्राजील, कांबुगरतंद, कैन्या, इवांड़ा, नैजीरिया कुछ ऐसे देश हैं जहांकि जलवाई आपकी उष्ट कटी बंदी है, बरसावन भी पाए जाते हैं उष्ट कटी बंदी है अब बात करते हैं किरिया कलाब 7.2 में, विसका एक माचित लिए, दुर्विये छेत्रों को नीले रग से दर्शाई है, इस पिकार उष्ट कटी बंदी है, छेत्रों को लाजन के, बात करते हैं दुर्विये छेत्रों दुर्विये छेत्रों में चरम जलवाई पाई जाती हैं, यह चेत सदेव बर्ब से लखे रहते हैं, यहां बरस के अधिकांस बाहर में अत्यदिक सर्दी रहती हैं दुर्वों पर छे महीने तक सूर्यास नहीं होता है बागी छे महीने तक यहां शूरिय उदह नहीं होता है। यानि कि छे महीने की राध और छे महीने कर देन होता है यहां200 여 अनुकूलिक हो जाते हैं। आईए हम धुर्विय भालू, पूलर भी है, उप्पेगुविन के उधारन से यह जानने का प्रियास करें, कि बेक किस पिकार यहां की जलवायों के लिए अनुकूलिक है। धुर्विय भालू के सारे सरीर पर सफेद भाल फर होते हैं, जिससे भी बर्व की सफेद स्वेद प्रष्ट भूमी में आसानी से दिखाई नहीं देते हैं। इसमें इससे उन्हें अपनी परवक्षियों से बचाओ में सहायता मिलती है। साथ ही इससे उन्हें अपने सिकार को पकड़ने में भी विसायता मिलती है। इन्हें चरम सीथ से बचाने के लिए इनमें बालों हरकी दो मौटी परत होती हैं। इसलिए तुछा के नीचे वसा की एक परत होती है। बाश्तों में दुर्वीय वालू का सरीर इपनी अच्छी तरह से सीथ रोती होता है कि वे दीरे दीरे दीमे-दीमे चलते हैं। ताकि उनकी शरीर काताब आवस्सक्ता से लिफ्ट ना हो जाए ये अपने शरीर को बहुत अधी गरम हो जाने के लिए अक्सर विश्याम करते हैं गरम मौसम में बहुती क्रिया कलाफों के बाद धुरविय वालू को अपने सरीर को ठंडा करना पड़ता है अता धुरविय वालू समुद जल्में तैते रहते हैं ये अच्छे तैराग भी होते हैं इनके पंजे चोड़े और बड़े होते हैं जो ना केवल अच्छी तरह से तेहने मेन की सहायता करते हैं बलकि उन्हें बरप में चलने में भी सहायता देते हैं या सहाय होते हैं तैसे समय अपने नत्थनों को बंद करके लंबे समय तक पानी के अंदर भी रहे तकते हैं दुर्विय अब आलू की सुगने की सकती गरहाड सकती तीव भुर्वी जिस्ते ये बोलन के लिए अपने इस्तिकार को आसानी से खोज बबब कर सकते हैं हम दुर्विये बालू के अनुकूर लंकिको चित्त 7.3 में दिखाएगे प्रभाज चित्त द्वारा आसानी से समझ सकते हैं यह आपका दुर्विय बालू पढ़ेंगे इसके बारे में थूढ़ा और देख लेंबstairs चलिएसी के बारे में जान वेति हैं इसकी पुच़ा के नीचे भसा की एक परत होती है इसका सरीर सीत-्रोधित होता है और इससे गर्म रखता है इसके शरीर पर बालों को की दो मोटी परते होती हैं यह सर्द मोसम में इसे गरम रखती हैं सभेद बालों के कारप सभेद बरप की पेश्ट भूमी में यह आसानी से दिखाई नहीं देता इसके परवक्षी और सिकार इसे आसानी से देख नहीं पाते हैं इसमें सुंगने की सकती तीब होती, या भालू को अपनी सिकार को ढूरने उपापड़ने में सहाय होती, इसके नखून, नखर, मुड़े हुए लंबे तेहरने और पहने कोती हैं, या इन्हें बरप पर चलने में सहायता करते हैं, ठीक है, दुर्विये चेत्रों का एक अन्ल पेश्ट भूमी में मिल जाते हैं, इनके सरीर में बेश्ट मैं भी स्वैम को सल्दी से बचाने के लिए मौटी तो चाव रखते देगी वर्सा होती है, आपने पिगमिनों के जुन्ड के चित्र देखे होंगा, स्वैम को गरम रखने के लिए बिए ऐसा करते हैं, याद सरीर धारारी की यह होता है, निट पेरों में जाल जैसा बनांत, जैसे अच्छे यह तैर आप होते हैं, देखिए पिगमिन के पेर, दुबर भी यह छेत्रों में नायने वाले, अन्य जन्तुओं में अनेक पेकार्गी मचलियां, कस्तूरी मिर, रैन, बियर, लॉमडी, प् अन्य पेकार की पक्षी समलेते हैं, नोट कीजिए कि यहां मचली ठंडे जल में लंबी समय तक रहे सकती है, वहीं पक्षियों को जीवित रहने के लिए, अपने सरीर को गरम रखना आवसक होता है, इसी कारण अन्य पेकार की पक्षी, सर्दियों में, सर्दियों के ही आते आप एक्षा कर गरम इस्थानों पर प्रवास के लिए चले जाते हैं, सर्दियां समाप्त हो जाने पर विपुनहा अपने आवास पर बाफस लोटाते हैं, साइद आप जानते हैं कि भारत ऐसे अनेक पक्षियों का प्रवास इस्थान में, आपने साइवेरियाई क्रेंडो के बारे में सुना हुआ, जो साइवेरिया से राजिस्थान में भारत पूर और हर्याणा में सुद्दान पूर जैसे इस्थानों पर सर्दियों में प्रवास के लिए आते हैं, कुछ पक्षी उत्तरबूर के कुछ आदिस्थानों भारत के कुछ अन्य स्थानों में भी प् प्रवासी पक्षी क्या आप जानते हैं कुछ प्रवासी पक्षी अपने आवास की चरम जलवाईवी परिस्तियों से बचने के लिए 15,000 किलोमीटर तक की यात्रा करती है सामानता ये अधिक उचाई पर उडान भरते हैं जहां बाईव प्रवाई उडान में सहाई पूती है इस उचाई की सीथ पर इस्तितियां उनकी उडान पेसियों द्वारां उत्पन उसमा का बिसरन अरसान कर देते हैं लेकिन आश्य की बात आया है कि प्रवाई पक्ची बर्ष दस बरस दर बर्ष एकी स्थान पर कैसे आते रहते हैं यह एक रहस्य है ऐसा लगता है कि इन पक्चियों में दिसा का सहे जोद होता है और यह जानते हैं कि किस दिसा में उड़ना है मार्ग दसन के लिए संभवता कुछ भूठ चिन्नों लेंड मार्ग का उप्यों करते हैं संभवता अनेक पक्चियों को इन दन मैं सूर और रात्री में तारों से मार्ग दसन मिलता है इसके भी कुछ प्रमाड है कि पक्चियों दिसा का पथा लगाने के लिए पितवी को चुमकीय चित का उप्यों करते हैं केवल पक्चियों ऐसे जन्तू नहीं है तो प्रवास करते हैं अनेक इस्तंदारी जीव अनेक पकार की मचलियां और कीट भी अधिक अनकूर जलवाई की तलास के लिए मौसमी रूप से प्रवास करते हैं अब बात करते हैं हम लोग ओष्ण कटी बंदिये बर्सा बन के बाद ओष्ण कटी बंदिये चेत्रों की जलवाईों सामानता गरम होती हैं क्योंकि ये चेत्र भूमद रेका के आसपास इस्थित होते हैं सबसे सर्ग महिने में में भी ताममान सामानता पंदर डिगरी से अधिक रहता हैं गर्मियों में तामान 40 डिगरी सेल्सिय से अधिक हो जाता है। वर्स बार्ट दिन और रात की लंबाई लगबग बराबर होती है। इन चेत्रों में पेच्चोर मात्रा में बरसा भी होती है। इस चेत्र की एक प्रमुक बिशिष्टा ऊष्ण कटी बन दिये बरसा भन है। ऊष्ण कटी बन दिये बरसा भन भारत में पश्चिमी घाट और असम में पाए जाते हैं। इसके अत्रक्त ऐसे वन दच्छिन पूर्वेशिया, मद्दमीतका और मद्द अफीका में भी पाए जाते हैं। सतद गर्मी और बरसा के कादम इस चित में विविन पिकार की पादप और जन्तु पाए जाते हैं। बरसा में पाए जाने वाले पिर्मोख पिकार के जन्तु में आपका बंदर, कपी, गुरिल्ला, चीता हाती, तिंदुआ, छिपकली, सरप पच्छी और कीट सामे दे। आईए अभम गरम बायू, गरम आत जलवाई पे लिए इन जन्तुओं के अनुकूलन के बारे में अध्यन करें। वर्षावनों में जलवाई भी परिस्तितियां अनेक किस्मों के जन्तुओं की विशाल जन्संक्या के जीवन यापन के लिए अत्यदिक उपयुत है। चुकि जन्तियों की जन्संक्या अधिक होती है, जन्तुओं की जन्संक्या अधिक होती है, अताहा उनमें भोजन और आसरय के लिए सघन, पितीस परदा होती है। अनेक जन्तु वेक्षों पर रहने के लिए अनुकूलिक होते हैं, लाल नेत्रों वाली मैडक के बहर के तलवी चिप-चिपे होते हैं, जो उन्हें उन वेक्षों पर चड़ने के में सहायता करते हैं, जिर पर भी रहते हैं, यह आपका लाल नेत्रों वाला मैडक देख लिए वैख्षों पर रहने में सहाइक्ता के लिए बंद्रों की लंबीक मुछ होती है जो साखाँ वो पकड़न में सहाइक होती है इनके हात पर ऐसे होती हैं जिस से आसानी से साखाऊ वो ठाम सकते हैं या आपका न्यू वर्ड मंकी या बंद्र क्योंकि इन बनों में आवास करने वाले जन्तुओं में बोजन के लिए पर्सपर्दा होती है कुछ जन्तु ऐसे बोजन को प्राप करने के लिए अनकूलित होते हैं जहां अन्य जन्तु आसानी से नहीं पहुंच सकते हैं उधारन के लिए आपको तूकन नावक पक्ची की लंबी बड़ी चौच होती है, जिसकी सायता से वह ऐसी साक्षाओं में लगे, फलों तक पहुंच जाते हैं, जो बहुत कमजोर होती हैं, और उसका बहार नहीं सह सकती है, यह आपका तूकन पक्ची, देख लिए यह किताब में सुनने की संब्यदन सकती, तीब दिरिष्टी, मौटी तुचा, और ऐसे वर्ड यानि गिरन की तुचा होती है, जो ने आसपास के चित्रों के साद मिलकर, छदमावरन करने में सहायर होती है, और उनकी परवक्चियों से रख्चा करती है, उधारन के लिए बिलाव, प लंगूर मंकी, लौयन टेल लंगूर, जिसने दाड़ी वाला FB कहती है, पश्चिमी घाट के वर्षाबनों में पाय जाती है, इसकी सबसे प्रमुक विसेशता, इसकी चानी जैसे सफिद स्वेट आयाल, जो सिर्के चारों और गालों, चिबो, टोडी, तक रहती है, यह ब लंगूर, बेक्चों की चाल में वास करने वाले कींटों की तलास में रहता है, चुके लंगूर बेक्चों पर परियार्थ भोजन, जुटा पाने में समर्थ होती है, अतहाव यह भूमी पर यदा कदा ही आती है, बारतिये उष्ट का टिवन दिये, बर्सावन का एक अनप परिचित जन्तु हाती है, हाती अनेक पेकाद से बर्सावनों की परिश्थितियों के लिए अनुखुलित हो गए है, इसकी सोन को ध्यान से देखिए, जिसका उप्यव वह नाक क्यूरों में करता है, लंबी सोन से इसकी सोमने की सकती बहुत अच्छी होती है, हाती द्वारा सोन का उप्यव भोजन को उठाकर उठाने के लिए भी किया जाता है, एक पीस के बाहर दंत, जिने हम लोग वरत कहते हैं, बास्तावे रुपांधित दंत होते हैं, इत दांतों से हाती अपने लंबे बड़े कान, बहुत हलकी दोनी को ही है, भी सुनने में सहायक होते हैं, वर्षाबनों की गरम और आती जलवाई में हाती को ठंडा रखने में भी उसके कान सहायक होते हैं, यह है बारतिय हाती देख लिए है, तो इसमें हम लोग उने क्या क्या जाना है, अनुकूलन प्रवय जलवायू भी देखिए, मौसम की गटक देखिए, आदिता देखिए, अधिकतम ताम्मान भी देखिए, प्रवआस देखाई, निवरन ताम्मान देखाई, धुर्मीय च्हेत देखाई, वूषण कठी बन दिये वर्षा बन, वूषण कठी बन दिन części देखिए, तो इसनें आपने क्या क्या सीख्य में किसी स्थान पड़ता है , बल्सा पवण वें, आधि के संधर में बायू मंडल की दिन कि ती दिन की इस्तिति उसेас cow childcare मौसंध कहला थी मौसंध सामाने तक किनी दो अत्वा सब्ता है दर सब्ता है समान नहीं होता है दिन का अधिकतम तामान सामान था दोफेर के बाद में जबकि नियुनतम तामान भोर में होता है वर्स वर्स सूरियोदर और सूरियास्त का समय भी परिवर्थित होता रहता है मौसम के सभी परिवर्थन सूर से संचालित होते हैं देर गाउदी जैसे 25 बर्स में लिए गया मौसम की प्राचलों के आधार पर तियार की गए इती रूप या पैटर्न को उस इस्थान की अमनों चलवायों कहते हैं आ नियरधारे करते हैं उससे उस्थने कटी बन दिये और दुरविय चेत्रों के पितवी के दो ऐसे चेत्रें जहां की चर्म जलबाई भी परिस्थिति होती है जंतु उन परिस्थितियों के लिए अनकुल लित होते हैं चिनमे वैट बास करते हैं दुरविय चेत्रों में बर्स बंड बहुत प्रसा की पर तैन्नेव चलने के लिए चोड़े और लंबिक नक्रों या उनकी नापून के कारण अत्यदिक सल्प जलवाई के लिए अनकूलेट होते हैं अतिसीद मौसम से बचने के लिए प्रवास एक नस्ताधन भी है अनकूल जरवाई भी है परिस्तितियों के कारण उस्ट कटे बंदिये बरसा बनों में पात्पों जन्तूओं की विसाल जनसंख्या पाई जाती है उश्न कटी बंदिये वर्सा वनों में जन्तु इस पेकार अनकूलित होते हैं कि उन्हें अन्य पेकार के जन्तुओं से भिन्य भोजन और आसे की आवसकता होते हैं ताकि उन्हें परसपर विश्पलता कम से कम हो उश्न कटी बंदिये वर्सा वनों में रहने वाले जन्तुओं के कुछ अनकूलिनों में बैक्चों पर आवास मजबूट उचका विकास लंबी और विसाल चौंच चटक्स रंग तीखे पेटर्न पितिरो तीप स्वैसर दौनी तेजावाज फलों का आज सुनने के संभिधन सकती तीप द्रिष्टी मौटी तो चाह पर वक्षियों से बचने के लिए चलमा और एंड की चमता आधी संभिध होती है यह आपके कुछ अभ्यास के लिए कुश्च दिए गये हैं यहां से देख लिए स्किन सोट लिए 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 या फिर आप लोग पीडियर आपकी दली हुई है टेलिग्राम बर वहां से डाउनलूड करके रख लीजे एक बार उसे भी पढ़ लीजे बस निकल जाए बहुत है इतनी तो यह था आपका साथवा चेप्टर आठवे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे पवन तूपान और शक्क्यवाद के बारे में नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कक्चा साधवी की बिज्ञान के बारे में तो इसमें अभी इनतर हैं अव लोग साथ चेप्टर आपके खिदम कर चुके हैं आठवा चेप्टर हमें देखना है तो आठवा चेप्टर है आपका पवन तूफान और चख्कवाद को देखने से पहले कि बात कर लेते हैं हम लोग आज जो कुरोना वायरस का जो प्रकोप छाया हुआ है उसी से संब्दित कि आप सभी लोग देख रहे हुए कि आप सभी लोगों ने लगववग सुना होपी होगा कि हमारे बाल से कई गुना चोटा है वायरस आपका कोविद-19 जो वायरस है यह आपका आपके बाल से भी कई गुना चोटा है फिर भी देखिये हमारी रौखाद दिला कि हम इंसान आ कि आप लोग इस तरह से जिन्दगी जिया करिये, कि अगर हमारी मौत हमारे सामने खड़ी हो, तो मैं कोई अफसोस ना हो, जो भी काम मिले, भाई, बहन, मार, पता, जो भी जिन्दगी में, जो भी करदार मिलना है, उसे इस तरह से नवाइए, कि आथो कोई अपने आप से सिक परोशन्ट दीजे, सामने वाले से क्या मिला है, बदले में, उसपर बिलकुल भी एक पर्सेंट भी आप लोग टैंसर मत लिया करिए, आप अपना कलतबने, भाई, ये, सामने वाले पर छोड़ दीजे, उसे करना है, या मरना है, जो भी उसे, उसकी तरफ से, जो भी मिले, उसे सुईकार करिए, ठीक है, तो यही जिन्दगी है और क्या है, बढ़ना देख ही तो रहे वापनों, मौत का किस तरह से साया लोगों मचाय हुआ है, एक बात तो और किलिए है अपने देश में, कि पिसेगा गरीवी, जो गरीवी के तबके में, वही पिसेगा, वही पिसता रहेगा हुए सब, कोई भी सरकारे आएं, बदलती रहें, कोई भरक पर अन्यवाद में, चली हम बात करते हैं, पवन तूफान उड़िशा के बारे, उड़िशा के तड़ को 18 टूबर 1999 को एक चकवाद ने पार किया था, चकवाद का पवन बेग 200 किलोमीटर पित्थी चकवाद में 45,000 भावनों को तहस नहस कर दिया था, जिससे 7,000,000 के करीब लोग बेगर हो गये थे, उसी वर्ज 29 अक्टूबर को 260 किलोमीटर पित्ती घंटे के पवन बेग सिक पुना एक अन्य चकवाद उड़िशा में आया था, इसके साथी 9 मीटर उची समुद्री लहे हजारों लोगों ने अपनी जान गवादी थी, करोरों रोपे की संपत्तिनष्ट होई थी, चकवाद में किर्सी, परिवान, संचार और जित्तु सप्लाई को प्रिभावित किया था, याद रखी है अविसा कहता है हम कि जब तक हम लोग प्रक्यती से छिडशाड नहीं करे बन खड़ी होगी, यह सभी उसी के बढ़ना, यह आपका उरिशा के समद तट की और परवत किसी चकवाद का उपगरे सेटिलाइट द्वारा लिया गया जद्ध है, लेकिन चकवाद होते क्या है आकर, यह कैसे बनते हैं, यह इतने बिनास्कारी क्यों होते हैं, इस अध्य क्रियाओ क्लाव हमें चकवाद से समनीत, कुछ व्यवोत, विसे स्ताओं के इत्पश्ट करने में सहाएक होंगे, इससे पहले कि हम क्रियाओ क्लाव आर्म करें, याद रखिए, गती-सील-वायू, पवन कहला ह Bryce, कि रखिया क्लाव याद रखिये, गती-सील-वायू किया कह करना हो तो बहुत सावधानी फुर्वक से कार करना चाहिए अच्छा होगा यादि किसी ऐसे सभी क्रिया खलाब आप अपने परिवार के वड़े सदस्वों की उपस्तिती में करें अत्वा इन्हें अपने सिक्षक की उपस्तिती में करना है इन्हें इस तरह कि जो भी आपके क्रिया कलाब में आपको पढ़के निकल जाना है क्योंकि जो कप्छा साथवी में होगा उसे करना जरूरी है आप लोगों को इसे नहीं करना है तो इसे पढ़के निकल जाना है इस क्रिया कलाब में आपको पानी उबालने की आवस्त्ता पढ़ेगी डखकन बाले टिंड का ए तक उबलने दीजिए, मौम्मत्ती को बजा दीजिए, ततकाली डिब्बे का ढखन कसकर बंद कर दीजिए, गरम डिब्बे को बंद करने में साउधानी बरते हैं, अब डिब्बे को साउधानी से धातु के गहरे पात अत्वा वास पेशन में रख दीजिए, डिब्बे पर ठ सकते हैं कि डिपवे का अखार बिरूपित किया क्यों हो जाता है यादि आपने टिन का डिपबर ना मिल भाए तो आप प्लास्टिक की बोतल लीजिए इसे गरम जल से भर लीजिए बोतल को खारी करके इसे तकाल कसकर बंद कर दीजिए अब बोतल को नल के बहते पानी के गरम एक हें तो क्या यसे चलाना असान नहीं आसन होगा यदि पबंद उस दिस्षा के विधृष दिसा से आ रही है जिसमें आप नौका को ले जाना चाहते हैं क्या आपको पबंद की दिस्षा कि पितिपूल साइकल चलाने में कटनाई का अनुवा होता है आप जानते हैं कि हमें साइकल के टायर को कसा हुआ रखने के लिए उसकी ट्यू में हवा बननी फटती है आप यह भी जानते हैं यदि साइकल की ट्यू बहुत अधिक हवा भरत दी जाए तो यह फट जाती है ट्यूब के भीतर हवाग क्या करती है अपने मित्रों के साथ मिलकर इस पर चच्चा कीजिए साइकल के ट्यूब में हवा कैसे उसके आकार को बना रखती है इसे भी देखते हैं यह सबी अनुभाव हमें यह ब्याज आवास देते हैं कि बायू दाप डालती है इस दाप के कारण ही पबंद्वारा बैक्चों की बत्तियां बैनल अत्वा जंडे लहराते हैं आप कुछ अन अनुभावी पता सकते हैं जो यह पिदर से इत करते हैं कि बायो दाप डालती है आईए अब हम यह समझने का पिर्यास करते हैं कि डिपबं अत्वा बोतल विरूपित क्यों हो गया था जब डिपए पर पानी डाला जाता है तो डिपए के अंदर की कुछ भाव चल में संगनित हो जाती है जिससे भीतर की बायू की मात्रा कम हो जाती है पाइडाम स्वरूप डिपए की भीतर बायू का दाप डिपए के बाहर की बायू के दाप से कम हो जाता है दाप की इस अंतर की कारण डिपबं पिचक जाता है यह क्रियाकलाब कुना पुष्ट करता है कि बायू दाप डालती है बायू होती है जो वो दाप डालती है पबन का भी बढ़ने पर बायू का दाप घट जाता है पबन का बेग बढ़ने पर बायू का दाप घट जाता है क्रिया कलाब 8.2 कागज के एक टुकड़े को मोड़कर किसी खाली बोतल के मुख से कम आमाप की गेंद जैसा अखार बनाईए खाली बोतल को पकड़कर उसके मुख के पास कागज की गेंद को रख दीजे अब फूक मारकर गेंद को बोतल की बीतर डालने का प्रयास कीजे इस तरह से इसके क्रिया कलाब को बिभिन आम आपकी बोतलों के साथ करने का प्रयास रहें अपने मित्रों से भी फूप मार कर गैन को बोतल के बीदर डालने का प्रयास करने को करिए पहली और वुजो चाहते हैं कि निमलिकेट पे से ने प्रविचार किया जा कागर की गेंद को फूप मार कर बोतल में डाला कठिन क्यों है गुपबारे को फुलाना किरिया क्लाब एट पॉइंट दे लगबख समान आम आपके दो गुपबारे लीजे गुपबारों में थोड़ा पानी भरती लीजे दोनो गुपबारों को फुलाकर पितेक को धागे से बांदिए गुपबारे को साइकल के स्पोक अध़ुआ किसी चठ से आठ से दस मेर ऀ एट पर लटका दीजे दोनो गुपबारे की वीजे इस्थान में पूंक मारी आपके विचार में क्या होना चाहिए, आप क्या देखते हैं, गुबारे की वीच में फूंक मारने के लिए बिभिन तरीके अपनाएं और देखिए कि क्या होता है क्या आप फूंक मार कर कागज की पट्टी को अठा सकते हैं इस तरहें, लगवर 20 cm लंबी और 3 cm चौड़ी कागज की पट्टी को अपने अमगूठे और तरजनी के बीच इस पेकार पकड़िए कि पट्टी का दिकात वाग नीचे की और लटका रहें, जैसा कि चित 8.5 में देखाए गया है आप कागज की पट्टी के ऊपर से फूंक मारें, पहली का विचार है कि पट्टी ऊपर उठ जाएगे, जबकि बुजूद सोचता है कि पट्टी नीचे जुख जाएगे आपके पिक्चन किसे सही सिद्ध करता है, आइए हम क्रिया कलाब 8.2, 8.3 और 8.4 के पिक्चेड, पिक्चेडों को समझने का प्रयास करते हैं क्या आपने पिक्चन आपकी आज्टा के रूप हैं, अर्था तब बे वैसे ही हैं, जैसा आपने सोच जाता हैं, क्या आपको ऐसा नुवा हुआ है, जब हम बोतल के मुख पर फूंग मारती हैं, तो मुख के बास यी बायू का बे अपेक्चकर अधिक हो जाता है, इससे व वहाँ वायू दाप घट जाता है बोतल के भीतर वायू दाप उसके मुख के निकट के दाप से अधिक हो जाता है इसी करण बोतल के भीतर की बायू गैंद को बाहर की ओर धकेर देती है क्रिया कलाव 8.3 में आपने देखा कि जब आप गुब्बारे की बीच फूंक मारते हैं तो वे एक दूसरे की ओर आने का प्रियास करते हैं ऐसा कैसे हो सकता है यह तब ही समभा होता है जब गुब्बारों की बीच के इस थान की बायू का दाप किसी तरह कम हो जाता है तब गुब्बारे की दूसरी ओर बाहर की और का दाव उन्हें एक दूसरे की और दखे लिगा पर आपका क्रिया कलाब 8.4 मैं आपने देखा है कि जब आप कागज की पट्टी के उपर सिर्फ फूंप मारते हैं तो यह उपर की और उठ जाती है पुनाह ऐसा तभी संभाव है जब कागज में भूप मारने पर पट्टी के उपर दाव कम हो जाता है हम देखते हैं कि पवन का वेग बढ़ने से बायू का दाव बास्तों में कम हो जाता है क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि क्या हुआ है यदि तीप पेट की पवन भावनों अत्वा जोपडियों की चत के उपर प्रभावित होँद यदि चत कमजोर होगी तो ये उपर उठ जायेगी और पवन उसे अपने साथ औड़ा ले जाएगी यदि आप ने कभी ऐसा देखा हो तो उसे अपने मित्रों को बताईए आजिए अब हम यह समझने का प्रियास करें कि पवन कैसे बनती है यह वर्षा कैसे लाती है और कभी-कभी यह बिनास्कारी कैसे हो जाती है आप यह जानते हैं कि गती सिल बायू पवन कहलाती है पवन सदे अधिक बायू दाब बाले छेत्क से कम बायू दाब बाले छेत्की और गती करती है पवन जहां अधिक बायू दाब होता है उस तरफ से कम बायू दाब बाले छेत्की और जाती है वायू दाप के भी जितना अधिक अंतर होगा पबन का भी उतना ही अधिक होगा लेकिन प्रक्किती में बिविन चित्रों में के वायू दाप भिन्नता कैसे उत्पन होती है क्या ताब में भिन्नता के कारण कैसा होता है निविकित क्रिया कलाप से यसे समझ्य में आपको साहत गरम किये जाने प्रवायू का पिरसाब होता है क्रिया के लाग 8.5 एक खुथन नली लिए नली के मुँख पर एक गुबारे को कसकर लगाईए आप इसे कसने के लिए टैप का उपयोग भी कर सकते हैं किसी बीकर में लगबग दो तेहाई उंचाई तक गरम जल डालेए कोथन नली को गरम जल में इस प्रीवरतन होता है कोथन नली को जल से बाहर निकाल लेज़े इसे कमरे के टाप तक थंड़ा होने दीचेए अब एक अन्ड बीकर में थोड़ा बरक का ठंडा जल दीजिए कुथन नली को पहले की भाती दो से तीन मिनिट के लिए ठंडे जल में रखिए इस तरह से गुबारे का कर में होने वाले परिवतन को नोट कीजिए अपने पेक्षणों की आधार पर निवने पिसनों के उत्तर देने का प्रयास कीजिए कुथन नली को गरम जल में रखने पर गुबारे क्यों पूलता है वो अब गुबारे कुथन नली को ठंडे जल में रखने पर पिचक्ट हो जाता है क्या हम पेली पेक्षण से यह निशकर निकाल सकते हैं कि बायू गरम किये जाने पर प्हलती है अर्ठाथ उसमें पिसार होता है यह बता सकते हैं कि ठंडी किये जाने पर धंडे लीके भीतर बायू का क्या होता है संभावता आपका क्रिया क्लाव 8.6 बहुत रोचक लगेगा इससे आपको गरम पायू के बारे में और अधिक जानकारी प्राप करने में सहायता मिलेगी क्रिया क्लाव 8.6 समान आम आपकी कावेच की तो खाली थेलियां अतवा कावेच के दो खाली कप लिजे दोनों थेलों को धातू अतवा लकडी की किसी छड़ के दो किनारों से लटका दिजे द्यान रहे कि कावेच की थेलियां अतवा कपों का मुख नीची के और लगे सावधानी है, जन्ती के मौंबत्ती को सावधानी से फकड़ें, तथा यह द्यान रहे कि उसकी लोग कागज की थेली से पर्याप दूरी बढ़ें, छड़ के मद में एक धागा बांद कर उसे, धागी से इस पिकार पकड़ें, जैसा कि किसी तराजू में करते हैं, अब किसी थेली के नीचे, चित में दिखाए गए अनसार, जन्ती मौंबत्ती को रखें, देखिए क्या होता है, थेली को संतुल, थेली का संतुलन क्यों बिगड़ जाता है, देहें आपूँ, क्या क्रियाकलाब दर्साता है कि गरम होने पर बायू उपर की उठती है, जैसे मौंबत्ती की लौड से गरम बायू उपर की उठती है, तो यह थेली को उपर ले जाती है, क्या संतुलन का बिगड़ना यह सुझाता है कि गरम बायू ठंडी बायू से हलकी होती है, क्या उपर क्यों उठता है, यह याद रखने की भी मत्वों है, कि गरम किया जाने पर बायू का पिर्सार होता है, और ओधिक एस्थान गेरती है, जब कोई दी गई वस्तु पहले से अधिक इस्थान गेरती है तो है हलकी पिती होती है, इसलिए गरम बायू, ठंडी बायू की अप का ऊपर उठता है। प्रक्ति में अनेख एसी इस्थिफ़ां होती हैं... जहांके सिस्थान या... षेत से बायू गरम होने के कारण। ओपर उठती है। ऐसी सिस्थान, वे इस्थान का बायूदा कम हो जाता है। फल्सवरूप उस इस्तान के आसपास कि छित में ठंडी बायू प्रभावित होकर उस इस्तान को घेल लेती है। इसे बायू में समयन धराय इस्तापित किजाती हैं जैसा कि अपने अध्याय चार में पड़ा था। अब बात करते हैं पवंधाराय पित्वी के आसमान रूप से गरम होने की कारण उत्पन होती है। या हम किसी ऐसी कुछ इस्तितियों का विवर्ण पिस्पत कर रहे हैं जिसके कारण पित्वी के वाई मंदल में पवंधाराय उत्पन होती है। ये स्थिदिया हैं आपकी भूमद रेखिये और दुर्विये चित्रों का आसमान लोग से गरम हुने। आपने संभुता गोगल में पड़ा हुगा कि भूमद रेखा के आसपास के चित्रों को सूरी की अधिक्तम उसमा मिलती है। इसे इन चित्रों में पितवी की सते की निकट की बायू गरम हो जाती है। गरम बायू उपर उटकिये और ठंडी भायू भूमद रेखा के दोनों और श्तित 0-30 डिगरी अक्छांस की पत्टी के चित्रों में भूमद चित की ओर गती सील हो जाती है। इस पेकार उत्वन पवन दारायन, उत्तर और दच्छन की सिभूमद रेखा की उल बहती हैं, दुर्वों पर बायू पिद्वी के लगभग साट डिगरी अक्छास तक कि छित्रों की बायू से अधिक ठंडी होती है, इन छित्रों में गरम बायू उपर उठती है, जिसका इस हम छित्रों की उप होता रहता है, जैसा कि चित्त 8.8 में दिखाए गया है, इसमें देखिए, इस पेकार हम समझ सकते हैं कि 30 डिगरी तबहां 60 डिगरी अक्छास के छित्रों कि आसामान लूप से गरम होने की कारण, पवन का परबार, 30 डिगरी अक्छास से 60 डिगरी अक्छास की ओर होगा, पवन के इस पेवाय की दिशा, उत्तर दच्छन दिशा में उत्तर से दच्छन की ओर, अथ्वा दच्छन से उत्तर की ओर होती है, दिशा में परिवर्तन कित्वी के गूडन के कारण होता है, बात करते हैं थल और जल का आसमा लूप से गरम होना अध्या चार में आपने समुद्र समी और थल समीर के विशा है पड़ा था गर्मी के समय ग्रेशन काल में थलीय चेत अधिक तेजी से गरम होता है और अधिका समय थल का तामान समुद्री जलकिया पेक्चा अधिक रहता है थल के ऊपर की वायू ग मानसून सब्त की उत्पत्ती अर्वी सब्त मौसम से हुई है जिसका रत होता है रितू इस तरह के जोगी पॉइंट हुगा करेंगे आप लोग उनपर नजर डालती रही एक गार्चे से थल विशेष रूप से राजिस्थान की मरुस्तिलों के आसमान ताम में ग्रेशन काल द्श्थार्व दि्शा से मानसूनिरमत होता है यह मानसून पवन अपने साथ इंध महासाकर से काफी चत्म बासूप लेकर आती है देखिए यह आपकी भारत की स्तितिय हो गई मैपस देखिए यह आपकर सीधकाल में जलो और थलो और जल के आसमान ताफिक कारण पवन उत्तर पश्चिंग के अपरिक्षा के ठंडे इस्तानों से आती है यह सीधकाल यानी की सर्दियों में पवन के बवाएं की दिसा भी टीक्त हो जाती है अर्था यह थल से समधिकियों बदलती है समधिसे आने वाली पवन अपने साथ जलवास पलाती है जिससे बरसा होती है यह पिक्रम आपका जल चक्रन कहलाते है गरम मालसुन हवाएं अपने साथ जलवास पलाती है जिससे बरसा होती है आपके बादल बर्षा लाते हैं और हमें आनन्द का अंबा पराते हैं हमारे देश में किसान अपनी पसल के लिए प्रमुख रोप से बर्षा पर निर्भर कर दिये बादलों और बर्षा से समधित अनेक लोग गीत पिछलेते हैं यादि आपको ऐसा कोई गीत या कविता याद हो तो अपने मिंत्रों के साथ उसे गाकर सुना सकते हैं आपको सुनाते नहीं बैठ जाना है यह आपके लिए तो पढ़ने के लिए सुन लिए उमड़ गुमड़ कर आये बादल, आस्मा में छाये बादल, मानसुन में आते बादल, भूनों को वर्साते बादल, बिजली को चमकाते बादल, खेतों को लहराते बादल, सागर से बनते बादल, सागर में मिल जाते बादल सागर से बनते हैं वर सागर में मिल जाते हैं यहीं इंसानियात की हालत है कि मटी मिटी से हो गए वर मिटी में मिल गए बर्सा सदेव सुखदाई नहीं होती है कभी-कभी बर्सा अनेक समस्याओं को जरम भी देती है क्या आप ऐसी समस्याओं के नाव बता सकते हैं आप अपनी सिक्षक या सिक्षका और माता पिता से भरसा से समध्य समस्याओं के कारण नेवारन पर चर्चा कर सकते हैं कुछ पराक्तिक गठना ऐसी परिस्तितियों को जनब देती हैं जिसे कवी-कवी आपदाय आती हैं इनसे मनोस्तो जन्तुओं और पात्पों के जीवन की यूद संकट उत्पनुत हैं आईए हम ऐसी दोगर नाव जैसे तडित जंजा और चक्वाद का दिन कर रहें तडित जंजा और चक्वाद तडित जंजा भारत जैसे गरम आत उर्फ ने कटी बन दिये छेत्रों में अक्सर भी विक्सित होते रहते हैं ताम में बिद्धी होने के कारण उपर की और उठती हुई पवन पिबल हो जाती हैं पवन बाई में पहड़े से वित्माद जर्भूनों को अपने साथ उपर की और ले जाती है जहां ताम कम होने के कारण बेजन जाती है और पुना नीचे की और गिरने लगती हैं गिरती वी जलकी भूनें तीव बेबेग से उपर उठती हुई बाईपी परस्पत किरिया से बिजली तड़ित कौन दिए जिससे ध्वनी उठपन होती है इस घठना कौन लोग तड़ित जंजावत कहते हैं आप तड़ित जंजावत की बारे में उच कच्छाओं में विस्तार से बढ़ेंगे आगे कि यदि जंजा के साथ तड़ित बिजली भी गरे तो उसे हम लोग तड़ित जंजावत बात कहते हैं इसमें हम निवलिके सावधानी बरतनी चाहिए किसी ऐसे बैक्ष के नीचे आ कटना बेट हैं खुले गेरेज बंडारन शेड़ धातविक चादरों की चते हैं बाली सेड़ आदी आसा लेने के लिए उप्यक पिस्थान नहीं होते हैं कारदवा बस आसा लेने के लिए सुरक्षत इस्थान होता है यदि आप जल में हैं तो बाहर निकल के किसी इमारत मे चले जाने परे आपका तडित जंजा कैसे चकवाद बन जाता है आप जानते हैं कि जल को द्रब से बास्था में परिवर्दित करने के लिए उसमा की आवसकता होती है क्या बास्था की द्रब में संग्रिनित होने पर वह उसमा बापस मिल जाती है इसके समर्थन में क्या आ जब जलबास वर्सा की मूनों की रूप में पुनाहाद दर्व रूप में परिवर्तित होती है तो यह उस्मा वायमंडल में निर्मुक्त हो जाती है निर्मुक्त होने वाली उस्मा से आसपास की बायू गरम हो जाती है इस पेकार गरम बायू उपर की ओर उठती है जिससे ब गटना की सिंखला का अंध बहुत ही निम्नदाब के एक ऐसे तंत के निर्माड के साथ होता है जिसके चारोवर उच्छ बेक की बायू अनेग परतें कुंडली के रोमे नुगूंती रहती हैं मौसम की इस इस्तिती को हाँ चकवात कहते हैं एक सांथ कैट होता है उसे जनजा का नेत कहते हैं क्या कहते हैं जन्जा का नेट कोई विसाल चेकवाद बायू मंदले में बायू की तेजी से गुणन करता पिंड होता है जो पितवी तत से 10-15 किलोमीटर की उचाई पर इस्तित होता है चेकवाद की नेट का ग्यासद 10 से 10 किलोमीटर तक होता है या रगलों से मोक्त छेत होता है और इसमें पावनका वैग निवन होता है इस सांथ और इस वश्तितित की पर में करम्सा कंब होता है चक्कवातों की उत्वत्ती पिक्रम अत्यदिक जटिल होता है इसे एक पिती रूप द्वारा दर्साने का प्रियाद की ज़रा है 8.11 इसमें यह आपका प्रमंजन पपन जन्जाकिर में रूप से गढ़ते हूँ जन्जाकिर में एक रूप से पढ़ते हूँ यह आपकी चक्कवात की गती करने की दसान धारा प्रिवार नेते जात्ती ने वही बारू वही प्रिवार उपर उठती हूई भारू ठेलिया यह आपका है चक्कवात के नेत का पितिवं देखिए बात करते हैं चक्कवात द्वारा होने वाले बिनास जन्जास के आअगमन के पूर्ख संकेत होते हैं पवन द्वारा उत्पन होने वाले जल की लहरें इतनी सक्ति साली हुती है कि उनके आगात से कोई भी बैठती बच नहीं सकता चलक्रवाद की नित में निम्नद आपके कारण उसके केंद में जल सतय उच्छे स्तर तक उठ जाता है उठता जल तीन से बारेस मीटर की उचाई तक उठ सकता है ऐसा लगता है कि मानों जल की दिवार तटकी और वड़ती आ रही है इसके परड़ाम परूप समुद्द का पानी कम उचाई परिस्तित तट्टी ये चित्रों में प्रवेश कर जाता है जिससे जीवन और संपत्ती की गंबीर आनी होती ये पानी मिर्दा की और वड़ता को भी कम कर देता है यहां चक्कवाद के कारण समुद्द में जल की उपर उठती विसाल नहें रहेंगे आपकी चकवाद की तट को पार करती समय होने बाली लगाता अर्वर्शा बाड की स्तिकू और भायावर बना देती है चक्कवाद को विसकी विविन भागों में बिन बिन नामों से जाना जाता है अमेरकी महदीब में यसे हरीकेन कहते हैं किलीपेंस और जापान में टाइपून करते हैं थे हिंद महासागर में चक्वाद और यह आपका हरीकेन हो गया अमेरिका के पास टाइपून भूमद रेखा के बाद आसपास पेचित जहां चक्वाद निर्मित होते हैं चक्वाद सरव्यापी गट परिगरना है किसी टॉर्ड नेडो का व्यास एक मीटर जितना कम अत्वा एक किलो मीटर अत्वा उससे भी अधिक हो सकता है टॉर्ड नेडो की जैसी सरवचिना उसके आधार के आसपास की धोल, पत्थर, कंकड, कच्रे और अन चोटी बड़ी वस्तूओं को अपने अंदर खींच लेते निम्नदाप के कारण और फिर उन्हें अपने सीस के निकट वाहर की ओर धकेर कर फेक देते टॉर्ड नेडो के हाथ तक प्रवार से जीवित रहे गए कुछ व्यक्तियों द्वारा देएगे विबरन आपकी जानकारी के लिए पिस्तूथे डिस्कवरी चैनल की यंग डिस्कवरी सीरिस से मैंने बादल को अपनी यूर्ड आते देखा और घर की भीतर आसा लेने का प्रयास की लेकिन जैसे ही मैं दर्वाजे तक पहुचा घर हवा में उड़ गया मुझे कता ही चोट नहीं लगी तूफान के बाद मैं गयों के खेतों के कच्रे को साब करना था हम वहां तूटे हुए पोड़ों और बैच्चों की साखाओं के साथ साथ मुर्गीयों के चूजा मुर्गीयों और खरगोसों के मेर्ट सरीर देखने को मिले जिनने देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे किसी उनके सरीर सिल्की खाल उताली हो टॉड़ों सो बचाओं के लिए आसरे भूमी में गहराई और अत्वा किसी भवन के अंदुरूमी भाट में इस्तित ऐसे कच्च होती हैं जिन में खेड़कियां नहीं होती है यदि ऐसे आसे उभलक्द ना हो तो टॉड़ों से बचाओं क के लिए खेड़कियों को बंद करके किसी मेज बैंच आदे की निठी आफसरे लेना बेहतर रहता है इन इस्थानों में कच्रा आसानी से नहीं कहुच वाता है बचाओं के लिए आपको दुर्गतना आपको गोठनों के बल नीचे जोग कर अपनी बाहों को अपने सिर और के चार ओर लपेट ले रहां चाईए किसी टॉर्णेडो का पितीवं है चकवात अपने साथ अती उच्च बेग की पवन लाते हैं जो घरों दूर्भास और अन्न संचार पिणालियों बैक्चों आदी को छती पहुंचा सकती है जैसे जीवन और संपत्ती की अत्रे खानी ह वुares होती हैं कि टॉर्णेडों हमारे देश में टॉर्णेडों अधिक नहीं हाते टॉर्णेडों गयरे रंग की पाकाल कीपाकार भशन होते हैं इनकी क्यीप जैसे सरचना, आकास से पित्वी तर्कियों आती भी पितीत होती है। अधिकांस टोर्नेडो कमजोर या फिर निर्वर होते हैं। परन्तु कोई बिनासकारी टोर्नेडो का लगवर 300 किलोमेटर इती घंटे के बेग से गती कर सकता है। तोर्नेडो चकवातों की भी तर्भी बन सकते हैば। बारत की संपूर्ण तर्ट्रेका विशेशुआत के पूरवी तर्ट चकवातों की लिए थन सभी धन्सिे हैं। जबकि भारत का पश्चिमी तर्ट चक्वातों की पिरवलता और आप बिरत्ती दोनों की पीछ संदरों में अपनी इच्छा के कम संवेधन्सी ले आपकों हमने पड़ा है कि सभी जंजा या तूफान निम्न दाप के चित दाप के तर्थ होते हैं है जंजांगे निरमाड में पवन अत्रठों ब्हूमने के बाति आपि इसलिए बवन के वेग की माप करना मत्रबं ने ड किलिए को nap करने वाले कोकिन क्या कहलाते हैं हुआ हुआ पपवन बेग को मापने की एक बाहारतमा भारत चंह बात करते हैं ब्रभावी शुररव्च् будущ bisa पाई चक्कवाद की दुस्ट प्रभावों कम करने में निम्लिके विवस्थाएं सायक हो सकती है आपके लिए सरकारी सामजिक इस्तत्व विवस्था चक्कवाद पूर्वनमान और चेतावनी सेवा सरकारी संस्थाओं समधत्टों मच्वारों जल्पोतों और आम जन्ता को सी सेकती सेक चेतावनी देने के लिए तेव गामी संचार बेवस्ता, चक्वात समावी चित्रों में चक्वात आत्रों का निर्मार और लोगों को तेजी से सुरप्चिस इस्थान उपर पहुचाने के लिए पिसासनिक बेवस्ता, जनता दवारां किये जाने वाली कर, हमें मौस विभार द्वारां दोड़ दसन रेडियों अत्वा समाचर पत्रों के मात्यम से पिसारित की जाने वाली चितावनियों को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए। हमें अनिवार गहले लिए साथ सामान पालतू पसुओं और बाहनों आदी को सुरच्चे देस्तानों पर पहुंचाने के लिए आवसर प्रवंदन कर लेने चाहिए। जल मगन सड़कों पर बाहन चलाने से बचना चाहिए क्योंकि बार से शड़क छतीगरत हो सकती है। सभी आपात काली सेवाएं जैसे पोलिस, अगनी समक, दल और चिकसा केंदरों के टेलीपोन नंबर सोची अपने पास रखने चाहिए। यदि आप चकवाद प्रभावी चेतों में रहते हैं तो कुछ अन्न सावधाने। ऐसे जल का पीने के लिए उपयों ना करें जो संदूसित हो सकता है। आपात इस्ति के लिए पेजजल का संगरन करें, गिले स्वीच और खंबों में तूटकर कर गर गई बिजली के तारों को नचुए। महेज मनोरजन के लिए बाढ या पिर चकवाद प्रभावी चेतों का भेमड करने बाहर ना निकले। बादल बचाव दल पर अनावस्तक मागों की आपूर्ती के लिए दवाव ना डालें, अपने पड़ोसियों और मित्रों को याक्ता संभाव सहयोग और सहायता पिदान करें। उन्नक प्रोदुगी सहायक से दुगी। आजकल हम आपदाओं से अधिक सुरक्षा उपलब्द हैं। एक दिन से भी कम का समय मिलता था। आज परिस्तितियां बहुत बदल गई हैं। और रड़ार लब्दता से यह संभाव हैं। कि किसी भी संभावित जन्जा के 48 गंटे पहले चकवाद 7 तर्थवाद सूचना जारी कर दी जाती है। और चकवाद चितावनी भी कम से कम 24 गंटे पहले जारी कर दी जैती है। जब चकवाद तड़की निकट होता है तो हर घंटे अत्वा आदे घंटे पर उसकी प्रगिती पुर्दिशा के बारे में संदेश पिसारित किये जाते हैं अनेक राठ्टी और अंतराठ्टी है संगटन चकवाद से समधित आप दाओं मौनीटर करने में सहयोग करते हैं तो इसमें आप आप लोगोंने क्या क्या देखा है पवन वेघ मापी देख लिया है चकवाद देखा है हरीकेन चकवाद जंजावत या तूपान देख लिए मांसौन पवन दापी देखा है तभी जंजा देखा है टॉर्डेडो टाइकों तो ये सबी आपके सब्द हमें जो भी परिवासां पढ़नी होती हैं, इनी को किलियर करने के लिए, इन सब्दों की परिवासा जानने के लिए, ये सभी कहानी पढ़नी पढ़ती हैं, तो आपने इस सद्धिया में क्या सीखा, हमारे आसपास की बायू दाब डालती हैं, बायू गरम करने पर पैसारित होती ह तेट करने पर संपुचित होती है। गरम बयू उपर उठती है, जब कि अपेख्चा करूप खंडी बयू कि पिर्वित्ती पिद्वी की सत्य की ओर आने की उठती है। जब गरम बयू उपर उठती है, गोवो ऐ सिस्थान पर बयू दाप कम हो जाता है। और आसपास के चित की उच्छ दाप की ठन्नी बायू उस्तान की ओर प्रभावित होतने लगती है गती सील बायू पवन कहलाती है पिदवी पर आसमान तापन पवनों के बनने का प्रमुक कारण है जलवास बाली पवन वर्सा लाती है उच्च बेक की पवन और बायू दाप की अंतर से चकवात आपके बनते है उग्राव ग्रों और रडार जैसी उन्नत प्रोदुकिकी की सहायता से चकवात को मोनीटर करना आसान हो गए है सोह सहायता सबसे अच्चा सहायता है अथा किसी भी चकवात की आने से पहले अपनी सुरक्षा की उलिणा बना लेना और सुरक्षा के उपायों को तयार रखना अच्छा रहता है निम्लिकित प्रवाज चित आपके उस पर गर्टना को सम्झाने में साहिक होगा जिसके कारण बादलों का निर्माट और बर्सा होती है तथा तूफान और चक्वाथ बनते हैं दो छेत्रों के बीच ताव में अन्पर बायू में संबहन धराएं उपन होती है तो उसके बाद गरम बायू उपर उपती है जिसे नियून दाप का छेत बनता है आपकर ठंडी बायू नियून दाप छेत की और प्रभावित हो सकती है गरम बायू उपर उठकर ठंडी होती है उसमें उपस्तित जलबाब संगनेत होकर बादल बनाती है बादल की बड़ी जर भूने हुमी पर बरसा पोली एंपात की रूम में गिरती है वाई मंडल की उंचे इस्तर पर पानी की नीचे गिरती भूने ऊपर उठती बायू परस पर उचबेक से गती करती है जिससे तड़े जंजावात का निर्माड उता है मौसम की कुछ परिस्तेतियों में जंजावात चक्कवात का रूप धारन कर सकती है यह आपकी अभ्यास के लिए कुश्च कुश्चन्स दिए गए हैं इसके इन सौट ले लिए या फिर आप लोग पहली गराम से पीडिये अप डानलूड कर लिए पीडिये अप से एक बार और प्रिवीजन कर लिए वस्ट कम्पलीट है पढ़के निकल जाना है या रब अगर अच्छे से बढ़ते हो तो यह बार में ही आपका सब समझ में आ जाएगा तो चलिए यह था आपका अठ बात यह पवन्त उफान और चक बात नौवी अध्यार में बात करेंगे हम लोग मिट्टी के बारे में मिल्दा नमस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे एंज इए आटी कच्छा साथभी की विज्ञान के बारे में तो अभी तक हम लोग आठ चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आपका नौवा चेप्टर है मिल्दा मिट्टी मिल्दा मिट्टी सबसे मत्वों प्राक्टिक संसादमों में से एक आपकी मिट्टी यह पात्मों की जड़ों को दर्षता से थामे रखकर तथा उन्हें जल और पोसकत्तों की अपकूर्ती करके उनकी बिद्धी में सहायक्ता करती हैं यह अनेक जीवों का हवा से किर्सी के लिए मिल्दा अनिवार हैं किर्सी हम सभी का भोजन, कपड़ा आसाय पिदान करती हैं अता मिल्दा हमारे जीवन का अवन भाग हैं पहली बर्सा के बाद मिल्दा की सौंदी, गंद, सदेव, तालीर बढ़ देती हैं बात करते हैं मिल्दा जीवन से बर पूर कैसे हैं बर्सा रितू में एक दिन पहली और बूजो ने मिल्दा में से एक कैंचुए को बाहर आते देखा पहली ही ने सोचा कि क्या मिल्दा के अंदर और गीजीव रहते हैं आहिए हम इसका भी पता लगा दें क्रिया कलाव 9.1 बिभेन ने स्थानों से मिल्दा के कुछ नभूने कतित कीजिए उनको ध्यान पूरवक देखिए आपको यह नहीं करना है वस पढ़के निकल जाना है ठीक है याद रखिए पक्रियोग जाला में बैठ गए तुर सालों इसी में गुजालत होगे जिनके अपने पेक्च्ण को अपने मित्रों से चचच कीजिए क्या आपके मिलत्रों द्वारा इकट्रित किएगें नमूने आपके द्वारा इकट्रित किएगें नमूनों जैसे ही हैं बूजोगों पहलीने इने अनेख बिकार से मिलता का उपयोग किया है उसमें खेलना पसंद नहीं या वाकी बहुत मन उरूड़ जात emoji कि भर इसे बोलता हूं इसे एक कहानी की तरह पड़ी है लाश्ट में निसकर्स बता दिया जाता है जो मैं निसकर्स होता है वो लाश्ट में बता दिया जाता है तो इसे एक बार सुनिये पीच में सुनते सुमये बिल्कुल डिश्टर मत हुई धहरे के साथ बैठकर सुनिये और पिलास्टिक की वस्तुओं के उपयोग पर वित्तीवन्द कीमान की जा रही है। अनेक पिकार के अप्षिष्ट पदात रसायनी तथा पीड़क नासी मिल्दा को विदूसित करते हैं। ऐसे अप्षिष्ट पदातों और रसायनों को मिल्दा में नियुवप्द करने से पहले उन्हें उप्चारित किया जाता है। पिड़क नासी का उपयोग कम से कम किया जाना चाहिए। मिल्दा परीचित का प्रोफाइल मिल्दा नहीं पर्तों की बनी होती है। यह जानने के लिए कि यह पत्तें किस पगार विवस्तित रहती हैं निल्खित क्रिया कलाब करें थोड़ी सी मिर्दा लीजिए तेहलों को अपने हाथ से तोड़ कर उनका चून बना लें अब तीन चौथाई जल से बहरा काँच एक गलाख लीजिए उसमें मुट ठीवर मिर्दा मिला दीजिए इसे किसी चड़ से अच्छी तरह से हिलाई जिससे मिर्दा पानी में मिल जाए अब इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही रखा रहने दीजिए कुछ समय के बाद गलाख के पानी को देखिए निमिल के तृष्णों के उत्तर दीजिए हीव मस्ट, जल, मिर्दिका, बालू और बज़री यह आपकी मिल्दा की परते हैं क्या आपको कांच के गिलास में विविन आमाप साहिज के कड़ों की परतें दिखाई देते हैं इन परतों को दर्शाते हुए एक चित बनाई है क्या जल में कुछ मिल्द, अथवा सड़ी गली पत्तियों के टुकड़े अथवा जन्तु आपसे इस तरते दिखाई देते हैं मिल्दा में उपस ते सड़े गले जर्पदार की आपकी हियूमस कर लाते हैं आप साथ जानते होंगे कि पवन, जल और जलवायू की क्रियां से सेलों यानि की चत्तानों के टूटना पर मिल्दा का निर्माड होता है यह पिक्रम आपका अपच्छे कहलाता है किसी मिर्दा की प्रक्ति उन सैलों पर निर्भायद करती है जिससे इनका निर्माड गुए और यह उन बनस्वतियों की किस्मों पर भी निर्भायद करती है जो इसमें उक्ते हैं याद रखिए आपको इस तरह की पॉइंट पकड़ना है जब भी पढ़ेंगे आप लोग इस तरह की पॉइंट कर लिया करिए जैसे आपच्छा केसे कहते हैं यही पढ़के निकल जाने हैं आपके लिए यही जरूरी है मिर्दा की विभेन पर्तों से गुजरती हुई उर्दुहा काट मिर्दा परीचे दिखा कहलाती है पितिक पर्त इसपर्श लंग गहरा आई रसाइने चंगटर में ब्रेंड होती है यह पट्ने संस्तर स्थिदियां कहलाती है देखिए यह संस्तर इस्थिक बी से यह आपका अधार से हुई हम सामानता मिर्दा की सबसे उपरी स्लीज परत को देखिते हैं उसके नीचे वाली परतों को नहीं यदि हम हाली में खोदी गई खायी के पार्द को देखें तो हमflower मिर्दा की भीधरी पर तेमीद दिखाई देखें ऐसे स्तिती में हम उस इस्थान के मिर्डा परिचेद् Yoga का पेक्षं कर सकते हुँ मिर्डा परिचेद का कुपूए की खुदाई करते समय अतवा किसी इमारत की निव खोद देखा जा सकते हुआ इसे पहाड़ों पर सड़कों की किनारे अत्वाद नदियों के खड़े किनारों पर भी देखा जा सकते हैं सबसे उपर वाली संस्तर इस्तिती सामानता गहरे रंकी होती है क्योंकि यह यह यूमस और खनिजों से संब्रत होती है हियुमस मिलदा को ओरवर बनाता है और पात्पों को पोर्शन पिदान करता है यह पर सामानिता मिलतू, सरन और अधिक जल को धारन करने वाली होती है जिसे सीज मिलदा अधवा ये संस्तर पिष्टिदी करते हैं सीज मिलदा किर्मियों, किंतकों, चचंबरों और ब्रह्मों जैसी अन्य जीवों को आवास यानि किया से बिलान करती है छोटे पात्पों की जड़ें पूरी तरह से सीज मिलदा से में रहती है सीज मिलदा के नीचे की परत ह्युमस मिलदा करता है धेलों की बनिग होती है इस पर आपके नीचे आधार सेल होती है, जो कटवर होती है आपकी, इसे फावड़ी से खोदना कटिन होता है बात करते हैं मेर्दा की पिकार क्या है, उन्हें भी देख लेते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि सेलों के अक्छा से विभीन पदादों के छोटे-छोटे कर्ण हिरमित होती है इन्हें में बालू छिकनी मिठी के लिए सम लेती है, किसी मिर्दा में बालू और चिकनी मिठी के आनपा वो समूल सेल पर निर्वर करता है जिससे वरे उसके कड़ बनेगे सेल कड़ों और हुमस का मिस्तरन क्या कहलाता है? मिर्दा कहलाता है जीवाणू जैसे आपके वेक्टरिया हुए है पादप मूर कहेंच हुए जैसे जीब भी मिर्दा की मतफून अंग होते है मिर्दा को उसमें पाए जाने वाले बिभिन आहमाफ साइज के कड़ों के नुपात की आधार पर बरगी किया जाता है यदि मिर्दा में बड़े कड़ों का नुपात अधिक होता है तो उसे क्या कहते हैं? बलूई मिर्दा अगर मिर्टी में बड़े कड़ों का अनुपात अधिक होगा अधिक मात्रा में तुछे आप लोग बढ़ुई मिर्दा कहतें यदि बारीग या सूक में कड़ों का अनुपात अपेक्चाकर अधिक होगा तो उसे मिनमाय मिर्दा कहते हैं यदि बड़े और छोटे कड़ों की मातरा लगबग समानों बराबर हो तो इसे आप लोग दौमती मिर्दा कह सकें मेंदा के कड़ों के आमाप का उसके गुड़ों पर बहुत माध्वून प्रिपाव होता है बालू के कड़ अपेक छाकड बड़े होते हैं यह आसानी से एक दूसरे से जुड़ नहीं पाते हैं अथा इनके बीच में कापी रिक्तिस्थान होते हैं यह स्थान बाईव से भरे रहते हैं अता है हम कह सकते हैं कि बालू स्वातित होती हैं बालू के कड़ों के बीच के स्थान से जल्की निकासी तेजी से हो जाती है अता बलूई मिर्दा हल्की, स्वातित और सुस्क होती है मृति का चिकनी मिट्टी के कड़ सूप्छ में बहुत छोटे होने के कारण पर्स पर जुड़े रहती है और उनके बीच रिक्तिस्तान बहुत कम होता है बलूई मिर्दा के विप्रीद इनके कड़ों के बीच के सूप्छ में इस्थानों में जल्क जाता है अता चिकनी मिट्टी में बायु कम होती है लेकिन अब हारी होती है क्योंकि इसमें बरूई मिल्दा की अपेक्चाकत अधिक जल रहता है आपको पात्मों को गाने के लिए सबसे अच्छी सीष मिल्दा दोमट हैं दोमटी मिल्दा बालू, चिकनी मिट्टी और गाद नामक अन पेकार की मिल्दा कड़ों का मिसरन होती है गाद नली तलों आधारों में निच्छे तिरूम में पाई जाती है गात कड़ों का आमाप साई, बालू और शिकनी मिट्टी के आमापों के बीच का होता है दौम्टी मिल्दा में यह हुमस होती है इस पेकार की मिल्दा में पात्पों की विद्धी के लिए उचित मात्रा में जल्दारन छम्ता होती है प्रयाप की मिन में दौम्ती और बलूई मिद्दा के नमूंते एक अख़तित किये। किसी एक नमूंते में से उट्टी बर मिद्दा लिए। इनमें से कंकरट पत्थर घास के तिन के आधी को निकाल लिए। अब इसमें बून-बून करके जल डाल करें से गौंथ लिल दे। केबल इतना जल डाले की इसमें मिद्दा का गोला बनाया जासके आटे की तरह। लेकिन ध्यान रहें कि यह चप-चपा नहीं होना चाहिए। मिद्दा से गोला बनाने का प्रियास करें। किसी सम्तर सतय परayकस गोले को एक बिलन के रूम में बेल लें। इस बिलन से चल्ला बनाने का प्रियास करें। इस क्रिया कलाप को मिद्दा के अनमोनों के साथ दोहरान। कोई मिद्दा किस पिकार की है क्या इसका नेड़ा इसाहदार पर किया जा सकता है। उससे मनचारी याथी बनाना कितना सोधा याथ क्या बता सकते हैं कि किस पेकार की मेर्दा बर्तन खिलोने मूर्टियां आधी बनाने के लिए सबसे उपयोगत होती है तो इसमें चिकने मिट्टी है चिकने मिट्टी से इस तरह के सामन बनाना में आसानी होती है अब बात कर लेते हैं हम लोग मिर्दा के गुड़ों, आपने मिर्दा के कुछ उपयोगों की सूची बनाई है, आहिए अब मिर्दा के गुड़ों को जानने के लिए कुछ किरियाकला हम लोग करते हैं, मिर्दा में जल अंतरण, जल, अंतर सरावन, दर, बूझू और परेली ने, पचास सेंटीमीटर इंटू पचास सेंटीमीटर, आमाप की दो बर्ड अग्यत किये, जिन में से एक उनके घर के फर्स पर और दूसरा कच्ची शरक पर बना था, उन्होंने दो समाप, सभान की बोतलों को पानी से भर लिया, उन्होंने एक इस समाई पर दोनों बर्ड इस्थानों पर एक एक बोतल पानी डाल दिया, उन्होंने देखा कि फर्स पर गिरा, पानी बर्ड की सीमा के बाहर बहए गया, और अवसोसित नहीं हो पाए, जबकि कच्ची सड़क पर डाला, ग दलों के नम ना हो गया ABC, आपको यह मालूँ करना है कि किसी दिये गए इस्थान पर पानी कितनी तीजी से मिर्दा में से नीचे चल जाता है, आपको एक खोकले बेलन अथवा पाइप की आवस्ता हुए, यह सोने शेट कर लें कि पिते एक दल समान ब्याज के पाइप काप्य करें, ऐसे पाइप प्राप्त करने के लिए देए गए तो यहाँ पर विचार कर सकते हैं, यदि संभाव हुँ तो एक आमाप के तीन छोटे टिन के डिब्बे लेकर उसकी तली को काट लें, यह पीवीजी पाइप लगब 5 सेंटीमेटर व्यास का उपलब्द हो, इसके 20 से सेंटीमेटर लंबिट तुगड़े काट लें और उसका प्योव करें इस तरह से, जिस इस्थान से आप मिलता इकतित करें, वहाँ पाइप को लगब 2 सेंटीमेटर की गहराई तक धसा कर दें, या धास दें, पाइप में धीरे-धीरे 200 ml जल डालिए, 200 ml जल को मातने के उस समय को नोट कर लें, जब आप चल डालना आरंग किया था, जब सारा जल भूमी का आउसुचन, भूमी द्वारा आउसुचित अंता सरावित हो जाए और पाइप खाली हो जाए तो पुनहा समय को नोट कर लें, या ध्यान रखे कि पाइप में डालती समय पानी, ना तो चलके ना ही पाइप के बाहर गिरी, दोह सो एम Mail Geel के मिल्डा में अंता शरावित होने में लग वक्स लगने बाले समय के आधार पर अंता सरावन दल की गड़णाने मिंखित सूत कर दोरा कि जा सकते, अंता सरावळ दल, जल की मात्रा अपो झाल उदार시면ड के लिए कि दोस 10 ml, 3 minutes अपने दल के द्मारण जीए गए मेद्धा के नमूने, मैं अनतासरावण की दर की गढ़ना कीजिए। पर आपकी मेद्धा में नहीं, क्या आप कभी गरिस्म काल में किसी गरम दिल की दोपर में किसी खेत अतबाग फुले स्थान से उपर गुजने है संभाउता आपने देखा हुगा कि जमीन के उपर की बायू कंपदीत हो रही है अताथ ऐसा दिखता है जैसे गरम बायू बैसे ही उपर उठ रही है जैसे आपके अलाव से ही उठ रही है ऐसा क्यों होता है इस करिये अकलाव तोरह हम इसका उत्तर भी जानने का परियास करते हैं एक कुथन नली लेजिए इसमें दो चम्मच मिट्टी मिलाए है इसे कुछ समय तक किसी लोग पर या गरम करने के लिए रख दीजिए और कुथन नली का पेक्चा कीजिए आई हम देखते हैं इस तरह से देखिए क्या आप को कहीं जल की पूने दिखाई देती है यदि हाँ तो किस इस्तान तो गरम करने पर मिर्दा में से जल वास्तवित होकत उपर उपता है और कुथन नली के उपर उब्री भाग की अपेक्चा थंडी भीतरी दिवार पर संगनित हो जाता है गरम देनों में मिर्दा से जल के वास्तवन के कारण उपर उठती जल वास्त बायू को अपेक्चा के संगन बना देती है इससे सूर के प्रिकास के परावर्तन के कारण मिर्दा के उपर की बायू में हमें कंपदित दिख्ट पितीत होती है मिर्दा को गरम करने के बाद इसे कुथन नली में सिवाह निकाल गया इसकी तुला में उस मिर्दा से करें जिसे गरम नहीं किया गया हो दोनों की बीच केंदर को नोगर कर सकते हैं बात करते हैं मिलदा दोरा जलका आउसोर्शन क्या सभी पिकार की मिलदा समान मातरा में जलका आउसोर्शन करती है आई ये से भी जानने के लिए एक क्रिया क्लाप दोराते हैं क्रिया क्लाप 9.6 लेकर उसे मोड कर चित 9.7 के अंपसार कीम में लगा लिए किसी मिर्दा के सुस्क पाउडर का 50 ग्राम तौलकर उसे कीम में लगा कर फिल्टर पत में डालिए किसी मापन सिलेंडर में जल लेकर उसकी माप नोट कर लिए अब इस जल को बून-बून करके कीम में रखी मिर्दा में डालिए अब इस कार के लिए ड्रॉपर का उप्यों भी खर सकते हैं सारा जल एक ही स्थान पर नागराकर उसे पूरी मिल्दा पर डालिएो जल डाला तब तक जारी रखे जब तक्क युआ रिसकर कीब से नीचे गरनाा अरमberger ना करमें मापन सेलेंडर में बच्छे जल को माप कर उसे आरम भिक माप से गह डाली जिससे आपको मिलदा द्रमार भार 50 गरम, मापन सिलेंडर में जलका अधिक्तम ता अधिक्तम आधिक्तम अधिक्तम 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 अ मिल्दा द्वारा अवसूथिस जल का द्रम्मा, u-p, g, 1 miligram, मिली लीटर जल का द्रम्मा, 1 gram के बराबर पुतर, अवसूथिस जल का पिती सथ इस तरह से निकल सकते, इस क्रिया कलाब को मिर्दा के बिविन नमूनों के साथ दुभराईए कि आपको सभी नमूनों के लिए समान परिडान पराफ्त होते हैं परिड़ी नाम उपर अपने मित्रों के साथ चर्चा करें उन्हें मिलिकेत पिसनों के उत्तर दे सकते किस पिकार की मिल्दा की अंतर सेवन तर सबसे अधिके किस पिकार की मिल्दा की अंतर सरवन तर सबसे कमी वो जो ने अपने पड़ोसी से सुनाये कि बरसा के आठ से दस दिन बाद ताला बदबा कुई में जल का इस्तर बढ़ जाता है इस पेकार की मिल्दा में जल्द सबसे कम समय में, वो सबसे अधिक मात्रा में अन्ता सरावित होकर वही तक उंचेगा। किस पेकार की मिल्दा सबसे अधिक मात्रा में जल्द आरण करती हैं, वो किस पेकार की मिल्दा सबसे कम। क्या आप कोई और बिदी बता सकते हैं, जिस्से अधिक बर्सा जल पहुंच होका हैं, ब्हुंध जल तक पहुच जा एए क्षट्रों में भेवने पेकाले की, मिलदा भाई जार एक पाई जार पहुआ है, मिल्दा की मिट्टी प्रभावित होती हैं ये कुछ प्रमुख जलावा वाईवी कारक हैं जो मिल्दा परीचित का को प्रभावित करते हैं और मेल्दा सरचना में परिवादन लाते हैं। जलवाईवी कारक तथा मेल्दा की घठक संगलेत रूप से किसी छित मिसेज में उगले वाली बनस्पती फसलों की किस्मों को निद्धारन करती है। मिगनमाय और दोंटी मिल्दा दोनों ही गेमवर्चन हैं जैसी खसलों किती के लिए उप्यक्त होती है। ऐसी मिल्दा जलदारन चमता अधिक होती है। याद रखिए यो आपकी दॉम्टी मिर्दा है और में मिर्दा है इसमें मिर्दा की जल धारन चमता अधिक होती है अच्छी होती है धान के लिए मिर्टिका और जय पदायत से समध तथा अच्छी जल धारन चमता वाली मिर्दा अधर्स होती है जीसे जल की निकासी आसानी से हो सके। कपाच के लिए बलुई दोमट मिलदा अधिक को पिक्त होती है जिससे जल की निकासी आसानी से हो जाती है, जो परयागत पईड़ा में बायू को दाहिट करती है। ग्राम और किलोग्राम बस्तों में द्रम्मान की मात रखें ग्राम और किलोग्राम किलोग्राम बस्तों में द्रम्मान की मात रखें एक ग्राम द्रम्मान की वस्तू का भार एक ग्राम बहर होता है और एक किलोग्राम द्रम्मान की वस्तू का भार एक किलोग्राम बहर होता है दैनिक जीवन में और वाडिच और उद्द्यों में द्रमान और भार के विच सामान का अंतर नहीं किया जाता है। द्रमान तथा भार में क्या अंतर है यह आप बुछ कप्छा में हम लोग पढ़ेंगे। यह जैसी फसल महीन में मिल्दा में उगाई जाते हैं। क्योंकि वह यूमस से संब्द और अत्यदिक और वरप उती है। अपने सिक्षुवों, माता बिता और अपने छित्रों को किसानों से वह में कि मिल्दा कि वेकारों हुगाई जाने aúnए वारी फस्रों के बारे में जानकरी प्राफट कर सकते हैं। दान के रोपन के लिए किस पिगार की मिर्दा सबसे उक्यूब थे ऐसी मिर्दा जिसमें अन्तर स्वर्ण दर अधे को जिसमें प्यार दर खंग बात कर ली थे हैं एक केसर इसे पढ़ ली जॉन रसीदा और राधा मद्विदेश में स्वहागपूर नामकिस्थान की लेला ध दादा, सुराही, मठका, खुलहर अधी बनाने के लिए मिट्टी तयार कर लए थे हैं उन तीनों ने लीला धर दादा से उनके कारे के विचय में बापचीब की जॉन आप मिट्टी कहां से लाएं दादा हम किसी बंजर भूमी से काली मिट्टी लाते हैं मिट्टी को कैसे तयार किया जाता है, दादा, सुकी मिट्टी को किसी बड़ी टंकी में डालकर उसमें से कंकर पत्थर अधी भी लिया जाते हैं और कंकर पत्थर हटा देने के बाद मिट्टी को लगभग आठ गंटे के लिए भिंगो दिया जाता है, इस मिट्टी में गोडे की लीद की कु पुचित मंचाह आखा दे दिया जाता है। किसी वस्तु को अंत्य मुर्ण स्वरूप दैने के लिए हाथ का उपयों किया जाते हैं। इस पर कर बनाई वस्तु को 2-3 दिन तक सुखाने के बाद उसकी रंगाई की जाते हैं। सुस्क बायू में सुखाने के बाद सभी वस्तुओं को कुछ दाप पर भट्टी में पकाया जाती है। रसी दाप मिर्दा में गोड़ी के लिए क्यों मिलाई जाती है। दादा पकाने के पिक्रम में गोड़ी के लिए जल जाती है। जिससे मिर्दा के पात्रों में सोप चिंद रह जाते हैं इसी कारण मटकों सुराई में जल अंतासरावत होकर उसकी बाहरी सतर तक आ जाता है वहां से यह बास्पित हो जाता है जिससे घड़े आप सुराई में लखा जल आपकर ठंडा हो जाता है दादा ने बताई कि सुरावपुर में बनी सुराहियां और मटके दूर दूर तक आपके पिसे थे इन्हें कुमार होते हैं मिट्टी के बरतन बनाने वालों आखेर आपकी मिर्दा अपर्दन क्या है जल पवन अत्वा बरत के द्वारा मिट्टी की उपरी सतय का हटना आपका अपर्दन कहलाता है पात्कों की जड़े मुझबूती से बांदर रखती हैं पात्कों की अनुबस्तिते में मैं मिझदाप की मिट्टीं धीली हो जाती है इसे यह पवन और प्रवाईी जल्ग के साथ बह जाती है मिल्डा का अपरगन मरूस्थल अत्वा बंजरूमी जैसे इस्थानों पर अधेख होता है जहां की सत्या पर बहुत कम अत्वा कोई पनस्पति नहीं होती है अत्वा बैक्चों की कटाई और बनमूलन को रोकना रोका जाना चाहिए हरे छेत्रों को बढ़ाने की प्रियास किये जाने चाहिए तो इसमें मैं आप लोगों ने क्या क्या दिखा है ये प्रमुक सब्दों की परिवासा जानने की खोसिस किये मिनमाय, ह्यूमस, दौम्टी, अंतासरावन, आद्धा, बल्वी, जल्धारन, संस्तर रिस्किति, अपरदन, मिल्दा परिच्छित का और मिल्थी का इनी सब्दों की हमें परिवासा जानने की खोसिस करने है मिनमाय, मिल्दा पत्वी पर जीवन के लिए महत्व हों जल्की अंतासरावन, दर्द, लिए अधिरब बल्वी में मिल्धा सबसे लिए होती है और जो मिनमा मिल्दा उठी है उसमें सबसे कम है बिविन पिकार की पसलों को उगाने के लिए बिविन पिकार की मिल्दा उपेउथ होती है मिल्दी का चिकनी मिट्टी और दौमट मिल्दा गेहूं चना दान को उगाने के लिए उपेउथ होती है कापास को बलुए ही तो मत मिटती मिल्दा में उगाया जाता है मिल्दा अपने जल को रोख रखती है जिसे मिल्दा अग्दा या मिल्दा नमी कहते है मिल्दा की जल को रोख के रखने की चमता या जल धारान चमता बिवेन फसलों के लिए मत होने चिक नहीं मिटती कावप बरतनों खिलोनों परमूर्टियों के लिए किया दा यह आपके पुछा आप याज के पुश्चन दियेगों ठीक है पीडियेप डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से या पर इसकी इन्सौट लेगी पीडियेप डाउनलोड कर लेना उसी में साहर है वह इसनी में भाइबा है अच्छे से पढ़िए एक दुबार और निकल जाएए क्योंकि जो हमें सब्दों की परिवासा जानी है उनको जान जाएंगे आप लोग एक दुबार तो यह आपका नौ बात करेंगे जीवों में सुसन आके जीवों में सुसन हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे इसमें अभी तरह हम लोग 9 चेप्टर आपके खत्म कर चुके हैं यह आपका 10 बार चेप्टर है इसमें देखेंगे हम लोग जीवों में सुसन याद रखिए इसमें आप लोगों को कोई है इसा भी एक भी सब्द नहीं मिलेगा जो आपको समझ में ना है बस आपको बहुत ही सर्व सब्दों हैं आपको लगेगा कि मन नहीं लगेगा पढ़ाई में तो आप लोगों को एक पार जरूर अच्छे से सुनना है और लाश्ट में जो निश्करस बता दिया जाता है तो आपको बीच में हड़बढाना नहीं है क्योंकि अगर बीच में आप लोग जरूरी है इसके विना कुछ नहीं हो खड़ने वाला तो पढ़ना भी जरूरी है तो इसलिए धैर के साथ पढ़िए सब कुछ समझ में आता जाएगा लाश्ट में आपको निश्करस बता दिया जाता है क्या कि अध्याय का निश्करस क्या था तो टैंसल लेना वाली कोई भी वाद थी नहीं है ते चली हम लोग बात करते हैं दस विचक्ट में बूजो अपने दादा दादी से मिलने के लिए उत्सुक्ता से पितिक्षा गजए रहा था जो एक साल के बाद सहर आ रही थी वह सीग से ही सीग सीग बस इस टौप पहुंचना चाहता था ताकि उनका स्वागत कर सकें इसलिए वह भाबता हुआ गया और कुछ ही मिनट वे बस श्टौप पहुंच गया उसकी सांसे तेजी से चल रही थी उसकी दादी ने उससे पूंचा कि वह हां क्यों रहा है बूजो ने बताया कि वह घर से दोड़ता हुआ है उसे आश्चे हुआ कि रहा हнологि grandes after we drink that wiem कःशे गिए बार मेरे में फ्रętि में पढ़ने वाले की सांस स्ञ अंकि सांस लितेक हैं अध्याय दो में आपने पढ़ा था कि सभी जीब सूप्च में एकाईयों से बने होते हैं जिने हम लोग कोशिकाई कहते हैं याद रुकिए सभी जीब सूप्च में कोशिकाईयों से बने होते हैं जिसे हम लोग कोशिकाई कहते हैं कोश्का जीब की सबसे छोटी सरचनात्मा और करियात्मा के अकही होती है। जीब की पिजिका, पोषण, परिवह, उत्सरजन और जनन जैसे कुछ कारें को सब्भादिर कन्य में कुछ ना कुछ भूँमिका निभाती है। इन कारेयों को करने के लिए खोशिका हो उर्जा की आवस्यक्ता होती है यहां तक कि हमें खाना खाते सवते यह पर पढ़ते समय भी उसम उर्जा की आवस्यक्ता होती है लेकिन यह उर्जा आती कहां से आके क्या आप बता सकते हैं कि आपके माता पिता आपसे नेमे रोप से भोजन करने के लिए आग्रए क्यों करते हैं भोजन में संचित उर्जा सुसन की समय निर्मुक्त होती है अता है सभी जीवों को भोजन से उर्जा प्राप्त करने के लिए सुसन यानि कि सांस लेने की आवसकता होती है सोसन की पिक्क्रम में हम पहले सास द्वारा बायू को सरी के अंदर ले जाते हैं आप जानते हैं कि बायू में ऑक्सीजन होती है फिर हम सास छोड़ती हुए बायू को सरी से बाहर निकालते हैं इस बायू में सास द्वारा अंदर ली गई बायू की तुला में कारवन डाई ऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है अर्था ते कारवन डाई ऑक्साइड सम्वर्द होती है हम जिस बायू को सास द्वारा अंदर लेते हैं उसमें उपस्तित ऑक्सिजन सरी के सभी भावों और एंत्यता पिति एक कुश्का में ले जाई जाती हैं। कोश्काओं में ओक्सिजन बोजन की विखंडन में साहता करती है कोश्काओं में बोजन की विखंडन की पिक्रम में उजा, मुक्त, मुक्त होती है यसे कोश्किये सुसन कहती है सभी जीवों की कोश्काओं में कोश्किये सुसन होती है कोश्यका के अंदर बोजन, गिलोगूज, ऑक्सीजन का उपयुगकरके कारवन, डायोकसर और जल में विखंडित हो जाता है जब गिलोगूज का विखंड़न, ऑक्सीजन के उपयूग द्वारा होता है तो यह यह वाएविये सवसंन कहलाता है औक्सिजन की अनपस्तिती में भी भूजन का विकंडित हो सकता है यह पिक्रम आवाई भीए सोसन कहलाता है यह बायू का मात्तों नहीं रहेगा उसमें भूजन के विकंडित में तो उसे आवाई भीए सोसन कहते हैं भूजन के विकंडित से पूर्जा निर्मोक्त होती है गि एक जीव बायू की अनुपस्तिती में जीवित रह सकते हैं। तो ऑक्सिजन की अन्वस्त दी है तो यह आपका बदलेगा एलकुहल कारवन डाइयॉपसाइड पिलस पूरिया यिष्ट एक कॉस्सिक जीव हैं यिष्ट आवाईबी रूप से सुसन करते हैं और इस पिक्रिया के समय अलकुहल निर्मित करते हैं इनका प्रयोग उब्योग सराव वायन बीयर बनाने के लिए करते हैं हमारी पेसी कोश्काएं भी आवाईबी रूप से सुसन कर सकते हैं ले बहुत देर तक ग्रयायम करने हैं, तेजी से दोटने हैं, कई घंटे टहलने हैं, साइखिन चलाने हैं, अत्वा भारी बजन उठाने हैं, जैसे अनिक कारेओं के लिए अधिक उर्जा की आवसकता हुर्थी हैं, लेकिन उर्जा उत्पन करने के लिए हमारे सरीर को ऑक्सिजन की आपूर्थी सीमत होती हैं, ऐसे इस्तितियों में, पेजी कोच का हैं, आवाई भी है, सुसंद दोरां, उर्जा की अत्रिक बांग को पूरा कर सकती हैं, ग्लू कोच पेजी में, ऑक्सिजन की अनुपस्थी में, यह आपका लेक्टिकम प्लस उर्जा बदले में नेता है क्या आपने कभी सोचा है, कि अत्रिक ब्यायाँ, करने के बाद आपकी पेजीों में एठन के होती हैं, याद रखना है लेक्टिकम लेक्टिकम लिगे कारण, एठन तब होती है जब पेजीयां आवाई भी ये रोप से सुसन करती हैं, इस फिक्रा में गिलू कोच के बिखंडल से लेक्टिकम और कारण दयोकसड बनते हैं, लेकिन जो आपका लेक्टिकम होता है, इस संचेर पेजीयों में एठन उत्पन करता है, गरम पानी से इसनान करने अत्वा सरीर की मालिस करवाने पर हमें एठन से आराम मिलता है, क्या आप अनुमाल लगा सकते हैं, ऐसा क्यों होता है, गरम जल से इसनान अत्वा सरीर की मालिस करने से रक्त का जो संचर होता है, वो बढ़ जाता है, इसके पैडाम सो रूप पेशी को इसकाओं को ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ जाती है, ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ जाने से लेक्टिकम कार्बन डा आप कितनी देश तक इन दोनों को बंद रख स्पाएं को समय बाद आपको क्या महसूस होगा आप उस समय को नोट कीजिए जब तक आप अपनी सांस को रोग कर लख सकें एकदम सांस रोग कर मत बैठ जाना पता चला राम राम सत्थ हो गया त्रीक है अता हाब आप जान या जान गए होंगे कि आप सांस बिना लिए अधिक देश तक जीवत नहीं रह सकते हैं सोसन या सांस लेन का रहत है ऑक्सीजन से समर्द वायू को अंदर कीचना या ग्यांड करना और कारवनटाई ओकसाइड से समर्द दिवायू को बाहर निकालना और कुछ वशन कहला ता है या एक सतव पिक्रम लुपिदेक जीव की जीवन में हर समय अर्था जीवन परयांत होता रहता है कोई व्यक्ति एक मिनट में जितनी बार सुसन करता है वह उसकी सुसंदर कहलाती है अंता सुसन और वुप्ष वसन दोनों साथ साथ होते रहते हैं एक स्वास अतवा सांस करते है में एक अंदा सुसंद एक उच्छ वसन क्या आप अपनी स्वसंदर पता लगा ना चाहेंगे क्या अब यह जानना चाहेंगे कि स्वसंदर स्थरुप्ष मिया सभी अवसक्ताओं करता परिवर्तित होती है आए हमसका tardाने का प्रियास करते है इस क्रिया कपई क्रिया हम यह आवास ही नहीं होता है कि हम सुसन कर रहे हैं हलां कि यदि आप कौसिस करें तो आप सुसंदर की गढ़ना कर सकते हैं इसे ज्याद करने के लिए आप विस्तराओं की स्थिति में बैट कर सांस लिए और छोड़िए पता लगाईए कि आप एक मिनट में कितनी बार सांस संदर लेते और कितनी बार बाहर निकालते क्या आप उतनी ही बार अन्ता सुसन करते हैं जितनी बार तो आप तेज़ चलने और दोडने के बां अपनी सुसंदर की गढणा के है व्विद्विन इस्तिति हो में अपनी सुसंतर की तुलनां अपने सयख हाड़ी की ससंतर से करना है और ऑफ किरिया मद्व टक से आपस आउस्तर अनुपव किया हो होती है या भोजन के विकंदन की दर्खों बढ़ा देती है जिससे अधिक उड़ जा निर्मुक्त होती है क्या इससे गहज पश्ट हो जाता है कि सारीर की रख क्रिया कलाग की बाद हमें भूख क्यों लगती है कोई ब्यक्ती बैस्क ब्यक्ती विश्ट्राम की अवस्ता में एक मिनित में ऑस्थन 15-18 बार सांस लेना लेता है और बाहर निकलता है अधिक व्यायायम करने पर सुष्टन में 25 बार पिती मिनित तक बढ़ सकती है जब हम व्यायम करते हैं तो हम नाकि बलतीजी से सांस लेते हैं बलकि हम गहरी सांस भी लेते हैं और इस पेकार अधिक ऑक्सीजन गरहन करते हैं आपको क्रिया कलाव इस तरह की जो भी प्रयोग हुआ करेंगी इन्हें पढ़की निखल जाये प्रिया करन्य नहीं बैठ जाना है कि आप सोचो की आप इसे प्रयोग साला में करके बैठ जाये आपको बसे एक बार पढ़कर निकल जाना है जब आप उनीदी होते हैं, तो क्या आपकी सुसंदर कम होती है, याने की नीद में होते हैं, तो क्या आपकी सुसंदर कम होती है, क्या आपकी सरीकों पर्याप्त अक्षिजन मिलपाती है, किसी व्यक्ति द्वारा सामान दिन में किये जाने बाले, विवेन किरिया कलापों पर चित्त 10.3 में दियेगे करिया कलापों को सुसंदर की बढ़ती दर के क्रम में देखने हैं नॉर्मल सी बात है जब आप लोग जाना महनद करोगे स्वास की दर बढ़ जाएगी अगर आप लोग हराम करोगे स्वासन की दर कम बुढ़ाएगे हम स्वास कैसे लेते हैं यांके बात करते हैं हम स्वास लेते कैसे हैं सास अब हम स्वास की क्रियाविदी जाते हैं सामानित हम अपने नथनों यानि के नशा द्वार से बायू अंदर लेते हैं जब हम बायू को अंता सुसन द्वारा अंदर लेते हैं तो यह हमारे नथनों से नासागवा में चली जाती है नासागवा से बायू स्वासनली से होकर हमारे फैपरों में जाती है फैपड़े वक्षगवा में इस्तिफ होते हैं वक्षगवा पार्स में पसलियों से घरी रहती है एक बड़ी PCA पर जो डायफराम मद्ध पत कहला थी वक्षगवा वो आधार बिदान करती है सोसन में डायफराम और पसलियों से बने पिंजल की गती सम्मलित होती है इस तरह इसी मानाव से संद्धिया यह आपका फैपड़ी हो गए यह आपकी पसलियां हो गए सुरक्षदी रहे हैं और यह आपका डायफराम हो गए देखिए यह आपके फैपड़ा है यह आपकी स्वास नली हो गए इंग्रशनी और यह मुगवा हो गए दयापड़ नसागवा हो गए अन्ता सुसन की समय पसलियां उपर और बाहर की ओर गती करते हैं डायफराम नीचे की ओर गती करता है यदि गती हमारी वक्षगवा के आयतन को बढ़ा जाती है और बायू फैंपड़े बायू से भर जाते हैं वक्षगवा सन की निकालने की समय पसलियां नीचे और अंदर की ओर हो जाती हैं जबकि डार्पराम उपर की ओर अपनी पूर इस्तिती में आजनते हैं इससे वक्ष गवा का आधन कम हो जाता है इस कारण बायू हैंपणों से बाहर धकिल दिया जाती है जो बाल होते हैं नाक में उसमें खरश जकते हैं यह कभी-कभी ऐसे कड़ नहां गवा के बाहर चले जाते हैं तब ए गवीको 훌की कवमल परत को उठ्तित करते हैं जिसके पैडाब की सारुप हमें चेंक आती है चेंकने से आवंचित कर बायू के साथ बाहर निकालाते है इस विकार के बल सुच वायू ही हमारे शरीर में प्रविश करती है साधानी बर्द है जब हम छींकते हैं तो अपनी नाप कोड़ ढख ले जिससे आपके द्वारा बाहर निकालेगे कड़ को अन्ड बेक्तियों द्वारा अंता सुसन की समय ग्यान ना करते यह यह आपका अन्ता सुसन यह ओच सुसून है जब सास लेंगे हम लोग तो डाइफराम नीचे की और गती करेंगे और पसलियां बाहर की और गती करेंगे इस तरह वायू आपकी अंदर जाएगे फिर बायो बाहर निकालेंगे जैसे तो इस डायप्राम आपका ऊपर की पूरुप की स्तिति में आ जाएगा वो बसलिए आपकी अंदर इयर गति करेंगे बायो बाहर क्यों निकल जाएगा अपने सरी में हम इन गतियों को आसानी से अनवाव कर सकते हैं एक गहरी सास लेजे अपनी हत्यली को उदय पर रखिए उदय की गति को अनवाव पीजे दूंपान फ्यंपड़ों को छती पहुंचाता है दूंपान केंसर्थ भी समढ़ते इ इन इसकर्ष तो आपका हर जगह देखने के उबर रहा है प्रभी समझ में नहीं आता है लोग आंगे बात करते हैं यह जान लेने के बाद कि सुसंत के द्वारान वाक्च कुआ कि आमाम में परिवर्तन होते हैं बच्चे सीना पुलानी की इस परता में ब्यस्त हो गई पित इस एक यह दावा कर रहा था कि वस्त ही ने कुछ सबसे अधिक फुला सकता है या सकती है क्या ना आप इस क्रियाकलाब के बारे में सहपार्टियों के सर चड़ जगरे क्रियाकलाब 10.4 एक गहरी सांस लिए किसी मापन फीते से वक्च का आमाप लिए इस माप को साड़ी 10. 10.2 में नोट कीजिए कुना विश्ताफित होने पर वक्च का आमाप लिए बताइए कि किस सहपार्टी को अधिकतम विश्तार हुगा है हम स्वसंन की क्रियाविदी को एक सरल मॉडल के रुप द्वारा समझ सकते हैं क्रिया कलाव 10.5 प्लास्टिक की चोड़ी मुह बाली एक बोतल लिजिए इसके पहंदे को काटकर अलग कर दीजिए वाई के आकार की काच चत्वा प्लास्टिक की एक नली लिजिए बोतल की ढटकर में एक एसा चित कीजिए जिसे एक नली आसानी से निकल जाए नली के प्लास्टिक की एक पतली से बतान कर किसी रवर्ड बेंट की सायता से बांग दीजिए फैंप्रों में होने बाले फिसार को समझने के लिए रवर्ड की परत को पकड़कर आधार के नीचे की वह खींचे हो गुबारी को देजिए इसके बाद रवर्ड की परत को ऊपर के और धाके लिए गुबारों को देखिए क्या आपकी गुबारी में कोई परिवर्दन होयासी एक के मोडल में gym तो न को बाय किसा को पिदरूर करती है यूद रभड की परकिसे ही पिदरूर करती हैं अब आप सांस की करिया को समझने में समर्त्थ हो गया हूं गोती हूच कुछर हम सांस में बाहर क्या यू आरग करते हैं तुकांच या पिलास्टिकी बोतर ले सकते हैं, परकनली में थोड़ा सा ताजा बना चूना का पानी लेजिए, पिलास्टिकी एक इस्ट्रा यानि की नली को परकनली में इस पेकार डालिए, कि वह चूने की पानी में डू जाए, अब इस्ट्रा के द्वारा दीरे दीरे क्या चूने के पानी में कोई परिवर्तन होता दिखाई दिता है क्या आप इसे अध्याच्छे में किये गए अध्यान के आधार पर समद जा सकते हैं आप जानते हैं कि आप जिस बायू का अंता स्वसन अतवा उच वसन करते हैं वह गेसों का मिस्तरण होती है इस तरह से पैंपड़िव अंता स्वसित बायू 21% आपकी ऑक्सीजन 0.04% carbon dioxide और उप्छवासित में 16.4% आपकी ऑक्सीजन 4.4% carbon dioxide निकलती है तरह में हम क्या उप्छवासित करते हैं क्या हम किबल carbon dioxide को निकालते हैं अत्वा उसके साथ गयसों के मिस्तरण को भी सांस बाहर निकालने ती समय उच्छवसित करते हैं आपने यह भी देखा हुए और आप दरपन के आँगे उच्छवास छोड़ते हैं तो उसकी सतय दोंजली देखाई देती है यह नमी के कारण है चलकि यह विंदुकर्ण कहां से आते हैं बहतर जीवन के लिए स्वास निमित परंपरागस से हमारे फैपड़ों में बायू को अंदर लेने की चमता को बढ़ाता है इस पेकार हमारे सरीर की गोश्काओं कुछ जानदा ऑक्सीजन की आपूरती होती है जिसके फ़ल स्वरूप अदेश कूड़िया उत्वन होती है बाती सेर गाय बक्री भेड मेडक चिपकली सूर्व सरब अबचीया आधी जनतुओं के वप्चुगाओं में मनुस्त की पाती फैपड़ होती है जीव स्वसं कैसे करते हैं इनके भी मनुस्तों के जैसे फैपड़ जैसे ही स्वसंद अंद होते हैं इसे भी जानते हैं कॉं यह चित स्वास रंद कहलाते हैं कीटों में गैस के बीनिवाय के लिए वायू नलियों का जाल बिच्छा होता है जो स्वास पढ़ाल या पर वातक कहलाते हैं यह आपका स्वास पढ़ाल तंथ है इसे पेकार कोश्काओं से कार्वन डायोकसाइड स्वास नलों में आती है और स्वास पढ़ाल केबल कीटों में ही पाए जाते हैं जनत्वों के अन्य सम्हों में ऐसी विवस्ता नहीं होती है केंचुगा कच्छा छटवी के द्या नौ में आपने पढ़ा था कि केंचुगा अपनी तुच्चा से सुसन करते हैं केंचुगा की तुच्चा इसपर्ष करने पर आद दोर सिलिस्मिये पितीत होती है इसमें से कैसों का आवगमन आसानी से हो जाता है कि मैंड pandemia मनस्थ की बादी हैं आपनी तुच्चा सेरे सुसन करते हैं जो आद रर सिलिस्मिये होता है कि जल्में सुसन कर सकते हैं जो जल्में संथ कसी करते हैं जो जल्में रहेते हैं में पढ़ाता कि मचलियों में किलॉम या अगल पाए जाते हैं किलॉम जल में घुली ऑक्सिजन का उप्यों करने में उनकी सहायता करते हैं किलॉम तुचाच से बाहर की निकले होता है यह नहीं मचली मैसुसंतर क्या आप सोच रहे होंगी कि किलॉम किस पेकार स्वास में सहा करते हैं तो बात करते हैं क्या पादब भी स्वसन करते हैं अन्य जीवों की बात ही पादब भी ओदे भी जीवित रहने के लिए सुशन करते हैं जिसा कि आप कप्छा छटवी में पढ़ चुके यह बायू से ऑक्सिजन अंदर ले लेते हैं और कारवन डाय उक्साइड को निर्मुक्त करते हैं इनकी कोश्काओं में भी ऑक्सिजन काफियों अन्य जीवों की बात ही गिलूपोज के कारवन डाय उक्साइड और जल में बेखन्दम करने के लिए क्या जता है पादब में पिते कंग वायू से सुद्धन तुरूप से ऑक्सिजन गैन करके कारवन ड पड़ा था कि पादब की पत्यों में अक्सिजन और कारवन डाय उक्साइड के बिनवैं के लिए सोप्ट में चिंद होती है जो क्या कहता है रंद कहलाते हैं पादब की अंड कोशकाओं की पाती मोल कोशकाओं को भी ओजा उत्पंध करने के लिए ऑक्सिजन की आवस्क्त होती है मोल मिर्दाकरों के बीच कि खाली स्थान वायू आवकासों में वो पस्तिर वायू से ऑक्सियन ले ले लेते हैं क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि यदि किसी गंबले के पौदे में बहुत अधिक आप पानी डाल दिया जाए तो क्या होगा इस अध्या में आपने पढ़ा कि स्वस्थन एक मात्कुन जैविक पिक्रम सभी जीवों को अपनी तरजीवता यानी की जीवित रहने के लिए आवस्थे गूर्जा पराप्त करने की स्वस्थन करने की आवस्थता होती है मोल अगे कर है Morgen अबसे में लोग क्या क्या जाने शब कि भरीवांत देखा आवांईब भी ससंद्या सुसंदर देखिए कोश्कियां देखा दायाफरॉमम देखाँ होग्ष्वसं देखा किलॉन देखा है शळकल सब्सक्राइब ए सब्सक्रों के विए के अनिवार सुन वह सॉसन है जो YVA सरी के अंदर लेते हैं उसमें उपस्तित ऑक्सिजियन का उपयोग गिलूकोज को कारवन डाई ओक्साइड और जल में बिखंडन के लिए किया लाता है इस पिक्रम में उर्जा नियमुक्त होती है गिलूकोज का बिखंडन आवाई विये सोसन कहते हैं अत्य दिक वियायन करते समय जब हमारी पेशी हुषकाओं में ऑक्सिजन की आपोड़ती है आपर्याप्त होती है तब भोजन का विखंडन आवाई विये सोसन द्वारा होता है सास लेना सोसन फिक्रम का एक चर्ण जिसमें जीब ऑक्सिजन समध वाई को असरी के अंदर लेता है और कार्बन टाय ओक्साइड समध द्वाई को बाहर निकलता है येसों की विनिवाई के लिए बिभेने जीवों में सोसन द्वारा होते है अन्ता सोसन या निसोसन की समय हमारे फैंपड़े विस्तारित होते है उच्छुवसन के साथ ये अपनी मूल अवस्था में आ जाते है सारी रिक सक कीड़ता की बढ़ने पर सोसन दर बढ़ जाती है गाय व्यास कुट्थे बिल्ली जैसे जीवों में सोसन अंग और सोसन पेकरम मानों की समान ही होते है कैंचियों में गैसों का बिनिवै उच्छा की मातरम से होता है मचलियों में किलॉम से और कीटों में स्वास पिणाल से सोसन के लिया होती है पात्पों में मूल मिलडा में उपस्थित हुवाईव को गेहन करती है पत्तियों में नन्य चिद्ध होते हैं जन्हें हम लोग रन दखेते हैं जन्सें गैसों का बिन्वाय होता है पादप कोश काओं में गिलुकोश का विखन्नन अन्य जीगों की तरह ही होता है तो इसमें आपके अभ्यास के लिए पुश्चेंस दिए गए इसकी इन सौट ले लिए या फिर पीडियाग डाउनलूड कर लिए टेलीग्राम से वह बहतर है क्योंकि उससे बहतर कुछ कि नहीं है कि आप लोग अच्छे से जाकर एक बार पढ़ते हैं तो मेरा मानना है कि नपर से 95 परसेंट आपके जो भी कॉंसेट क्लियर करना है हो जाने है बस आपको मन से पढ़ना है क्योंकि इसमें मन नहीं लगेगा जैसी किताब से लगी गई है साइंस कि बड़ा बोरिन टाइप की लगती होगी लेकिन पढ़ना तो पढ़ेगा इसके बिना तो कुछ होने वाला भी नहीं है तो चलिए इथाप का दसवा चेप्टर ग्यारवे चेप्टर में बात करेंगे जन्तुओं और पादप में परिवान तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे N.C.E.R.T. कच्छा साथवी की बिज्ञान के बारे में तो इसमें अभी तब हम लोग 10 चेप्टर आपे खतम कर चुके हैं यह है आपका ग्यारवा पिक बहुत ही इंट्रेस्टिंग रहने वाला है इसे अच्छे से सुनिए आप जानते हैं कि सभी जीवों को जीवित रहने के लिए भोजन जल और ऑक्सीजन की आवस्त्ता होती है उन्हें इस इन सभी पदार्तों को अपने सरीक्रेवे में अंगों तक पहुचाना होता है साथी जन्तुओं को उनंगों में उत्पन अपसिष्ट पदार्तों का परिवहन उस इस्थान तक करना होता है जहांसे उन्हें बाहर निकाला जा सके क्या आप जानते हैं कि यह सब कैसे संभाव होता है चित्य ग्यारे दसनलों एक को देखिए कि आपको हिदय औरक्ति वहा आप सेवत रूप से हमारे सरीर का परीशंचन तंत बनाती है इस अध्याय में हम पादप और जन्तुओं में पदार्तों की परीवहन के बारे में अध्यन करें देख लिए परीशंचन तंत चित्मे धमनिया लार रंग में और सरा आपकी निले रंग में देखिए यह आपक परीशंचन तंत रंग जब आपके सरीर का कोई बाग कट जाता है तो क्या होता है रक्त या रोधेर बाहर बहने लगता है लेकिन रक्त में क्या है रक्त वैतर पदात या दिर्वय जो वहनियों में प्रभायत होता है यह पात चित भोजन को चुद्रान चोटी है या लिए सिरीर के अन्य भावों तक ले जाता है प्यापड़ों से यह औक्सीजन को भी रक्त ही चरीर की कोशेकाओं तक AWG ले जाता है रक्त सरीर में से अफसर्ट पदारतों को बाहर निकालने के लिए उनका परीभान भी करता है रक्त विभिन पदारतों को किस पदारतों ले जाता है रक्त एक तरल से बनाए जिसे हम लोग प्लाजमा या प्लाजमा बोलते है जिसमें विवन पिकार की कोश्काएं नीलंबित खुद रहती है रक्त में एक पिकार की कोश्काएं होती है लाल रक्त कोश्काएं आरबीसी होती है जिन में एक लाल वाड़क होता है जिसे हम लोग हीमोगलोविन कहते है रफ्त कोशकाओं में एक लाल वर्ड़क होता है लाल लंगापका हीमोगिलोविन के कारण होता है हीमोगिलोविन ओक्सीजन को अपने साथ सयुक्त करके मिलाकर सरीर के सभी अंगों में और अंतता सभी कोशकाओं तक परिवान करता है हीमोगिलोविन की कमी होने पर सरीर की शोटो 2, प्पस्तिति के कारणी रक्त का रंग हुता हैं रक्त मेंन पिकारी की कोश्चकाइँ ही होते जोने हमलोग सोओ दरक्त कोश्चकाईइज हैं या 121 करते य happen इक कुश्काइए उन रोगाडियों को नश्ट करती हैं जो हमारे सरीण में पर्वेश करती हैं WVC का क्या काम रहता है? रोगाडियों को नश्ट करती है, जो हमारे लिए नानिगा रहत हुती है। बूजो केलते समय गिर गया, उसके गुट्टों में चोट लग दे। कटे हुए स्थान से रक्त बहने लगा। कुछ समय बाद उसने देखा गिरप्त का वहना, अपने आप रोग गया, कटने की स्थान पर गहरे लाल अंका एक धक्का जम गया। यह देखकर गुजो कुछ परेशां गया। रक्त का धक्का बन जाना। उसमें एक अन्य पकार की कुछकाओं की वस्तिती के कारण होता है। यहने हम लोग प्लेटलेट्स कहते हैं या पट्टिकाण। बात कहते हैं रक्त वाहिनियां। शरीर में विविन पकार की टक्त वाहिनियां होती हैं। जो रक्त को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती हैं। आप जानते हैं कि अंता सुसन के समय ऑक्सीजन की ताज़ापूर्थी फैपड़ों यानि की फुपसों को भल देती हैं। रक्त इनको इस ऑक्सीजन की परियुहन शरीर के encaps करता हैं। साथ रक्त को शकाहों से करवन डίοक्साइड से अनवस्श्षपदारत को लेता है। इस रक्त को वाहपा इस धए में लाया जाता हैं जहां से या फैपड़ों में जाता है। फेंपणों से कारवंडा योक्साइड बाहर निकाल दी जाती है जैसी कि आपने अध्य है दस में पढ़ा था इस पेकार सरीर में दो पेकार की रखते वहाईनिया होती है एक आपकी धमनी दूसरी सरा धमनीया हिरे से ओक्सिजन सम्रद्ध रखत को सरीर के सभी भावों में ल पुरत अंगली को अपने बाई कलाइस के बीधं भीतर बीत्री वाग में रखते हैं क्या आपको को होस्ति डकदक मैसूस होती है यहां इस कियों होता है यह इसमने नाड़ी हैसा मिनाड 650 देखें देखिए एक में कितनी वाद दर्गता है इस तरह आपने कितनी नाड़ी इसपंदन गिनी पिती मिनिट इस पंदनों की संख्या इस पंदन दर कहलाती विश्राम की अवच्था में किसी स्वस्त वैस्क बैठती की इस पंदन की दर सामानता सत्तर से अस्थी इस पंदन पिती मिनिट होती है अपने सरीर के ऐसे भावों कपता लगाई जहां आपकी नाड़ी इस पंदन को अनुबाव कर सकते हैं बे रक्त बाइनिया जो कारवन डाई ऑक्साइड समर्द रक्द को सरीर के सभी भावों से बापस सिद्य में ले आती है उन्हें सराय कहते हैं जो ऑक्सीजन मिले हुए रक्त हो ले आती है उन्हें क्या कहते हैं दमनिया और जो कारवन डाई ऑक्साइड को बापस लाती है तो उसे सराएं कहते हैं सराएं की वीतियां अपेक्छा किरता की पतिन होती हैं सराओं में ऐसे वाल्व होते हैं जो रक्त को किवल हिदय की वो री फिर भावित होने देते हैं परिशंचन्द परिशंचन्द तंद का बयोस्ता यह कुश्काएं हो गए यह आपका हिदय क्यंपड़े होगे फुप्फोस सेरा होगे यह आपकी धमनी क्या आपको धमनी या अन्य छोटी-छोटी वाइनियों में विवाजित होती दिखाई देती है उतक में पहुंचकर भी पुनाह अत्य पतली नलिकाओं में विवाजित हो रक्त की अनुपवलद्धितार की कारण सेवड़ों लोग अपनी जान कबा देती है स्विप्चा से किया गया रक्तदान हानी रहत बदर्द रहत होता है जो कई अनमोल जाने बचा सकता है रक्तदान अस्पतालों में सरकाल द्वारा अधिक जगों पर ही किया जाना या नेंतर दढ़कता रहता है एक ऐसे पंप की कल्पना कीजिए जो बरसों तक बिना रुखे कार करता रहता है या बिलकुल आसंबव कितीत होता है फिर भी हमारा हिदय जीवन परियांत बिना रुखे रक्त को पंप करने का कार करता रहता है आईए अब हुँ हिदय के बा माई और चुका रहता है अपनी अंगुलियों को भीतर की और मोड़कर मुठी बना लिए आपके हिदय का आमाप साइन साइल लगबग आपकी मुठी के बराबर होता है जरा सोचिए कि यह दी हिदय में कारवंडाई ओक्साइड और ऑक्सीजन से समध्र रक्त परस पर मिल जा है हमारा है उपरी दो कप्छ अलेंद कहलाते हैं आपके वो निचले दो कप्छ निले कहलाते हैं आपका हिदय जो है वो चार कप्छ में बठा रहता है उपर के दो कप्छ जो है उन्हें अलेंद कहते हैं वो नीचे के दो कप्छ हैं उन्हें निले कहते हैं कप्छों के पर विधी को समझने के लिए हिदय में दाइई ओर से आरम करते हुए तीरों द्वारा दिशा का अनुशन कीजिए इस चित्त में तीरों द्वारा हिदय से फैंपड़ों और बापस हिदय में रखती की विवाद की दिशा दिखाई गिए जहां सिवर से सरीर में पंपूता है यह आपका हिदय मानव हिदय का कट्चित यह आपका दाया अलंद हो गया है यह आपका दाया निला हो गया कच्छा के बीच में विवाजन देखा है यह आपका बाया निला हो गया है यह आपकी फुक्पुस सिरा फुक्पुस धमनी यह आपकी महा सिरा होगी प्रे आपकी म इसमिखान हमानमनेचा के लाहे जिशाय हाना लाइवद्रूप से संकुचन और विस्तरान्ती करती have याथ रखिए के लैवद्रूप से संकुचन और उसके बाद होने वाली लैवद्र विस्तरान्ती से दोनों मिलकर हिदय इसपंद यानि की हार्टवीड कहला था. याद रखी कि हिदय इसपंदन जीवन की हर चण होता रहता है. यदि आप अपने वक्षी की भाई तरफ हाथ रखें तो अपने हिदय इसपंद यानि की ध़ड़कन को महिसूस कर सकते हैं. चिकिस सक्थ आपकी तो थो इसकोप का उप्योग भीदाइस पन्न की दौनी को अवर्दित करने की युगती की रूप में करते हैं इस्टे थो इसकोप के एक सरे पर एक चेश्ट पीस लगा लेता है जिसे एक संबेदन सील डायाप्राम होता है दूसरे सिरे पर दो इयर पीस सरोधिका लगे होती है जो एक मली द्वारा चेश्ट पीस से जुड़े रहते हैं चिकेश्ट सक श्टो इसकोप का चेश्ट पीस आपके हिदय के इस थान पर रखकर सरोधाओं से अपने इसपंदनों को धौनी का देहन करते हैं जिससे उन्हें आपके हिदय की स्थिति का आखलंग करने में सायता मिलती है इस तरह से 6-7 cm व्यास की कोई कीव लिए कीव के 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 इस तरम में पर रबड की एक नली लगवख 50 cm से लंबी को कसकर लगई कीव के मुख पर रबड की एक जिल्ली अपकर गुब्भारी को बना कर लगई रबड यह की सायता सी कस देए अब रबड weekend की नली मुख स्रे को अपने एक कान के पास रखेए कीव के मुख को अपण वखच पर हिदय के निकट रखेए अब साओधानी से दोनी सुनने का प्रियास की ? क्या आपको नियमित इस्वंदन, यानि के दरकन दोनी सुनाई दे रही है ? यह दोनी हिद्यस वंदनों की है आपके हिद्यस 1 मिनिट में कितनी बाद रुक रहा है ? चार से पांच मिनिट तक दोड़ने के बाद पुनाहां हेदर इस्पंदन की दर ग्याती अपने पेक्टरों की तुर्णा कीजिए अपनी तथा अपने चित मित्रों की विस्वरां विवस्ता में चार से पांच मिनिट के बाद हेदर इस्पंदन तथा नाडी पुल्स की दर स्टारी में रप्र कर सके है किसा आपको अपने हिस्पंद नौनाडी संदर के बीच कोई संबंधद दिखाई देता है तरह देघेचंदा धमनियों करता है थी मिनिट पढ़ दभन हो जा घाण परियंग प्रियोग साल में प्रियोग करती नहीं बैठना है, प्रियोग साल में प्रियोग करती नहीं बैठना है, हिदय के विभन कक्षों में लैवद्ध गती, रक्त परीसंचन और पदालतों के परिवान को बनाये रक्ती, रक्त परीसंचन की कोज बिलियम हार्वे, रक्त परीसंच प्रभास किया गया, उन्हें परी संचारी सरकूलेटर कहा गया, उनके अधिकांस रोगीयों ने उन से उच्छार कराना बंद कर दिये, तदापी हर्वे की मित्ति उसे पहले, परी संचार के बारे में उनके विच्छार को जिब बिग्यानी के तथ, तथ्य की रूम में मानता मिल गए थी बोजो जानना चाहता है कि क्या इस्पंज और हाइडरा भी में भी रखत होता है इस्पंजों और हाइडरा जैसे जन्तुओं में कोई परिशंचन्ट तंथ नहीं पाय जाता है जिस जल में भी रहते हैं वहीं उनके सरीर में फिर्वेस करके उनके भोजन और ऑक्सीजन की आपूर्टी कर देता है जब जल बाहर निकलता है तो वह अपने साथ कारबन डायोकसाइड और अफसिष्ट पदार्तों को ले आता है अता हुने परिशंचन हे तो रखते के समान तरल की आवसक्ता नहीं होती है अब हम सरीर द्वारां कारबन डायोकसाइड केत्रिक अन्य अफसिष्ट पदार्तों की निकासी के विशाय में अध्यन करेंगे जन्तुओं में उफसाइड आपको याद होगा कि शरीर में अफसिष्ट पदार्तों की रूम में उद्पन कारबन डायोकसाइड फैप्रणों द्वारां किस पिकार उच्वारसन के पिकरम के द्वारां सरीर से बाहर निकल जाती है यह भी ध्यान में रखे कि अपाचित बोजन वही छेपड पिकरम द्वारा मलके रूम में सरीर से बाहर निकल दिया जाती है अब हम यह मालूम करें कि अन अफसिष्ट पदार्त सरीर द्वारां कैसे बाहर निकल जाती है आपके मन में यह पिसन उठ सकता है कि आकिर यह अफसिष्ट पदार्त आती कहां से यांके। जब हमारी कोशिकाई अपना कारी करती हैं तो कुछ पदार्त अफसिष्ट को रोओ में निर्मुक्त होते हैं। अधिकांस्ता-जि पतास्त विसार्ट होते हैं, इसलिए इन्हे सरीर से भाहर निकालने की आवस्डित्ता होती है। सजीवों द्वार से कोछ को में निर्मित होने वाले अपस्षिष्ट पदारतों को बाहरनी कालने की कोzn बिक्रम को उत्सर्जन कहते हैं। उत्सर्जन में भाग लेने वाले सभी अंग आपके मिलकर उत्सर्जन तंत बनाते हैं बात करते हैं माना उत्सर्जन तंत की बारे में रक्त में उपस्तित अपसिष्ट पदार को सरीर से बहार निकाला जाना चाहिए यह किस पेकार होता है इसके लिए रक्त को चानने की आव हिदिनी में पहुंछता है तो इसमें व्पयोगी और हानी कारिक तोनी ही पेकार की पतार्थ होते हैं यानी मूत यानि मेर्किरों में पिथक यार हटा दिये जाते हैं बरकों में से मूर्थ वाहिनिया से होता हुगा मूत मूतासे में मूतरासर में जाता है मूत वाहिनिया नली के आकार की होते है मूतरासर में मूत संचित होता रहता है मूत्रासर से एक पेसी है नली जुड़ी होती है जैसे मूत्मार्ग कहते हैं मूत्मार्ग का दूसरा सरा खुला होता है जिसे मूत्रंद कहते हैं और जिसमें मूत्र सरीर से बाहर निकाला जाते हैं ब्रिक के मुद्वाइनिया, मुद्रसर और मुद्मार समलित रूप से उत्राजन तंद बना दियांके। कोई व्यक्ति, व्यक्ति, सामानता 24 गंटे में 1-1.8 लीडर मुद्ध करता है। मुद्ध में 95-35 आपका जल, 2.5 यानि 2.5 पिती सता आपका यूरिया, 2.5 अपसिष्ट पदाल उत्पाद इसमें सामिल होते हैं। यह हम सभी कानवाय कि गरिमियों में पसीना स्वेद आता है, स्वेद में जल और लबड होते हैं। बूजों ने देखा कि गरिमियों के दरों में प्रया पसीनी का कारण कपड़ों में सपेद धग दब्बे दिखाई देते हैं। विसेस कर उन इस्थानों में जहां देख पसीना आता है। या दब्बे पसीने में उपस्थित लबडों का कारण मनते हैं। क्या स्वेदन या पसीना आने का कोई विसेस प्योजन होता है। हम जाते हैं कि मिंट्टी से बने घड़ों मेरा का पानी ठंडा हो जाता है। इसका कारण यह है कि घड़ों के चित्रों से रिसकर पानी उनकी बाहरी सतय परा जाता है। जब यह पानी ववास्पित होता है तो घड़े में बचस्यस पानी ठंडा हो जाता है। ठीक किसी पकार पसीना भी हमें अपने सरी को ठंडा बनायद रखने में सहेता करता है। यह आपका मानों उत्रजन तन्त यह आपके बिक्ठ हो गए किर्णी यह आपके मुत्रवाइनी, मुत्रसर, मुत्माड और मुत्रन ठीक कभी-कभी किसी ब्यक्ति के ब्यक्त काम करना किर्णी काम करना बंद कर देते हैं ऐसा किसी संक्वनतदा चोट के कारण हो सकता है विर्क के अक्रिय हो जाने की इस्थिती में रक्त में अपसिष्ट पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है। ऐसे विक्ति की अधेक तिनों तक जीवित रहने की संभावना कम हो जाती है। तदापी दिद्यादी किंतिम भिर्व के द्वारा रख्थ को नेमित रोख से छान कर उससे अपसिष्ट पदार्तों को हैटा दिया जाए तो उसके जीवन काल में विद्धी संभव हो सकती है इस विकार रख्थ के छन्ने की विद्धी को अफवन यानि की डायलासिस कहते हैं जन्तूं के सरी में अफसिष्ट रचायनों के निसकासन की विद्धी जल की उपलवदितापन निर्वार करती हैं मचली जैसे जली जन्तू कोशिका के अफसिष्ट उतपादम को अमोनिया के रूम में उतसरजित करते हैं जो सीधे जल में घुल जाती हैं पक्ची चिपकली सर्व जैसे कुछ जन्तूं अपने सरीर से अफसिष्ट पदार्तों का उतसरजण अर्द घन यानि की सेमी सोलेट पदार्त की रूम में करते हैं जो मुकता स्वेथ सपेथ रंग का योगिक यूरिक हमलों होता हैं मानों द्वारां उतसरजद अपसिष्ट पदार्तों में यूरिया प्रमोकिल अब बात करते हैं लोग पाधपों में पदार्तों का परिवान अध्या एक में आपने पढ़ा कि पौधे पाधप अपने जड़ों मूलों द्वारां मिर्दा से जल और खनेज पोसकों का आउसूसन करके उन्हें पत्तियों को उपलप्त कराते हैं पत्तियां जल तद्ध कारवन टायॉक्साइड का उपयोग कर प्रकास संस्लेशन का विक्रम द्वारां पौधों के लिए बोजन बनाती हैं अध्याय दस में आपने यह भी पढ़ा है कि सभी जीवों का बोजन उनके लिए ओर्जा का स्रोत होता है जीव की पिते कोश्का में गिलू कोश्का विकंदन होने से ओर्जा निर्मुक्त होती है कोश्का हैं इस ओर्जा का उपयोग जीवन की मूल क्रिया विदियों को संपादित करने में खती है अताहे यह आवस्तक है कि जीब की पिदेकोश्का को भोजन उपलग्द कराया जाए क्या आप आपने कभी इस पेशन पर विचार किया है कि पौधों की जड़ों द्वारा आउसुसित जल तथा पोशक तथ पत्तियों तक किस पेकार पहुंचता है पौधों के बेभाग जो भोजन नहीं बनाते हैं पत्तियों द्वारा निर्म भोजन इस पेकार प्राप्त करते हैं जल और खनेजों का परिवान पादब मूलों यानि की जड़ों द्वारा जल और खनेजों को आउसुसित करते हैं मूलों में मूल लॉम होते हैं, बास्तों में मूल लॉम जल में गुलिवे, खनेज पोसक पदार्थों, और जल के अंतर गहन के लिए मूल के सतय छेत फल को बढ़ा देते हैं, मूलों में मिर्दा, कड़ों के भी चोपस्ते जल के संपर्त में रहते हैं, क्या आप अनुमाल ल परिवान के लिए पाइप जैसी वाइकाएं होती हैं यानि कि अपने सरीरे में जिस तरह से जड़े खेली हुई है दम निया असरा हैं इसी तरह लगवग उनमेवी होती हैं वाइकाएं विसेश कोष्काओं की बनी होती हैं जो संभाहन चक संभाहन उतक बनाती हैं उतक की जल और पुषक तत्तों की परिवाहन के लिए पाधपों में जो संभाहन उतक होती हैं उसे हम लोग जैलम करते हैं जाइलम चैनलों नलियों का सदत जाल बनाता है जो मूलों को तन्य और साखाओं के इमाद्यम से पत्तियों से जोड़ता है इस पेकार बनात तंत पूरे पादप में जल का परीवान करता है आप चानते हैं कि पत्तियों पत्तियां भोजन का संसलेशन करते हैं भोजन को पाद इस विकार जायलम और फ्लोरम पदार्थों में पदार्थों में पदार्थों का परिवान करते हैं यह आपके मूल रौम हो गया जायलम इस तरह है देखिए हम इस करिया कलाप के लिए कांच का गिलास यापानी यह लास रहा स्याही व एक कॉमब्स स्याही पवड़े की तहन में उधारन के लिए वाल संब अएक फानी उसमें कुछ बूटर्थों में लाओं सेव पॉरने की डाने लाल लंग का दिखाई देता है टैनी का अनुपस्त काटी उसके इंदर लाल लंग का गौलोकन कीजिए फर्याप का वास्त पोस्ट सर्जन कच्छा छटबी में आपने पड़ा था कि पादप वास्त पोस्ट सर्जन से वास्त पोस्ट सर्जन के पिक्रम द्वारा जल वास्त हो जाता है पत्तियों से जल के वास्त से चूशन अभीकर्शन खिचाव विक्सित हो जाता है यह वैसे ही है जैसे आप श्ट्राउम से जल का चूशन तक दें विशाल बेच्चों में बहुत अधी कुँचाई तक जलका अभीकर्शन खिचाओ इसी बिगार होता है वास्तव सर्जेन पादप को ठंडा रखने में भी सायग होता है तो इस सद्धिया में हम लोग ने क्या सीखा है धमनी के बारे में जाना है रक्त के बारे में जाना है रक्तवाइनियों के बारे में जाना है केसीका के बारे में जाना है परिशंचन तंथ के बारे में जाना है डायलासिस के बारे में जाना है अपुबन के उत्सर्जन के बारे में भी जाना है वो सरजन तन्त को भी देखा है हें रोपान त llega है ंतको देखा है और वी कनदन त देखा है एक यदय स्पंदन को प्रेक गुरथा को देखा है किडिनी को फेलोरं सु मा को देखा है पाट्टि कांप देखा राडी पनतक देखा है आरर्वी चाने के लाल लकत स्पर्चक हो देखाये मुलोम देखे श्ट्रत खूर का देखाय पसीने देखाये सुछेञट控सी और भी देखाये लेकिन सब्दों के बारे में में पहचान हो जाए कि आखरे सब्द होते क्या है रख्त होता क्या है ठीक है अगर गणी सब्दी उच करते हैं तो उसका रत्तों मालूब होना चालिया तो उनी को समझाने के लिए एक पूरी कहानी पढ़नी पूरती है तो अपने इस सद्दिया परिशन चन्त में हिदय और रख्त वाहिनिया होते हैं मानोसरी में रख्त दमनिया और स्थिराओं में प्रभावित होता है तता हिदय पंप की तरह कारे करता है रख्त में आपका पिलाजमा रख्त में कोष्टाए आर्बीसी स्वेद रख्त कोष्टाएं और पट्टिका प्लेटलेस्ट होती है रख्त का लाल लंग जो होता है यह आपका हीमो गिलोविंग की उपस्तिती के कारण होता है किसी वैस के बैक्ति का हिदय एक मिनट में लगवग सक्तल से अस्ती वार धड़कता है इसे हिदय स्पंधन कहते हैं दमनिया हिदय से सरीर के सभी अन्न भाग करते हैं माना उत्तरजें तंत में दो बैक यानि की किड़नी गुरते दो मूत वाइनिया एक मूत्रास और एक मूत माल गुरता है लबड और यूरिया जल के साथ स्वेथ बसीनी की रूम में सरीर के वक से वहार निकाला लिया जाता है मचली अपसिष्ट पदार्थ के रू और यूरिकमल का पुछ सर्जेन करते हैं पादप मूलों द्वारान जल और पोसकत मिर्दा से अश्वेसित होते हैं पूरे पादप में जल के साथ पोसकत जैलम नामक सम्माहन उतक द्वारान ले जायता है पादप के विविएन भागों में बोजन का परीवान फिलोयम ना निर्मित होता है, जिसके कारण मूलों द्वारा मेर्दा में से आउस सो से जल अभीकर से खिचकर होकर तन्य और पत्तिम तक पहुंचता है, यह आपके अभ्यास के लिए कुश्चन्स दिये गए, बैठता है कि इसका टेलीगराम से पीडियाप डाउनलोड करके रख ले, उससे एक बार पढ़ लें और यह कुश्चन्स लगा सकते हैं, अब देखिए आराम से बड़ी है बस आप लोग को समझ गए होंगी अभी तब, इतने अध्या है हम लोग कर चुकी है, कि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको समझ में ना, बस आपको अच्छे से बढ़ना है, तो यह आपका था जीवों में, जन्तुओं और पादम में परिवान, और आँगी बात करेंग बारवा चेप्टर हमारा हुआ, पादम में जन्तुओं तो चली हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT कक्छा साथवी की विध्यान के बारे में, तो अभी तक इसके हम लोग 11 चेप्टर खतम कर चुके हैं, यह आपका बारवा चेप्टर है, इसमें बात करेंगी पादम में किये, मैं बारवार यही कहता हैं, किसे एक बड़ी धैर के साथ लाष्ट तक सुनिये, लाष्ट में जो भी निसकर्स होता है, इसका बता दिया जाता है, तो अगर आप अच्छे से एक बार सुनते हैं, तो आपको जो भी कॉंसेप्ट क्लियर करना है, वो हो जाएंगे, 100%, जानदा हडबढा के मत बढ़ना, अपने बंस अथवा प्रिजाती को बनाए रखने के लिए, पाधप और जन्तुओं के लिए जनन आवसर है, कच्छा छटवी के अध्या 9 में आपने, पढ़ा था कि सभी जीवन, अपने समान, जीव, सभी जीव, अपने समान जीवों का बिविन बिधियों द्वारा होता है, जिनके बारे हमें हम इस सत्या में जानने की उसस करें, बात करते हैं जनन की बिधियां, कच्छा छटवी में आपने पुस्पी ये पाधप के बिविन भागों के बारे में पढ़ा था, पाधप के बिविन भागों का नाम बताईए, और पिते के फिकारों के कारमेल बता सकते हैं। अधिकांस पादफों में मूल, तना और पत्तियां होते हैं। ये पादफ के काय कंग कहलाते हैं। बिर्धी की निश्चित अउधी के बाद अधिकांस पादफों में पुस्प निकलते हैं। आपने बसंत रिदू में आमके वैक्षों को पुस्पे थोते देखा होगा। यही पुस्प बाद में आमके उन रसीले फलों को निर्मित करते हैं, जिनका अनंग हम गर्मियों में उठाते हैं। हम फलों को खाते हैं और सामान बीजों को फिक देते हैं। बीच अनकुरित होकर नया पादप बनाते हैं। यदि ऐसा हो तो पादप में पुस्पों की क्या भून क्या है। पुस्प पादप में जनन का कार करते हैं बास्तों हैं। पुस्प पादप की जनननग हैं। किसी वुष्प मिकिवल नर जनन अंग अत्वा मादा जनन अंग या दोनों ही जनन अंग हो सकते ही पादप अनेग विधियो द्वारा अपनी संथपन करते हैं इन में जनन दो पेकार के होते हैं एक आपका आलेंग एक जनन और दूसरा लेंग जनन आलेंगिक जनम की बात करें तो पादप में बिना बीजों की नए पादप कोथपन कर सकते हैं जबकि लेंगिक जनम में एक नए पादप बीजों से प्राप्थ होता है आलेंगिक जनन की बात परें तो आलेंगिक जनन में नए पादप वीजों और वीजाड़ूं के ओपियों के बिना ही उगाए जाते हैं काईग प्रवर्धन यहीं एक पिकार का आलेंगिक जनन है जिसमें पादप की मूल, तने, पत्ति, अत्वा कली, मुकुल जेसी किसी कायक अंगे द्वारा नया पादप प्राप्त किया जाता है, चूकि जनन पादप के कारेकंग से होता है, इसे कायक पिबर्धन कहते हैं गुलाव अत्वा चंपा की पौदे की एक साखा को उसकी परवसंदी से काटी है, परवसंदी तने या साखा का कोई भागे, जहां से पत्ति निकलती है, साखा के इस टुकडे को कर्तन या फिर कलम कहते हैं, अब कलम की को मिट्टी में दबा दीजिए, कलम को पिती दिन पा लगते हैं, इसी क्रिया कलाब को जल्म से भरे पात में मनी पिलांट का पोधा लगाता दोहरायं, अपने पेक्षड़ों को नोट कर सकते हैं आप लोगे, आपने पुस्प कलिकाओं से पुस्पों को खिलते हुए देखा हो, पुस्प कलिकाओं की अत्रिक पत्तियों के कच पत्तियों के परख संदी से जुडाव का बिंदू, मैं भी कलिकाओं मुकुल होती हैं, ये कलिकाओं प्रो हैं, अंकरों के रूम में बिक्सित होती हैं, और काईक कलिकाओं कहलाती हैं, कली में एक छोटा तना होता है, जिसके चारों और आप परिपक पत्तियां, एक दूस इस पर पढ़े च्छत चिन्नों को देखे, आपको इनमें कलिकाया कलिकाया दिखाई देखे, अब च्छत चिन्न को आँगी कहते हैं, आलू के कुछ टुकडे काटी हैं, जिसमें सिप्टेक में एक आँखवस को उने मिट्टी में दबा दीगे, वो इस इस्थान पर कुछ द आँख दिखाईए, यह अंकुरित होने लगेगा, इसी पर आप अधरग या हल्दी को भी होगा सकते हैं, यह है, वायो फिलम, पत्थर चटा, में पत्ती के किनारे गरम में, गरत में कलिकाये होती हैं, यदि इन पादप की पत्ती आद मैदा पर गये जाए, तो पिते कलिक मुकल नई पादप को जनम दे सकती हैं, कुछ पादपों की जड़ें, मूल भी नई पादपों को जनम दे सकती हैं, उधारन के लिए सकलकन डालिया, बहे लिया, कि यह है, बायो फिलम की पत्ती जिसके किनारों पर कलिकाये हैं, इस तरह सकती है, कैक्टर्स जैसे पादप क कि बेबार जो मुख पाधप से अलग भिगलन हो जाते हैं, नई पाधप को जनम देते हैं, पितेक विलगन भाग नई पाधप की रूम में बित्धी कर सकता है। काईग प्रवर्दन द्वारा पाधप कम समय में उगाय जा सकते हैं। बीजों से उगाय जाने वाले पादप की अपेक्चा काईप पेवर्दन द्वारा उत्पन पादपों में पुस्टप और फल कम आउदी में ही आजाते हैं नए पादप जनक पादप की यह तार्थ इतिलिपी होती हैं क्योंकि वे एक ही जनक द्वारा उत्पन होते हैं इस अध्याय में आँगे आप पढ़ेंगे कि इसके विपरीद लेंगिक जनक द्वारा उत्पन होने बादे, पादम में मातापिता, यानि कि जनक दोनों की गुड़ होते हैं, लेंगिक जनक के पढ़ाम सरूप पादब बीच उत्पन करते हैं, बात करते हैं मुकलन, आपने पहले इस्ट के बारे में पढ़ा हैं, जिसे केबस सूप्च में रदसी द्वारा ही देखा जा सकता हैं, इनके लिए यदि परियावत पोसन उपलगत हों, तो इस्ट कोछी घंटों में बिद्धी करके गुड़न, यानि कि जनन करने लगते हैं, याद रखिये कि इस्ट ए इस्ट लेकर उसे किसी ऐसी पात में रखें, जिसमें कुछ जल हो, इसमें एक चम्मच सक्कर डालने, उसे जल में घोलने, आप उस पात को किसी कमरे के गरम भाग में रखें, एक गंटी के परशास इस दिरख की एक गुन काच की सिलाइड यानि की पट्टी पर रखकर इस्ट कोषका से बाहर निकलने वाला छोटे बल जैसा प्विवर्द मुकल या पर कली कहलाता है, मुकल किरम सा विद्धी करता है और जनक कोषका से बिलग होकर नई इस्ट कोषका बनाता है, नई इस्ट कोषका विक्सित होकर परिपक हो जाती है और फिर नई इस्ट कोष कभी कभी मुखल से नए मुखल भिखित हो जाति हैं जसे मुखल सिंखला बन जाती है। यदि यह विक्रम चलता रहा तो कुछी समय में बहुत अधे संख्या में इश्ट कोश्ताइं बन जाती है। फ्रयाव का खंडन, आपने तालावों अत्वा ठेरी हुए पानी के अन्य जलासयों में, हरे रंग के आउप अंकी गुच्छे यानि की फिसलंदार तेलती हुए, तेलती हुए देखे हुए ये सहवाल है, जब जल और पोशक तक उपलब्द होते हैं, तो सहवाल विद्धी क खंडन द्वारं गुडन करते हैं, सहवाल दो यादिक खंडों में विखंडित हो जाते हैं, एक खंड अतपर टुपड़े नई जीवों में विद्धी कल्व जाते हुए, यह प्रिक्रम आपका निरंदर चलता रहता है, कुछी समय में सहवाल एक बड़ी चित में फेल जा दवल रोटी पर रुई के जाल में बीजाडू को देखिएं, जब बीजाडू निर्मुख होते हैं, तो िवाईू में तरहते हैं, चुकि यह बहुत हलके होते हैं, इसलिए लंबी दूरी तरह तक जा सकते हैं, बीजाडू आलेंगिक जनन ही करती हैं, फिद निम्न आदता जैसे पितीकूल परस्किती को जहलने के लिए एक कटव श्राचत स्वरःचात्मा कावरण से धका रहता है। इसलिए लंबे समय तक जीवित रहत सकते हैं। अनकूल परिस्तियों में बीजाणू अंकुरित हो जाते हैं और नए जीवित में विख्सित हो जाते हैं। मौस और फान जैसे, फांड जैसे पान्म में भी जनदम विजारू को दवारा होता है यह आपका फांड में भी जन द्वारा जनदमें इसी तरह कर्द भर्या हो गया करी कवक सुहाद में भी जनद 하는데 कि कि अब बात कलते हैं मदा चनन अंग होते हैं सरसओ गोड़ाल पिटुनिया का कोई पुस्प लीजिए इसके जनननंगों का पिथक कीजिए पूंकेसोर और इस त्री केसर के विवन भागों का अगदेन कर सकते हैं एक ऐसे पुस्प जिन में या तो केबल पूंकेसोर अधर केबल इस तरी केसर वो पुस्प केहला ते आपके जिन पुस्प ओस्प और इस तरी के सरो वते हैं उन्हें आप लोग दूई लिंगी पुस्प कहते हैं मक्का पकीता किट्रीक टिरнаком कीरे की पॉस्प होते हैं जबकि सर्सों गुलाब पिट्टुनिया के पौति मैं दुई लंगी पोस्ट नर और मदा एक लंगी पोस्ट दोने एक ही मदा एक ही पादप पर उपस्दित हो सकते हैं अत्वा भिणने पादपों पर पाई जाते हैं यह आपका जहनन देख लेजिए पराख पोस्ट पूतन करें दा इसेब मैं आपका अंडासर हो गया बिल्डाण्ड हो गया वह बढ़तिक्या के Ward थीको क्या आप कर देंगा क्या आप पा common की पराख पूस में पराग कड होते हैं, जो नर एकमक को बनाते हैं, इस तरीके सर में वर्तिकार वर्तिकार और अंडासर होते हैं, अंडासर में एक यादी भी जान्द होते हैं, मदा एकमक, युमक अथवा, अंड का निर्माद भी जान्द में होता हैं, लेंगिक जनन में नर और मदा युगमों कुभी युगमन से युगमनज बनता बात करते हैं पराग कड़ पराग परागड़ सामानता परागड़ों में दर्ड सुरक्षात्मक आवरन पूतर जो उने सूखने से बचाता क्योंकि पराग कड़ हलिके होते हैं अधाय वबायू अत्वा जल्दवारा बहा कर ले जाये जा सकते हैं पुस्पों पर बैठने वाले कीटों के सरीर पर पराग कड़ चेपक जाते हैं जब केटों से प्रिकार के किसी अन्न पुस्प पर बैठते हैं तो इसे सो परागन कहते हैं या आपका सो परागन होगे यह परपरागन देखिए पराग कोस्त आगे बात करते हैं पुस्प के परागन उसी बादब के किसी अन्न पुस्प के वर्तिकात पर गेते हैं तो इसे परपरागन कह सकते हैं अब बात करते हैं निसे चन नर तथा कोश का योगमन नज कहलाती है, योगमन नज भूण में बिक्सित होता है, पराग नरी का ये योगमन नज निर्माड, फल और विज का विकास है, निसेचन के परशाद अंडास है, फल में बिक्सित हो जाता है, जबकि पोस्ट के अनभाग गिर कर मुर्जा कर गर जाती है परिपक हो जाने में अंदा से फल की रूम में विक्सित हो जाता है वो बीजान से विक्सित होती है बीज में ही पुढ़ हो जा है जो सुरक्षादमत बीजा रांड के अंदर रहता है कुछ फल गुदिदार और रसीलिग होती है जैसे आपका आम हो गया सेव और संद्रा, कुछ फल आपकी कठोर हो दे, जैसे आपका बादाम हो गया अक्रोट हो गया, यह आपका बादाम है, यह आपका सेव, बीज-पिकीडन, प्रक्किती में एक ही पिकार की पादव, विभिन इस्थानों पर उगे हुए पाय जाते, ऐ आपको अपने वस्तों पर फलों की बीज चिपके दिखाई देंगे। क्या आपने कभी यह जानने का प्रियास किया है। यह बीज आपके वस्तों पर कैसे चिपक जाते है। कल उतना किजिए कि किसी पादप की सभी भी एक इस्थान पर जाकर गिरकर वोगाएं। तो आपके विचार में इस अब परिस्तिती में क्या होगा। पादप की नव भीदों नए होगे कोई पोदों की बीज दोग, जल, खनेजों, पुरिस्थान के लिए गंभी इस्पर्दा होटी। समझता उनमें सिब कोई भी सवस्थ पादप की रूम में विक्सित नहीं होगे। पादप को बीजों के पिकेड़न से लाब होता है। इससे एक ही पिकार के पादप की नवोद बिदों में, सुर के पिकार जल और खने के लिए प्रसपर इस पर्दा की संभावना कम हो जाती है। पिकीडन पादप को व्यापक छेत में वित्रित होने में सहायद होता है ताकि भी नई आवासों में अपनी पकड़ बनाने में समधूँ। सही जन और दूई फल यह है। प्रक्ति में पादप की फलों और बीजों का पिकीडन पवन जल और जन्तूओं द्वारा होता है। सही जन डेमेश्टिक और दूई फल में पर जैसे पादप की पंक्युक्त भी घासों खेलके भी अत्वा आगमदार के रोम इप्थ भी और सूरज मुकी के रोम इप्थ फल पवन के साथ उड़कर सुदूर इस्थानों पर तक चले जाते हैं। कुछ बीच जल द्वारा पिकीड़ित होते हैं। ऐसे वीजों अत्वा फल की आवरन इसपंजी अत्वा तंतुमे होते हैं। ताकी बीच जल में तहड़ते फिलुवन यानि की तहड़ते करते हुए एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक जा सके हैं। उधारन के लिए नारियल ले सकते हैं, कुछ बीज जन्तूओं द्वारां के कीड़ेत होते हैं, विसेश रूप से कटंकी, कांटेदार बीज, जिनके होग जैसी सरचनाय होते हैं, जिससे बीज जन्तूओं के सरीर में चिपक जाते हैं, और दूरस्ति थानों तक ले जाते है सूरज मुकी के रोजुग युप्त फल और फिर दूसरा है, भी मदार के रोम युप्त पीज, इनके आपके उधियारन हो सकते हैं, यूरिना और जैन्ते, कुछ पोदों के पल जैटके के साथ खट जाते हैं, जिससे उनके अंदर इस्तिर बीज पिकेडित हो जाते हैं, ब और बादसक के बादफ में ऐसा ही होता है, तो इसमें आप लोगोंने क्या जान दिया यह सद्याय में, कि आलेंगिक जनन क्या है, मुगलन क्या है, भून क्या है, पिकीडन क्या है, निसेचन क्या है, खंडन क्या है, यहुमा क्या है, बीजान क्या है, पराखकर क्या है, ले सब्सक्राइब के में परिवासा जाननी थी तो आपने क्या सीखाया सद्धिया में सभी जीव अपने किस्मों को बनाया रखने के लिए जनन याग गोडन करते हैं पादब में जनन दो पेकार के होते हैं आलेंगिक और लेंगिक जनन की कुछ विदियान खंडन, मुगलन, बेजाड़ू, निर्माड और कायग प्यवंदन होते हैं लेंगिक जनन में नर और मता यवमोंकों का यवमन होता हैं हम लोगोंने जीवों की नहीं देखी हैं, जैसे मनुस का होया, किसी जीव का होया, तो हम आगे की कर्चाओं में आग लोग देखेंगे जनन कायग प्यवर्धन में बत्तियां तनाव मूल्य से, कायग भागों में से नई पादक को गाय जाते हैं प्यव्षप पादक का जनन अंग है, एक लेंगी प्यवर्धन में या तो नद अत्वा मदा जनन अंग होते हैं, दुई लेंग मी प्यवर्धन में नई और मादा जनन अंग होते हैं नए योगमक परागणों के अंदर और मादा योगमक बीजान्ड में पाय जाते हैं किसी पुस्प के परागणों के इस्थानांतर का पिक्रम आपका परागण दो पिकार का होता है एक आपका सो परागण दूचरा परपरागण सो परागण में परागण परागणों से उसी पुस्प के वर्तिकार पर इस्थानांतित होता है उपर परागण में आपका परागण एक पुस्प के परागणों से उसी पिकार के दूसरे पुस्प के वर्तिकार पर इस्थानांतित होता है परागन पवन जल और कीटों के द्वारा हो सकता है नर और मदा योगमक का योगमन निसेचन कहलाता है योगमनाज का विकास भूण में होता है फ़ल एक परिपक्त अंडा से है जबकि विजान्ड बीज में वेखसित होता है बीज में पिकासी ल्मूर होता है बीजों का पिकीरण पवन जल अधवाज जंदूओं के द्वारा होता है बीज पिकारण एक इस्थान पर पारप की अधिक संक्या की वित्दी को रोगने सूर ले लिए फिर याद तो टेलियराम से पीडियाप लिए डाउनलोड कर लिए पीडियाप डाउनलोड कर लिए वही बेटर रहेगा आपके अच्छे से पढ़िए मुझे खुछ समझ में नहीं आता है कि इसमें आखिर समझाओ कि आप लोगों को क्यों कि बहुत ही साधारन सब हैं यह कहान ही का रूप दे दिया गया है कि आप लोगों को अच्छे से समय में आ सकें तो यह आपका हो गया 12 वाच चैप्टर 13 वे चैप्टर में हम लोग बात करेंगे करती इवं समय के बारे में तो चली हम लोग बात कर रहे थे एंसी याटी कर्च्छा साथ भी की बिग जयान के बारे में तो इसमें अभी तक में लोग 12 चैप्टर की करीब आपके खतम कर चुके हैं यह आपका 13 वाच चैप्टर है इसमें बात करेंगे गति एवं समय के बारे में तो याद रखिए आप लोगों को बड़े देहरे के साथ से अंधतक सुनना है हडवडा के पढ़ना यह सभी वुक्समारी लिए बहुत जरूी है तो चाहिए फिर मन लगे या ना लगे पढ़ना तो पढ़ेगा है इसलिए अच्छे से सुनिए आराम से समझ में आ जाएगा तो कच्छा चट भी मैं आपने विमिन पेकार की गतियों के पारे में पढ़ा था आपने यह हमारे सामान अनवा हो है कि कुछ बस्तों की गति मंद होती है जब कि कुछ अन बस्तों की गति मंद अत्वा तीब मंद गति है सरख ऩग पत के अनदिश इस गती कारने वाले 10 बस्तूएं को सूचिए इन बस्तूओं की गती को 2 मंद बरगुम मंद एवन टीवे में माढ़े आपके यह कैसे निश्चित किया है कि कौनसी बस्तू मंद गती करती हो और कौनसी टीवे यदि किसी सडक पर कोई बाहन एक दिसा में गती कर रहे हैं तो हमें इस सरुलता से बता सकते हैं कि उनमें से कौन सावान अन्य की तुल्ला में तीब गती कर रहा है आईए हम सड़क पर चलने वाले बाहनों की गती को देखते हैं याद रखे हैं आपको कोई करिया कलाब नहीं करना है ना फिर्योक सादा में बैठना है बस पढ़के निकल जाना है क्योंकि अगर इस इत करते बैठ गए तो 2 से 4 साल इसी में भीज जाएगे आपको करिया कलाब पढ़ना है और निकल जाना है उसमें जो हमारे लिए जरूरी है उनी को याद रखना है क्योंकि अकलाब 3.1 3.1 में देखिए इसमें किसी चड़ पर सड़क पर एक दिसाम गती कलते हुए बाहनों की स्थिती दर्साएगे अब चिनते 3.2 में देखिए यह आपका सड़क पर एक दिसामें गती कलते हुए बाहन पर यह आपके दर्साएगे बाहनों की कुछ समय पश्चाथ की स्थिती इसमें उनी बाहनों की कुछ समय पश्चाथ की स्थिती दर्साएगे है दोनों चित्रों के बेक्षण की आधार पर नीमलिखित पिसमों में क्यों तर्द दी जाएं कौन सा बन सबसे दीवगती करता है इन में सबसे मंदगती कौन करता है कौन मंद अत्वर दीवगती करता है इसका नेड़े करने में बस्तूओं के वारा दिये काल्स अंतराल में दीव में चली गई दूरी हमारी साहता कर सकती है उधारं के लिए कर्कना किजिये कि आप अपने मित्खू budget करने बस अटे जा रहे हूँ माल लेजिए कि आप बसके चलती अपनी cycle के cycle के पैडल मांट में लगते हैं पर 5 मैंट के परशार आप के द्वारा चली गई दूरी बस द्वारा चली गई दूरी से काफी कम होती है क्या आप यह कहेंगी कि बस साइकल से तीब गती कर रही है जी हम प्रया यह कहते हैं कि तीब चलने वाले वाहनों की चाल अधिक होती है सौ मीटर दौर में यह हैंड़े करना सरल होगा होता है कि किसकी सरल चाल अधिकतम है जो धावक सौ मीटर दौरी तै करने में सब से कम समय लेता है उसकी चाल अधिकतम होती है बाद करते हैं चाल आपने कदाचित चाल सब्दे से पढ़ चेते हैं ओपर दिये गए उधारन में अधिक चाल में से यह संकीत मिलता है कि किसी दी गई दूरी को कम समय में ँचाँ किया या फिर अत्वा किसी दी गए गए समय में अधिक दूरी ते की गई दो या डूस, दो या अधिक बस्तूँ में कौन टीपतमगती का लाया इसे ग्याद करने की सबसे सुखद्हजनिक विदी है कि हम इसके द्वारा किसी एकांग समय में तय की गई दूरी ग्याद करें इस पिकार यदि हम दो बस्तों द्वारा एक घंटे में तय की गई दूरी जानते हैं तब हम या बता सकते हैं कि उनमें से कौन अपेप चाकेट मंदर किसी बस्तु द्वारा एकांग समय में तै की गई दूरी को हम उस बस्तु की चाल गएते हैं अब याद रखिए चाल की परिवासा बताने के लिए वो दी कहानी गड़ी गई आपके कितनी चोटी सी परिवासा है किसी बस्तु द्वारा एकांग समय में तै की गई दूरी को हम लोग चाल उस बस्तु की चाल करते हैं जब यही पढ़ना है और निकल जाना है ठीक है हम जब हम यह कहते हैं कि कोई कार 50 किलोमेटर पिती घंडा की चाल से गती करते हैं तो इससे यह ग्याद होता है कि वह कार एक घंडे में 50 किलोमेटर दूरी तै करेगी तदा भी कोई कार बिले ही एक घंडे तक किसी नियत चाल समान गती से चलती है बास्ते होए में वह धिमी चाल से गती आराम कखे फिर अपनी चाल बढ़ाती है अताका जब हम कहते हैं कि किसी कार की चाल 50 किलोमेटर पिती घंडा है तो हम केबल कार दूरी पर ही विचाल करते हैं हम इसकी चिंता नहीं करते हैं कि एक घंडे की आउदी में कार नियत चाल से चलती रही या फिर रुपी वास्तव में हम परीकल्पि कित चाल कार की उसस्क चाल है इस कुछ तक में हम उसस्क चाल के लिए चाल सब्दकार ही उपियो करेंगे अता हम तैकी की ज은 in रिभ लिया गया उत रभ निकल आई गी? आपने दिनेक जीवन में पेल लिए लंबी दूरियों तक अधिवा अधिक समय तक बस्तुओं को एक नियाँ चाल से गदी गते हुए तही है यदि किसी सलर रेखाती है नुदिश गदी करने वाली बस्तु की चाल परिवर्तित होती है तो उस बस्तु की चाल आसमान कही जाती है। इसके विप्रीत किसी सेरल रेखाती है नुदिश। बस्तु की नियत चाल से गदी एक समान गदी कहलाती है। इस इस्तिती में आउस्त चाल वही है जो वास्त चाल राकी। यदि हम किसी बस्तु द्वारा किसी निश्चे दूरी को तैय करने में लगे समय को माप लें तो हम उस बस्तू की चाल गयाद कर सकते हैं कच्छा चटवी में आपने दूरी मापना सीखा था अब बात करते हैं समय की माप यदि आपके पास गड़ी नहीं है तो आपके यह कैसे निश्चित करेनी कि अब क्या समय हो गया कभी आपको यह जानने की उत्सक्ता हुई है कि हमारे बुज़ोग किस पेकार के वह चाया देखकर दिल की समय कर्मान लगा सकते हैं यादर कि यह इसके बड़ी इकला होती हैं गाओं की जरामिड शेत्र में आपने देखा हुगा है अफसर यह हमारे बुज़ोग होते हैं वो दिन की सूरी को देखते रें टायम बता देते हैं कि कितना टायम होगा हुआ हम एक माहे के काल अंतराल को कैसे मापते हैं हम एक बर्स की काल अं कि मापने के लिए किसी घड़ी के उपयोग के वारी में चल्चा करते हैं, तब हमारा अभी प्याय काल अंतराल का मापन ही होता है। हमारी पूर्वजों ने यह देखा कि प्रक्किती में बहुत सी गठनाय निश्चिस समय अंतराल के पश्चात स्वयम दहराती है। उधारने के लिए उन्होंनों यह पाया कि सूर पिती दिन प्राता उधा होता है। एक सूरे से अंगली सूरे होता है कि भी किस समय को एक दिन कहा गया। इसी पकार एक अमास्या नौ चंद से अंगली अमस्या कि भी किस समय की माप माही के रूम में की गया। एक बर्स उस समय के लिए नियत किया गया है जितने समय में पित्ती सूर की एक परिख्वान पूरी करती है प्रयाव में एक दिन किसे काफी छोटे समय अंतरालों कुमापने की आवसकता पड़ दी है समभवत और समय मापने की सबसे सामानिकती गडियां ही है क्या आपको कभी एक जानने की उत्सुर्था वही है गडियां समय कैसे मापने गडियों की कारवीधी काफी जटेल होती है परतु सभी गडियों में आवर्थी गती का उप्यूग किया जाता है यह आपकी दीवार गड़ी होड़ी, मेज गड़ी होड़ी, यह आपकी अंकर यानि की डिजीटल गड़ी होड़ी, कुछ सामान गड़ी के चित्ति, आवर्द गदी एक चिर परचित उधारन सरल लोलक का है, आवर्द गदी का एक चिर परचित उधारन आपका सरल लोलक है, धातू के गोले को लोलक का गोलक कहते हुए इस तरह से एक जरल लोलक होगे आए यह आपका दौन करती समय लोलक के गोलक की विवन इस्थितिया होगी चित 13.4 में लोलक को अपनी माद इस्तिती पर विराम अउस्ता में दर्साए गया है जब लोलक की गोले को धीरे से एक ओड़ ले जाये कर मुख करते हैं तो एदर उधर गती करना आरम कर देता है सरल लोलक की गती आवर्ट अथवाद दोलन गती का एक उधर है जब लोलक का गोलक अपनी माद इस्तिती ओ से आरम करके ए तक फिर ए से बी तक और बी से बापस ओपर आता है तो यह कहा जाता है कि लोलक ने एक दोलन पूरा कर लिया है लोलग तब भी एक दोलर पूरा करता है, जब इसका तो गोलग एक चरम इस्तुति ए से दूर सी चरम इस्तुति बी पर तथा बी से आपका बापस ए पर आ जाता है, सरल लोलग का एक दोलर पूरा करने में जितना समय लगता है, उसे सरल लोलग का आवर्ट कल कहलाता है, बात और एक मीटर लंबा दागा ले सकते हैं आत्वा डोरी लेकर चित में दर्चायक अनुसार एक सरल लोलग बनाईए इस तरह से यदि आप प्रेपास कोई पंका नहीं पंका चल रहा है तो उसे बंद कीजिए लोलग के गोलग को अपनी मात इस्तिती में परविराम में आन देजे। गुलक के नीचे फरस पर अत्वा इसके पीछे दीवार पर उसकी मात इस्त्री को एक चन्न द्वारा अंकित किया जाता है। लोलक का आवर्थ कल्म आपने के लिए हम बेराम गड़ी की आवसक्ता हुए। यदि बेराम गड़ी उपलब्द नहीं है तो मेज गड़ी अत्वा कलाई गड़ी उप्यूद की जा सकती है। लोलक को गती मैलाने के लिए गोलक को पकड़िये और इसे दीरे से एक ओर ले जाए। यह सुनिश्चित कीए कि जब आप गोलक को विष्थापित कर रहें तो इससे बंदी डोरी तनी हो। अब गोलक की विष्थापित इस्तिती में से मुक्त कीजिए। द्याराखिए गोलक को छोड़ते समय इसे धक्का नहीं लगना चाहिए। जिस समय गोलक अपनी माद इस्तिती पर है तो उस समय गड़ी का समय नोट कीजिए। माद इस्तिती की बज़ाए आप उस्तिती से भी समय लोट करना आरंग कर सकते हैं। जब गोलक अपनी किसी एक चरम इस्तिती पर रहे, लोलक द्वारा 20 दोलन पूरा करने में समय लगा समय माभी, सायनी 13 दिसमलों 2 में अपने पिक्षण के लिए, इसके दिया गया पिक्षण के वाद एक नावुना है, आपके पिक्षण इससे भिढ़ने हो सकते हैं, इस किरि लोलक का आवटकाल प्राप्त कीजिए, ठीक, आपको पढ़ना है, फिर से बता रहे हो, उनकी कल जाना है, देखना है, दोलों की समय में लिया गया समय, 42 सिक्ट और एक आवटकाल, 2.1, क्या आपने लोलक का आवटकाल हर बार लगवक्त समान अपता है, लिया रखिए कि आ ह्ले बिद्धू परिप्त होते ही, इन गड़िकों को कई गड़ी कहते है इनके द्वार मापा के यह समय किया समय समर से य harasses होता है, अब बात करते ही, समय मूल मात्रक गया है ? 2 इसका पितिक है S समय की बड़ी मात्रक मिनट है तथा गंटा भी है आप पहले ही जानते हैं कि यह मात्रक किस परेकार एक दूसरे से संबन्दित है। चाल का तथा कतित मूल मात्रक क्या है ? जो कि चाल दूरी समय है isolate आता है चाल कमूद मात्रा कोगा M.2 से जिए बास्तों में से अन्य मात्कों जैसे मीटर पिती मिनिट अत्वा किलोमीटर पिती घंटे से में हमीवेक्ट किया जा सकता है आपको यह है याद रखना चाहिए कि सभी मात्कों कि पितीकों को एक बचन में लिखा जाता है उधारन के लिए हम 50 km लेखते हैं, ना कि 50 km, अथवा आट सेंटीमेटर लेखते हैं, ना कि 8 cm की याद रखे हैं. क्या याद रखना है? सभी मात्कों के पितिएकों को एक बच्चन में लिखा जाता है, ना कि बहु बच्चन में, ये पोईंट आपको याद रखना है. आवस्त्ता के अनुसार समय के विभेन मात्रिकों का उपयोग किया जाता है उधारन के लिए आपकी बायू आयू को दिनों अधवा घंटों में व्यक्त करने की वेक्षा बरसों में व्यक्त करना सुईधा जनत होता है इसी पिकार घर से विद्यालाय तब की दूरी को दे करने में लगे समय को परसों में व्यक्त करना बुद्धी मानी नहीं है एक सेकंड का काल अंतरा कितना चोटा अथवा बड़ा होता है जोड से 2001 पुकारने में लगा समय लगवग एक सेकंड होता है 2001 से 2010 तक जोड जोड सी गिनकर आपका इसका सत्यापन करते हैं किसी सामान में स्वस्त विवा की विराव से थी में नाड़ी एक मिनिट में बाततर बार अधा 10 सेकंड में लगवग बारे वार इस पंदनी आत्नी की दढ़कती है ठीक है बच्चों में यह दर कुछ अदेक होती है ठीक है जब लोलग वाली गड़ियां पिछलिक नहीं हुए थी तब संसार के विवन भागों में समयमापन के लिए बहुसी उक्तियों का उप्योग किया जाता था दोगड़ी जलगड़ी रेदगड़ी इस प्रकार की उक्तियों के उधारन है यह आपकी रेदगड़ी हो गई यह आपकी जलगड़ी हो गई जंतरमंतर नहीं दिल्ली में दोगड़ी है इस कोज के बिषमें में एक रोचक कहानी है कि किसी दिये गया लोलक का आवर्थ का नियत होता है आपने सोपे से बिज्ञानी गलिलियो गलिली का नाम सुना हूँ कहा जाता है कि एक बात गलिलियो गर्जागर में बैठे थे उन्होंने यह देखा कि छट से जंजी त्वाला नटका हुए कोई लेंब एक ओर से दूसरी ओर धीमी धीमे गती कर रहा है उन्हें यह पाकर आख्चा हुगा कि लेंब के एक दोलन पूरा करने की अंतराल में उन्हें की नब्जब इस्पंद की संक्या हर बार समान होती गैलिलीयों ने अपने परिक्षण को सत्यापित करने के लिए बेविन ने लोलकों के साथ पेव किया उन्हें ने यह पाया कि किसी दीगली, लंबाई का लोलक, सदेयों एक दोलन पूरा करने में समान समय लेता है इस पेख्टर में लोलक, युक्त घड़ियों के बिकास की, कोई एक नई देशा पिदान की गई कमानी युक्त गड़ियां और कलाई की गड़ियां लोलक इप्त गड़ियों के परिस्केत यानि की सुधारा हुआ रोग थी अब बात करते हैं चाल मापना या समय समय तथा दूरियों कैसे माँखते हैं या तीकने के पर्षाद आप पर्ष्टू की चाल परी कलिद कर सकते हैं आइए फर्ष के अनूदिस गतीमान किसी ग्याद चाल ग्याद कर सकते हैं कि लिया कला 13 दिसम लटीं, चाप के चून, अथवा चूने से फर्स पर एक सरलेखा कींचिए, अपने मित्य से कहिए कि वह इस रेखा से 1-2 मीटर दूर खड़ा, अब मित्य से कहिए कि वह फर्स के अनुदिस इस सरलेखा के लंपत किसी गैन को धीरे से लोड़काए, जिस छ रेखा को पाल करती है, तथा जिस बिंदू पर वह विराम में आती है, इन दोनों बिंदूओं के वीज की दूरी मावी है, इसे मापने के लिए आपकी इसी पहर्माने अत्वा मापक भीती कात्रियों कर सकते हैं, इस किरियाकल आपको विविनस समुव बारी बारी से दोरा अपने मित की चाल से करना चाहेंगे, इसके लिए आपको अपने घर अत्वा किसी याने बिंदू से अपने बिंद्याले की दूरी जानने की आवस्पता होगी, तब आप सभी इन दूरी को तय करने में लगी समय को मापकर एक दूरी दूसरे की चाल पर ही कलिद कर सकते हैं या जानना आपके लिए रोचक हो सकता है कि आप इसमें आप मैं से किस की चाल सबसे अधिक हैं, कुछ जीवों की चाल किलोमीटर पिती गंटे में दी गई हैं, आप स्वयम आप इसकी चाल को मिनिट पिती सेकंड में परीकल भीत कर सकते हैं, और ग्रौव को पितवी की कक् इसके विप्रीत कुछ कचुवा केवल आठ सेंटी मीटर पिती सेकंड लगवक की चाल से चल सकता है, क्या आप या परीकल भी कर सकते हैं कि कचुवे की तुला में रोकेट की चाल कितनी गुनी है, यदि आपको किसी वस्तू की चाल ग्याद हो जाए, तो आप दिये गए सम आपको यह भी ज्याद कर सकते हैं कि दी गई चाल से चलने वाली कोई बस तू किसी दूरी को इतने समय में तैय करें, लिया गए समय बराबर दूरी अपन चाल, इस तरह से आप दो समय निकाल सकते हैं, आपने इस स्कूटर अर्वाब मोटर साइकल कोई, एक मीटर लगा इसी पेकार कारियों बसों तथा अनवानों के डैसबोरों पर मीटर देखे जा सकते हैं, किसी कार की डैसबोर दर्साय गया, ध्यान दीजी कि इसमें किसी एक मीटर के कौने पर किलो मीटर किती घंठा लिखा हुआ, इसे चाल मापी, इस पेडो मीटर कहते हूं, इसमें कि ओडो मीटर कहते हैं, यह है आपका कार का डैसबोर, देख लिख लिखे, ठीक है, यहाँ बात कर लेती हैं लोग, सामान उपलग्द गड़ियों धारा मापा जा सकने वारा, समय कम समय अंतराल एक सेकंड है, तधा पी अब किसी ऐसी विचिश्ट गड़ियां उपलग्द तक कि समय अंतराल माप सकती है, आपने माइक्रो सेकंड अत्वा तथा नेनो सेकंड जैसी सब्दों सुने, एक माइक्रो सेकंड का दस लाखवा भाग होता है, एक माइक्रो सेकंड आपका सेकंड का दस लाखवा भाग होता है, माइक्रो सेकंड, एक नेनो सेकंड सेकंड का एक अरभवा भाग होता है यादर कि एतने चोटे समय अत्रालों को जो गड़िया मापती हैं उनका उपयोग विज्ञानी कनुसर्णानों के लिए किया जाता है खेलों में जिन समय मापनी कीयुक्तियों का उपयोग हुटता है वे सेकन्डी के दस्वे अत्वा सौ विबाद की तक की समय अंत्रालों माप सकती हैं इसके विपरीत इतिहासिक गठ्णाओं की समय कुछ सब्ताबदियूं अत्वा सेंस्त बेखत किया जाते हैं तारों दतना गेहों की आयू को प्रया अरव बर्सों में ब्यक्त करते हैं क्या आप उन काल समय तुराणों की परास की गल्द ना कर सकते हैं जिने हमने बेवाद करना पड़ता है बिन्धियाले की पिकनेक के लिए जाते समय पहरी ने एलेशित किया कि हुआ यत्राव समाब होने पर तक हर दीज मेंट की वश्चात बसके पत्मापी पाठ्यांक पर अपनी नोट्बुक पर लखी इसके पाठ्या तो उसने पाठ्यांक 13.85 बना जिस तरह यात्रा के विबिनन समय हों, पत्मापी के बाठिया, 8 यह, 36,540 km, 0 km, आरंबिक बिंदू है, पत्मापी का बाठिया, इस तरहें, 36,560, 20 km, टिंक है, देख सकते हैं, क्या बता सकते हैं, कि बितने किस्तर, बिध्याले से दूरी क्या होगी, क्या आप बस की चाल पर इकल्पित कर सकते हैं, साइडी को देख कर भूजूने, पहली सिब पूचा है, कि क्या, कोई बता सकती है, गिनो बचकर 45 मिनट, तक उसकी बस में कितनी दूरी तैक कर लिए, पहली के बस इस पिसंद का कोई उत्तर नहीं था, बेयाप, अपने सिक्च सिक्चक ने उसे कहा कि समस्या का हल करने का एक धाने है, हम दूरी समय गराप कीजिए, आईए यह पता लगाने के लिए इस पिकार का गराप कीज सकते हैं, इस तरह से, किसी टीम द्वारा पिते कोबर में बनेर रनों का इस्तुम गराप, अब बात करते हैं दूरी समय गरा गराप कीजिए, गराप हीए निरूपण का इन पिकार, बिटता का यह पाई, चित 19 बिट थतरा डर。 में दर्शाएगे ग्राफ रेखा ग्राफ का उधा रहा है दोरी समय ग्राफ को सामनता रेखा ग्राफ तो रहा है निरूपित किया जाता है यह आपका इस्थम ग्राफ हो गया देखिए इस तरह से आपका इस्थम ग्राफ होता है बायू का संगना दर्शाता हुगा बिर्टा जिए आपका I overs में दर्साय होगा रेखा सै यह आपका रेखा ग्राफ यह आपका बिर्टा रेख और यह आपका इस तरह बच़ते हैं आई इस पेकार के ग्राफ बनाना सेखें, एक ग्राफ पेपर लिए, चित तेरे दसमलों भी आ रहे हैं, दर्साय अनुसार इस पर एक दूसरे किलंबत दो रेखा कीजिए, छेतर रेखा पर X, एवन को, OX अंकित कीजिए, इसे X चक्च कहते हैं, इसे पेकार उद्धाधर र हिर्दू O गह लाता है, जिनने डो रासियों की बीज गिराब खींचा जाता है, उन्हें इनिम्ही दो अक्च के इंदिस दर्साय जाता है, हम एक शे दनातमक मानों को O-X के अंदिस दर्शाते हैं इस सद्ध्या में हम किवल रासियों के दनातमक मानों पर यह विचार करें इसलिए हम चित तेरे दिसंबलोग 11 में तर्शाएगे किवल 6 आंकित भाग का ही उपयोग करेंगे यह आपका ग्राफ पेपर एक्स तथा बाई ठीक है बूजो तथा पहली ने किसी कार द्वारा चली गई दूरी इस दूरी को तै करने में लगा समय लगाया है उनके आपके तेरे दिसंबलोग 6 में दर साएगे है इसमय होगे है यह आपकी दूरी होगे एक मिनेट एक किलो मी आप नीचे देगे चैन को अपना कर ग्राफ बना सकते हैं दो अक्षों को निरूपित करने के लिए दो लंबत रेखा एकींचे चित तेरे दिसंबलोग 11 में दर साए अंधा उन पर O X O Y अनकित कीजिए यह निश्चित कीजिए कि एक सक्ष के अंदिस किस रास्की को दर सा है तथा बाई अक्ष के अंदिस किसे दर सान है एक सर्च के अंदिस समय बाई अक्ष के अंदिस हम दूरी दर साए गिराफ पर दूरी को निरूपित करने के लिए कोई पिर्माना चुनिए तथा समय के नुरूपन के लिए कोई अन पिर्माना चुनिए कारी की गति के एक प्रवाने इस प्रवार हो सकते हैं, एक मिनिट बराबर एक सेंटीमेटर, एक क्लियो मीटर बराबर एक सेंटीमेटर, चुनेगे प्रवाने की अनुसाज समय तथा दूरी के मानों को अपने अक्षों पर अंकित कीजिए, कारीकी गतिके लिए समय को एक अक्षपार मूल बिं कीजिए, अब आपको दूरी तथा समय के मानों के इते एक समुच्रे को गराब पेपर पर निरूपित करने के लिए उस बिंदू को उस पर बिंदू अंकित करना है, गराब बनाना, यह है आप करना, यह समय होगा, यह आपकी दूरी होगा, ठीके, कि संख्या एक के का पेपर पर यहां से दर साता है, ठीक? बढ़ता जाएगो, पेपर इससित्र मूल बिंदू पर, एक मिनट के परश्चाद कारना, एक किलो मीटर दूरी तहें के, मानों के इस थ् ग्राफ पेपर में इन मानों के समुछय को अंकित करने के सिंगर बिंदू जिसस पर दोनों रेखा है एक दूसरे को करती हैं, ग्राफ पेपर में इन मानों की समुच्चे का निरूपित करती हैं, इसी बगार ग्राफ पेपर पमानों के विविन समुच्चे की तद नुरूपी बिन्दों को अंकित किए, चित तेरे दिसम्लों बारे में विविन समयों पर कार की इस्तितियों के सभी बिन्दों के समझ को ग्राफ प्रोग तरसाय गये हैं, जित्थ-τεरह तरसमलग बारहे में दरसाय अंचाज इन बिंदुों को मिलाएं बिन पतित बिंदुओं की मिलाने पर सरलेख़ा था प्राफ्च ल में यह यह कार що समाई ग्राफ है, norm this, यहीं क्या निया यहीं समाई समय के तो ग्राव की आपकी कुछ हो सकती है। ब्यापक रूप में प्रवानवें का चैन इतना सरल नहीं होता है। चित तेरे दिसमलों बारे, चित तेरे दिसमलों तेरे में दर्स आए गया है। हमें एक सब्च और बाई अप्च पर वांचित रासियों को निर्फित करने के लिए दो विन फिर्वाने का चैन करना पड़ता है। आए इस विक्रिया को एक खुदारन की साहता से समझने का प्रयास करते है। आए फिर उसी बस की गतिक पर विचार करते हैं जिसके द्वारा पहली और उसकी मत्तव पिक्निक पर गए थे। बस द्वारा तै की गई दूरी तथा लिया गया समय साइनी 13.5 में 10 आए गया। बस द्वारा तै की गई दूरी को दूरी 80 किलोमीटर है। यदि आप 1 किलोमीटर बराबर 1 cm प्रमाना चुन्ने के निस्चे करें तो हम 180 cm के खीचना होगा। जो कावज की सीट पर संभव नहीं है इसके विप्री 10 किलो मीटर बरावर एक सेंटी मेंटर का परमाना चुनने के लिए किवल 8 सेंटी मेंटर लंबाई की अवसकता होगी एह परमाना काफी सुध्याजनक होगा परंदू ग्राब ग्राब पेपर के चौटे बाद कोई ढखे पिते ग्रासी के मद्दवर्थी मान ताकि उन्मानों को ग्राब पर चुने गए प्रमाने के आधार पर अंकित करना सुध्याजनक होगी जिस पेपर पर ग्राब खींचना है उसके अधिकतम भाग का उप्यों करना माल लिए कि आपने 25 सेंटी मीटर इंडू 25 सेंटी मीटर आपका ये ग्राफ पीपर लिया है उपर की गई सतों को पूरा करने सता साइडी 13 दिसम्बल आप पराच की आपनों को समाज बित कर सकने के लिए एक पिरमाने इस पिकार हो सकता है दूरी 5 किलो मीटर बराबर 1 सेंटी मीटर समय आपका 6 मिनिट बराबर 1 सेंटी मीटर ले स ज की ऐसे तरह है ये आपको दूरी हो गए यापको समय हो क्या आप बस की गति के लिए दूरी समय गिराफ खिं सकते हैं क्या आपके द्वारा खिंचे ग्राफ तेरे दव insलो तेरे में दर्साय गराफ की संडूप है यदि कि विदान करता है वो धारन के लिए सायणी 3.5 में हमें केवल कुछ निश्चित समय तरालों पर कि बस द्वारा तैकी के दूरी के बारे में जानकारी प्राप्त होती है इसके विपरीत दूरी समय गिराप से हम समय की किसी भी छड़ बस द्वारा तैकी दूरी ज्याद कर सकते हैं माल लिए कि हम 8 सुभए 8 15 और बस द्वारा चली गई दूरी ज्याद करना चाहिए तो इसके लिए हम एक सक्ष पर उस समय आठ 15 एम के संगत बिन्दू अंकित करेंगी माल लिए कि वह बिन्दू A है अब हम बिन्दू A पर एक सर्च के लमगवथा बाई अक्ष के समानतर एक रहा कंचते हैं तो एग राप के जिस बिन्दू पर T पर ए लमगवथ रहा ग्राप पर पार T उस बिन्दू पर चिन लगाद Tea हैं इसके परश्चात हम T से होकर जाने वाली एक चर्च की समान तर रेखा खींचते हैं, यह बाई अप्च की को बिंदू B पर काटती हैं, बाई अप्च पर बिंदू B किसंगत, दूरी O B में 8.15 पर बस द्वारत किलोमीटर में तैकी गई दूरी पिदान करती हैं, यह दूरी क बस की गती द्वारा तैकी गई दूरी किलोमीटर में होई और एक समय में होई ठीक हैं, तो इस सद्धियाय में आपने क्या कह जाना है, पिर मुक सब्दी भी देखे हैं, इसमें देखा है रेखा ग्राप, ग्राप देखा है, आ समान गती देखे हैं, दोलन भी देखा है, स जानना है जो क्रिया कलाब दिये जाते है फेक्ट की कर वो हमें नहीं करना है बस पढ़के निकल जाना है ठील है तो आपने क्या सीखा है सब्धिया एकांग समय में किसी बस्तु द्वारा चली गई दूरी उसकी चाल कहलाती है एकांग समय में किसी बस्तु द्वारा चली दूरी उस दूरी को चलने में लिये गए समय में से विभाजित करने पर प्राप्त होती है इसका मूल मात्रा कापका मीटर पिती सेकंड है आवर्ठी घटनाओं का उप्यूद समय मापन में किया जाता है लोलग की आवर्ठ गती का उप्यूद गणियों के बनाने में होता है बस्तूओं की गती को उनकी दूरी समय गराँ करारा चित्धात्मकुरूप से बैठ पिस्टुद किया जा सकता है नियेत ao 4 से गती करने वा पीडियाप आपकी टेलिग्राम पड़ लिए वहां से डाउंडूड कर लेना और एक बार उससे पड़ लेना वस निकल जाना है इतना कापी है तो इसमें आप लोगों ने जान लिए गति एहुं समार के बारे में आगे अधियाच 14 में हम बात करेंगे पिद्धारा और इसके प्रिभाव के बारे में तो चली हम लोग बात कर रहे थे N, T, E, R, T कच्छा साथवी की बिज्ञान के बारे में तो इसमें अभी तो लोग 13 चेप्टर खतम कर चुके यह आपका 14 बार चेप्टर है याद रखी हर चेप्टर के खतम होने के बाद आपको इसका निश्करश बता दिया जाता है ठीक है इसका क्या मुक्त पढ़ने का महारे पुद्देश का उसे बता दिया जाता है तो याद रखी है इसे बड़े धेहर के साथ सुनिए तब ही आपको समझ में आएगा 14 बाद चेप्टर है आपका बिद्दुधारा और इसके प्रभाव आपने कक्चा चटवी के अद्धियाए बारे में सुझाएगे खेल आपके हाथ कितना इस तरह को खेलने का प्रयास किया होगा यदि नहीं तो आप अब आप इसे करके देखिए बूजो तथा पहेली ने भी कप्चा चटवी में सुझाएग उन्सा खेल के लिए एक विद्धुत परीपत सहयोजीत किया था उन्होंने अपने परिवार और मित्रों के साथ परीचन करके काफी मनोवन्यन किया था उन्हें इस खेल में इतना आनंद आया कि उन्होंने यह अंडिश्टिक किया कि विद्धुत अभयवान को कैसे सहयोजीत किया जाए याद रखिए जो भी इसमें परियोग सालाय दी जाते हैं इस सबको आपको पढ़ के निकल जाना है आपको किसी भी को करते नहीं बैठना है ठीगे कप्छा साथवी कि जो बच्चे हैं उनके लिए परियोग सालाय आप या प्यक्टिकल करने की इस अलाय दी जाती है तो आपको यह बात पढ़ के निकल जाना है क्या आप यह परिपत आसानी सिखी सकते हैं इससे बूजो नए जानना चाहां क्याकिन इन अवयवों को बिद्धुत अवयवों को निरूपित करने का कोई आसान उपाए बात करते हैं बिद्धुत अवयवों के पितीक कुछ सामान बिद्धुत अवयवों को पितीकों द्वारा निरूपित किया जा सकते हैं सायनी 14.1 में कुछ बिद्धुत अवयवों के पितीक देखने को मिल सकते हैं तताप इस पुस्तक में यहां पर दस आए गए पितीकों कई उप्योप करेंगे हैं यह आपका बित्वुद सेल हो गया बित्वुद बलब हो गया है स्विच ओन किस्तिती हो गई यह आपकी स्विच ओन किस्तिती हो गई यह आपकी बैटरी हो गई यह आपका सेलोजी इकतार हो गया ठीक पितिक यह सेल के लिए है बलब के लिए है य यह आपका switch on के लिए switch off के लिए है यह आपका battery के लिए है यह आपका safety तार्व पितीगों को ध्यान पूरबक देखिए बित्थो सेल के पितीग पर ध्यान दिए इसमें एक लंबी रेखा और दूसरी छोटी परंतु मोटी सामानतर रेखा है क्या आपको याद है कि बित्थो सेल में एक धन टर्मीनल तथा एक रिड आर टर्मीनल होता है बित्थोसल के पितीग में लंबी रेखा धन तर्मीनल को तथा छोटी बाद मोटी रेखा रड टर्मीनल को निरूपीत करती है स्विच के लिए on इस्तिती चित में तरसाय के पितिक के अमसाल निरूपित की जाती है परिपत के बिद्धुत अवेवों को सयोजी करने में उप्योग होने वाले सयोजी तार रेखाम द्वारा निरूपित की जाते है साहनी 14.01 में एक बैटरी तथा उसका पितिक भी दसाय है क्या आप जानते हैं कि बैटरी क्या होती बैटरी की पितिक को द्यान से देखिए क्या आप बता सकते हैं कि बैटरी क्या होती है कुछ किरियाक का लापों के लिए हमें एक सी अधिक सेलों की आवसक्ता होती है हम चित 14.2 में 10.472 याद्तों से अधिक सेलों को एक साथ उपयोग कर सकती है द्यान रहें कि एक सेल का अधन तर्मिनल दूसरे सेल के रेड टर्मिनल से सयोजित किया जाता है वाटि अप्या है दो या दीक स्दिम पेंट अप्यस का आप करणे के यह बेटरी के तब आपका है यह आपका एक बार आपका दिखिक से बद्धूर और तार से है इस बदаксимि को पर देखिए चिसका मैं और शु निकरन दकार चीस ने क्बार के भी ओस गूर, बैटरी का यह है और सयोजी तार का यह है टोड़, ट्रांजिस्टर, रेडियो, खेलोने, टीवी, रेमोट कंट्रॉल जिसी कई उक्तियों में बैटरी उपयों की जाती है तदा भी इनमें से कुछ खिक्तियों में बिद्धस सैलों को सेदेवी 4चंप तसमलों, दो में दरसाए इनुसार के बादे दूसरे को नहीं रखा जाता है कभी-ख़ी सैलों को एक की, एक के साथ दूसरे से सटाकर रखा जाता है इस तरह से टील? तब फिर सेलों के टर्मीनल को इस पेकार सही उजित किया जाता है किसी भी यूपती के बैटरी वाले खाने को ध्याद से देखिए फ्रेयाइड में एक मोटा तार तथा धातू की बत्ती होती है जो एक सेल के धन टर्मीनल को दूसरे सेल के टर्मीनल से जोड़ती है बैटरी के खानों में सेलों को सही रंग से रखने के लिए क्योंदिश है आपकी सहता के लिए प्रेया इन पर पिलस और माइनस चिन अंकित होता है ठ्रिवित, पिलस और माइनस जन आखा अंकित होता है, अब बैटरी बनाने के लिए दो सैलों को एक साथ सयल जिद करना है, अपने किरिया कलापों के लिए बैटरी बनाती समय हम सैलों को कैसे सयल जिद करते हैं, आप चित चौदर दसमलों चार में दल साय अंसार, लकड़ी क एकटके, दोहे की, दो पतिनों, तुछ रवर्ड के चल्मों को व्यूद करके, अएक सैल होल्डर बना सकते, यावस्तक है, कि रवर्ड चल्म धातु की पतियों को कसकर जकड़े रखें याँका सेल हौल्डर, दो या दो, दो या दिक सैलों की बैटरियं बनाने के लिए आ एक सेल का धन टर्मिनल, दूसरे सेल के रिड टर्मिनल से सयोजी तो, चित चौदर दसम लोग, पांच के अनुसाज सेल होड़र की धातू की किलपोंक में पेतेक के साथ तार का एक टुकडा सयोजी किजिए, सयोजी किजिए आपको बैटरी उपयोग के लिए तियार होगा इ कितीव सायनी 14.1 में दर्साय गए था, आईए हम सायनी 14.1 में दर्साय गए इत्तीखों का उपयोग करके बिद्धुत परीपत का परीपत आरी खींजे, पहली तो था पूजो यह जाना चाहते हैं कि ट्रेटर हों, ट्रेटर हों, इनने बैटर में उपयोग मनने बाली रही क्यों कहते हैं कि आप इन पित्नों का अब तर्ब मिल जाएगा तो ठीगा, आँगे बात करते हैं कि रिया के लाप 14.1, चित्त 14.7 में दर्साय गएंसार पित्धुत परीपत मना रही हो, आपने कर्चा चटबी में इस परीपत का उपयोग एक बलब को जलाने के करने क लिए कि आता है, क्या आपको याद है कि बलब के बद तभी दीप्त होता है जब स्विच आउन की स्थिति में होता है, जैसे ही स्विच आउन की स्थिति में पहुंचता है, जैसे ही बलब दीप्त हो जाता है, एक बिद्धुत परीपत, इस बिद्धुत परीपत की पिति आरेक खेंजे क्या आ पुव आरेक चित्त 14.08 में दरसाइगे आरेक जिसण लिथता है यह आपका दरसाइगे विद्धुपरीपत का परिफट आरेक है जिस्टीकों का उपियो करके विद्धुपरीपत आरेक केचना कापी आसान होता है इसलिए सामान तहम बिद्धुत परीपतों को परीपत आरेकों से निरुपित करते हैं चित 14.9 द्वारं एक अन्न बिद्धुत परीपत आरेक दसा है गया क्या यह चित 14.8 में दसा है इस परीपत जैसा ही है एन परीपतों में क्या अंतर है यह है आपका अन्य परिपत हार एक, क्या चित 14.9 में दिखाएगे परिपत, बितुर परिपत में बलब दीप्त होगा, यदि याद कीजिए बलब के बलब तभी दीप्त होता है, जब स्वीच ओन की स्थिति में हो, तथा परिपत बंद हो, बलब में एक पतला तार होता है, जिसे तन्तु कहते हैं, फिलाहित, अतोब फिलामेंट भी कहते हैं, यह तभी दीप्त होता है, जब इससे विद्धुतारा प्रभाहित होती, यदि बलब का तन्तु तूट जाता है, तो वह फ्यूज हो जाता है, द्यान दिजिए कि कुण्जी तथा स्वीच को परिपत मे कहीं पर भी लगाया जा सकता है, जब स्वीच ओन की स्थिती में होता है, तो बैटरी के धन टर्मीनल से, बैटरी के रिर्ट टर्मीनल तक परिपत पूरा होता है, परिपत को तब बंद कहा जाता है, जब सारी परिपत में तुरंद बिद्धुतारा रुभाहित होने लगत वोई भी बिद्धुत धारा, प्रवाहित नहीं होती है। बिद्धुत मैंस मैंसायोजी दीप्त बिद्धुत बल्प को कभी ना चुने। यह तर्थे तप्त हो सकता है। तथा आपको हाथ जल सकता है। बिद्धुत मैंस, बिद्धुत चनेत, अथवा इन्वैटर की बिद्धुत आपकूलते से कभी भी छड़चाड़ ना करे, आपको बिद्धुत आगात लग सकता है, जो घातर कूल सकता है, नियास हो जाए के सभी क्रिया क्लाब के वर बिद्धुत सेलों का यह उपयोग करे यदि बलब का तरितु तूट जाए, तो क्या तब भी परिपत पूरा होगा, क्या तब भी बलब तीत होगा, आपने यह ध्यान दिया हुआ कि तीत बलब गरम हो जाता है, क्या आपको जाने, तेहीं कि एसा क्यों होता है, चलिए जानने की कोशिश करते हैं, बिद्धुत जारा का तापी पिरोग एक बिद्दुत से एक टॉर्च वाल एक सुईच तत्मार सयोजग तावनीजिदु चित्य चौदर समलों नौ में दर्शाएगे अंशार एक बिद्दुत परिकरत बनाईए यह क्रिया के लापके वाल एक से काउपियो करके किया जाजना चाहे सुईच को ओट यस्दिति में रखें क्या वलब दीप्त होगा मिल्कुल नहीं बलब को चूकर देखिए अब सुईच को ऊप की श्दिति में लाएए और वलब को एक मिनिट अथ्वा कुछ समय तक दिप्त होने दिजिए बलब को पिर चूकर देखिए क्या आपको कcessor अनवा चित्त चौदे असांगलों दस मतर्स आई एनुसार बिद्धुत परिपत बनाना है लटबत 10 सेंटीमीटर लंबा नाइकों नाइकरों का तार ही टुकडा लेकर इससे दो किलों की बीच बांदिये आपको नाइकरों का तार बिद्धुत सद्धुतों की मरम्मत करने वाली कि किसी दुकाओं से प्राप्त हो सकता है अत्वा आप किसी बिद्धुत हीटर के वेकार तापन अबब कर तार उप्योंग में ला सकते हैं इस तार को इसपर्ष किजिए अब स्वीच को ओन की स्थिति मिलाकर परिपत में बिद्धुत धारा विरवाहित कीजिए कुछ सेकें स्वीच को ओन की स्थिति में अधिक समय तक ना रखें ऐसा करने से से अतीसिक दुर्वल हो सकता है जब किसी तार से कोई विद्धुत धारा प्रवाहित होती है तो है तक्त हो जाता है इससे विद्धुत धारा का तापिय प्रवाव कहते हैं यह हमारे लिए जरूरी है प्रवायत होती है इसे विद्धुत धारा काता यह तापिय प्रवाव कहते हैं क्या आप किसी ऐसे विद्धुत – शत्यित का नाम बता सकते हैं जिसमें विद्धुत दहरा के तापिय फिरवाप आपयों होता है इसे तंदित्तों की एक सुची बना सकते हैं आपने कपरों को गरम करने तथा खाना पकाने में उपयोग होने बाली विद्धुत तापक देखें इन सभी तारों की एक कुंडली होती हैं मैं तार की इस संतित्तों विद्धुत मैंस से स्योगी करके स्वीच को ओन की स्किति में लातें के अवयर रक्त तप्त होकर उसमा देने लगते हैं खाना पकाने में उपयोगाने बाला विद्धुत तापक हीटर देखा हुआ मार उस ताप के पदार्ठ की दातु जिससे वय बना है लंबाई तत्था मोटाई पर निर्वै करता है हता है बिद्धुत आवर सकता हूं के लिए बिभीन पदार्ठों तत्था बिभीन लंबाई की यह मोटाई की तार उपीयोग किये जाके हैं बिद्धुद परिपयत्व को जोड़ने में प्रियोग होने वाली ताथ, सहयोजी ताथ, सामानता गरम नहीं होते हैं, इसके विक्री कुछ बिद्धुद संदित्तों कि अब अब इतने अधिक तत्त हो जाते हैं कि आसानी से दिखाई देते हैं, बिद्धुद बलब के तन् इतने उच्चत तत्त हो जाते हैं कि तीर्थ होकर प्यारं, प्रिकास प्यारं देना प्यारं कर दिते हैं, यदि किसी ताहर से बड़े प्रिपड़े मार्ड की Vin ductvodhara पिर्भाहित होती है, तो ताहर इतने अधिक तत्त हो सकता है कि वह प्रगल कर शिपना सकता है। यह आपका बिद्धुत बलब का दीप्ट तंदु हुए लेकिए जिस बिद्धुत परीपत का उपयोग हमने क्रिया के लाग चौदर दूसम्द तीन में किया था उसे फ्रेसे द्वराईए परन्तु इस बार सेल के स्थान पर चार सेलों की बैटरी का उपयोग किने शाथी नाइक्रों तार किस्थान पर इस बार ऊड़ यानि की स्टील बूल खतार या पतली लंबी लड़ी बांदी इस बात ऊड़ के जूने का उपयोग प्रया रसोई घर में बरतनों को साफकन्ने में उपयोग होता है भुष्रिया रर्षूईघर में होता है यह एक्रान की दुखान पर उपलब्द होता है तो उसका स्विboys आफ कर दिये वह समय के लिए परारीपत से विद्धुतारा प्रभाय करें इसवात उड के तार अत्वा लगरी का ध्यान से प्यत्रण कीजिए नोट कीजिए कि क्या होता क्या इसवात करण उड इसवात उड का तार या लगरी पेडल कर तूटती है कुछ बिसेश पदार्थों के बने तारों से जब अतिक बिद्धु प्रिभाहित होती है जब इसेगए ही पेडल कर तूट जाके इन तारों का उप्यों बिद्धु फ्यूँद बनाने में कीजिए जबता है सभी भावनों में पितेक बिद्धु परीबद में फ्यूँद लगाए जाते है यदि किसम की दुरगटना बस बिद्धुतारा कमा इस सुरक्षा सीमा से यदिता हो जाता है, तो तार अतितब्ध हो जाता है, जिससे आग लग सकती है, यदि परीपत में वोचित फ्यूद लगा है, तो यह पिगल सकता है, क्या होता है फिगल जाता है अता है फ्यूज सुरक्षे तीपती है जो विद्धुत परिपत की छती तथा संभादित आग की तीपती सुरक्षा पिदान करती है विभिन पेकार की कारियों के लिए बिन निविन पेकार की फ्यूज का उपयोग किया जाता है चित्दय चवरों में उप्यों हाने वाले लूट को दर्षाय गए चित्दय न सम्वाओ 15 में दर्षाय है व्यापा उप्योग बिद्द संदेप्तों में किया था हम ने बिद्द धारा के तापिया बहं का फ्यक्चंग किया क्या इसका अपने लाँ yeast के लिए उपयोग कैसे है करें इसके बारे में सीख करें यह आपके बित्वत फ्यूज तथा में बित्वत होल्डर ठीक देखें कुझे आप कि अगर प्रकास उत्पन्य करने के लिए ताप दीप्त बल्गों का प्रेयोग उपयोग होता है लेकिन यह उसमा भी देता है इसका अरत है कि बित्वत बित्वत का एक बाहल उसमा उत्पन करने में प्यक होता है यह बांचे लिए नहीं कि इससे बित्वत की छती होती है पिती दीप्त नलिकाएं फिलुरुकसेंट टीवलाई तथा सहंत सनहत पिती दीप्त लेंग इनमें बेहतर दप्च पिगास शिरो थे आजकल पिकास उत्साजक डायोड यानिकी एल एडी बल्बा का प्रेयोग बढ़ गया एक निश्च दीप्ता का पिकास उत्पन्य करने खिले ताब दीप्त बलाएं पिती दीप्त ललिकाओं तथा सहंत पिती दीप्त लेंपों की तुल्ला में एलेडी बल्ब का बिद्धु कम उप्यों करते हैं इसलिए इस पेकार एलेडी बल्ब बहुत ही बैतु तरफ यह प्रात्वित्ता दी जा रही है यह आपकी CFN, यह आपका बलप होगे, यह आपकी हैलीडी होगी, देख लेज़े, ऐसे बित्वत सद्धित या गैजट को प्रियोग करने की सलाय दी जाती है, जो बित्वत दक्चो, भारती हमारा वेरो नई दिल्ली, उत्पादों को मानक चिन पिदान करता है, जिसे मार्क क पर दिएगे बीने देशों की अनुरूपता का अस्वासन दीता है, इती दिन नलिकाओं तथा CFL में पारिक बात होता है, जो की विसेला होता है, अता खराब इती दिन नलिकाओं तथा CFL का निप्टारा सावधानी पूर्वर किया जाना चाहिए, बित्वत परिकतों में अत्यदेग बित्वत धारा प्रभाहित होने का एक कारण बित्वत तारों में फरस पर सीरा समग और खुस्त जाना है, ऐसा तूट-कूट अदवार तारों को बित्वत रोशन की अटने कारण हो सकता है, इससे लगूप प्थन सौट सर्किट हो सकता है, अत्यदेग दारा करना हो सकता है इससे परीपत में अती भारण हो सकता है आपने समाचार पत्रों में अती भारण तथा लगू पत्र के कारण लगने बाली आवों के बारे में पड़ा हो आजकल फ्यूज के स्थान पर लगू परीपत बिद्धुतहरा स्तुरक्षा सीमा से देख हो जाती तो ऐसे स्विच होते हैं जो सुता ही औप हो जाते हैं आपने फिर फिर ओन कर सकते हैं तो पुनाहा परीपत पुनाह पूरा हो जाता है डब्बे पर भी आई एस आई चेंग अवस देखिए सदेव आई एस आई चेंग बाले पुचत प्रियूजों जिनका उल्ले किसी विसेश आनुपयों के लिए क्या गया हो काही उपयों करना चाहिए फ्यूज के स्थान पर किसी विन तार अथवाग धातू की पट्टी का उपयों कदाती नहीं करना चाहिए प्रया का विद्धुद्धार का चुमगिये प्रभाव उपयों की जा चुकी माचस की डिपे की कार्ड बोर्ट टे लेजी इसके चारों और विद्धुद्धार की की कुछ है फिरेला फिट ये टे के भीतर एक चोटी चुमकिये स्वी रखिए अब इस्तार की सुदंत सरों को चित्त चौदर जसम्लों सब्सक्राइब मिर्दसार स्वीच से होने होते हुए विद्धुद्धुद्ध से सहीविजित की जिस दिसा में दिसा की ओर चुमकिय संकीत करती है उसे नोट की चुमकिये स्वी की निकट एक छड़ चुमक लाएए देखिए क्या होता है अब चुमक को हटा कर चुमकिये स्वी को दिहां से देखते हुए स्वीच को पॉन की स्थिति में लाएए आप क्या देखते हैं क्या चुमकिये स्वी पिच्चे पे हो स्विंच को वापस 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 इस्तिति पले जाए कि चुंकिय स्वि बापस आपके प्यारमिक इस्तिति पले आती हैं इस प्एक्कृरिया को कई वार दने ने यहां प्रयोंक क्या क्या संक्यत देठा है हम हम जानते हैं कि चुम्किय सुई एक लगू चुम्मक होती है जो उत्तरदच्छन दिशा की ओर संकित करती है जब हम कोई चुम्मक उसके निकट लाते हैं तो सुई विच्चेपेत हो जाती है हमने यह भी देखा है कि जब चुम्किय सुई के निकट रखे तार में विद्दारा प्रवाहि करने पर विद्दार चुम्किय बाती विवार करता है यह हैं आपके हैंस किष्चेण और स्टेंड इस विकार के विक्षण में हैंस किष्चेण और स्टेड नामक बिग्यानिक को भी आश्यक किया बे ऐसे पहले बैती ते जनोंने यादेखा कि विद्दारा प्रवाहित होती है तो उसके पास रखी चुम्किय सुई में बिच्छेट होता है अतहा जब किसी ताल से विद्दारा प्रवाहित होती है तो ऐस चुम्मक की वाती विवारत ताह से विद्दारा का चुम्किय प्रवाह कहते हैं इससे क्या कहते हैं विद्दा बात करते हैं विद्दुत चुम्मक लोहे की लगभग 6-10 cm लंबी ये कील लगभग 75 cm लंबा पिद्दुत रोदी पिलास्टिक अत्वा कपड़े से ढखा हुआ अत्वा एनिमल लेपित लचीला ताल लिजे इस तार को कुंड़िली फिरों में कील पर कसकल लपिट है तार की सुतन सेरों को किसी सुईच से होते हुए चित्द 14 दिसामलोग 19 में दर्साय अंसार एक बिद्दुत से सहीजित कीजिए कुछ पिन कील के सरे पर इसके निकट लाईए अब सुईच आउन कीजिए और देखी क्या होता है क्या पिन कील की निक नौक से चिपकते हैं सुईच कीजिए क्या पिन अब भी की के सर से चिपके हैं यह आपका इस पर ऐसे विद्दुत चुमोट याद रखें इस किरिया कलाब में एक बार बार में कुछ सेकंड से यादि समय जब बिद्दुतारा प्रभायत नहीं करनी चाहिए करनी है यदि परिपत को सयोजी छोड़ दे तो तुस्तर प्रभायत करने पर कुण्द्द्ली चुमक की बाती है इस परकारर की कुण्द्ली कु क्या कहते हैं इपरिभास दिखाने के से करने हैं गड़ी जाती है तो आपको अच्छे से बढ़ना है वो अपना पॉइंट निकालना है निकाल जाना है तो बिद्धु चुमक को अती पिरवल बनाया जा सकता है यह तेंत भारी गोज उठा सकते हैं क्या आपको चटवी के अती है तेरह में दिखाए क्रैन के चित की याद है इस पेकार की क्रैन के एक स्रेव पर प्रया एक प्रवल बिद्धु चुमक लगा होता है विद्धु चुमक का उपयोग कभार से चुमकिये पदात्मों को पित्था करने के लिए भी किया जाता है डॉक्टर दुप्रगर्णा बस आँख में गिरे चुमकिये पदात के छो गंटी हम सबी विद्धु घंटी से बरीवाती पर्चे थे इसमें एक विद्धु चुमक होती है आज ये देखें विद्धु घंटी कैसे कार करती है चित 14 असमलों 20 इस तरह से विद्धु घंटी का मॉडल मैं एक विद्धु घंटी का विद्धु परीवत दर्चाए गया है इसमें लोहे के टुकडे पर तामे के तार की कुंडली लिप्टी होती है विद्धु चुमक के निकट लोहे की एक परती लगी होती है इसके एक सरे से हतोड़ा जोड़ा होता है लोहे की गंट पती के सम प्ति के संपयक में आती है तो गित्धुत परिपत फूरा हो जाता है तता कॉंडली से विद्धुत धरा फिरवाहित होती है जिस्लिक भिद्धुत चुमक बन जाती तब याद लोगे की पत्ति को अपनी और खींचती है यह पिक्रिया में पत्ति की सरे से जुड़ा तोड़ हिसे टग राता है तो होनी उत्पन्न होती है परन्त जब विद्धुचुमक लोहे की पत्ति को अपनी ओर खीचता है तो यह परीपत को भी तोड देती है इसे कुंडली से विद्धुतारा का प्रवार समात हो जाता है क्या कुंडली अभी विद्धु चुमक बने रहती है नहीं जब कुंडली विद्धु चुमक नहीं होती है तो यह लोहे की पत्ती को भी अपनी ओर नहीं खीचती है लोहे की पत्ती अपनी मूल इस्तिती में आकर पुनहा सम प्र विक्री आती सीगता से दोहराई जाती है हर बार परिपत पूरा होने पत हतोड़ा गंटी से टक्रा आता है और इस पेकार विद्धुत गंटी बश्चती आती है तो इस सद्धिया में आप ले क्या क्या सीखा है बैटरी के बारे में जाना है, विद्धुत परिपत के बारे में जाना है, विद्धुत अवैप के बारे में जाना है, लगू पतन के बारे में जाना है, विद्धुत घंटी भी देखिए, विद्धुत चुम्मक देखिए, विद्धुत फ्यूज देखा है, सेल होल्डर दे भिर्थद्द साधित्त देखा है, भिर्थद का ताप्गी प्रवह भी दिका है भिर्थद का चुंगय प्रवादेखा ए और कुन्डली भी देखा है और इनी सब्दों के athre рекरी जानने इंपytties की उत्देश से अम दोग इसे बढ़ते हैं तो आपने क्या कर सीखा है बिन्दू अवेवों के प्ति को द्वारा नीरूपित करना सुविधा जाना पुछता इसका उपयोग करके किसी बिन्दू परीपत को परीपत आरेक द्वारा नीरूपित किया जा सकते हैं जब किसी तार से कोई बिद्धुत धारा पिरवाहित होती है तो ऐतार तब्त हो जाते हैं यह बिद्धुत धारा का ताफिय प्रवाह पहलाता है इस प्रवाहों के बहुत से अनुप्योंगी हैं कुछ बिद्धुत पदार्तों के बने तारों में जब बिद्धुत कुछ बि में रॉतिए जब किसी तverted विद्धुर्ध हरा प्रभाहे धाल कि तो हैं कि बांती बीवार करता है। इसे विद्धुर्धधारा चुम्क की अ प्रभाव कहते है। लोगे कि आपके अभ्यास के लिए questions दिए गए हैं आप लोग लगा सकते हैं है वेडियो आपकी टेलीग्राम पढ़ लिए महां से download कर लीजिए और एक बार फुसर अगर वो टाइम तो उससे पढ़ लीजिए ठीक और निकल जाए है इतना ही हमें पढ़ना है इसमें जाना दिमाग लगाने की दिरूजती ही नहीं है मुझे खुछ समझ में नहीं आया है कोई सब्द में लाव होगी जो आपको समझ में आया है अगर आप लोग एक बार अच्छे से पढ़ते हैं तो मुझे लगता है कि 90-95% आपके किलियर हो जाएंगी कॉंसर्ट और यह भी जलता हूं कि इसे पढ़ना में बहुत आहला साता हुए कि कि बोरिंग लगती होगी लेकिन पढ़ना तो जरूरी है विद्धुद्वलप के अविश्कार अक्ट से प्रया थॉमस अलवा एडिसन को दिया जाता है यह पी इनसे पूर्वी अन्विज्ञानिक इस पर क्यार कर चुगी थी एडिसन बिल्चंट इतिवा के बेखती थे उन्होंने विद्धुद्वलप ग्राबूप्रम चलचित कैमरा कारवन विशक से लगवक्त तेरह सो अविश्कार की उन्हीं के अविश्कारों के बाद टेलीपॉन के अविश्कार को सवन मनाए यह थॉमस अलवा एडिसन देख लिए इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है मैं तो यह का 14 चेप्टर हो गया विद्धुत्यारा इसके दर्वाव और अब बात करेंगे 15 भी चेप्टर ही प्रिकास के बारे में 15 चेप्टर होगा हमारा प्रिकास नमस्कार साथियों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे N-C-E-R-T कक्छा साथवी की विज्ञान के बारे में तो इसमें अभी ता हम लोग 14 चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आपका 15 चेप्टर है प्रिकास याद रखिए आप लोग बड़े धहर के साथ इसे सुनिए इसके चेप्टर को लाक्ट में जो भी इसका निस्कास होता है इसे पढ़ने का जो भी उद्दिस होता है उससे बता दिये जाता है तो टेंसन बिल्कुल मत लिए बस धहर के साथ सुनिए अच्छे से ठीक है आपने पती जर्ली अच्छे से सुर के प्रिकास के किरनपुण्य को कमरे में फिर्विस करती हुए देखा हुआ स्कूटर कार तथा रेलवाड़ की एंजिनों के अगदीपों हेर्ड लेंप से आते प्रिकास के किरनपुझ को भी आपने अवस्क देखा होगा इसी प्रिकार टॉर्स से भी प्रिकास के किरनपुझ को देखा जा सकता है संभावता आप में से कुछ ने लाइट हाउस या विमान पतन एयरपोर्ट के टावर की सेर्च लाइट के किरनपुझ को देखा होगा यह अनवाव क्या संकेत करती है यह आपका रेलवे एंजिन का देखिए इस तरह से प्रिकास देखिए बात करते हैं प्रिकास देखा के अनुदिस्क गमन करता है बूजो कक्छा चटवी में किये गए एक क्रिया कलाब को समयट करता है याद करता है इस क्रिया कलाब में उसने एक मौबत्ती की लो यानि की जुआला की ओर पहले एक स्तीधे पाइप से और मुड़े हुए पाइ पाइप से मौबत्ती की लोग को क्यों नहीं देख पाया है यह किरिया अकलाब दर्षताता है कि पेकास स्रवरीखा में गमन करता है हम पिकास के पत को कैसे परिवर्थित कर सकते हैं कि आप जानते हैं कि जब पिकास किसी पॉलिश की वे है या चमकदार पेष्ट सतय पर पड़ता है तो क्या होता है कि एक मॉंबत्ती और एक सीधी प्रिकास का परावर्दन प्रिकास की दिशा को परिवर्दित कर सकती है जल्ड का पेट भी दरबड की भाती कार कर सकता है और प्रिकास के पत को बदल सकता है कि आपने कभी जल्ड में पेड़ों अत्वार तुमारतों का परावर्दन देखा हुआ इस तरह से कोई भी पॉलिस किया हुआ अथवा चमकदार पेश्ट दरपड की भाति कार करता है जब प्रिकास किसी दरपड परपड़ता है तो क्या होता है कच्छा चटबी में आप पढ़ चुके हैं कि दरपड अपने उपर पढ़ने बाले प्रिकास की दिशा को बदल देता है दरपड प्रिकास की दिशा का या परिवर्दन प्रिकास का परावर्दन कहलाता है क्या कहलता है पिडकास का परावर्थन कहलाता है क्या आपको क्रियकिला किया व्याद है जिसमें आपने इता उच के पिकास को दरभण द्वारा परावर्थित कराया था आई ये उसी से मिल दालता एक रियाकला देखते हैं एक टॉट की लिए इसके काच को चित पंद्रय तसमलों पांच इस तरह से दर्साय में काले रंगे चार्ट पेपर के टुकड़ी से टकिए जिसमें से तीन पतली जिर्णियां स्लेट बनी हैं लकड़ी के किसी चिकने बॉड़ पर एक अनल चार्ट पेपर की एक सीट फेलाईए चार्ट पेपर पर समतल दरपड के पट्टी उर्दवाधर इस्तिती मे अब टॉच की जिर्णियों से निकलने माले प्रिकास करण पुण्य को दरपड पर डालिए टॉच को इस प्रिकास समाईजित कीजिए कि इसका प्रिकास बोड़ पर लगे चार्ट पेपर के अनुदिस्ट दिखाई दे अब इसकी स्किती को इस प्रिकास समाईजित इस पेकार हटाईए कि दर्पर पर प्रिकास पड़ता रहे क्या आप परावर्तित प्रिकास की देशा में कोई परिवर्तन देखते हैं परावर्तित प्रिकास की देशा की अनुदिस दर्पर में देखिए क्या दर्पर में आपको टॉर्च पलगी जिर्नियां देखाई देत यह क्रिया अकलाब दर्साता है कि प्रकास सम्तल दर्पन से किस पेकार परिवर्तित होता है आए इधर पर में बनने वाले पितीवम्मों से खेलों उनकी बिचाय में कुछ अधिक जानकारी प्राइब करते हैं जलती हुई मौंबत्ती का उप्यों करते समय सावधानी बर्दें इसके रिया कलाब प्रेदी आपने अपने अध्यापा के अघर के किसी बड़ी सतस्की उपस्तिती में करें तो अच्छा होगा आपको नहीं करना है आपको बस पढ़ना है एक समतल दर्पन के सामने एक जलती मौंबत्ती की लोग को दर्पन में देखने का प्यातन कीजिए ऐसा पितीत होता है जैसे जैसे की इसी विकार की एक मौंबत्ती दर्पन के पीछे रखी जो मौंबत्ती दर्पन के पीछे रखी पितीत होती है दर्पन द्वारा बनाया गया मौंबत्ती का पिती विम होता ह यहां मौमबत्ती किसी विम बस्तू का उधा रहा है अब मौमबत्ती को दरपण के सामें विभिन इस्तितियों में रखे पितेग अवस्ता में पितीविम को देखे क्या पितेग दसा में पितीविम सीधा है क्या पितिविम की लोग विम की लोग की भाती मौंबत्ती के उपर स्रीफ दिखाई दे रही है इस पेकार की पितिविम को सीधा पितिविम कहते हैं सम्तल दरवन, द्वारा बंदेवाला पितिव्यम दरवण में सीधा तथवाव्यणी के समान आम आप साइज का देखाई का में अब दरवण के बीचे एक उर्द्वाधार रखिए पर्दा उर्द्वाधार रखिए पर्दे पर मौंबत्ती का पितिविम प्राप्त करने का प्रेतन के लिए क्या आप पर्दे पर पितिविम प्राप्त कर सकते हैं कर पाते हैं अब पर्दे को दरपण के सामें रखिए क्या आप परदे पर पिदिविम प्राप्त कर पाते हैं। आप देखेंगे किसी भी इस्तिती में मौंपती का पिदिविम परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। दरपर से पिदिविम कुछ दोरी कितनी हैं। आए इसे किरियाकलाब द्वारां जानते हैं। क्रिया क्ला 15 दस्मूल तीन 17 रंज का एट वोड चैस वोड लिए यदि चैस वोड उपला दुना हो ते चाइट पेपर पर समान साइच को 64 बर्ड बनाईए पेपर की मत में एक मौटी रेखा किंची इस रेखा पर एक संतर दर्पड को उर्द्वा धर रखिए दर्पड के सा के स्तिती हैं अब बस्तु को चौते वाग की सीमा पर रखिये धर्पड के पितिकी नोट किज़े त्थांना दर्पड से पितिकी सामने रखिवियमी की दूरी में कोई संबंद पाते हैं आप देखेंगे कि पितिक विम दर्पड से उसके पीचे उतनी ही दूरी पर होता है जितने की दरपण से विम्म की दूरी होती है अब इसकी पुरुष्टी चार्ट पेपर, चेस्ट बोर्ड पर विम्म को किसी भी स्थान पर रखकर खिंजी है पहली ने अपनी नोट वोक में लेखा समतल दरपण में पितिम्म दरपण के पीछे बनता है यह सीधा होता है विम्म के साइज के समान होता है तता दरपण से पितिम्म की दूरी दरपण के सामने विम्म की दूरी के बराबर होती है अब बात करते हैं दच्च या वाम जब आप समतल दरपण में अपना पितिम्म देखते हैं तो क्या ठीक आपके जैसा दिखाई देता है। क्या कभी आपने ध्यान दिया है कि आप तथा दरपण में आपकी पितीवें में एक रोच्चा कंतर आती है। आई एसे भी हम लोग जानते हैं। क्या कला 15.04 में पितीवें में दरप दच्चन वांव हाथ वांपिती दूता है। एक समतर दरपण के सामने खड़े होकर अपने पितीवें को देखिए। अपने दाहिने यानि की दच्चन हाथ को उपर ठाई। आपको पितिवम में अपना कोई उन्सा हाथ उपर उठता है अब अपने वाम बाएं कान को इसपर्ष किजिए आपके पितिवम में हाथ आपके किस कान का को इसपर्ष करता है ध्यान को अब देखिए आप देखेंगे कि पितिवम में दर्चेड वाम दिखाई पड़ता है त बूजो ने सडक पर रोगी बाहन एम्बूलेंस देखा उसे याक्षे हुगा कि इसके आंगे क्यूर सब्द एम्बूलेंस पिच्चित विकार का इस तरह से लिखा जाता है देखिए इस सीशा में या किसी में इस तरह की समतल दरपण में पिती में देखते हैं तो उसे सीधा इम्बूलेंस दिखाई देता है किसी चालब को द्यान देखिए कि केवल पार्ष यानि कि साइड से में ही यह अदला बदली होती है पितीविम उल्टा उपर के बाहर नीचे नहीं देखाई देता है अब एक कावच के टुगड़े पर अपना नाम लेखिए इससे समतल दर दरपण में कैसा दिखाई जीता है क्या आप समझ सकते हैं कि रोग रोगी वाहनों पर एम्बूलेंस को चित 15.9 की बाती क्यों लिखा जाता है इस तरह से जब रोगी वाहन के आगे जाने वाली वाहनों के चलर अपने पर्श्य यानि दरफ्ट दरपण पीछे का दरफ्ट दिखाने वाले दरपण में देखते हैं तो वे रोगी वाहन पर लिखे एम्बूलेंस को इस्पर्ट पड़ सकते हैं उसे आगे जाने के लिए राष्ता आपने देखा होगा कि स्कूटर या कार किफास दरपण में सभी विस्तूओं के पितिवें स्वेम बस्तूओं से छोटे दिखाए देते हैं कि आपको कभी सोचा है कि ऐसा क्यों बता है गोली ये दरपण से खेल पहली तथा बूजो साइकार गोजन के लिए पितिच्चा कर रहे थे हैं बूजो ने स्टैनलेस इस पात की पिलेट उठाई उसमें अपना पितिवेम देखा अरे ये पिलेक तो समतल दरपण की बाती कारे करती हैं मेरा पितिवेम सीधा तफा समा पहली ने अपना पितिवेम इस पात की चम्मच के बाहरी अर्थात पीछे वाले पेश्ट का उपयोग करके देखा पहली ने कहां बूजो इधार देखो मैं भी अपना सीधा पितिवेम देख सकते हूं ये पिए साई में छोटा ये चम्मच भी एक बाता के दरपण की बात ही कारी करता है चम्मच जो आपकी होती है ये भी इस दरपण की बात ही कार करती है आप भी चम्मच या कोई भी वह आपकी चमक दार पेश्ट का उपयों अपने पितिवेम देखने कर सकते हैं क्रियाकला 15.5 इस्टेनलेस इस पात की एक चम्मच लेज़े चम्मक की चम्मच के बाहरी पेश्ट को अपने चेहरे की पास लाई तधा इसमें देखिए कि कि विम संते दरपण में देखा था क्या इस एस-ससे बिन है क्या इस इसका साइट फब्र исп कि साइच के समान मैं य데 वा छोटा तरह पर बढ़ा है कि इस तरह यह आसरे से लिग आप चम्मज की भीद्त्री फर्ष्ट का उप्यू करके अपना पितीवम बना सकते हैं हो सकता है कि इसेभार आपको अपना पितीवम सीला तधा बड़ा दिखाई दे यदि आप अपने चेहरे से चम्मज की दूरी बढ़ाएं तो संभव है कि आप अपना उल्टा पितिमम देख पाएं अपने चेहरे के स्थान पर आप अपने पैन या पैन से के पितिमम की भी तोलना कर सकते हैं चम्मज की बिद्दरे फेश्ट द्वारा बना पितिमम चम्मज का वक्यत चमका का चमकदार पेश्ट एक दरफण की बादन की करता है गोली ये दरफण वक्यत दरफण कासबसे एधिक सामान वादनी यदि किसी गोली-दरफण का परावर्थ। पे पेश्ट औौतल है तुछ से क्या कहते है? आउतर दर्मन कहते हैं, देखिए, इसी तरह है कि जो भी आपके पॉइंट हुआ करें, उन्हें पकड़िये उन्हीं की परिवास आपको जान दिया है, आपको कोई महान ग्याता नहीं कि प्रियोग करना बैठ जाना है, प्रियोग साला में चम्मत ठूरते प्रना है, आपको पढ़ना है और निकल जाना है, बूक अच्छा साजवी के वच्चे अपना आप कलते रहे हैं, उतना तुम दिमाग मत लगाए हूँ, यहां क्या दिया गया, यदि किसी गोली दर्पन का परावारतर पेश्ट आउतर दर्पन कहते हैं, क्या कहते हैं, आउतर दर्पन, यद आपका परावारतर पेश्ट हो गया, यह आपका परावारतर पेश्टेच तरगाजना है, यह आउतर प ई स makesतना और यह आपका उतर सब्स चाल दर्पन, घाट है, आउतर तरन को गोली दिरी जाना, दर्पन को'm क्यों करते हैं, रवर्ट को ये गेंद लेजे, इसके एक भाग को चाकवत बार हारी से काटी, सावदान गेंद काटने के लिए किसी अपने से बड़े वेक्ति की सायता है, कटीवी गेंद का भीत्री पेश्ट आउतल, और बाहरी जो आपका पेश्ट होता है, वो उत्तल कहलाता है, ये आपक किया एदर पर पितिमिंगों के लिए भी सही है, सूर के पिकास में किया जाना है, सावदान कभी भी सूर को या इसके पितिमिंगों सीधे मत देखिए, क्यूंकि इसके आपकी आँखें खराब हो सकती है, आप सूर के पितिमिंगों को किसी पर देखिए, इदा दीवार पर बना कर देख सकते हैं, एक अब आवत्तल दर्पन लेए, इसके परावर्तिक पेश्ट को सूर की ओर रख कर भखड़ें, दर्पन से परावर्तिक पिकास को एक कागच की सीट पर प्राप कर नेका प्रयाद किजिए, कागच की सीट को तब तक आंगे पीछे समाईलित कीजिए, जब तक की आपको एक तीक्ज, यानि कि इस पर चमकदार विंदू प्राप्त ना हुए, इस तरह से आवत्तल दर्पन सूर का बास्त वे पिति में बनाता है, दर्पन दर्पन कागच की सीट को कुछ मिनिट के लिए इस तरह रखी, क्या कागच जलना प करते थे, जलाने का काम, क्योंकि जो बॉक्स आता था, उसमें यह निकलता था लैंस, दर्पन, उसी की सायता से इस तरह से प्रेटिकल करते थे, कागच जलना पैराम हो जाता है, या चमकदार विंदू बास्तों में सूर का पिति में है, द्यान दीजें कि या पिति में पर पर्दे कागच की सीट पर बन रहा है, पर्दे पर बनने वाले पिति में को बास्तों में कहते हैं, पर्दे पर बनने वाले पिति में को क्या कहते हैं, बास्तों में याद रहे कि किरियाकला 15.02 में संतर दर्पन द्वारा बने मौंबत्ती की लोग की पिति में को पर्दे प को पर्दि पर प्राप्त करने का फ्योद जिरतन करते हैं क्लिया के लाब 15 देशंबल और आज आवतर दरपण को 15 देशंबल विए 15 में दिखाई हमसार मेज पर रखे किसी स्टेंड श्चिंड किसी स्टेंड को प्रवन्द है जो दरपण को इस तरह रखे सब्सक्राइब किया जा सकते हैं पता लगाईए कि गत्ये की सीट लगवग 15 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर पर एक सपेद कागज चुपकाईए यह एक पर्दे का कारवग करेगी मेज पर एक जलती भी मौंबत्य दर्पन से लगवग 50 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे पर्दिय पर मौंबत्य की लगव-प्राप्त करने का फ्रयटन कीजिए, इसके लिए पर्दी को दर्पन की और तथनय दर्पन से दूर उस समय तक सरकाईगी जब तक कि लोग आतीच přिस्वन पर्वग्वववट्य दिहां राखिए कि मौंबत्य से दर्पन पर प्ढ़ने क्या यह पितिवंबास्विक यहावासी है क्या इसका साही लौ जितना यह है देखिए अब मुझबत्ती को दर्बण की वो लाइए तथा इसे इससे अलग कर अलग दूरियों पर रखिए पिते कवस्ता में पर देखा पर पितिवंब्राप्ट दने का प्रयतन कीजिए कि अपने पेक्षणों को साही नी पंद्रह में अंकित कर सकते हैं जब मुझबत्ती दर्बण की आते हैं ति निकट है क्या तब भी पितिवंब्र को परदी पर प्रात कर पाना सम्मों में आउतल दर्पन द्वारा बना आवासी पितिवंब्री ति मैं स्युआज में रह जाता आपने डॉक्टन की आ कान नाग तथा गले का निक्षण करते सुमब्र अवतल दर्पन की उप्यों करते ते heart दन्त विश्य सक्कों द्वरा आउतर दर्वन का उव्योग दातों का बड़ा पितिविम देखने के लिए किया रहत है। टॉच कार्यों, कार्यों तद्वा स्कूटरों के अगदीब के परावरत पेश्ट की आगती भी आखी आउतर है। दन्त चिकेशक मरीज को देखते हुए इसका फिर्योग करते हुए। टॉच का परावरत तक। बूजों ने अपनी नई साइकल के गण्टी के चमकदार पेश्ट में अपना पितिविम देखा। उसने देखा कि उसका पितिविम सीधा तथा साइज में छोटा है। उससे उस्तस्थलृ मैं न exact गण्टी भी एकार के की गोली है। क्यों पीकशान सकती ही कि इस ही में का परावरत पेश्ट अध्ल होता है। क्रिया क्लाप 15.8 क्रिया क्लाप 15.7 को अब दर्पन की स्थान पर उत्तल दर्पन को लेकर दोराईए अपने पेक्षणों को क्रिया क्लाप 15 की माती सानी में लेख सेते हैं उत्तल्दर्पण बनाये गां। किती में नहीं Одसमे लिकी किसी भी दूरी के लिए बास्त्यपिंकिती में पराप्त कर पाते हैं। क्य आप VUIM से बड़ी साइच्व का पिती में पराप्त कर सकते हैं। क्या अब आप बाहनों के पास दर्पनों साइड मिरर में उपयोप किये जाने बाले दर्पनों को पहचा सकते हैं यह उत्तल दर्पन है उत्तल दर्पन अधिक छेत के द्रस्त का फिती में बना सकते हैं पता है चालकों के वीछ भी कि अदिक चित के बाहनेकों के देखने में सहा इता करते है उत्तर दरफन की कि वास दरफन के रूमベंश करते हैं कि इस तरह इसे आप ने देखा हूए बाठ करते हैं Mrs подум pap है he आपने आवर्थक लेंस, hand lens देखा हुआ , यह बहुत चोटे प्रेंट को पढ़ने के लिए उपयुग किया ज़ता है सिंभव तक आप ने इसका उपयुग को अप्रोच अतबा केंचुए कि शरी की बाववों पर देखने के लिए किया हुआ अवर्ट एक lens बाफ्ताओं एक प्रिकार का lens ही है यह आपका आवर्ट लेंस लेंसों का उपयोग व्याबा प्रूप में चस्मों, दूर दस्कों, तत्तना शूप में दरशियों में किया लाते हैं इस सूची में लेंसओं के कुछ अनुपयोग भी जोड़ सकते हैं आपको कुछ सिरु लेंस, उन्हें इसपस करके महिसोस कीजिए कि आपके इवर्ल ंपस करके कुछ अंतर देख पाते हैं बे लेंस जो किनारिये के अपेक्चा बीच में मौटे पिदीत होते हैं देखिए, फिर सुन लिए, बे लेंस, जो किनारों की अपेच्छा, बीच में मौटे विदीत होते हैं, क्या कहलाते हैं, उत्तर लेंस होते हैं, यह आपके उत्तर लेंस की प्रमुक बिसेचता है, कि बे लेंस, जो किनारों की अपेच्छा, बीच में मौटे होते हैं, उत्तर लेंस होते हैं यह आपको याद रखना इस तरह है कि द्यान दीजिए कि लेंस पारदर्सी होते हैं इनमें से प्रिकास गुजर सकता है यह आपका उत्तर लेंस है यह आपका उत्तर लेंस है लेंस से सूर को या किसी चम के लिए प्रिकास को देखना खतरना है आपको उत्तर लेंस से सूर के बेकास को अपने सरीक इसी भाग पर हॉक्षिस्ट करने के लिए बारे में भी साउधानी बरतने चाहिए अब बात करते हैं क्रिया कलाप पंदर दर समलो नौ एक उत्तर लेंस अत्वा आवर्दक लेंस लेंस इसे सूर की कीणों के मारम में रखे को दरसाओ चित पंदरर समलो देश में जो चित्र दरसाओ गया है कागज की शीट लेज़े, लेंस तथा कागज की बीच की दूरी को उस समय तक समाई जीत किए जब तिक कि आपका कागज पर एक चमकदार विंदू नहों, इस सितिती में लेंस तथा कागज को कुछ मेनेट के लिए इस तर रखे, क्या कागज जलना कारम कर देता हैं, उत्तल बुक्सवी वजपन के लिए तो लिखी कई है, वो तो हमें पढ़नी हैं, अब उत्तल लेंस को आउत्तल लेंस से बदल लेंगे, क्या भी आपको कागज पर चमकदार विंदू दिखाए देता हैं, इस बार आपको चमकदार विंदू क्यों नहीं प्राफत उता हैं, हमने दरबुणों के लिए देखा है कि विम की विभिन इस्तितियों के लिए पितिमिमों को कि प्रक्किती साही बदलते हैं, क्या यह लेंसों के लिए भी मानने हैं, सामानता उत्तल लेंस उस पर पढ़ने बाले आपतित विकास को अभी सरित अंदर की मूर्ण की और मूरना आप सारी लेंस भी कहते हैं, इसके विफरीट जो आपका उतर लेंस होता है, वो आप तिर पिकास को आप सरित यानि की बाहर की और मोड़ना करते हैं, तो इसे आप लोग आप सारी लेंस भी कहते हैं, जाटे कि, क्रिया कलाब 15.10 एक उत्तर लेंस लेजे, इसे मेज कर पर रखे, एक इस्टेंड पर लगाईए, जैसा कि आपने आउतर दरफण में किया था, मेज पर जलती हुए मौबत्ती को लेंस से लगवाग पचास एंडिमिंटर की दूरी पर रख सकते हैं, विविन दूरियों पर रखे, विम के उत्तर लेंस द्वारा बने पिति विमिंटर की दूरी पर रखे, लेंस के दूरी और रखे कागज की परदे पर, मौबत्ती की लग का पिति विम पराप्त करने का प्रतन करना है, तो, आपको परदे को लेंस की होगा, या लेंस से दूर ले जाना होगा, जिससे कि आपको लोग का इस पर तीछा पिति विम पराप्त होता है, क्या है अब लेंस की से मौबत्ती की दूरी बदरी है, पिते ही कबस्ता में कागच की परदी को सरकार कर, इस पर मौबत्ती की लोग का पिति विम पराप्त करने का प्रतन कीजिए, आउतल दरपण के लिए कि लिए अकलाब 15.07 की अमसार अपने प्यक्चणों को सारणी में सारणी बद्ति कर सकते हैं, क्या गवेम की इस्तती के लिए आपको एसा पितिवेम प्राप्ट होता है, जुस्ती था तथा आवर्धित हो श्कुल की इस पितिवेम को परते के पराप्त किया जासे है, किया है वास्टविकत है या नहीं उत्तर Lens द्वारा बना आवाथी पीतिविमर में और कर टीए? ऐसे इस्थिति में कि उत्तर लेंस को आवर्टिक लेंस की आपको और अद्धियों का अध्यान कीजिए आप आएगे कि अवतर लेंज द्वारा बने पिते विम्म, सधियो, आवासी, सीधी तता बिम्म की साइच से छोटे होती हैं यह आपका अवतर लेंज द्वारा बना पिते विम्म अब बात करते हैं मुलूब सूरी का पिकास, सोय तत्वा रन्मी क्या आपने आकास में कभी इन्दधनुस देखा हैं आपने दिया होगा कि यह प्रया बरसा की बर्षाद दिखाई देता है जब सूरी आकास में 6 कि पास होता है तो इन्दधनुस आकास में नेक रहों एक बड़ी धन्योसार्ट के रोउमें दिखाई देता है इस तरह से देखी एक इन्द धन्योस में कितने बड़ होते हैं यानि कितने रंग होते हैं मौती तौरपर इन्द धन्योस में सा्त वढ UP होते हैं लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, जामूनी, तथा बैगनी, इन रंगों को याद रखना है आपको, ठीकर, इन दनस में कितने रंगों होते हैं, साथ, कौन-कौन से, लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, जामूनी, बैगनी, आपने देखा होगा कि जब आप साहुन के बु वर्तित होता है तो आपको अनेक बर्ण देखाई देते हैं इस तरह से इन सब अनुगों के आदार पर क्या हम यह कर सकते हैं कि सूर का फिकास पिमिन बर्णों का मिस्सर्ण होता है चलिए इसे भी देख लेते हैं क्रिया कला 15.11 काज का एक पिमिन लीजिए किसी अनेरे कमरे की खेड़की के छोटे चित से सूर के फिकास का एक पतला करेंट पुंज पिमिन की एक फैलर पर डाले पिमिन के दूसरे खलक से बाहर निकलने वाले परकास को सपीद काज़ की एक स आइसे अरव जैसे ही बर्ण यहां भी देख पाते है चित पंदरर संबलाव 30 की तरह इस तरह से पिजिन सूर के पिकास की एक क्रणपन को साथ बर्णों में व्रवक्त कर देती है। यह दरसाता है कि सूर के पिकास में साथ बर्ण बिल्दमाद। इसे पिकास को दरस्त सुवेद पिकास भी कहते हैं। सुईद पिकास के वर्णों को बहचानने का फेर्दन कीजिए, इसके नाम अपनी नोट बुक में देख सकते हैं क्या हम इसमन साथ वर्णों को मिला कर सुईद पिकास प्राक्त कर सकते हैं चलिए इसे भी देख लेते हैं लगबक 10 सैंटीमीटर व्यास की गत्य एक बिर्टा का डिस्क देजिए, इस डिस्क को साथ खंडों में बाढ़ सकते हैं चित्त पंदर देख समलाओ 31 एब खेर्ण साथ इस तरह से दरसाए रजा इन खंडों को इंद दन इसके साथ बर्णों में पेंट कीजिए आप इन खंडों पर विवेंद बर्णों के कागज भी चिपका सकते हैं डिस्क के केंद पर एक छोटा चित बनाएए डिस्क को एक बॉल पैंस के रिफिल के नौप पर डिली से लगाएए सुनेशेद कीजिए कि डिस्क सुतंता सुतंता पुर्वक इस डिस्क सुतंता पुर्वक गुढ़न करें सकें डिस्क को फोगों गुहाईए जब डिस्क टेली से गूरती है, तो बड़् आ पसमें मिल जाते हैं, डिस्क स्वेत सी पितीत होती है, इस वो सामनता न्यूटन का डिस्क कहते हैं, तेली से गुवाँने पर स्वेत पितीत होता है, देकि एस तरह है, पहरी को एक आधूती है विचार आया, उसने एक वित्ता का डिस्की की सहता से एक छोटा सा लग्टू बनाया है जिस पार इंदे दने उसके साथ तो बर्डों को प्रेंट किया गया चित्र बतीस 15.32 की तरह है जब लग्टू गूडन करता है तो एक तरवक स्वेट दिखाई देता है तो इस अध्याय में हम लोगों ने क्या क्या जान लिया है आवतल लेंज के बारे में जाना है आवतल दर्पन के बारे में जाना है उपतल लेंज के बारे में भी जाना है उपतल दर्पन के बारे में जाना है पिति बिमे के बारे में जाना है बिमे के बारे में जाना है आवर आपको याद रखिए ये सभी कितामें पढ़ने के लिए आपसे इसलिए कहा जाता है जिससे आपका बेस मजबूत हो अब आप से कोई पूंच ले क्या है कहीं आप सब्दा आ जाता है तो आप उसी में को जाएंगे तो इसलिए concept clear करने के लिए आपको NCRT बुक्स पढ़ने की सलाय जी जाती है तो आपने क्या से खाय से प्रकास सरनेखा के अनुदिस गमन करता है दूसरा पॉइंट है किसी भी पॉलिस किया हुआ अतवर्चमकदार पिर्ट दरपण की बहाती ही काय करता है अंगला है जो पिती में परदे पर पराप्त क किया जा सके बास्विक्ट पिती में कहलाता है जिस परदे को परदे पर प्राप्त ना किया जा सके उससे आवासी पिती में करते हैं संतल दरपण द्वारा बना पिती में सीधा होता है या आवासी होता है तथा विम्वे की समान साइज का होता है पिती में दरपण के पीच पिती विम के दच्छन बाग की बाती दिखाई देखता है तथा विम्य का दच्छन बाग पिती विम्य के बाम बाग की बाती देखता है आउतल दर्पन बास्तविक तथा उल्टा पिती विम्य बना सकता है जब विम्य को दर्पन की अतन्त निकट रखते हैं तो पिती विम् बहने छोटा होता है लेंस उत्ते लेंस भात्विक ततंद पितेड़ में बना सकते हैं जब बैमें लेंस के अत्यांक निकट रखा जाता है तो बनने बाला पिति विम आवासी, सीधा तथा आवर्दित होता है जब उत्तर लेंस को वास्तविक बस्तुमों को आवर्दित करके देखने के लिए उप्यव किया जाता है तो उसे आवर्दक लेंस कहते है आवर्दक लेंस सदेव सीधा आवासी साइड में विम से छोटा पिति विम बनात स्वेद पिखास आपका साथ बढ़नों का मिसरंट होता है तो यह आपके अप्याज के लिए कुश्चन दिये गया है लगा सकते हैं और पीडियाप आपकी टेलिग्राम पर ड़ली है वहां से डाउनलोड कर लिए और भी जो आपकी इस्टडी मेटेरियल की पीडियाप होती ह तो वो भी टेलिग्राम पर डाल दी जाती है एक बार उससे तो पढ़ सकते हैं आप लोग पीडियाप से एक बार पढ़नें बस इतना कार्पियों वैसे समझ में आ जाता हो गर आप लोग अच्छे से सुनते होंगे तो यह सभी समझ में आ जाते हूं क्योंकि इतना भी कठ नहीं है बहुत ही साधान सब्दों में लेखे गें मुझे इसमें कोई ऐसा सब्द नहीं मिलता है जो जिसको मैं समझाओं क्या आप जानते हैं कि दरपन अस्तों की बाती भी उपियों में लाइडा परते हैं कहते हैं कि ग्रीग विग्यानिक आर्टिमीडी नलगबक 2000 पहल आखमण कीया तो आर्टिमीडी ने चित्र 15.34 इस तरह से 34 दर्टाय दरपन को लगाया दरपन को किसी भी दिशा में गुमाया जा सकता था इन्हें इस पेकार विवस्तित किया कि गया कि बे सूर के पिकास को रोमन सेंगों के उपर परहवर्तित कर सकते हैं इस सूर के पिका बे चक्रा गए वह बार खड़े हुए या एक ऐसा उधार है जो इस परष्ट करता है कि किसी प्रिकास स्यानिक तागत पर सूर भूस से विजय पाई जाए सकती हैं तो इसमें आप लोग ने क्या जान लिया है प्रिकास के बारे में अंगला चेप्टरों का हमारा सोल है जल एक बहुमूल संसादान है ठीक नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे N-C-E-R-T कप्छा सात्वी की विज्ञान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग 15 चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आपका 16 वा चेप्टर है जल एक बहुमूल संसादान है या सुरक्षे थे हमेशा एक बात याद रखिए कि अगर हम अपने प्रक्किती के साथ कोई छेड़ चांब नहीं करते हैं उसे कोई भी हानी नहीं पहुंचाते हैं तो हमारे लिए बहुत भायदे का सौधा होगा क्योंकि जब प्रक्किती हम खेलना सुरूं करती है हमारी जिं एक अच्छा इंसान बनने के लिए चुना है हमारे हाद में यह नहीं है कि किसी खुशियां हम चीने या किसी को खुशियां और याड़ें किसी के साथ बुरा करें यह उबर वाले का काम है अगर आज यह आप सब करके जीते हो पता नहीं लोग क्या सुचते हैं मुझे नही कहला सकते हैं और इतना बड़ा अपने आपको खिलाड़ी मत समझिए दो चार लोगों के साथ गलत करके आप खिलाड़ी बने यह गलत है कभी किसी के भरोसे का कोई फायदा मत उठाइए और सब खुशी रही है खुश खुद रही है दूसरे को खुशरा की क्योंकि जब भ के साथ बुरा करते हैं हो समझते होगे हम ही चतुर है हम ही समझदा है यह गलत है पर आपकी मर्दी क्या खार लोगे हो किसी की खुशियां चेंड कर किसी को दुख दे कर कुछ नहीं है अपनी इंसानियत को फ्रज निवाई है और आगे बड़ी है याद रखिए जले एक ब क्यों सुता है उसे बता लिया जाता है और इस अध्याय को जो पढ़ने का उतलिश है उसे वी समझा दिया जाते है आप साहट जानते हों कि पिती बर्स 22 March यानि कि 22 March के दिन 20 जल दिवस के रूम में मनाय जाते है ये 20 जल दिवस मनाने का उद्देश इतना ही है कि आपको इसके महत्त के बारी में समझाया जा सके आपको जावरूब बनाया जा सके तो याद रखना 22 March के दिन 20 जल दिवस के रूम में मनाय जाते है एक बिद्ध्याने में जल्दिवस मनाये गए और आपके आयू आपके बच्चों ने पोष्टा वाँ अवन्तित किये उस दिन पिस्तोत किये कुछ पोष्टरों को चित्थ सोले दिसमलग एक में दर्स आये जल्की हरवून बचाएं जल्की बचत करें पितेग बूल बहु लिए और उनकी चर्चा की लिए क्या आपके फर कभी घर अत्वा विद्ध्याला में जल्की कमी महिसूस की है आपके माता पिता और सिक्चप प्रया आपको जल्बरबाद ना करने की सलाय देते हुए हर व्यक्ति का जल्सारक्चन के मत्त की ओध्यान आकिटित करने के सफाई बनाए रखने के लिए स्टराश्ट वारा पितेक व्यक्ति के लिए सुझाई गई जल्की नियूंतम चंता नियूंतम मात्रा 50 लीटर पिती व्यक्ति होती है कितना 50 लीटर पिती व्यक्ति यह मात्रा पिती व्यक्ति पिती देन लगवग धाई वाल्टी जल के बरा यदि हार तो आपको अपने आप आपको भागसाली समझा चलिए क्योंकि हमारे देश में लागों लोगों को परयात जल नहीं मिलता है आपके मित्रों उनके परिवारों की जगल की उपलब्दिता की स्थिति कैसी है अपने अनवगों की है उनके साथ चर्चा की ज़िए कुछ इस्थानों पर जल की अतरी कमी है नलों में पानी ना आना जल भनने के लिए लंबी कतार है लड़ाई लगड़ जढ़ ज़गई जगड़े ज़गड़े कुछ समाचारों पत्तों की कतरन इस इस्तिती को की ओर इशपर्ष कर रूप से इंगित करते हैं ये कतरने क्या यह सकते हैं नहीं है कि हम जल की अत्यदिक कमी का सामना करें या दर कि जल हमारे लिए परद्याप थे आपने सुनाओगा 70-71% हमारी धच्टी पर जल ही है बाकी 29 20% के करीब हमारे पास स्थल मंदल है जल मंदल काफी है लेकिन वह हमारे लिए उप्यू लायक जल ले नहीं है अब आप खारे पानी से या लबड़े जल से नहा तो नहीं सकते है पी भी तो नहीं सकते हो तो पानी तो करें अब थे लेकिन स्वक्ष जल बहुत ही कम है हमारे किरिया के लाव 16.1 कि बलसों में विश्च की एकतिहाई से जल्संख्या को जल की कमी का सामना करना पड़ेगा जल की कमी के पि maple से हमें चर्चा करने से पहले हम questo जानना आवस सके कि हमारी पितवी पर उप्यों के लिए कितना जल्व उपलब दे बात करते हैं कितना जल्व अपलत हैं अंत्रिक्ष से लिए गए पिथिवी के चित को देखिए यह नीला क्यों दिखाई दीता है निश्यत ही आप अनुमाल लगा सकते हैं अंत्रिक्ष से पिथिवी नीली आवा लिए दिखाई दीती है यह इस तरह से आप जानते हैं कि पिथिवी के सत्यका लगवक सत्य पिथिश सत्य भाग पर जल से ढखाई पिथिवी पर उपस ते लगवक समस्त जल समुद्रों सत्य महासागरों नदियों ताला दुर्वीय बरक बहुम जल और बायू मंदल में पाया जाता है परन्तु इसमें से अनिकास इसी रो में मालावक essentials उपेवक के लिए उपेवक नहीं है इंपेवक के लिए उपेवक जल आलवड जल है जैसे बोल।चाल की बास हमें ताजा जल कहते हैं लोग। उपर बताएगे कुछ सरहतन से अलावड जल channels यानि कि ताजा जल की सोपेज मात्रा का अकलन करने के लिए क्रिया क्लाब 16.92 का प्रियोग करेंगे किस साइणी में दिये गए विभिन चैनों कानुवान भाउ हनुसरान करते हुए पिथभी में अपलत आल अवड जल का आख लिंद कीए फर्स्ट चैनल एच्चेत हो गया एटिपडी मद्हम आमाप साइज की एक बाल्टी ले जल को मझे फिदर्सित करता है अपको एक आख म है मेल छम्ता का चमत लिए बाल्टी से 100 चमत जल मक्सि किसी छोटे पात्में निकालीजिए इस तरह से यह पिथवी परवपलब आलावर जल्की को मक्सित तीन चमत जल की को छाश की किसी गिलास में दालीए इस तरह से यह भ योग योग जल की मातरा के समान है, अन्त में मख्ण से एक चौथाई चम्मच जल निकाली है, या अविस्कीत सभी जीनों और नदियों से उपस्तित कोल आलाबर जल की मातरा ख़िदर सिथ करता है, बालती से बचा जल समुद्रों और महा जागरों में उपस्तित जल यानि कि बचा जल उस जल को बिदर्शित करता है, जो हिमी के रूपों में हिमनत, दुरवी या वरव, परवतों की इस्थाई वरव में पाया जाता है, यह जल भी हमें आसानी से उगलत नहीं होता है, मैंने कई वी जगह देखा हैं, कि लोग दो-दो किलो मीटर पानी, पीने के पानी बनने के लिए जा रहे हैं, लेने के लिए महिला हैं, इस मैटर में महिला हैं बड़ी परवसानी होती हैं, क्योंकि यह काम तो वही करती हैं, कई जगह देखा हैं, अभी भी बुरी इस्तिति हैं, 21 सदी में आगए, पर भी हमारे बहुत बुरी इस्तिति होती हैं, कई जगह आप ग्रामीड चित्र में तो आपने वेटर तरीके से देखा हुआ कि शहरों में तो ठीक सोगा है वो जो यह जानकर चकरा गया कि हमारे पात उपयोग के लिए उपलब्द जलकी मातरा इतनी कम है पहली ने गढ़ना करने करके बताया कि आलावड जलकी मातरा पितवी पर अधिकांस लोग जल को एक आसीमित संसा में मानते हैं क्रिया कलाव 16.2 से क्या आपको मानाओ उपयोग के लिए उपलब्द जलकी वास्तवीक मातरा का आवास हुआ है क्या इस जानकारी से आपको चिंदा हो रही है इस वेशाय में अपनी कच्छा में चल्चा करेंगे आप आपको चल्चा करती नहीं बढ़ता है आपको पढ़के निकल जाना है वर ठी है जो कच्छा साथ भी के बच्चे होंगी वह चल्चा करेंगे अच्छी से बहतर से जल की अवस्ताएं क्या आपको डर है कि सतत उपयोग से किसी दिन उपयोग के लिए उपलब्द समस्त जल स आप जानते हैं कि वेवन प्राक्टिक पर क्रमों द्वारां इथवी पर जल की नहींतर उपलब्दता करोणों वरसों से बनी हुई है यह सभी पेकरम समलेत रूप से जल चक्रण का निर्मार करते हैं आपने कच्चा छटवी में जल चक्क के विशय में पढ़ाता है अपन जैस मैसे किसी एक अवस्था में पित्वी पर कहीं भी पाया जा सकता है ठोस अवस्था में जल बरव और हिम के रूम में पित्वी के द्रहों पर बरव चत्रव बरव से ठकेव परवतों हिम नदों डिलेशियर में पाया जाता है दिरव अवस्था में जल महासावरों पाया जाता है। गयसी अवस्था में जल हमारे आसवास की भाईव में जल वास्थ की रूमें उपस्तित रहता है। जल का उसकी तीनों अवस्थाओं के भी सतत चक्रन द्वारा पिधवीक पर जल की कुल मातरा इस्थिर बनी रहती है। जबकि समस्त मानव जल संक्या तथा अन्न सभी जीव जल का उपयोग करते हैं। चा इस चानकारी से आपको कोई रायत मिलती है। चा आपको जल चक में समलित पिक्रम याद रे करिया किलाब 16.3 में आपको इसमें सहायता कर सकता है। चित्य 16.5 में जल चक में समलित पिक्रमों को संक्या दौरण चिन्नित किया गया है। इन संक्याओं की सायता से अस्त बेस्त क्रम में लिखे गए कि पिक्रमों के लिए सही सब्द होगा। कि आपका मत बोल है। प्रे आपका हो गया बास्प। प्रे हो गया आपका नसंग। इस तरह से नाम है इसके। फिराका लदवा और नर्जवास्त बास्प। साथ याप। इस से अन अधन्त नाय रह हो गया। बर्षनड याट इस तरह से ठीके जल चक है। अधिकान सहरों और नगरों की अपनी जल की आपूर्ती वेवस्ता होती है। जो नागरिक निकायों द्वारा संचालित होती है। जल को आसपास की किसी जील, नदी, ताला, अत्वा कुगा से लाया जाता है। जल की आपूर्ती पाइपों के बिसेश क्रम में विच्छा है, जल द्वारा की जाती है। सामानता ग्रामीड चिद तुरों में जल की आपूर्ती इस पेकार नहीं होती है। वहाँ लोग अपने उपयोग के लिए जल सीधे उसके स्रोष से ही प्राफ करते हैं। फ्रया लोगों यहां तक कि बच्चों को जल लाने के लिए उसके स्रोष तक पैदर जाना परता है। कभी-कभी जल स्रोष कई किलोमेटर की तूरी पर होता है। हम लोगों ने देखा हुआ है इस तरह से जल लेकर आती महिला है। बच्चों के लिए जल ढोने का यहकार अत्यदिक कर्षठा रही है। ऐसे बच्चे के निर्मित रूप से बिद्ध्यारा नहीं जा पाते हैं। क्योंकि उन्हें सिरोष से जल लाने से में ही बहुत समय लग जाता है। हमारी जन संक्या का एक बड़ा भाग अपने उपयोप के लिए जल कूओं, नलकूपों तता हैं अत्वा हेंड़पों से प्राप्त करता है। इन सिरोषों को जल हमारे काह से अथ मिलता है। बात तर दिंग जल का एक मत्तूर सिरोते आपका बहुम जल यदि हम किसी जलासर के निकट भूमी में गड़ा को दें तो हमें वहां की मिर्दा अर्ध यानि की नम मिली सकती है मिल्दा में आदधा भूमी गड़ जल की उपस्तिती को एंगीर करती है यदि हम और अधिक गहराई तक खोथते चलें जाएं तो हम उस इस्तर तक पहुंश सकते हैं जहां मिल्दा के कड़ों के भी कि सारे कि सारे रिक्त स्थान आवगास और चट्टानों के भी कि स्थान जल से भरे होती है इस परत की इस परत की उपरी सीमा बहुम जल इस्तर कहलाती है बहुम जल इस्तर बेविन इस्थानों पर भिन भिन होता है और यह किसी दिये गए इस्थान पर परिवर्दित भी हो सकती है बहुम जल इस्तर एक मीटर से भी कम गहराई पर अत्वा भूमी में अरिक मीटर की गहाई में को सकती है बहॉमजल इस तर के नीचे पाया जाने वाला जल बहॉमजल कहलाता है इस बहॉमजल का क्या सिरूत है वर्षा जल और अन्न सिरूतों जैसे नदियों-तालावों का जल मिर्दा से रिज़ कर भूमी के नीचे गहिराई में रिक्त इस्थानों और दरानों को बहत देता है भूमीन में जल का रिषाव अन्ता सेनन कहलाता है अता इस पे क्रम द्वारां उपयोग किये जा चुके बहुम जल की पुनाहा परिपूर्थी हो जाती है कुछ स्थानों पर भूम जल इस तर नीचे इस तर कठोर सेनों की परतों की भीच भूम जल संचित हो जाता है इस पेकाल संचित भूम जल की बंडारों को जल भर करते हैं जलवरों की जल को सामन नलकूपों अत्वा हैंड़ पंपों की सहायता से बाहर निकाला जाता है का हेट पंप हो गया पुनाहाप पूर्ती हो रही बाफ के रूम में जाता है फिर बाफसी आता है यह बहुम जल हो गया क्या आप किसी ऐसे इस्थान पर गए हैं जहने निर्माड कार भुडाव सेमिकों को निर्माड के लिए जल कहां से मिलता है आपने सायद देखा होगा कि ऐसे इस्थानों पर भौम जल इस्थरफ पर पहुंचने के लिए संचिद्रन बोरी की जाती है वहां कार करने वाले लोगों से मालूम किजिए कि उन्हें जल पानी के लिए कितनी गहरी कुदाई करनी पड़ती है क्या बूमी के नीचे नियंतर जल निकाल सकते हैं ऐसा करने से भौम जल पर क्या प्रभाब पड़ेगा सवभाबिक है कि कमी ही होगी वही कारण है कि हमारे आज से कुछ साव पहले हमाँ बहुत जल्दी पानी निकलाता था कहीं बोरिंग हो रही है कुए को दे जा रहे है कमी घहराई पर पानी हमारे लिए उप्लब्द हो जाता है लेकिन आज उल्टा रही है बहुत नीचे तक बोरिंग करवानी पड़ रही है और खुबा खुद नह पड़ा था तो बहुत घहराई तक जान पड़ रहा है तब ही हमारे लिए जल उपनदो रहा है बॉम जल इस तर का ओच है बुमी के नीचे से निकाले गए बॉम जल की पुनापूर्थी प्रयाव वर्शा के रषावन द्वारा हो जाती है बॉम जल इस तब तक प्रभावित नहीं होता है जब तक हम केवल उतना ही जल निकालते हैं जितने हैं कि प्राक्तिक पे क्रमों द्वारा पुनापूर्थी की जाती है तदापी जल की पर्यात रुख से पुना पूर्ति ना होने पर जल इस्तर नीचे गिर सकता है ऐसा नेक कारणों से हो सकता है जनसंख्या में बिद्धि उद्धोगे पर किर्सी कतिविदियों आदी भाम जल इस्तर को फिरभावित करने वाले कुछ सामान कारक है अलब वर्षा एक अन्यकारक है जो बाम जल इस्तर को नीचा कर सकता है बाम जल इस्तर को प्रभावित करने वाले अन्यकारक है अपरोपण बनून मूलन और जल की आउस्तर के लिए प्रभाविचित में पहिलिए याद रखिए एक बार बतारे कि हमारी इतनी योखार कभी नहीं है इंसान की कि वो प्रक्ति करसा रक्षन कर सेब प्रक्ति से कोई आप से कुछ नहीं चाहिए बस उसे कोई नुकसान पहुंचाईए उसमें इतनी चमता होती है कि वो अपने आपको संतुष या पुना पूर्थी कर सकती है जो भी छती होती है वो दुबारा आपनी कबर कर लेती है लेकिन तुम उसमें कुछ हानी मत पहुंचाईए उसके सामने तुम कोई भी समस्या खड़ी मत करिया गांदी जी ने एक सुना होगा आप सबी दोग ने कि गांदी जी ने कहा था कि वो परक्रिती हमारी आवस्तक्ताओं की पूर्थी हर इंसान की आवस्तक्ताओं की पूर्थी खल सकती है लेकिन किसी एक लालची व्यक्ति की पूर्ती के लिए ये हमारे प्राक्तिक संसाधन कम पढ़ सकते हैं कि भी मानों वड़ा लाज़ अच्छे अब बात करते हैं जन्संख्या परसाथ जन्संख्या बढ़ने हैं सिर्भावनों दुखानों कार्यालें और सडकों के निर्माड की मान भी बढ़ जाती है बरसा जल के अवस्तरांट की दर कम हो जाती है यदि खुले चेत्रों में इसी तरह की कमी होती है रही तो उसका क्या पढ़राम होगा याद रखिए कि पक्के फरस्ते जल आसानी से स्रावित नहीं होता है यानि की रिसाव नहीं होता है इसका जब कि गहाँस के बभीच मेदान मैदानों आदी से जल तुरंत आउस्तर भी हो जाता है यही नहीं निर्माड कार के लिए भी बड़ी समातरा में जल की आवा सकता होती है इसके लिए परहा बहमजल का उपयोग किया जाता है इस पकारे एक ओर हम अधेक बहमजल का उपयो बास्ताव में अनेक सहरों के कुछ भागों में बॉंग जल का इस्तर चिंता जनक रोब से अत्य देख निमन इस्तर तक पहुंच गया है बढ़ती हो उद्धोग जल का उप्योग सभी उद्धोगों द्वारां किया जाते हैं हमारे उप्योग में आने वाली लगभग हर वस्तु के उपादण में कहीं ना कहीं जल किया भाद आवस्तह होती है उद्धोगों के संक्या निंतर वड़ती जा रहे हैं अधिकान सुप्योगों द्वारा उप्योग कियाने वाला जल भूमी से निकाल जाता है किरिया गलाव 16.4 ऐसे कुछ देवों के नाम बताईए जिनसे आप पर्चित हैं हमारे देने गीवन में उपयोग किये जाने वाले इन में से प्राफ्त होने वाले उत्तपादों की एक सूची बना सकते हैं अपने सिक्षकों या सिक्षका और मादा पिता से इस बारे में वास्चीत करिए इस वेकार बढ़ते हुए उद्दे उदंदे बहुम जल इस्तर के नीचे गिरने के लिए उत्तर रहे हैं फिर आपका किर्सी कारण भारत में अनिक्यांस किसान अपनी फसलों के सिचाई के लिए बर्सा पर निर्भर करते हैं नहरों जैसे सिचाई तंत किवल कुछी चित्रों में अपलगते हैं इन तंतों में भी आनेमी द्वर्शा के कारण जल की उपलंदिता में कमी हो सकती है। अताहा किसानों को सिचाई के लिए बहुम जल का उपयोग करना बढ़ता है। जनसंख्या के बढ़ती दबाव के कारण किलसी के लिए बहुम जल का उपयोग दिन बढ़ता जा रहा है। इसके पईडाम सवरूप बहुम जल इस तरह में लगा दो। घ्रावट आ रही है। बात करते हैं जल का विदरण, अनेक कारण से उसकी विवने चेतरों में पाया जाने वाले जल की विदरण में बहुत आसमानता है। इसके सभी चेतरों में एक समान रूप से बरसा नहीं होती है। कुछ इस्थानों पर अद्येग बर्सा होती है, जबकि कुछ अन्य स्थानों पर बहुत कम बर्सा होती है। अद्येग बर्सा से फ्रया बाढ आ जाती है, जबकि बर्सा की कमी से सूखा बरता है। हमारे देश में एक ही समय पर कुछ छेत्रों में बाड़ और कुछ में सूखा हो सकता है। बात करते हैं किरिया कलाब 16.5 हमारे देश में और 72 बरसा का वित्रण 16.8 में दिखाए गया है। यहां देखते हैं मार्चित में एस इस्तान को दूरिये जहांब रहते हैं। कि यह जल प्रवंदान के कारण होता है। यह आपका भालत का बर्सा मांचित यह आपका स्री लंका हो गया लक्षरीप सागर अन्वानुको वार्दुए बंगाल की खाड़ी अरव सागर यह आपका जो निक काला बॉक्स दिखरा है यह रन आपका 400 से अधिक सेंटीमीटर बर्सा को दर साथ है यह नीले रन का यह आपका 200 से 400 यह आपका 100 से 200 सेंटीमीटर यह साथ से साथ और 20 से 40 से होज़े है सब से नीचे 0 से 20 यह आपका 400 से अधिक सेंटीमीटर बलसा होती है यह आपका यह बूटान हो गया बंगलादेश यह आपकी करक रिखा म्यान मार हो गया चीन तिबबर नेगबाल पाकिस्तान यह अफगानिस्तान आपको एक कुश्यन है आपके लिए कमेंट बॉक्स में बताना है कि हमारी जो करक रिखा है कितने दिर राज्यों से बुजलती है ठीक है सोचके गूगल पर सर्च करकर आप लोग बता सकते हैं ठीक है बात करते हैं जल प्रवंदन के बारे में आपने कप्चा छटवी में बढ़ा था कि अनेक इस्थानों पर जल की नेमित आपूर्ती सुनिश्कित पाईप दंत के द्वारां की जाती है जब नागरिक फ्रादी करंड पाईपों द्वारां जल की आपूर्ती करते हैं तो यह संभव एकी जल गंतव तक ना पहुंच पाईप आपने संभवत जल अपूर्ती पाईप में रिसाओ को देखा होगा जिससे बड़ी मात्रा में जल पाईपों से रिस्क बहे जाता है यह नागरिक अदिकारियों का उप्तरदायत है कि बहुंग मोले जल को इस पकार बैत होने से रोका जाए को प्रवंदन अधवा बरवादी बेक्तीगत इस तरों पर भी हो सकती है हम सभी जानबूज कर अधवार अंजाने में दातों में मंजन करते हैं दाड़ी बनाने नहाने और कई अन्न क्रिया कलापों के दौरान जल की बरवादी करते हैं तुटीपूर्ण टौटीयों से जल रषाओ उसकी बरवादी का एक अन्न सुरुत है उप्योग के दौरान जल की बरवादी से ऐसा पितीत होता है जैसे भवज में हमें जल की आवसकतर नहीं होती है हमने देखा हैं कि बरसा के रूम में जो जल हमें प्राप्त होता है इसमें से अधिकास ऐसे ही बहे जाता है यह बहुमूल प्राप्तिक संसाधनों की बरबादी है बरसा जल का उपयोग भूम जल के इस्तर को पुना पूर्थी करने के लिए किया जा सकता है इसे जल संगरण अथव आप बरसा जल्स अंगरंट कहते हैं जिसके बारिया मैं आपने कच्छा छटवी में पड़ा हुआ याद रखिए जल्पे बंदर के बारि में आपने लोगों ने एकसर देखा हुआ कि जब हमारे नल आ रहे हुँ जब हमारे यहां टंकी बरी हो तो हम उस चार से पांच बाल्टी नहाने में यूच कर लेते हैं ठीड और पानी को बरबाद करते हैं याद करिए वो समय जब हमारे यहां पान नल नहीं आ रहे हैं किसी कारण से, लाइट ना हो, टंकी ना हो, उस ट्रमा हम क्या सोचते हैं, कि एक डिवाही मन जाए, जिससे हम लोग नहा क्याल है, मन्यन ही करने हैं, मन्यन के लिए तरस जाते हैं, तो यह सही बात है, जिस पर ब मासा रहता है कि जल बचाओ, एक रोगो करो, जिसके इसका महत्त मालूम है, उसी से बूचिए, उस पर क्या बीटते हैं, जहां जल की कमी है, हमारे लिए जल की कमी नहीं है, तो हम उससे नहीं परचित होंगे, यह मालूम कीजे कि क्या आप के आसपास, किसी इमारत में जल स सिथाओं का सधियों से चलन रहा है, बावडी जल संचित करने का पारम पर इक तरीका है, समय के साथ बावडीयों का रख रखाव बंद कर दिया गये, जिनसे इन जलासा में दीरे दीरे गाद जमा होती गई, तदापी जल की अतरी कमी किका रहे हैं, इन छितरों के लोगों उनका प्रवंदन भरीवाती हो रहा है, किसान भी अपने खेतों, खेत में जलकाव भी हो, मित बैजता से खल सकते हैं, समभता आप आपने बूंद, डिप सिचाई बेवस्ता के बारे में जल सुना हुआ, डिप सिचाई बेवस्ता कम ब्यास के पाईपो द्वरा, पौधों वहां का ताजे जलकाव एक मात फ्रोत भूमीगत जल हैं, क्योंकि छेत में नदियों में बर्स बर परयात जल नहीं होता है, पिछले बर्सों जलका की मांग बढ़ गई, भूम जलका उप्योग पुनापूर्ती होने वाले जल से कहीं हैं देख हो गया, इसके पाईडाम सर जल संग्रहन का निश्चे किया, रुकमावती नदी और उसकी अनेक साहिक नदियों पर अठारे चेक डेम बांध बनाए, इस तरह के एकतित किये गए जल से, मिर्दा में अंतासरावन की तर खुबढ़ा दिया गया, जिससे जल बरों की पुनापूर्ती हो गई, इस चित क जिसानों के इनसाद, जब पुमों में पानी वरस बर उपलब्द रहता है, और जल बहेकर समुद्ध में चला जाता है, और बैत हो जाता है, अब सिचाई के लिए उपलब्द हो गया है, एक बांध बनाने के बाद, अब बात करते हैं, आपकी भूमी का क्या हो सकती है, क्य आप कभी अपने गर विद्ध्या लए, अद्वा किसी अन्य स्थान पर नल से पानी वहता है, देखकर उसे बंद करते हैं, रित्ते हुए नलों से बहुत से जल बैट बहे जाता है, जल की बरवादी को कम करने के लिए आप अनेक कदम उठा सकते हैं, आईए आपकी साहता क के लिए उनको छुदारण पर बचार कर सकते हैं, जल बचत आ देते हैं, मंजन वरुस करते हैं, नल को लगातार खुला नाज पर रखें, फरस की दुलाई का नहीं की वज़ा है, उस पर पहुचा लगाने, ठीके हैं, और पात्पों पर जल की कमी का प्रवाद, आपने दे पर बचार करने के लिए जल की आउसकता होती है, गल्पना कीजिए कि यदि पात्पों के लिए जल उखलद नहीं होगा, तो उनका क्या परिडाम होगा, पिद्वी पर से हर्याली लुप्त हो जाती है, जाएगी, इसका अर्थ जीवन का अंत हो सकता है, क्योंकि पात्पों के ना रहने का परिडाओं, यह होगा कि पिद्वी पर ना ही परियाप्त भोजन, ना ही ऑक्सिजन उप्लग्द होगी, ना ही परियाप्त बार्शा होगी, इससे समझ अनेक समस्यां आपके सामने उत्पन हो सकती है, एक सफल परियास, राजिस्थान एक गरम और सुस्क चे उनने पास सूखी वी नदियों, आखेरी, पूपारेर, सलसा भागनी और जहाज वली को जल संगरण द्वारा पुनार जीवित कर लिया, हमारा जल हमारा लीव, तो इसमें क्या देखा है आपने, इन सभी सब्दों की परिवास आपको समझा गए जोगी, जल भर की, अवच जल संगरण, भौम, जल इस तर आल अबड़ देखा है, यही हमें जानना है मिल्मन, इस अध्याय से आपको क्या सीखने पूल है, जल सभी सजीव जीवों के लिए अनिवार है, इसके विना जीवन संभव नहीं, एतीन अवस्ताओं में पाय जाता है, ठोस दिरफ और बास, यह अपनी जल चक के द्वारां जल की आपूरति बनी रहती है, फिर भी बिस के अनेग भागों में उप्यो जल की कमी है, बिस के विवन बागों में जल का पितरन आसमान है, ऐसा बहुत कुछ मानओ किरिया कलापों के कारण भी है, उद्दोगों की तेजी से बित्ति पर सकता हूं रुटको उप्यबंदन जल्की कमी के कुछ कारण है हमें पाईकों त्वारा जला पूर्थी के समय भावनों और अन्य स्थानों समें रज्टे नलों के कारान होने बाले जल्की बरवादी किप्ति जागरूप होना चाहिए जल्की अनावस्तक उप्यव रत्यद का से करें यदि पहुत धीक हो वह अधों को कुछ दिनों तक पानी ना दिया जाया तो हम ओड़ जाते हैं और अंता सूब जाते हैं यह था आपका यह आपके कुछ अभ्यास की क्वेश्चन देएगा अभ्यास की लगा सकते हैं और आप लोग पीडिया भी पीपीटी डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम पड़री विए ठेल पूरी किताब आपकी वहां से पढ़ते हैं यह आपका भी कतब बनता है कि आप जल्को और अगर पता है एक और अपने इन भारत की समस्य है पहले से देख लिए दें फिल बताता है खोटा बल्ली गाओं के समीग जल संभव प्रवंधन परियुजना द्वान जल पर बंधन की मैंत कि पर पिकास्टा लागया है परियुजना की नाटकी पैडाम आई है बहौं ज जल इस्तर बढ़ गया है हर चेत्र में बिद्धी हुई है इसके पैडाम सुरूर इस ओ बंजय चेत्र में उत्वादक का और राय में आसातीत बिद्धी हुई है हमारे यह एक और ओवर में समाइड बढ़ी हुई है हर किसी में अगर आप नल बंद करोगे कहीं स्टेशन प आप उसे उठाके फेगो के तो पता है लोगों की मन में आपको बेवकूप समझ नहीं की यादत डल जाए है कि बेवकूप है उठा रहा है इस टाइम में बेवकूप बनना ही अच्छा है ठीक है क्यूंकि समझदार हो हद तो हर जगह हो गए है कोकुरमुत्ता देखा है न बिना होगा योग जाते हैं कोकुरमुत्ता उसी तरह समझदारों की संक्या कोकुरमुत्ता की तरह हो गई है पर इनका इतना भी किलिए रखिये याद किनकी बुद्धी भी कोकुरमुत्ता जैसी है तो आप अगर बेवकूप अपने आपको समझ सकते है या कोई बोल सकता ह ऐसा काम करते समय तो बिलकुल समझी बड़ी क्राप से कहिए कि हम बेवकू हैं तो यह हो गए आपका 16 एवा चैप्टर 17 भी चैप्टर में देखेंगे हम बन हमारी जीबन रिखा तो चलिए हम लोग बात कर रही थे तो इसमें अभी तक आप तुझे 16 चैप्टर के तम हो चुकी यह आपका है सत्द्रयवा इसमें बात करें बन हमारी जीबन रिखा तो यह आपका बन के आसपासी पूरा चैप्टर गोमेगा याद रुकिए आपको इन्हें इसे बड़े धहर के साथ सुनना है जो ही इसका ला एक साम बूजो एक ब्रेद बेक्ती के साथ पार्ट में गया उसने उनका परिचय करने अपने मित्रों से करवाया प्रोफिसर एहमद विस्त विद्ध्याले में एक कारगर एक बिग्यानिक थी बच्चे खिलने लगे और प्रोफिसर एहमद एक ब्रेंच पर बैठ रहे बे बच्चे समारों के बारे में जानना चाहेती थी प्रोफिसर एहमद ने उन्हें बताये कि सांस्कितिक कारक्रम के बश्चाद वरिष्ट नागरेकों ने सहर की विरोजगारी की समस्या पर चर्चा की थी सहर की ठीक बाहर इस्तित बन चेत की सफाई करके एक कारखाना इस्थाबित करने की योजना फिस्तुत की गई ती इससे सहर की बढ़ती जनसंख्या को नौकरी पाने का एक मौका मिलेगा बच्चों को बहुत आख्षय हुआ जब प्रोफेसर एहमद ने उन्हें बताया कि अनेक लोगों ने इस पिस्ताओं का विरोध किया था पिस्ताओं के विरोध का कारण बताती हुए प्रोफेसर एहमद ने बताया कि हरे भरे बन हमारे लिए उतने ही मत पूने जितना हमारे फैंपड़े इसलिए उन्हें इन्हें हरे फैंपड़े भी कहा जाता है किने बनों को हरे फैंपड़े भी कहा जाता है बन जल्द सोधन दंतों के रूम में भी कारी करता है उनकी बास्वन कर वच्चे भ्हमित हो गई प्रोफेसर एहमद समझ गई कि बच्चों ने बन नहीं देखा बच्चे बन के बारे में और अधेख चानना चाहते थे अता होनों ने प्रोफेसर एहमद की साथ बन में जाने का निश्चे किया बात करते हैं बन-बन, ब्रहमड, एक परिवार, प्राता वच्चे चाहू, हेंडलेस, छड़ी नोटबुक, आधी जैसी कुछ बस्तुयां साथ लेकर प्रोफेसर एहमद की साथ गाउं की समीब के बन कियों निकल पुड़ी रास्ती में उन्हें पास के गाउं कई, अपनी उम्म का एक लड़का टीवू मिला, जो अपनी शाची के साथ मवेसियों को बन में चराने के लिए ले जा रहा था उन्होंने पाया कि टीवू बहुत फुर्ती लाएं, क्योंकि वह मवेसियों के जुन्ड को एक साथ रखने के लिए आनन पाने में यहाँ वहाँ जा रहा था बच्चों को दिपकर टीवू ने उनके साथ चलना शुरू कर दिया, जबकि मवेसियों को लेकर उनकी चाची दूसरे योड निकल गई जैसे ही उन लोगों ने बन में प्रविर्थ किया, टीवू ने अपना हाथ उठा कर सबको सांत रहने के लिए सक्के दिया, क्योंकि सोर्स से बन में रहने वाले जन्तूओं को परेशानी हो जगती थी फिर टीवू उन्हें बन में उंचाई परस्तित ऐसे स्थान पर ले जहां से सभी बन का व्यापप द्रस देश सके, बच्चे अश्चे शक्यत हो गए, क्योंकि उन्हें दोर दोर तक कहीं भी जमीन दिखाई नहीं दे रही थी बिविन बैक्चों के सिखरों ने बहुमी के ऊपर हरा आवरन प्रिता बना दिया, एक पी आवरन इस तरह से समान रूप से हरा नहीं था, वहां का बातावरन सांथ था और ठंडी हवाब मंद गती से वहाई थी इससे बच्चे काफी तारो ताजा और फिसंद हो गए, खुछ बनने जनती है आथ के नीचे आते समय बच्चे अचानक बच्चियों की चर्चाराट हर्ट और बैक्चों की उची उची साखाओं की उसे विशिष्ट ध्वनियों का सोल सुनकर उत्तेजित हो गए टीगू ने उन्हें साथ रहने को करा क्योंकि यह वहां की सामान गटना थी कि बच्चों की उपस्तिती के कारण कुछ बंदर, बैक्चों पर और उची साखाओं पर चड़ गए थे जिससे वहां विश्राम कर रहे पपची असांत हो गए जन्तु अक्सर अन्न जन्तुओं को सचे करने के लिए विशिष्ट बेकार की धौनी करके चितावनी भी देते हैं क्यों ने यह भी बताया कि सुकर, वराय या सुगर जिसे बोलते हैं गौर, वाईचन, गीदर, सेगी, हाती जैसे जन्तुओं बंद के अदि सघंचित्रों में रहते हैं पुरोफिस से अहमद ने बच्चों को साधान किया और उन्हें बंद के अदिक सघंचित्रों में नहीं जाने में बूजो और पहली को याद आया कि उन्होंने कप्च्चा चटवी में बंद को आवास के रूम में पढ़ा था अब बिस्वम देख रहे थें कि बंद किस पेकार अनेक बस्तूओं और पात्मों के लिए आस है या फिर आवास पिदान करते हैं इस तरह से नीम हो गया या कबास सीसम हो गया सेमल जिस भूमी पर बच्चे चल रहे थे वह उवर्ड खावर थी और अनेक बैक्चों से डखी थी टीवू ने साल टीक सेमल सीसम नीम पलास जनजीर अंजीर खेर आवला बास कचनार आदी के बैक्चों की बैक्चान करने में उनकी मदद की प्रोफेसर एहमद ने बताया कि बन में अनेक पकार की बैक्च जाड़ियां साक और घास पाई जाती थी बैक्चों पर बैक्चों पर बैक्चान की घनी पक्तियों के आवरण के कारण सुर मुश्किल से ही कहीं दिखाई दे रहा था जिससे बन के अंदर काभी अंदकार थ बात करते हैं क्रिया कलाव 17.1 के बारें अपने गर की बेम बस्तों को ध्यान से देखकर उन बस्तों की सुची बनाई हैं जो ऐसी सामक्री से बनाई गए हैं जिने 500 पराफ्त बनों से पराफ्त किया जा सकता हैं आपकी सुची में काफ्ट से लिक से बनीवर अन्य वस्तों हैं जैसे प्लाइवोड की नन की लगडी बक्से कागज माचिस की थिलियां फर्णीचर हो सकते हैं क्या आप जानते हैं कि गौन तेल मसाले जनतुओं को चारा और पॉस्तिय पादक जड़ी बूटी भी बनों से किसी प्राप्त होती हैं सीलाच समझ नहीं पा रही थी कि आखे इन बैक्षों को किसने लगाय होगा प्रोफेसर अहमद ने बताया कि परकिती में बैक्ष पर्याप मात्रा में भी उत्पन करते हैं बनकी भूबी उनके अनकुरान नवोध विल और पौदेव में विक्सित ह करती है इन मैं से कुछ बैक्ष की रूप में बिध्धी कर जाती हैं उन्होंने यह भी बताया कि किसी बैक्ष का साखिये भाब तने से उपर उठी जाता है जो आपका सिखर कहलाता है तो रोफेसर अहमद ने बैक्षों से उपर की ओर देखकर या नोट करने को कहा कि बन मे के नोपी कहलाता है यह आपका लगड़ी की मुर्ती हो गई सहद हो गया मुहली साथ हो गया गौन कत्था यह आपका कुछ सिखर वाले ब्याक्ष आपकर बात करते हैं हम क्रिया किलाब 7.372 आप है पांशे प्राप्त होने बाले उत्पादों के आधार पर तालिका को भर सक करते हैं हर शाणी में पॉद्धे का एक उधारन पहले से दिया गया है दिगे इतालिका उधारन में जोड़े बबूर सीसम नेम चन्नन चलिए अपनको निकल जाना है वस पड़की ठीक है फैक्टिकल नहीं करना है नहीं जाना दिमाग लगाना है क्रिया के लाव 17.2 बी मे अपने आसपास के विविन के बंद अथवा पुद्ध्यान में जाए बैक्चों को देखिए और उनके नाम जानने के परियास किजिए इस कार में आप अपने बुजोगों अध्यापकों अथवा पुस्त्वों की साहिथा ले सकते हैं जन बैक्चों को आप देखें उनकी विशेष्टाएं जैसे लंबाई पत्तियां का आकार सिकर उस्पों और फलों को सुचीवादी किये, कुछ बैक्चों के सिकर के चित भी बना सकते हैं, तो रोपेस है एहमद ने बताया कि बैक्चों के सिकर की आक्ति का आमाप में फरस पर भिन होते हैं, इसी कारण किसी पत्तिया और उंची गहास की पत्ते हैं, पर नीचे की तरह परस साख बनाती हैं, क्या सभी बनों में बैक्च समान प्रिकार के होते हैं, बूजों ने पूंचाई सवाद, पर उपेस है एहमद ने का, नहीं, बिभिन ने जलबाई भी ये परिस्तितियों के कारण, बैक्च ये आपकी अदर उतल हो गए, ये आपका सिखर हो गए, कुछ बच्चे जाडियों और सापों के पुस्पों पर, यहाँ वाँ मडराने वाले, खुबसूरत दिलियों को देखने में बैस्तियों, उनने जाडियों के नजदित जाकर उन्हें देखने का प्रियास किया, ऐसा करते समय, उनके बालों और बस्तों पर बीज और जाडियां चिपटें, बच्चों को बेक्च की छाल, पौधों की पत्तियों, और बन भूमी पर सडग गल रही, पत्तियों पर अनेग, कीट मकोड, मकडियां, गिलहरियां, चीटीं, और विविन छोटे-छोटे जंतू भी दिखाई दिए, उन्होंने उन जीवों के चित बनाने आरम कर दिए, बन भूमी की सतर पर गहरी रखी दिखाई रही थी, तथा वही सोखी और चैमान, पत्तियों, फलों, बीजों, पहनियों, छोटे साकों से डखी वी थी, चैमान पदात आद और गरम थे, बच्चों ने अपने संग्राय के लिए बीज, बिवन बीज और पत्तियां एकरतिव करने, बन भूमी पर सोखी पत्तियों के उपर चलना, किसी स्पंजी गलीचे पर चलने के समान पिती थो, रहा थे, क्या छैमान पता सदेव गरम होते हैं, प्रोफिसर आनुब ने सुझाओ दिया कि ब इसके उपर कुछ जल्बी डाल दीगे, तेन दिन बाद मिटी की उपरी पर हटा दीगे, क्या गड़ा भीतर से गरम रहे, लगता है जी, पहरी ने पूचा बन में इतने सारे बैक्चे हैं, यदि हम कार खाना के लिए कुछ बैक्चों को काट दें, तो क्या फर्क बड़े ह आहमद ने बताया, कि तुमने सो पोसियों और पर पोसियों और मिट पोसियों के बारे में पढ़ाएं, तुमने पढ़ाएं कि हरे पादप किस पेकार भोजन का निर्बान करते हैं, सभी जन्तू, चाहे भी साख भाजियों, भक्चियों और या मास भक्चियों, अंतता भो गास को कीटों द्वारा खाये जाता है, जिन्हें आपका कीटों को मेड़क खा जाता है, मेड़क को सरफ खाता है, और इससे आपकी खाद सिंखला कहा लगता है, देख लिए इस पॉइंट की सब्दी की परिवार्सा के लिए ये सब आपकी कहानी गड़ी लिए, खाद सिंख किसे कहते हैं? जैसे उदारन के लिए आप लोग लेग सकते हैं घhas को कीटौ न्वारा खाया जाता है, जिन्हें कीट को मेडख खा लेती हैं, मेडख एक को सरव खाता है और इसी किरह में चलती रहती है इसे खाद सरव घाता है गास हो गया कीट, मैडग, सरब, उकाव, गरवड, ठील, बन में एक खादी संखलाएं पाई जाती है, सभी खादी संखलाएं परसपर सम्मध्ध होती है, यदि किसी एक खादी संखला में कोई बिधिन पढ़ता है, तो यह है अन्न संखलाओं को प्रभावित करता है, बन का किती भाग, अन्न भागों पर निर्वर करता है, यदि हम बन के किसी घटक, जैसे ब्यक्चों को अलग करें, तो इनसे अन्न सभी घटक प्रभावित होंगे, प्रोपेसर अहमद ने बच्चों से बन भूमी की सतय से पत्तियों को उठा कर उन्हें हैंडलेस से देखना है के यह कहा, उन्हें छैवान पत्तियों पर उन्हें मसरूम दिखाई दे, उन्हें नन्नी कीटों, मिलीपीडों, सर्ष्त पादों, चिंटों और भेंगों की सेना भी उन पर दिखाई दे, उन्हें आर्श्य हो रहा था कि यह जीव, वहाँ कैसे रहते हैं, प्रोपेसर अहमद प्रोपेसर अहमद ने बताया कि यह मिरत पातों और जन्तु उत्कों को खाते हैं, और उन्हें एक गहरी रण की पदार्थ में परिवर्दित करते हैं, जिसे क्या कहते हैं, कि यूमस प्याद रुकता है, यह आपका पोसक हो गया, यहाँचे अपर टक मिल्दा, जल, परिक संसलेशन, कार्वन डायोकसाइड, आकसीजन, आपने हियूमस के बारे में अध्याय नौ में पढ़ा था, आपको मिल्दा की कौन सी परत में हियूमस मिल्ता है, मिल्दा के लिए इसके क्या उपयोगता होती है, पातपों और जन्तों के मिल्द शरीकों हियूमस में परिवर क्या निवाते हूँ, यही जानकारी मिल्ते ही, पहरी ने मिर्द पत्त्यों को हटाना आरम कर दिया, कुछी देर उप में भूमी पर हियूमस की परत की खोज निकाला, बियूमस की अभल ओपस्ती ती यह एसोनेश्यित करती है, कि मिल्द पातों और जन्तों के भोशकत में म निर्मुक्त हुद्धि रहते हैं। वहां से ये पोसक्तत पुनहा सजीव पात्मों के मूलों द्वारा अवसोसिक कर लिये जाते हैं। सीला ने पूचा जब बन में कोई जन्तु मर जाता है तो उसका क्या होता है। टीवू ने उप्तर दिया मिर्ट जन्तु गित्धों, कोऊं, गीर्ड़ों और कीटों का भोजन बन जाते हैं। इस पिकार पोसक्तत्तों का चक चलता रहता है। जिससे बन में कुछ भी बिल्द नहीं जाता है। पहेली ने प्रोफेसर अहमद को याद दलाया कि उन्होंने यह नहीं समझाया कि बनों को हरेट फ्यंपड़े क्यों कर जाता है। प्रोफेसर अहमद ने समझाया कि पाधप पेकार संसलेशन के पिकरम द्वारा उक्सीजन निर्मुkt करते हैं। इस पेकार पादब जन्तुों के सोसंग के लिए oxygen उपलक कराने में सहाइक होते हैं, विबाई मंदल में oxygen और carbon dioxide की संतुलन को भी बनाए रखते हैं, इसलिए बनों को हरे फ्यंपड़े भी कहा जबता हैं, यह आपका carbon dioxide जन्तु oxygen पादब, oxygen जन्तु लेते हैं, उसके बाद carbon dioxide छोड़ते हैं, यह आपका पादब यूच करेंगे, उसके बाद o2 generate करेंगे, oxygen और carbon dioxide का संतुलन, बच्चों ने देखा कि आस्मान में बादल बन रहें, बूजों ने याद दिलाया कि उसने कच्चा छटवी में जल्चक की बारे में पढ़ा था, बैक्चक ने मूलों से जल अवसुसित करते हैं, वो वास्ट को सरजन द्वारा जलवास्ट निर्मुक्त करते हैं, यदि ब अनेक मानव समदाए भी रहते हैं, इन में से कुछ बिवेन जन जाती हैं कि हो सकते हैं, टीव ने समझाए कि ये लोग अपनी अधिकतर आवस्टाओं के लिए बनों पर ही निर्वर रहते हैं, बनों ने भोजन, आसरे, जद और अस्तियां पिदार करते हैं, बंचित में र जहने को पार करता हैं, कुछी पल में सभी हिरन जाडियों में गाये होगें, सगन जाडियों और उची गास जन्तूं को भोजन और आसरे पिदार करती हैं, ये उन्हें बन में रहने वाले मातवक्ची जीवों से सुरप्चा भी करती हैं, टीव ने ध्यान से बन कि फरस को अचानक कुछ दे देखकर उसने बच्चों के को अपने पास बोलाया, उसने उन्हें कुछ जन्तूं की लीद दिखाई दी, विवन जन्तूं की लीदों के बीच अंतर समझाया, प्रोफेसर एहमद ने उन्हें बताया कि बन अधियारी, बन में कुछ जन्तूं की उपस्तत पर करती है, बूजों ने सब का ध्यान जन्तूं की लीद की, एक बड़ी छैमान देरी की और आकरसित किया, उस धेर और अनेक ब्रेंग और केटरपिलर लार्वा पनक रहे थे, तथा अनेक नवोध भी अंक्रित हो रहे थे, प्रोफेसर अहमद ने बताया कि ए नवोध भी कुछ साकों और जाणियों के जन्तू भी कुछ पात्पों की बीजों को पिकेडित करते हैं, इस प्रकार जन्तू बनों में पात्पों को बिद्धी करने और उनके पुनर जनन में सहय कुद्धी, जन्तूं को चैमान गोवर मासा देकर बन् साकाहरी जन्तू को भूजन और आवास के लिए अधिक आउसर प्यदान करते हैं, साकाहरीयों की अधिक संख्या कर रहतें कि विभिन पेकार के मासवक्षियों के लिए भूजन की अधिकता अधिक उपलाब देता, जन्तू की विभिन किसमें बन के पुनर और बिद्धी में सहायव होती है अब घटक बन में उगने वाले पात्मों के लिए पोशक तत्मों कि आपूर्ती को बनाए रखने में सहायव होती है इस विकार बन एक गतिक सजीव एकाई है जो जीवन और जीवन चमता से भर पूर है अब लगवक्त दोपहर हो गई थी और बच्चे बापस जाना चाहते हुए टीवू ने बापस जाने के लिए एक और रास्ता सुझा है जब ये बापस जा रहे है थी तभी बरसा होने लिए उन्हें यह देखकर राश्य हुए कि बरसा की बूने बन भूमी पर सीधे नहीं पड़ रही थी बन बितांत की सबसे ओपरी बरत बरसा की बूनों को बिक्चन कर रही थी अर्था चोटी-चोटी फ़ार में परिवर्दित कर रही थी अधिकास जल बैक्चों की साखाँ और पत्तियों और तनों से उठता हुए नीचे की जाडियों और साखों पर दीरे-दीरे गर रहा थ उन्होंने बिताया कि कई स्थानों पर भूमी अब भी सोखी थी लगवत आदा गंटे बाद बरसा रुप गई उन्होंने पाया कि बन भूमी किसी की सतय पर गिरी मृत पत्तियों की बरत अब कुछ गीली हो गई थी लेकिन बन में कहीं भी जलका यमाव होता दिखाई नही होती है यह आपका भूम जल इस्तर हो गया मोलतंद मोलतंद जल के भूमी में आवसरावित होने सायव उतर छैवान सामक्डरी से ढकी भूमी स्पन्जी की बाती पितीत होती है संब्रत बितान्त और बनस्पति की अनिक परतें बरसा की बूनी की चाल को कम कर देती है यह होगे जब आप किसर में कई गंटों तक उच्च दर से बरसा उती तो क्या होता है रोभी स्थर एहमद ने उन्हें बताय कि बन बरसा जल के प्राक्तिक आवसुसत का कार्कारी करते है और उन्हें आवसरावित होने देते हैं यह बर्स बार बाम जल इस्तर को बनाय रखने में सहाइक होता है बनना सिर्फ बाड़ों को नेतित करने में सहाइक होता है बलकि नदियों में जल की प्रवार को बनाय रखने में भी सहाइक होता है जिससे यह मैं जल की सतत आपोर्ती मिलती रहती है इसके प्रीत यदि बैक्च नाओ तो बर्सा जल सीधे भूतल में गिर कर आसपास के चेतरों में भर सकता है। तेज बर्सा मिर्दा की उप्रेव जाओ परत को भी छती पहुचा सकती है। वेक्चों तथा अन्रपोधों की मूल सामानतर मिर्दा को एक साथ बांदे रखती है। लेकिन उनकी अन्रती में मिर्दा बर्सा जलकी साथ बह जाती है। अर्तात उसका अपर्दन हो जाता है। अ ज़ुकरी मिर्दा के अपनी जगयश से हटना अपर्दन ही होता है। लौटते समय बच्चों ने टीवू के गाउं में एक गंटे का समय बताया, गाउं का मौसम कापी सुहाना था, गाउं बासियों ने उन्हें बताया कि आसपास बंद से गेरा होने के कारण यहां अच्छी बरसा होती है, हवा भी ठंडी रहती है, यहां धोनी पिदूसन भी कम क्योंकि बन वहां से गुजनने वाले सडकों के बाहनों के सोर को आउसर से कर लेते हैं, बच्चों नों गाउं के इतिहास के बारे में भी जानकारी परात की, उन्हें है अजानकार अक्ष्य हुए कि उस छेत के गाउं और किस्ती के लिए खेत लगबक 60 बरस पहले बन को का कर उपलवदी किये गए थी, टीवू के दादा जी ने उन्हें बताया कि जब बेच छोटे थे, तब गाउं का छेत इतना बड़ा नहीं था, जितना आ रहे है, यह बनों से गिरा हुआ भी था, सडकों एमारतों आदी के नेपाड, उद्धोगी बिकास, लकडी की बरती, म पाद्धू पस्वों द्वारां, अप्ते देश चराई हो बेच्चों के लिए, अजाद हम दे कटाई के करण, लोगत होने के करार पते हैं, प्रोफेसर एहमद ने बताया कि अधी हम समझदारी से काम लें, तो हम बनों और परहावन को सनक्चित रखने के साथ साथ विकास कारी भी कर सकते हैं, बच्चो ने ऐसी करणा हो कि पैढाम को देखने के लिए, बन बह्रमर के उपराद, प्रोफेसर ने बच्चों से साहरांस में बनों के मत के बारे में लिखने को बार, बच्चों ने लिखा कि हम बन बन, लिखा हम, बन हमें आउक्सिजन ब missile करते हैं, बेव में दागी सुरक्षा भी करते हैं, अनेग जन्तुओं को पांसर गजान करते हैं, बन आसपास के छित्रों में बर्सा का उचित इस्तर बनाए रखते हैं, बन औस दिये पात्मों काष्ट और अनेग उपए होगी उत्वादों की सिरोते हैं, हमने अपने बनों को रखने के लिए हर संभव तुर्याज करना करते रहना चाहिए, तो इस सद्याय में आपने क्या जाना है, बैक्च पितांत को जाना है, पितांत को, बैक्च सिखर को जाना है, अपका टक को, क्यूमस, पूनजयन, बीच पिकीडन, मिर्दा परदन, अधो तल, बन अरोपन, तो आपने आज क्या सीचा, इसमें, बनों से हमें अनेक उत्पाद मिलते हैं, बन, बन बिविन पाजपों, जन्तुओं, वो सुक जीवों से मिलकर, बन बना एक तन थे, बनों की सबसे उपरी परद बैक्च सिखर बनाते हैं, जिससे नीचे जाडियों दारां बनी परद हो बन के विमन गटक एक दूसरे बन नेवर होते हैं, बन बिट्टी करते हैं और परिवर्तित होते रहते हैं, तथा उनका पुनरजन हो सकता है, बन में मिल्दा, जलवायों और सजीवों के भी परस्पर किरिया होती रहते हैं, बन मिल्दा बन दन को से बचाते हैं, मिल्दा सामागरी उपलब्द कराते हैं बन इन समधायों को जीवन का आधार करते हैं बन जलवायू जलजक्त और बायू की तुड़वत्त को नेमित भी करते हैं कि यह आपके कुछ अभ्यास के लिए questions दिये गए हैं देख लिए ना जो आपकी PDF थी वो टलीराम पर प्लग करा ली गए हैं वहाँ से डाउनलोड कर लेना और अपने पास लख लेना भारत में बन कुल चेत फल का लगवग 21 पिती सत बन चेत हैं सुतंता प्राप्ती की बास से यह निरंदर कम होता जा रहा है लेकिन ऐसा पितीत होता है कि यह हमने बन अच्छादेत की चेत की मत को समझ लिया है हाल के वर्सों में किये गए एक सर्विक्षन से यह संकित मिल रहे है कि बन 28 चित में थोड़ी बित्धी होई है तो यह धापका 17 वा चेप्टर बन हमारी जीवा लेका अठारवी चेप्टर में हम लोग बात करेंगे अक्सिष्ट जल की कहानी नमस्कार तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कक्षा साधवी की विज्ञान के बारे में हरा चेप्टर थी आपके बिल्ग्यान इसे कंप्लीट करने के बाद हमारे कक्षा चटवी की और कक्षा साधवी की जो हमारे लिए महत्पूर थी स्विल सर्वेस या फुरे इस्टेट पीसिएस के लिए जो भी आपकी वुक्स जरूरी थी वह हम लोग कंप्लीट कर चुके अगली की लास से हम लोग बात करेंगी कक्षा आठवी की ठीक कप्षा चटवी और कप्षा साधवी जो भी नमारे लिए जरूरी बुक्स थी वह पर बढ़ी क्योंकि लाश्ट में पहुंचते पहुंचते मुझे भी लगता है कि आपका 80-50% वो कभी-कभी 90% तक आपके concept clear हो जाते हैं क्योंकि इसमें ऐसा कोई भी सब्द नहीं मिलता है जिससे आप समझ ना सकें और जो भी निस्ट करस होता है वो बता दिया जाता है लाश्ट में तो आपको डरने की तो कोई जरुवती ही नहीं बस बड़ी धैर के साथ सुनना है हम सभी अपने घरों में जल का उपयोग करते हैं और उसे गंदा या अप्दूसित करते हैं जो दूसित क्या आपको अश्य हुगा है जाग से वर्पूर तेल में से काले भूरे रंका जल जो की सेंग सोचाले लॉंडरी आदी सिनालियों में जाता है वह आपका जल कहलाता है इस पकार के कार्यों में फ्रियों जल को वैत नहीं जाने कि दिये न चाहिए हमें यसे जल से दोफ़ी रजन पतारतों को हटा का कर उस सवक्ष बना लेना चाहिए क्या कभी सोचा है अपसिष्ट जल कहा जाता है इसका क्या होता है हमारे देश में तो इसुत सौक्ची जल की कदर नहीं है तो अस्टिष्ट जल को कहां बचाएंगे लोग बड़ा जागरूपता का भाव है किसी समस्या को तक तक सौल्व नहीं किया जा सकता है खतम जब तक कि लोग जागरूप ना हो उसके पिदिए आंगे बात करते हैं जल हमारी जीवलेक सौक्ची सौक्ची जल मानों की मुलूद आवस सकता हैं आईए हम सौक्ची जल की विविन उपयोगों पर विचार करते हैं किरिया खलाब 18.1 बरताकार खाली स्थारों में सौक्ची जल के उपयोग लिके हमने सौक्ची जल की उपयोग का एक उधारन दिया आप इसमें और भी उपय जोड सकते हैं खाना पकाना नहाना पीना इस तरह एक उपयोग है दुरभाग इसे उपयोग के लिए उपयोग स्थिया सभी को उपलब्द नहीं है एक रिपोर्ट के अंसार एक अरब सेदिक ब्यक्तियों को सौरक्चित पेजल उपलब्द नहीं है इसके कारण बिस की जन संबंदी तरोगों से पीड़ेत रहता है और मित्यू का ग्रास हो जाता है जैसा कि आपने अध्याय सोले में पढ़ाता कि कई चेत्रों में लोगों यहां तक की बच्चों को सवक्ष जल लाने के लिए कई किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ता है क्या यह मानों की गरिमा क के लिए गंबीर समस्या नहीं है आपने अध्याय सोले में पढ़ाता कि जन संख्या बिड़्दी पिर्दूसन उद्दोगी विकास को प्रवंधन और अन्य कार्कों के तारण आलवर्ड ताजय जल की आपूर्तिम बढ़ती कमी के बारे में पढ़ाता है इस्तिती की गंब अन्तराश्टिय दसक की रूम में घोसित किया था इस दसक में दिये किये जाने वाले सभी प्रियापसों का उद्देश उन व्यक्तियों की संख्याम को घटा कर आदा करना है जिने सुरक्षित पे जल उपलत नहीं है ऐसा देखने में आता है कि इस उद्देश की प्राति क काफी तिर्यास किये लेकिन अभी बहुत कुछ बागी है जलकी सिफाई करने के पिक्रम में जलके जल सरोतों में प्रवे सद्वा उनकी पुनाहां उपयोग से पहले उसमें से पिदोसों को अलग करना संबले तो अब सिष्ट जलके उपचार का या पिक्रम सामान रूप से वाहत मल कुपचार कहलाते हैं यह अनेक चर्णों में संपन होता है यह आपका अंतराश्टी यह दसक कहलाते है जल जीवेन के लिए बाहत मल क्या होता है बाहत मल घरों उद्द्यों अस्पतालों कारयालों और अन उपयोग के बाद प्रवाफित किये जाने वाले अपसिष जल भी समलेते हैं जो तेज बर्सा की समय गलियों से बहता है और सडकों और छटों से बहे कर आने वाले बर्सा जल अपने साथ हानिकारत पदारत को ले जाता है वाहत मल द्रव रूपी अफसिष्ट होता है इसमें अधिकास जल होता है जिसमें गुले हुए और नीलंबित अपसिष्ट होते हैं किरिया कलाव 18.2 अपने घर के आसपास बिद्धियार है अध्वा सडक पर किसी खुली नाली को देखिए और उसमें बहेने वाले वाहत जल का निरेच्चन कीजिए बाहत जल के रंगंद और किसी अन अवलोकन को नोट कीजिए अपने मेत्रों और अनकारी को साइडी 18.1 में साइडी वद्ध कीजिए अब हम जाते हैं कि बाहत जल मल एक जटिल मिस्सर्ण होता है जिसमें नीलम्बे ठोस कार्वनिक और आकार्वनिक असुद्धियों पोसर्तत और मिट्ध जीवी और रोग भाग जीवारू और अन्य सोख जीव होते हैं इनमें निम्लिकित सामिल होते हैं इन असुद्धियों के कुछ सामान उधारन इस पेकार हैं बाहत मल का पिकार कूडा करकट रसोई मलिन जल दुर्गंग अफसर्ट और वेवसाइड अफसर्ट कार्वन असुद्धियों में इनमें पाया जाता है मानों मल जैवी कप्त पदाय तेल इूरिया पीड़क नासी साक नासी फल और सब्जी का कचरा आधि आकार्वनिक असुद्धियों में आपका नाइट्रेट फॉस्पिट कुछ धात्वें होती हैं पोसक तत्य में आपका पासपुरस और नाइट्रोजन एक पदार्थ होते हैं जीवालों हैजरा और टाइफाइड आधी रोग उत्पन्द करने बाले क्रमसा वीवियों कोलेरा कोलरा सालमा नेला पैराटाइटी आधी पाय जाते हैं अन्यसूठ जीवों की बात करें तो 25 आधी रोग उत्पन्द करने बाले आपके पोटो जुगा इसमें पाय जाते हैं बात करते हैं जल्सोधण एक गटना पूर यात्रां घरों अकवा सारवनेक भवनों को सौक्ष जल की आपूर्ती सामानता पाइपों के एक जालद्वारा की जाती है और पाइपों के एक अन जालद्वारा कुप्यो किए जा चुकी जल को ले जाया जाता है कल्प ना किजिए कि यदि हम भूनी के अदर देख सकते हैं तो इसमें हमें बड़े और छोटे पाइपों की एक जाल दिखाई देगी जिसे सीवर जिसे क्या कहते हैं सीवर जो मिलकर मल्विसरजन की विवस्ता करता है यही एक परिव कामता पिती 50 मीटर से 60 मीटर की दूरी पर जो दो याधिक सिवरों के संदी स्थर पर अथवा उन्हें स्थानों को रिष्थत होता है जहां दिशा में परिवर्तन होता है किरिया गलाव 18.03 अपने घर विद्ध्याल है अथवा किसी सारुजिनिक भवन से वाहत जल की तका ट्रेखा चितिक बनाएं गली सड़क अत्वा परिषय में गूमकर उनका सर्विक्चा करें और मैन होलों की संक्यार मालूम करें किसी खुले नाले के उनके जल में कौन से सजीट की पनरव हैं उनकी सुची तेयार करें यदि आपके घर के आसपास मल जल निकास वेवस मालू चला कि 2-4 साल इसी में आपने गुजार दी तब तक आपकी एकस्पायरी डेट निकल दियो पिदोसित जल का उचार किरिया गलाव 18.4 से आपको उनके करमों को समझने में आसानी होगी जो ही जो आपके वाहित जल उचार सायंत में संपादित होते हैं किरिया गलाव 18 18.4 इसकी रिया कलाव को करने के लिए अपने सैपार्टियों को समूव में विभाजित करें पितेक चर्ण में पेक्षणों को लेकॉर कीजिए कार के किसी बड़े जार को तीन से तीन बटे चार भाग तक पानी से भल दी जाए इसमें कुछ गास कितिनके अथवा संत्रे के चलते जैसे कार्वनिक अपसिष्ट थोड़ी मातरा में अपमार्जर और सेहाई अत्वा किसी रंग की भूने मिला दें जार में डखन लगा कर उसे अच्छी तरह हिलाएं मिसरण को दो तीन दो दिन तक दूम में रखा रहें हैं दो दिन बाद मिसरण को परसे हिलाएं और इसकी अल्ब मातरा नमूने के तोर पर किसी परक्नली में डाल दें इस परक्नली में उप्चार से पैड़ी नमूना एक की चिट लगा कर इसे नामांकित कर दें मिसरण की गंद कैसे हैं काच के जार में सेस बच्च मिसरण में जल जीव सादा एक्विरियम के वातित से कई गंटों तक बायू के बुलोले बुजारें बातित को रात भर जुड़ा रहने ने की ताकि मिसरण का कुछ गंटों बातन को हो सके यदि आपको पास आपके पास वातित नहीं है तो यांत्रिक बिलोटक अथवा मिक्सर का उप्यूग करिए आपको इसे अनेक बार बिलोड तक हो जाए तो किसी अंड परक्नली में दूसरा नमूना डाली इसे वातन के बाद नमूना दोके रूम में नामकित की लिए फिल्टर पत्त के एक टुप्रे को मोड़कर संकुआ कर बना लिए अब फैतर पत्त को स्वक्छ पानी से घीला कर लिए फिर संकू को कीप में स्वक्छ की बजरी की परती बचाएं बास्तविक फैल्टर सायंत फैल्टर पत्त का उपयोग नहीं करते हैं लेकिन बालू के फैल्टर की मोड़ाई कई मीटर होती है बचे हुए बाते द्रग को फैल्टर करके बीकरों में भर दिए द्रग को फैल्टर से वाहर गिनने मत यदि filter या किया हुआ दरख स्वक्ष नहीं हो तो इसे तब तक filter करते रहे जब तक कि आपको स्वक्ष क्या नहीं मिल जाता है filter जल के नमूने को तीसरी प्रगनली में डाले उसे filter जल नमूना 3 किरो में नामांकित कि लिए चौपरी परक्नली में फिल्टर जल का एक अन नमूना लिए इसमें किलोरीन की गोली का एक टुकड़ा मिलाईए इसे अच्छी तरह से मिलाईए जब तक की ज़स्वक्ष ना हो जाए परकनली को किलोरीन निकित नमूना चार के रूम में नामांकित कीजिए सभी परकनलीयों के नमूने का ध्यानपूरवक अवलोकन कीजिए इसे चकिये मत किबल उनकी गंद सुंगी अब नेमलिकित फिसनों के उप्तर देजिए वातन के बाद दिरवक के रंगरूम में आप उक्या परीवतन दिखाए लेती है क्या वातन से दिरवक का गंद बदल जाती है वालू के पेटर अद्वारा कि किस पहकार की यसुद्धियां दोर हो लिल्गी क्या किलोरीन से दोसित जलकारा लोगत हो गया था क्या किलोरीन की अपनी कोई गंध होती है क्या यह है अप्सिष्ट जल की गंध से अधिक आरूची कर होती है अप्सिष्ट जल उप्चार सेंथ अपसर्ट जल के उप्चार में बहुतिक रसाइनिक और जैविक पिक्रम समलेत होते हैं जो जल को संदूसित करने वाले बहुतिक रसाइनिक और जैविक पिर्गों को पितन करने में सहायता करते हैं सरवप्रितम अपसिष्ट जल को ओर्द्वा धर लगी छड़ों से बने सलाकों या अपनी की छण्डे बार स्किन से गुजारा जाता है। इससे अपसिष्ट जल में उपसिष्ट कपणों के टुपड़े, डंडिया, डिब्बे, इलाक्टिक के पेकिन, नैपकिन, आदी जैसे बड़े साइच के संदूसर अलग हो जाते हैं इस तरह से। दूसरी प्रिया दिया की अब बाहर अपसिष्ट जल को, ग्रेट और बालू अलग करने की टंकी में ले जाया जाता है। इस टंकी में अपसिष्ट जल्गो कम परवाद से छोड़ा जाता है, जिससे उसमें उपस्तित बालू, ग्रेट, कंकर पत्थर उसकी पेंदी में बैठ जाती है, इस तरह ऐसे हो, तीसरा पिक्री है, फिर जल्गो एक ऐसे वड़ी टंकी में ले जाया जाता है, जिसका पेंद इन असुद्धियों को खोरच कर बाहर निकाल दिया जाता है, यह आपंजट यानिकी जल्ग होता है, आपंख, अफसिष्ट जल में तैड़ने वाले तेल, ग्रीज, जैसी असुद्धियों को एटाने के लिए, अप मतित, इसकी मन कव्यो किया जाता है, इस पेकार साफ किय जल, जल निर्मली करत जल कहलाता है, आप पंख, पितक टंकी में इस्थाना अस्थित किया जाता है, जहाँ यह आवाई भी है, जीवाड़ूं देवारा अभट्टित हो जाता है, इस पेक्रम में उत्फण होने वाली बायो गेस, जैर गेस कावपयोग इन्धन के रूम में अत्वा बिद्धुत विपादने के लिए किया जाता है, तरह आता है आपका चर्ण को चोत्रा, निर्मली करत जल में पंख द्वारा बायो को बजारा जाता है, जिससे उसमें वाई भी यह जीवाणों की वित्ती होती है, यह जीवाणों निर्मली करत जल में अभी बचे ह हुए मानो अप्सिष्ट पदार्थ, खाद अप्सिष्ट, सावन और अन वांचित पदार्थों का उप्यूँ कर लेते हैं। कई गैंटों के परिश्चा जल में नेलंबित सूच सूख्चंग्जीव टंकी की पैंदी में संकीत आपंग के रूम में बैठ जाते हैं। अप्सीजबाग से जल को निकाल दिया जाता है। संकीत आपंग लगववग 97-3 जले जल को बालू बिच्छा कर बनाये सुष्कन तलों अत्वा मसीन द्वारा अठाद दिया जाता है। सुष्क आपंग कव्रियू खाद की रूम में किया जाता है। जिससे कारवनिक पदार्थ और पोसर्थत पुनाव मिर्दा में बापर चली जाता है। जल में अल्प मातर में कारवनिक पदार्थ और निलंबितत होती है। इससे समुद्ध नदी अत्वा भूमी में बसर्जित कर दिया जाता है। प्राक्टिक पिक्रम इससे और अधिक सुच्छ कर देती है। कभी-कभी जल को वित्र अतंत में निर्मुप्त करने से पहले उसे किलोरीन अत्वा ओजोन जैसे रसायनों से रोगाड़ों से प्रहे कर लेना आवसक होती है। क्या आप जानते हैं कि यह सुझाओ दिया गया कि हमें बाहित मल से जन्तों कि चारों और यूकेलिप्टर्स के बैक्च लगाने चाले। यह बैक्च समस्त प्तिरिक अपक्सिष्ट जल्को आउसोसित कर लेती हूं। वायु मंदल में सुध्ध जल्वासका कुणि निर्मुत कर जुती है। बात करते हैं जागरूप नागरिक बने। अपसिष्ट पतार्तों की उत्पत्ति, बानव के प्राक्ति केवन सामाजी क्रियाकलापों का पड़्डाम, परन्तु हम अपसिष्ट पतार्तों की मात्रा तथा उनकी विवित्ता को सिम्मेत अवस कर सकते हुँ, हम प्रयार कूडे कचरे से उठने वाली दुरधंद से अने लगती हैं और उनका कचरा सड़कों पर पहल जाता है, हमें कीचर से भड़ी सड़कों से अपना माग दूढ़ना पड़ता हैं, ये परस्तिते हैं अतन्त आस्वास्त का रोग कारक हो सकती हैं, सड़कों पर विकरी कचरे या अपसिष्ट पदार्थों पर रोग बाहर मक्चर, मक्या तथा अनकीत पनपने लगते हैं, एक जागरुख नांगरेक के नादे आपका करत्तब है कि आप नगरपालिका तथा ग्राम पंच्यात को इनविसर पर श्तितियों के बारी में अगाय करें, उनसे यतोचित कदम उठाने के लिए अगरे करें, यदि किसी घर से निकलने वाला वहत जल पास पड़ोस में गंदगी फेला रहा हो, तो आप उस उनसे अननागरिकों के स्वास्त के पिती संबेदेशीर होना का निविनर करें, अच्छी ग्रहे विवस्था बनाय रखने की पिक्रिया, आप स्थिष्ट पदार्तों और पिदियुसकों को उनके सरोतों पर ही कम करने, अधवा हटा देने की, एक बिधी इस पिकार, इस बात की पिती सचीत रहना चाहिए कि आप नालियों में किस पिकार के पदार्त बहार हैं, खाना पकाने के तेल और बसाओं को नाली में नहीं बहाना चाली, एक पाई में कठोर पदार्तों की प प्रभाविक्ता कम हो जाती है, तेल और बसाओं को कूड़ेदान में ही फेके, प्रेंट विलाय कीटना सक मोटर तेल, और अधिया आधिर रसाइन उन सोक्षम जीवों को मार सकते हैं, जो जल के सुद्धी केंड में सायक होती हैं, इसलिए इन्हे नाली में मत बहान, फर्य कर देते हैं, ऐसे अपस्ष्ट ऑक्सीजन का मुब्ध प्रभार नहीं होने देते हैं, जिससे निम्नीकरन का पिक्रम बादित होता है, अब बात करते हैं सौक्षता और रोग, सौक्षता की कमी और संदूसित पेजल अनेक रोगों का कारण बनते हैं, आईए हम अपने किस्ति पर चर्चा करते हैं, हमारी जनसंख्या का एक बड़ा भाग आज भी मल, व्यवन, व्यवस्था की सुविधा से बन चते हैं, यह ऐसे व्यक्ति जल, मल, विसाजन के लिए कहां जाते हैं, हमारी जनसंख्या का बहुत बड़ा भाग खुले स्थानों, नदी के किनार रेल की पट्रियों, खेतों और अनिक बार सीधे जल सरोतों में भी मलतियार करते हैं, याद रखिए, 2019 से पहले, जब से आपके नविंद मौदीर ने 2 अक्टूबर से, सौक्ष भारत अभियांच छेडा था, तब से ठीक है, 2019 के पहले बहुत बुरी इस्तिती थी, 2014 के पहले, 2019 तक बहुत कुछ कंट्रोल कर दिया, और जो आपकी सोचलय का निर्माट ये उजिनाई हुई थी, उसने भी बहुत कंट्रोल कर दिया, फिर भी अभी वही लोग जो दिमाग से, या फिर उनकी कोई मजबूरी कह लिए, यो भी कहिए, वही लोग इस तरह से बाहर जाते हैं ठीए बनना सबके यहाँ लगवग यहाँ की सोचलय निर्माट हो चुका है, मल, स्वास, तंकट का एका रखे, इससे जल और मेता का पिदूसक हो सकता है, सताय पोपलग जल और भौम जल दोनों, मानों मल से पिदूसित हो जाते हैं, भौम जल कुओं, ट्विबेल, नज़ द्रोगों का सबसे सुगमपत बन जाता है, इनमें आपका एहजरा, टाइपायड, फोलियो, मैनी, मैनिन, जाइटिस, हैपिटाइटिस और पेचिस जैसे रोग संबलेत होते हैं, भाहित मल निप्टान की विकल्पिक विवस्ता, सबचिता की स्थिति सुधारने के लिए कम कमपोश्टिंग पिप आधी का उपयोग है, सेप्टिक टेंग उन इस्थानों के लिए उपयोगत है, जहां मल वहन की विवस्ता नहीं है, जैसे एस्पताल, अलग दलग बवन, अथवा चार से पांच घरों के संबल, कुछ संगठन मानो अपसिष्ट की सवच्छता पूर उत्पन होने वाली वायोगेस का उपयोग उड़िया के सरूत की रूम में किया जाता है, सार्वजने की स्थलों पर स्वच्छता, हमारे देश में समय समय पर मेलों का आयोजन होता है, बड़ी संख्या में लोग इसमें भाग लेते हैं, इसी पेकार रेल्वे स्टेशन, प अवस्ष्क पदात जनित होती है, इनका उचित निप्टान आवस्ष्क होता है, अन्नता महामारी पहल सकती है, सरकार ने स्वच्छता के कुछ निश्चित मानक ने इधारित किये, लेकिन दुर्भाद से इनकी सक्ती से लाबूर नहीं किया गया, जाता है, तदा पी यह है सारुजीने के स्थलों पर स्वच्छता बनाए रखने में यगुदान कर सकते हैं, हमें यहाँ वहाँ कूडा करकट नहीं फेकना चाहिए, यदि किसी स्थाम पर कूड़ ना हो, तो हमें अपना कच्रा घर से ले आना चाहिए, कूड़ दान में ही डालना चाहिए, निश्क अपने के लिए, आपको अपने उत्तरदायत को समझना चाहिए, हमें अपने जीने और की तौर तरीकों में अच्छी स्वच्छिता की आदितों हो अपना चाहिए, परिवातन के दूद के रूम में आपकी व्यक्ति भहल से ही, बहुत अंतर आ जाएगा, दोसरों को अपने देट समकल, मिचारों और आसाव अदिता से पिरभावीत करें, यदि सभी व्यक्ति एक साथ मिलकर कार करें, तो एक बहुत कुछ हो सकता है, सामोही कार में अत्यदिख सक्ती होती है, याद रखिए, क्या याद रखना है, अगर स्वच्छ भारत मिर्सन के सफ़गता का रा सभी लोगों ने इसमें सहायता किया, तभी याद हमारे देश स्वच्छता से मुक्त, स्वच्छता रहत हो गया है, याद रखिए, कुछ भी कहिए, मानिये या ना मानिया, 2004 से पहली बुरी इस्तिती थी, यह बार्खों आप लोग नकार नहीं सकते हैं, हमारे मौदी, नर उन्होंने जन्ता के मन में बड़े अच्छे से पैठ बनाई, और सबको साथ लेकर इसकी तरफ बड़े, और इतना वो भी जानते हर कोई जानता है, कि सरकार कोई भी आये, कितनी भी कुछ भी काम करेगा, लिकर अगर जन्ता सहे उग नहीं करेगी, कोई भी काम नहीं हो सकत चाहे वो कानुड़ विवस्था का हो, फिर कोई यह उजना का लागू हो, अब देखिए सौक्च भारत में आप लोग यह आपका दो अक्टूबर 2014 को सुरूं किया गया ने अन्यमदी के द्वारा, प्यधार मंद्री द्वारा मारे, और उन्होंने किस तरह से लागू किया किस तरह जन्ता को अपने आप से जुड़ा, देखिए 2019 तक किलीन हो गया, ठीक, तो कोई भी काम हो अगर जागूरता फैल जानती है, तो उस काम को करना बहुत आसान होता है, बात करते हैं क्रेंट प्रसंसकर्ण सोचाले, भारत में ऐसे सोचाले कि रोप रेखा कद परीच में जल की बहुत कब मात्रा की आप सकता होती है, सोचाले का संचाले बहुत सरल और स्वच्छे मानोमल पूर्ता क्रिमी केंकों कोक में परिवतित हो जाते हैं, जो मिर्दा के लिए अथी संबढ़ दो होती है, बश्च दोजार सोले में भारत सरकान ने स्वच्छ भारत की नाम से एक नई मुहिम शड़ी जिसके अंतर कई अभियान शुरूपी है, जैसे प्रितिक ब्यक्ति के लिए सोचाले सुनिश्चित करना, मल अपसिष्ट का उप्यूप निप्टार करना, मात्मा गांदी ने कहा था कि मानवी और पत प्रदैसक कार प्यारम करने के लिए कि किसी को भी किसी दोसरे का मुए नहीं देखना चाहिए, जब भी आपको लोग आजज़ा राइटिंग करते हैं, तो इस तरह के बक्तब भी डाल सकते हैं, बहुत जरूरी रहती है, इसमें क्या देखा यह सद्ध्य हैं हम लोगों ने, अपसिष्ट जल के बारे में जाना है आपक के बारे में सीवल, जयब निमनी करन, अपसिष्ट पताल, वाहित मल, वातन, सौचिता, बायोगेस, जल सुल, उड़े इनी सब्दों के आसपास हमें देखकर इनकी परिवास समझकर निकल जाना, ठीक है, आपने क्या सीथा है आज, पियुक्त जल, अपसिष्ट जल क कहलाता है, जिसका पुना उपियुक्त किया जा सकता है, घरों दोगों के सिकारियों, खेतों और अन्नमानक क्रिया कलावों में उपियुक्त किया जल, अपसिष्ट जल को जनित करता है, यह वाहित मल कहलाता है, वाहित मल दिर्व रूपी अपसिष्ट पतारत होता है, जो एसनिफों चल्ग मेल और मियुदर का बदूसन करता है आव्शिष्ट जलकु बाहत मल भचाल सहेंद में किया जाता हैं। उप्चाल सेंद अबस्शिश्ट जलकु किसी नुश्चित मिंक्रब से मुप्त कर देती हैं। ताकि प्राक्तिक प्रक्रमों द्वारां उसमें सेस रहे गई बिदूसक का निप्टान हो सकी। जहां भूमी के मल वेवस्ता तंत और गच्रा निप्टान तंत उप्रवग्द नहीं होते हैं। वहां कम लागत की यथा इस्ता सवक्षता तंत को अपनाया जा सकता है। हमें खुली में मल द्याद नहीं करना चाहिए। हम लागत कम लागत विधियों को अपनाकर मल का सुरक्चित निप्टान संबड़। कुछ भी कहिए। सबसे मोधी का जीदस हर काम मुझे लगबग लगबग उन्होंने देश के हित्र में ही किया है। ठीक है। देखो हार किसी में कमी होती है तो आप लोग देख सकते हैं। लेकिन हमें सबसे अच्छा काम लगा है उनका सौचा ले निर्मार का और सौच्छा का। तो इसमें हम लोग अब भयास के लिए आपके लिए क्वोश्चन से दिएगा है। पीडियाप आप लोग टेलीगराम से डाउनलोड कर दें। ठीक है। और अखलें अपना पास कभी भी उसे पड़ते रही है। जब टाइम मिले। एक प्राचीन अभियांद की उपलब्ती है। सिंदुगाटी सब्दा। हडपा और मुवन जोद्र सबसे प्राचीन सब्दाओं में से यह हैं। आपको बताए हुगा। संभावता विस्त का पहला सहरी स्वक्षद असायंद यही बिखसित हुगा है। सहरी में इस पिते गर अत्वा गहरों के समोग कुऊं से जल प्राप्त करते थे। इस सनान के लिए पिता कप्छो होता था। वेर्थ जल बंद नालियों से बाहर निकालने का तुरवन्द था, जो प्रमुक सड़कों और गलियों में बनी होती थे। इंटों का बना सबसे पराना सोचल है, लगबख 4500 वर्ज पुराना है, कितना? 4500 वर्ज पुराना है, मुझे एक बात समझ में नहीं आती है, बता है, हम लोग कहने के लिए 21 सदी में टाइम के साथ से आगे बढ़ते जारें, लेकिन जो हमारे अंदर की इंसानियत माना होता ह अब देखिए सौक्षिता का इस तरह के जो भी आपके मेंटर होते थे, प्रक्षिती के पक्ष में जो भी आप लोग नेड़े लेते थे, आप से 4500 साल पहले बहतर करते थे, अब 4500 साल पहले सोचलाय का धियान रखा जाता था पूरा, अब देखिए आज हमें जब अज़ काठ लेकर चलना पड़ा तभी आप लोग काम करने, कहने के लिए हम समझदार हुएं, लेकिन बहुत नीचे करें, तो आज तक हम लोग कप्षा 6W की आपकी पौरी NCAIT देख चुके हैं, जो हमारे लिए जरूई थी, कप्षा 7W की भी देख चुके हैं, आगे से खिलास से ह कप्षा 8W की, ठीचा, कप्षा 6W की मैं आपको बता दें, तो हम लोगों ने 4 बोक्स देखी हैं थी, कप्षा 6W की, सामाजिक एवब राजमितिक जीवन भागे, हमारा अतीद भागे, यही थी भी हमारा आवास और बिख्यान, कप्षा 7 में हमने 4 बोक्स देखी हैं, और हमारा पर्यावण और विक्यां के पारी ठीड़ी आंगे हम लोग कक्छार्ट वीगी देखें